कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस्टडी फॉर स्विल तर्फशत में यह पापा वीडियो है बीपी एसी प्रीवेस एर क्वेशन का यानि कि बिहार पीसेस में आए हुए पिछले सालों में आए हुए सारे कोईशन एक साथ है सेक्ष्ण वाइज मैंने अलग अलग वीडियो बनवाये थे इस्टडी फॉर्ट चैनल में वह सारे सेक्ष्ण वाइज वीडियो अप्लोड़ेट है इसकी प्लेश्ट भी बनी हुई है अगर आपको सेक्ष्ण वाइज देखना सब्सक्राइब जादा जादा लाइक और आप हमारा इस्टडी फॉर्ट चैनल फॉलो करते हैं तो प्लीज हमारा फ्री वार टेलीग्राम जरूर से जरूर से जरूर जरूर कर देखा उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है वहाँ पर सारे नोटिफिकेशन मिलते है तो कई सारे वीडियो जो है वो डिफ्रेंट डिफ्रेंट चैनल बजाते हैं सब कुछ एक जगह आपको कहा मिलेगा इस्टडी फॉर्ट से टेली ग्राम चैनल में ठीक है वीपेसी का हमारा 65 का क्रेश कोट भी चल रहा है टेस्सीरीज भी चल रही है टेस्सीरीज के भी आप इसी में देख लिजेगा और पूरा इसमें देखिए अधिके सबसे जो इंपॉर्टेंट सेक्ष्टन है वह होता है हिस्ट्री मैंने पहले बिप्ताया था आपको बीपीस्टी में मॉडर्न इंडियन इस्टी बहुत इंपॉर्टेंट और ओर और इस्टी बहुत अबर पर करेंट फिर करेंट फिर में नहीं करवाया करेंट फिर क्योंकि हर बार बदर जाता है तो उसको कराने का कोई मतलब नहीं वह रिलेवेंट नहीं है आज के लिए ठीक जितनी चीज़ें रिलेवेंट है और आगे वी जो रहेंगी जो इस्टैक्टिक पॉर्शन है उसका सब कुछ यहां पर कवर रहें वियार जीके की अलग से प्रेइलिस आपको बनने जा रही वियार जीके की कुरी सीरीज चलने या रही उसका पापर वीडियो बहुत ज़ल मिल जाएगा ओल दर विश्चेट जैए नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस्टेडी फॉर्ट सिवल सिर्फिस में इसमें हम लोग बीपी एस्टी के प्रीवियस एर क्वेश्चन मैंने आपको बताया तो सीरीज चालू करेंगे और इसमें टॉपिक वाइस चालू कर रहे हैं सबसे पहला टॉपिक हमने उठ पारे सवाल एक साथ ठीक है यह आगे भी पूछे आ सकते हैं कोशिश करूंगा कि आपको इस्प्रेनेशन भी देता रहूं सबसे पहला क्वेश्चन और तो कोई समस्या वाली बात नहीं सब कुछ दोनों में है ठीक है इंग्लीश वाले भी देख सकते हैं हिंदी वाले भी सर्विसेस का जो फ्री ग्रूप है टेलिग्राम पर उसमें आपको सब अब्रेट मिलेंगे चलिए पहला क्वेशन करते हैं बाल गंगाधर तिलक को तिलक नाम कब मिला था यह क्वेश्चन है ठीक है इसमें देखे चार ओप्शन दिये हैं और पांचवा भी दिया है ठीक अब देखें बाल गंगाधर तिलक को जो तिलक नाम दिया गया था वो होम रूल मूमेंट के टाइम पर दिया गया था तो अब यहां पर कहीं वह ऑप्शन नहीं है इसलिए इसका अंसर है ठीक है ना नौफ दाइबब या फिर मोर देन वन आफ दाइबब बीपेसी के आद और माली ये पुच लिया जाए कि होम रूसील का कांशिटट। जैंसे लिया गया था वो लिया था अर्लांड से कोवेड़न है इसलिए मैं बता रही हूं आब को आइरलेंड से ठीक है और दो होम रूस स्ट्रापी गयं से टुचाइम पे किसले की गही था रोरला जो है टा में तिलक जी द्वारा बाल गंगादर तिलक द्वारा और एक फिर सेप्टेंबर में करी गई थी 1916 में एनी बेसेंट अच्छा आप यह बताइए मैं एक बार बता चुका हूं आपको पापा वीडियो में कि दोनों में फरक क्या था दोनों में प्लेजिस कहां कहां पे थे ब करताना है मैं आपको एक दो सिकंड का पॉस्ट भी दूँगा कि आप लोग भी इसमें से कर सकते हैं मताइए किस ने किया था इसका करेक्ट अंसर होगा हाजी शर्या तुल्ला ठीक है इन्हों ने इस मोमेंट को स्टार्ट किया था फैराजी मोमेंट फाराजी या फिर फैर जैंग और किस चीज के लिए जा इस्लाम होती है उनको ढूंट करने के लिए और प्लस जो भी Muslims की duty है जो भी फैराज बताते हैं उनको जो है फॉलो करने के लिए mainly जो है यह moment की छलूँआ था की जो tenants थे जो उनके rights को protect करने के लिए था यह basic लिए बाकी तो आप details पूर देख सकते हैं पूरा details नहीं बता जा सकता है लेकिन उस से related इतना इंपोर्टेंट और इतना जो है common question है कि बार बार पूछा जाता है गांदी जी को चंपारण किसने आने मंत्रित किया था यह आपको रटा होना चाहिए राजकुमार शुकला ने गांदी जी को बलाया था चंपारण में कि आप आईये यहां पे उनको पता लगा था कि इंडियाः वापस आ चुके हैं और यहां पर जो किसानों कि समश्या हैं चंपारण सत्त्यागर जो था उसमें आपको जो तीन कठीया सिस्टम और वह सब चीज़े थी तीक है तो गांदी जी को बलाया थे लिए कहां पर वहा था पहली बाद तो चंपारण में हुआ तबि में फिर आयमदाबाद मेल श्ट्राइक पे जो है गांदी जी ने काफी योगदान किया और प्लस जो है खेड़ा सत्याग्राइए यह तीन जो है यहां पर गांदी जी ने आके की अब चंपारण सत्याग्राइए में हुग क्या रहा था वहां पे देखें इंडिगो के जो फ लेकिन उस टाइम पर यह था कि जो जर्मनी ने काफी जो चीप जो है यह वह उस्टाइम डिसकवर कर ली तो इनको की दिवांड भी तो फिर भी जो है इनको सताय जा रहा था लगातार इसलिए फिर राज कुमार शुक्राजी ने रिक्वेस्ट की गांदी जी को कि आप सकता है प्लस कम से कम यह लिए प्रॉब्लम सौल किया सकती है इसका अंसर क्या हो गया राज कुमार शुक्राइब नेक्स ने लिखी थी यह बुक पावर्टी एंड बिटिश रूल इंडिया इतना सिंपल क्वेस्टन और कितने बार पूछा गया है मतलब इस बुक इस क्व है यकीन ने कर सकते हैं दादा भाई नोरोजी ने ये बुक लिखी है और ये कितने बार पूछा गया है दादा भाई नोरोजी से रिलेटेट सारे फैक्ट आप याद रखेगा जरूर ठीक है सारे फैक्ट जैसे सबसे पहले बात यह कि ग्रांड ओल्ड मैन ऑफ इंडिया क यह जरूर याद रखेगा कब से कब तक ठारा सो बावन से लेके सौरी पंचानवे तक और अगर यह कुशन आ जाए कि पहला कौन सा इसा इंडियान था जो ब्रिटिश एंपी बना था वो कौन थे आपके वो थे यह दादा भाई नोरोजी ठीक है तो यह आप याद लाती पेपर था यह ठीक है इसको चालू किया गया था दादा भाई नरोजी ने और प्लस जो है करशद जी कामा ने इन दोनों ने मिलके चालू किया था रश्ट गोफतर कहां पर चालू किया था भॉंबे में चालू किया था ठारू सो क्यावन में किस चीज के लिए कि फोर्थ वाले जो प्री था उसके क्वेश्चन है सारे मैं जहां तक पॉस्पी लो रहा है मैं आप एक्स्विनिशन भी दे रहा हूं नेक्स में बंगाल और बिहार में भूमी पर किरायदारों के अधिकारों को बंगाली बंगाल किरायदारी अधिनियम द्वारा कब मान अंता दी गई थी फिफ्ट का ओगा सी यह औफीशल आंसर की से है यह ठीक है नेक्स इस में कि किसने जो है कि कॉंग्रेस सेशन उन्नीस सो नतीस में सो तंतरता का जंडा किसने उठाय था यह कोईश्चन है सिख्स का करेक्ट आंसर आपका भी ठीक है तो यह फ्लाइग ऑफ कॉंग्रेस सेशन जो 1929 में वह था लाहॉर में राभी नदी के किनारे जिसमें यह घोसना करी गई थी कि जो है आप हमको आजादी दीजिए वरना फिर 26 जनुरी को हम जो है जब भी जनुरी 1930 को जंडा फैर आएंगे अपना तो उसी के लिए यह था यह काफी इंपॉर्ट सबके most important works का इसका 6 का correct answer भें ऑफीशल की के साबसे बता रहा हूं बिहार Socialist Party कब इस्थापित की गई इसका गठन कब हुआ सेवन का करेक्टांसर है D 1934 में होई थी बिहार सोचलिस्ट पार्टी का गठन का वोगा थो 1934 बिहार अगर सोचलिस्ट पार्टी की बात करनें तो 1931 में ठीक है 1931 में गंगा सरन सीना थे प्लस बेनीपुरी थे और प्लस रामानंद मिसरा ये तीन लोगों ने बिहार सोचलिस्ट पार्टी जो थी इसका जो है स्टार्ट किया लेकिन इसको फिर आपचारिक का मिला 1934 में पटना के अंजुमन इसलामिया हॉल में जो है बिहार सोचलिस्ट पार्टी की मतलब ओफीशली जो है यहां पे इस्तापना हुई जिसके आचार कौन कौन थे ये भी आप देहां जिसके अध्यर्च कौन थे जब 1934 में इसका जो है इस्तापना हुआ अपचारीक तब इसके अध्यर्च थे आचार नरेंद्र देओ जरूर याद रखेगा नाम और प्लस सचीव कौन थे इसके यानि की सेक्रेटरी कौन थे जै प्रकाश नारायन ये सारी चीज़े रट लीजेगा फिल्कुल बिहार सोस्टिल्स पार्टी बीपेसी के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी बहुत बार क्वेशन पूछते हैं ठीक है तो इसकी स्थापना कब होई 1931 में इसलिए यहां पर कन्फ्यूज करने के लिए दिया गया है ठीक है लेकिन आंसर इन्होंने ओफिशली क्या दिया 1934 को कि ओफिशल इसका जो है स्थापना 1934 में होई थी अब ये भी सकते हैं आप से कि अगर जब ये 1934 में स्थापित हुई इसके अध्यर्च कौन थे इसके अध्यर्च थे आचार नरेंद्र देओ ठीक है और इसके सेकरेटरी कौन थे वो थे जै प्रकास नारायन तो ये दोनों का नाम जरूर आप जाद रखी है तो इसका करेक्ट आंसर है डी नेक्स्ट इसमें बिहार कब एक सेपरेट जो है प्रांत कब बना था ये वैसे तो बिहार के एकनॉमिक सर्वे में भी कोईशन था ये मैंने बताया आपको और इसका करेक्ट आंसर है ठीक है 1912 में बना था बिहार का इकनॉमिक सर्वे बार जरूर पढ़ लीजेगा जो लोग भी बीपेसी की देने की सोच रहे हैं प्री भी मेंस भी एक बार ब्यार इकनॉमिक सर्वे मना कई सारे जो फैक्ट होते है ना उसमें भी कई सारे फैक्ट भी जो है वहां पे मिल जाते हैं को कि ऑफीशल अगर जो दो व्वीडियो बनाया थे उन दो वीडियो से आठ कोशन आ जाघाए यह भी उनमें से था नेक्स के सामल की की निमन लिखित में से बिहार में सबसे पहले कंग्रेस मंतराले का नेता कौन सबसे पहले जिसने जो है Congress Ministry बिहार में फॉर्म की थी वो थे कौन श्री कृष्णा सिना ठीक है तो इसका correct answer हो जाए का ना इनका डी नेक्स टेस्ट में which of the following was not a reason for making the sepays of East India Company rebellious मतलब कि जो आपका East India Company के सिपाही थे उनको विद्रोही बनाने का कारण नहीं था मतलब कि यह आपको नहीं यहाँ पर द्यान रखना है पूछ नहीं रहे कारण कौन सा नहीं था ठीक है आप देखें यह वाला तो थाई जो मतलब वह यह ठारा सो सतावन वाले जितने भी reason थे वो सब आपको यहाँ पर करेंगे ठीक है कि पहले सिपाई को जो है यह क्रिस्चानिटी फैला रहे थे तो हिंदू लोग और मुस्लिम लोग जो है थोड़ा सा यहाँ डरे हुए थे कि क्रिस्चानिटी फैला देंगे दूसरा यह भी बिल्कुल सही था कि उनको और रिया जाता था कि आप बाहर जो जब कि उस प्रश्चानिटी फैला जो जो नदी पार करके जाएगा उसका धरम रिष्ट हो जाएगा प्लश भट्टा का टहरा यह भी तो था ही बट्टा जो है उनको मिलता था जो भी उनको यहां पर ने रिमनेशन थोड़ा सा बट्टा मिलता तो वो भी जो है यहां पर रोक दिया आप तो यह वाला नहीं था पस निफिसेंशन और आफ इस नहीं था ठीक है तो ट्रेंट का आंसर हो जाएगा आपका टी यह तीन थे ठीक है अब यह तीन थे तो इसका यह मतलब है कि आप जब आप मेंस में लिखेंगे अगर मालीजे पूच लिए जाए आपसे कि आपको सब्सक्राइब करना है पूरा कि क्या क्या जो है रीजन थे तो यह तीन आप लिख सकते हैं इसका मतलब है हर चीज में जो है अपना जो है आपको जितने मुद्दे की डूड़नी चाहिए तो प्री में भी जब आप क्वेस्शन पढ़ रहा हो तो उसमें मेंस की भी सोच र हुआ है एलेवन को इसन का आंसर जो है डिलीट कर दिया है बिहार की बीपीस साइट ने ठीक है तो इन्हों ने यह मतलब यह आंसर यह कोई नहीं फिर तो ऑफिशली मतलब डिलीट किया हुआ है ट्वैल्थ वाला पूचा इसमें निम्न लिखित में से कौन जो था ब्रिट ट्वैल्थ का करेक्टर अंसर है आपका भी निजाम जो थे हैधराबाद के वो उन्होंने इनके खिराब विद्रों नहीं किया तो वो उनके साथ ही मिलेवे थे ठीक है और एठार सुस्तावन वाला जो है पूरा डिटेल्ट आप देख लिएगा उसमें से काफी कोईशन आ रीजन थे क्यों फेल हुआ कौन साथ था कौन कौन जो है अपोजिट था ही सब्सक्राइब करेक्ट आंसर क्या है ओफिशली करेक्ट आंसर भी निजाम जो था एधराबाद का वो निजात था इंडिगो रिवोल्ड जो था इंडिगो विद्रों किसके बारे में थे यह बत तो पहली बात तो यह कि उनको उस प्राइस में बोला जाता था जो उनको अगर प्राइस भी कम दे रहते और उपर जो सिस्टम जो था तीन बटा बीस तीन कठिया मतलब कि आपके पास मान लिजिए अगर दो सो गज की जमीन है तो आपको तीस गज में जो है उगाना जाएगा इसका जो है करक्ट आंसर है सी यह ठीक है यह बाकी तीनों नहीं है प्रिंट पेजन नॉट वांटिंग टू बट विंग फोस्टू यह तो जो है मतलब यह यह वाला जो है मतलब देखिए इसमें आप्शन बहुत ही ज्यादा क्लोज है ठीक है तो लेकिन इसमें अब आपको यह अब जब इतने क्लोज होते हैं तो पता होना चाहिए कि उनको जो अस्विकार रहता मूल उसके लिए ठीक है तो यह एक चीज है पर जंडा इंडर्स कोई मतलब ही नहीं इसका फोटींथ कि भगत सिंग आजाद भगत सौरी भगत सिंग जो थे जब उन्हों होता है कि जब आप पढ़ें modern Indian history पढ़ें तो मेरे साथ से spectrum से better book नहीं होई भी spectrum की हमारे यह सीरीज भी चल लए बाइलिंग्वल और प्लस एक हम सीरीज का पापा वीडियो दे चुके modern Indian history spectrum का जिसमें English में लिखा हुआ है और पूरा Hindi में समझाय हुआ है ठीक है तो आप द जादा थे स्वारी थोड़ा सा जादा थे मैं कम निकम बोल गया था जादा थे यह जब इन्होंने assembly में बाउम फेक आता तो यह थोड़ा सा जादा थे किस से नेक्स्ट है इसमें जलिया वाला बाग जो नरसंगार हुआ था वह किस गांधियन सत्याग्राइब के context में था यह पूछा है आप से 15 कब भी है ठीक है रॉलेट सत्याग्राइब जो चल रहा था उस टाइम पे रॉलेट एक्ट के खिलाब जो है सब लोग जमा हो रहे थे तब ही 13 अपरेल को यह जलिया वाला बाग में सब लोग जो है प्रोटेस्ट करने के लिए थे और फिर जो है यह जनरल डायर ने वो आपका आदेश दे दिया तो कहीं लोग जो है मारे गयते जलिया वाला बाग आपको जरूर पता होने चीए अच्छे से में ली जो क्या हुआ था इसमें जब प्रोटेस्ट चल लेती उस टाइम पर बहुँच जादा तो दो लीडर थे एक का नाम था सत पूद दिन किचलू ठीक है इनको और्रेश्ट कर लिया गया था इनी के विरोध में यह सब चीजे जो है यहां पे पूरा एक जलिया वाला बाग था अमरस्तर में अमरस्तर में था याद रखेगा तेरा अप्रेल को बैसाकी के दिन वो लोग मिले थे प्रोटेस्ट करने के लिए बैसाकी मतलब सिख फेस्टिवल जो होता है उसमें फिर यह आया डायर और इसने पूरा ओडर दे दिया सबको मारने का अच्छा इसमें कुछ इंपॉर्टेंट और फैक्ट बता दे रहा हूं मैं आपको कि कई सारे इस पर जो है यह क्लेम हुए कि कोई कह रहा था कि इस टाइम की हजारों लोग मारे गया तो इसमें अलग अलग जो है रिपोर्ट आई है और अगर आप फाइनली देखेंगे तो कई सारे चीजे यहां पर देखने को मिल सकती है कि मतलब कैस्वल्टीज कितनी थी तो एक पहली बात तो एक हंटर कमीशन इसके लिए बनाय गय थे एक इन्वेस्टिगेशन हुआ था एक मीटिंग हुई थी इंपीरियल लेजिलेटिव काउंसिल की 12 सितंबर 1919 में और उस इन्वेस्टिगेशन को लीड किया तक इसने पंडित मदन मोहन मालविया ने उन्होंने बताया था कि करीबन जो है टोटल मिला के 42 बच्चे 42 भी था लब बहुत सारे अलग अलग क्लेम हुए इसमें अलग की ठीक एक स्वामी सुरद्धानन थे उन्होंने बताया था कि पंद्रह सो डेथ हुए थी वहां पे तो इग्जैक्ट फिकर शायद नहीं पता है किसी को इसके कॉंसिक्वेंस भी बहुत सारे हुए थे फिर इ दो और चीज बताता हूं बहुत इंपॉर्टेंट है पीसेस वाले ध्यान से सुनना यह पीसेस और बीपेसी में आ सकता ही है कि गांधी जी ने जो रॉलेट सत्यक्राइब जो लॉंच गया था रॉलेट एड के खिलाब जिसको ब्लैक भी बोलते हैं नो अपील नो दलील न मुव्मेंट को जो है रॉलेट सत्यक्राइब को बंद कर दिया और इसको बोला हिमालयन ब्लेंडर है समझ रहो हिमालय की तरह जो है यह हिमालय की तरह यह गलती थी यह समझ लीजिए हिमालयन ब्लेंडर अगर आपसे पूछा जाएगा कि किस ने बोला यह पूछ सकते हैं तो पहली बाद तो गांधी जी ने बोला किस एक्ट किस जो है सत्याग्रा के संधर में बोला था। रॉलेड सत्याग्रा के संधर में बोला था। कब बोला था shaking. अन्ठी 1099 में बोला था। अब देखे जब यह जलिया आवाला बाग का वो भी त्याग दिया था ठीक है केसरे इंद वाला वार्ड त्याग दिया था जो उनको कब मिला था बोयर वार के टाइम पे मिला था तो यह सारे आपको जरूर याद रखने चाहिए बहुत इंपॉर्टन फैक्ट एक चीज से मैंने देखे कितने सारे कोईशन आपके बना मतलब बदला लेने के लिए एक उधम सिंग का नाम आपने जरूर सुना होगा तो उधम सिंग जिनकों की जिनोंने और एक उनके बारें फैक्ट उधम सिंग ने लंडन में जाके इनकी जगह दूसरे डायर को मार दिया था ठीक है उनका नाम था माइकल ओडायर ठीक है काम इन्होंने किया था रेकिनाल ने जो अमरत सरकांड वाला और ये उधम सिंग जी ने इनको मार दिया था महम्मद सौरी माइकल ओडायर को यह जरूर याद रखेगा या पर बहुत इंपॉर्टन फैक्ट है उधम सिंग के बारे में जरूर याद रखेगा अच्छा आप से यह पूछ लिया जाए जब यह उधम सिंग उन्हें मार दिया था तो इनको फिर कस्टडी में लेकि 1940 में हैंक कर दिया गया था यह जरूर याद रखेगा इन्होंने कहां पर मारा था लंदन में मारा था और यह किस से असुसीटेट थे गदर पार्टी से असुसीटेट थे ठीक Hai और जो है इनका नाम एक कर दिया गया था जब इनको कस्टडी में लिया गया था तो इन्होंने अपना नाम रख्का था राम मुहमध सिंग आजाद टीक feeder यह यह पूरा नाम रख्ख था था तो यह अगर आप से पूर लिया जै कभी किराभा मुहममध सिंग आजाद यह किसने नाम रखा था अपना यह उदम सिंग ने रखा था जिनकों की occasionally हम लोग यह भी बोलते हैं शहीदे आजम सरदार उदम सिंग और इनहीं के नाम पर आप देखेंगो उत्तराखंड में एक डिस्ट्रिक्ट भी है ठीक है जो की मायवती ने जब 1995 में थी तब उन्होंन रखेगा और इनको मारना तक इसको रेगिनाल डायर को लेकिन मार किसको आट जनरलोड अगयर को ठिक को नेक्स इसमें की कुंअर सिंग ने रिबेलियन को कब जोईन किया था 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 सब्सक्रावन में यह ब्रिटिश के खिलाब और इसका करेक्टांसर भी कहां पे सब्सक्राइब किस जगह सामिलो थे पटना से समय तो यह तो 1857 वाले वीडियो में है सब कुछ मैं आपको मैं काम करूंगा 1857 वाला ना उससे निकाल के एक वीडियो बनाके अलग से दे दूंगा कंपाइल करके नेक्स में कि किस टेरिट्री में ट्राइबल ने रेबल हो ग सब्सक्राइब कोई नहीं था नेक्स में कि सो अलवेज विड़ा सेंट एंड ओफेंट टू डिक्टेट्स ऑफ चैंबर ऑफ कॉमर्स दा गवर्मेंट ऑफ इंडिया इस कारीड डॉन और इस इस दावाइट मैंस बर्डन मतलब यह समझते थे कि इनका बर्डन है कि हमको य जो है सिक्षित करें बेवकूफ कहीं के यह जो है हमने इंडिया ने पूरे दुनिया को ग्यान दिया सब कुछ ठीक है और यह अब मतलब उस टाइम की फिलोस्पी देखो पॉलिसी देखो यह कहते थे हम इसलिए सब कालोनी बना रहे हैं कि जो है हमको यहां पर सब को पूछा गया है यहां पर इनमें से किसी ने नहीं बोला था यह सुरी इनों यह इसने बोला था सच्चिदानन सिना जी ने बोला था तो यह इन्हों ने बोला था कि आता सदयों सहमयति के साथ और अक्सर वाडिज मंडल के निर्दिरों सुपर भार चलती और इसे वाइट म नहीं नेक्स रैस में की इन में से कौन सब पहला सत्यक्राइब गांडी जी नहीं नहीं पर नेक्स धान्दी जी का जो नोन कोपरेशन मुमेंट था उसमें दारू को छोड़ने की बात कही गई थी और इसकी वज़े से बहुत ज़्यादा लॉस हुआ था तो गॉपर्मेंट जो था प्रोविंस का उन्होंने एक लिश्ट जारी की थी उन सारे जो दारूपी रहते उस टाइम पे लोगों को भढ़काने के लिए जो है उनको की और दारूपीर जी यह वाला कुश्चन है कि कौन सा था यह बड़ा मतलब भुस के पूछा है कुश्चन इसका करेक्टर अ आगे हैं और दूसरे लोगों को दारूपीने के लिए पर्सुएट कर सकें मतलब इंस्पायर कर सकें कि दारूपीना बढ़ियां बात है यह यह मतलब यहां पे गुल मिला के यह बियार में हुआ था मतलब यह वाला तो थोड़ा आजीब सा मैंने नहीं दिखा था इस्तिक लगा था उसको अपोज करने के लिए क्या क्या चीजे इसमें की थी यह आपको बताना है कि मतलब नमाग भी बना रहे थे और प्लस कुछ कर भी जो है उन्होंने देना बंद कर दिया तो उसके साथ भी रोद किया तो वह कौन सकता 21 का जो है आपका करेक्ट आंसर होगा बिहार किती जिसने फरवरी दो सारी 1938 में रिजाइन कर दिया तो किस रीजन की वह से किया था यह पूछा है आप से जल्दी से करेक्ट आंसर बताए इसका और आप लोग थोड़ा सा इसमें जो है ना एक्टेम्ट कर सकते हैं क्योंकि मैं थोड़ा बीच में टाइम लेता ह इसके फाउंडर कौन थे इसके फाउंडर थे सहजानंद सरस्वती यह बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जरूर याद रखेगा इसका मतलब बेसिकली नाम क्या था बिहार प्रोविंशियल किसान सभा बीपी के एस और इसको फाउंड कप किया गया था 1929 में किया था यह ज जमीन दारी जमीन दारू के अगेंस जो उकुपेंसी राइट से लिटेट तो यह मतलब फार्मर मुव्मेंट का एक तरह से यहां पर बहुत रतने हैं उससे एसको एक है किसान सभा ठीक है किसान सभा कब ऑर्गनाइज हुई थी 1922 में तो यहां पर यह वाली पूछिए 1922 में इसको किस ने की थी मुहम्मेद जुबैर और श्री क्रस्न सिंग ने की थी मुहम्मेद जुबैर ने और प्लस श्री क्रस्न सिंग ने मुंगेर में किया था किसान सभा को और्गनाइज किया था 1922 में तो यह एक चीज है दूसरा चीज है उसका मतलब जो है उसको और आपडेट किया गया बिहार प्रोविंशियल किसान सभा में जब जो कि बनाए गए 1929 में सौवामी सहजानन सरसुति के द्वारा इसलिए हैं पर कंफ 이제going करने की कोशिश करी है تو जब आप से बिहार प्रोविंशियल किसान सभा पूछेंगे बीपी केस तब स्वामी सहजानन सरसुती का नाम होगा सिर्फ बिहार किसान सभा पूछेंगे तो इसमें से कोई नहीं होगा क्योंकि 1922 में किसने मिलाई थी मुहम्मद जुबायर और श्री क्रस्ट सिंग ने मुंगेर में मनाई थी नेक्स इसमें है कि immediate cause क्या था डेकन राइट जो 1875 के हुए थे उसका immediate क्या cause था ये बताना है आपको immediate cause क्या था high interest जो रेट चार्ज कर रहे थे महाजन वो था mainly immediate cause उसी के वएस से डेकन राइट राइट थे 875 में ठीक है डेकन के दंगे बोल सकते हैं या फिर मतलब जो है उस टाइम के विद्रो बोल सकते हैं तो उतातकालिक कारण क्या था महाजनों जारा द्वारा लगाया गया उच्च व्याजदर थेक 25 में बात करते हैं इसमें रजनी पालमी दत्त ने बोला था they fought they both fought and collaborated with imperialism इसमें किसके बारे मता आ गया ये पूछा जा रहा है मतलब कि जो बारे में ये बताना है आपको 25 का जो है करेक्ट अंसर है भारती राष्ट्री कॉंग्रेस यानिकी ऑफिशल अंसर ही है 26 में which of the following was not a nationalist newspaper ये बड़ा इसका करेक्ट आंसर होगा डी ठीक है इसका करेक्ट आंसर डी क्यों होगा ये बताई और क्या वो आज के संदर में भी किस प्रारतना समाज फिर यंग इंडिया प्लस लोग हितवादी सत्यसोदक समाज रहनुमाई मजदा या संसभा ये किस इसके फाउंडर बतलब को मिलाकर बताना है कि कौन को इस तो इसमें आपका 27 का करेक्ट अंसर होगा आपका भी ठीक है तो यहां पे देखिए जो ये प्र पालरी देश्मुक को मोलते हैं शक्त सुदक समाज के जो है फाउंडर थे जोतिवा फुले ठीक है और प्लस जो है रहनुमाई माजदा यान सभा ये है आपका नौरो जी दादा भाई नौरो जी ठीक है नौरो जी फुर्दोन जी इसमें यह द्यान लेते हैं कि सभाई माजदा यासन सभा यानिक रिलीजियस रिफॉर्म एसोसियेशन फाउंड किया था ठारा सो क्यावन में ठीक है यह एक इंपोर्टन बात है जरूर याद रखेगा ठीक है तो यह इसका करेक्ट रांसर होगा है फिर 28 में आप बताईए इसमें करेक्ट रांसर क्या हो ठीक है तो यानि कि दा हिंदू के एडिटर कौन थे आपके जी सुप्रमन्यम ऐयर केसरी के कौन थे आपके जो है बाल गंगधर तिलक बेंगॉली के थे सुरेनाथ बनर जी और हिंदुस्तानी के थे आपके गंगा प्रसाद वर्मा और सुधारक के थे गोपाल क्रश्न गो कुछ लगे कि क्या चीज़ पढ़नी चाहिए कोई आपके पास कुछ ना दिखे रास्ता हर चैप्टर के जो लास्ट में समरी दिविए प्लस जो लास्ट के चालिस पचास परनों की जो वह अपेंडिस दिविए वह पढ़ लिए उसमें से भी बहुत सारी सवाला जातने है नेक्स इसमें आपको कि कौन सा फ्रिंसली स्टेट था जिसको की ब्रिटिस नहीं कर पाये थे यह बताना है ट्विए नाम नहीं नहीं कर पाये थे तो आप यह थोड़ा से लिमनेट करके भी कर सकतें ग्वालियर का थी एक रेसिडेंसी थी पॉलिटिकल ऑफिस टाइप का प्रिटिश इंडिया एंपायर का और यह 1772 से लेके यह था पूरा जब तक ब्रिटिश नहीं गया उन्नीश सटाले तक ग्वालियर रेसिडेंसी जो थी इसको सेंट्रल इंडिया एजेंसी के एंडर में कर दिया गया था ठारा सो चोवन में और फिर इसको सेपरेट करके 1921 में जो है अलग कर दिया गया तो यह नहीं था मतलब इसका आंसर होगा B ठीक है नेक्स्ति इसमें देखते हैं ती इसका क्या जो है करीबन जो है पत्चिस दिन की माज थी बारा मार्च दो उन्निस सो तीस से लेके यह च्छे प्रेल 1930 तक चली थी तो यह आपको आद को यह सोरी पत्चिस नहीं 24 दिनकी माज थी टोटल मिला के और यह एक तरह से इन यह नॉन वायलेंट सीविल डूस अबरेंज आए चीज में जो ब्रिटिस ने सॉर्ट मोनोपोली जो है वह पूरी सटेब्लीज कर ली थी पर इसमें आपको पता तो उसमें आपको पता है कि कितनी सारी चुछार्ण होती ती इतने उनके हाई चार्जेज और के पास तो यह चीजों में नहीं तो यह सब उसका पूरा एक अधिकार हो जाता है लेकिन जो यूजर है उसके जो इस्टूडेंट है या फिर जो कस्टमर है उनको घटा होता है क्योंकि उनके पास ऑप्शन ही नहीं जाओगे कहां पे आप अगर आप उनसे पंगा लोगे तो फिर बस हटा देंगे तो आपके पास दूस 240 माईल तक चले थे यह कहां से कहां तक चले थे साबर मती आस्रम से लेके डांडी तक चले थे ठीक है जिसको नौसारी उस टाइम पर बोलते थे और करीबन 78 लोग इनके साथ थे जो इनके मतलब पूरा साथ रहें 10 माईल पर डे चलते थे यह तो यह सारी चीज़े आपको अभी मैंने बताया इसमें 30 का जो है इसमें correct answer है आपका E ठीक है इसमें E क्यों होगा यह आप समझ यह देखिए इसमें 30 वाले में आपका E में लिखा हूँ है non of the above और more than one of the above तो अगर दोनों condition है तो आपका जो है E होगा तो यहां पर कौन सी condition होगा आप बताए इसलिए जो मैंने बाकी fact बता है याद रखेगा मोपला जो rebellion हुआ तो 1921 में यह कहां पर हुआ था 31 का बी है इसका answer केरल में हुआ था ठीक है बहुत famous है मालाबार रीजन में हुआ था आपको जरूर पता होगा यह ठीक है एक mass uprising थी यह और 1921 में हुआ था यह तो यह भी जरूर याद रखेगा यह और यह एक तरह से यह था इसमें मालाबार रीजन में हुआ था मालाबार रिवोल्ट भी बोलते है इसको तो जरूर प्याद रखिए इसको स्वदेशी मुव्मेंट जो हुआ था इंडिया में वो किसके टाइम पर यह आप से पूछा है यह ठीक है इसका आंसर होगा भी ऑब्यसी बात है इंटी बेंगॉल जब परटीशन हो था तब ही स्वदेशी मुव्मेंट जो है स्टार्ट हो गया था औ हुआ था 1905 में हुआ था यह जब लॉड करजन ने जो है बेंगॉल के पार्टीशन की बात करी थी इस मुवमेंट से लेटर मतलब स्वदेशी और बॉयकॉर्ट मुवमेंट एक चला था आपको याद होगा अगर आपने मॉडर्न मतलब याद ऐसे कह रहा हूं जैसे मैं आ और विंदो घोष थे बाल गंगादर तिलक थे लाला लाजपत रहाय थे और प्लस और भी कई सारे लिडर से इन ये बड़े लिडर थे मतलब ठीक है तो सवदेशियों बॉयकॉर्ट मुवमेंट था वो और यह एंटी बेंगॉल प्रेटीशन के टाइम पर यह था यह ठीक next prank मुई कि बेंगॉल प्रेसिडेंशी सोड एसोड तो किस ने स्चेब़िश किया था तो इसका आंसर है इन में से कोई भी नहीं टीक बेंगॉल प्रेसीडेंसी जो ईसो्टीश यह सन है उसको किसने इस्टेब्लिस किया था वो आपको याद रखना है बद्रूदीन तयब जी ने फिरोज शाह मेता ने और केटी तेलांग ने अठारा सो पचासी में किया था यह बॉंबे प्रेसिडेंसी एसोसियेशन अच्छा एक जी और याद रखेगा जो यह बद्रूदीन तयब जी है यह पहले मुस्लिम थे जो की इंडियान नैस्नल कॉंग्रेस के अध्यच्छ बने थे यह जरूर याद रखेगा अच्छा सब्सक्राइब जो कहां पर अलहाबाद में तो यह सारी चीज़ आपको याद अधिशनल प्रेक्ट बताएं और यह एक चीज़ और मैं कोई ऐसे मतलब मुझे रटे हुए नहीं मैं इसमें बीच-बीच में जो है पूरा गूगल और विकीपीडिया का पूरा भरपूर यह आपको होता नहीं 34 का करेक्ट आंसर होगा आपका बी लॉड करजन ने किया था तीक है इंपीरियल केड़िट कॉप्स किस ने किया था लॉड करजन ने किया था यह और 1901 में स्टैबलिस किया था यह military training जो है एक्स्टेंड कर दी गई थी पहली बार और यह इसी लिए जो है इसी के फॉर्म में की थी इंपीरियल क्रेड़िट कॉप आई सी सी लॉड करजन ने किया था लॉड करजन अगर आपको याद हो तो गवर्णर जन्रल और वॉइस रहा था इंडिया का उनिस सो पास से दस के टाइम पर बेंगॉल का पर्टीशन भी हुआ था तो यह इस दिन हुआ नहीं था लेकिन इस दिन एनाउंस्मेंट की गई थी कि होगा इस ने की ती करजन ने की थी जो उस टाइम का वोईस रहा था इंडिया का तो यह इग्जैक्ली हुआ कब था वा था 16 अक्टूबर 1905 को यह जरूरिया रखेगा इसमें क्या था कि जो आपका य यह मुस्लिम डॉमिनेटेड एरिया था इस्टन वाला उसको अलग कर दिया गया था हिंदू डॉमिनेटेड कह रहे थे कि वेस्टन एरिया से यह वा था बाकी पूरा आपको जो है एक्जैक्ली आपको याद रखना चाहिए और इस पार्टीशन और बेंगॉल को अगर आप लोग भी जो है इसमीं पार्टीशक्राइब करते रहें नेक्स्ट इसमें कि किसको लाइफ पॉनिस्मेंट दिया गया था यहाँ पे जो अकारst जान मदनलाल डिगरा जो है एक तरह से जो है यह इंग्लाइंड में जब यह पढ़ रहे थे उस टाइम पे तब यह हुआ था यह इन्हों ने विलियम हट जो है करजल वाइल को मार दिया था ठीक है तो यह आप याद रख सकते हैं कि इंडियन हाई कमिशन की पोस्ट किस एक्ट के द्वारा क्रियेट कर रही थी यह वाला कुश्चन अभी यूपी पीसेज में भी आया था इसलिए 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 आप हमारा कंपाइलेशन पढ़ सकते हैं वेबसाइट में दिया हुआ है सब कुछ तो इंडियन हाई कमिश सब्सक्राइब देख सकते हैं और जो है पॉलियम और नाम था सर ददीबा मेरवान जी दलाल ठीक है इसमें इंडिया ने ने कॉंग्रेस ने किस राउंड टेबल में पार्टिसिपेट नहीं किया था यह आपको बताना है तो इसमें आप दियान लख सकते हैं कॉंग्रेस गई थी गांदी जी के नेत्वत में सिर्फ सेकेंड में पार्टिसिपेट किया था कॉंग्रेस ने और उसमें कौन कौन और जो लोग थे जिनों ने राउंड टेबल को यह आपका यह जो है अटेंड किया था सरोजनी नैडू जिनोंने इंडियन की वोमेन को आपका जो है यह अटेंड किया था सेकेंड वाला जो है ठीक है तो इसका अंसर मेरे साब से तो यहां पर यह यह वाला होना चाहिए कि महात्मा गांधी जी ने इंडिया नेसल कॉंग्रेस का कौन सासेशन को प्रिसाइट किया था यह बताना है बहुत इंपोर्टन कोईशन है 1924 वाला किया था जो कि कहां पर वह था बेलगाम में ठीक है बेलगाम में हुआ था यह जरूर्याद रखेगा इस मैंने एक्स दि में आया था जरूर्याद रखेगा United Kingdom UK की सरकार ने बिजा था इंडिया में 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 ली वही था कि transfer of power कैसे shift करेंगे बिटिस गवर्मेंट से इंडिया लीडर्शिप को ठीक है तो में ली वह था कि इंडिया की unity को और यह सब चीजों को कैसे बचा जा सकता है आला कि यह सब country of state थे इंडिया के फिर सर स्टैनफोर्ड क्रिस्प प्लस थे आपके यह जो यह सर स्टैनफोर्ड क्रिप्स हो गया प्रेसिडेंट थे यह बोड़ ऑफ ट्रेट के एवी एलेकसेंडर हो गया जो की पहले लौड थे एड्मिरेल्टी के तो इन यह तीन मेंबर थे यहां पर फिर किसने जो है पेंपलिट बता था नाउ और नेवर यह बढ़ा पताना इसका पहुरेक्ट आफर यह चली से पता है तो इसका करेक्ट आसर होगा और और मार्चला थे गाठीसंट बगिए और पाकिस्तान में से 1933 में ठीक है और यह पहली बार जो है यह पाकिस्तान का नाम पाकिस्तान लिया था तो ये भी पूछा पूछ सकते हैं आपसे कि पहली बार पाकिस्तान का नाम तrage ङांट ते रखा था चौदरी राइमत अली निगा था ये राउंड टेबल जो मुशलमान है तीन करोड के सबस्ट जो मुसलमान है वो पाँच नौर्दन डीजन तो जो थे उस ताम की प्रिटिशने में उसमें रहते हैं तो उनको मलाक जो बन सकता है पाकिस्तान अब देखें पी से क्या होता है पंजाब ए से हो गया आपका अफगानिया के से हो गया जो है कश्मीर ऐस से हो गया सिंध और बलूचिस्तान से निकाल लिया तान तो पाकिस्तान बताया इन्होंने तो यह सबसे पहले जो है पाकिस्तान की शुरुआत थी नेक्स इसमें सती को किसने डिक्लियर किया था यह वाला कुश्चन बहुत भार पूछते हैं यह लोग ब जिल्यंप में नेक्सिन पंजाब लिनेशन गी कब पास किया गया था यह बताना है आपको तरりました में पनिति पास किया गया था मंजाब लांड अलीनेशन एक बजसेंट एक प्रिति किया कि ठांस प्लाइंड पंजाब प्रोवेंज में ठीक है इन्होंने एक टेगरी वी क्रियेट की ती एक्रीकुल्च्रल ट्राइब्स यह सब इंपॉर्टेंट चीज है इसमें नेक्स में डिपार्टमेंट ऑफ इस्टेट किसके जो है टाइम पे जो है यह किसके अद्यच्चिता में स्ताफित किया गया था यह बताना आपको 30 करेक्टर आंसर आप अपे सरदार पटेल ठीक है सरदार पटेल के अंडर में डिपार्टमेंट ऑफ इस्टेट जो है इस्टैबलिश किया था चार्डार पटेल नहीं पूरा यह चार्ज गया था श्रेट दिपार्टमेंट का 1947 में और फिर बात आपको कि संथल रिवोल्ट कब हुआ था बहुत ज्यादा इंपोर्टन कोई रही है संथल रिवोल्ट हुआ था आपका कब 855 से लेके 56 तक मैं बदा रहूं आपको आप स्पेक्ट्रम के जो लास्ट के जो नेक्स रहे हैं उनको रट लो बीपी एससी में अगर आपने रट ल में हुआ था और एरिया के कौन-कौन से इंफ्रेंस में भगनपूर से लेके राजमाहिल तक थे ठीक है में लीडर कौन-कौन थे सिद्धू और कानू बाकी तो बहुत जादा डिटेल हो जाएगी नेक्स इसमें इनमें से सुरेंदनात बैनर्जी को किस यह जो है इंडियन सिविल सर्विसेस से हटा दिया गया था ठीक है यह हटाया गया था 1869 में तो इसका अंसर होगा यहां पर लेकर सुरेंदनात बैनर्जी जो थे उन्होंने इसका जो उस टाइम में जैसे जो आज होता है यूपीएस का इसका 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 एक्जाम दो बार क्वालिफाई किया था पहली बार 1869 में विवाद हुआ था उनका और उनको जो है अब मतलब एक तरह से क्वालिफाई तो किया था उन्होंने लेकिन एज़ डिस्प्यूट हाला कि इसमें कोई आप्शन नहीं दिया हुआ ठीक है इसमें आंसर इसका यह हो सकता है यहां पर क्योंकि पहले इनको 1869 में जो है इन्होंने क्लियर किया था ठीक है लेकिन उनको डिस्वालिफाई कर दिया गया था एज की वज़े से कि एज जो है उस टाइम 21 होती थी ले फिर उस टाइम पर जब यह असिस्टेंट मेजिस्ट्रेट थे सिलेट के असम के लिए सिलेट के तब उनको एक क्लेरिकल की वज़े से यहां पर हटा दिया गया था अब बंदब पोलिटिकल एसोशीएशन बे थे इनके तो 1864 के असपास ही सब हुआ था एक्जैक्ट यह कह किती याद रखेगा फादर ऑफ डायर की किसको बोलते हैं वैसे तो यह क्वेशन मेरे साब से पॉलिटी का भी हो सकता है या फिर यह हिस्ट्री में विदिया गया क्योंकि जो रेगुलेटिंग एक्ट है जितने भी कॉंस्ट्यूटिशनल जो डेवलप्मेंट हुआ है ना है यह आप याद रख सकते हैं उनको दें लिवल देंखया अब यूर्स को अब यह बताई है यह यह दो कॉइशन है आपसे फादर ऑफ लोकल सेल किसी कवर्नेमेंट किसको बोलते है और फादर ऑफ कम्णल इलल क्रीट किसको बोलते हैं जल्दी से क् svp बताईए नेक्स जे सब्सक्राइब का नाइंटीन थर्टी सिक्स यानि की यह है इसका करेक्ट अंसर ठीक है तो यह आप इसमें देख सकते हैं अट आल इंडिया और इंडिया किसान कॉंग्रेस यह अप्रैल 1936 में की गई थी लखनव में की ती यह जरूर याद रखेगा और किसने करी ती इसको स स्वामी सहजानन सरस्वती और उस टाइम उनके सेक्रेटरी कौन थे एंजी रंगा यह सारी चीज़ा आपको इन्फरमिशन याद रखनी है क्योंकि तोड़ तोड़ के कुईस्चन मनाते रहते हैं इसको तो फिर से समझेजे ऑल इंडिया किसान कॉंग्रेस ठीक है कब की ग अर्ती किसान सबाई या फिर ओल इंडिया किसान सबाब बोल सकते हैं ठीक है तो यह इनका करेक्टर अंसर है नेक्स इसमें कि इनमें से किसके वाइस रोय पीरेट के टाइम पर राज बहादूर और खान बहादूर जो है यह इंडियास को देना चालू हुआ था और इसका क इनमें से कोई भी नहीं था ठीक है राय बहादूर किसको दिया गया था हिंदूओं को दिया जाता था और खान बहादूर जो जिया जाता था यह भी याद रखेगा ठीक है तो यह जो दो टाइटल थे राय बहादूर किसके लिए हिंदूओं के लिए और खान बहादूर मुस्रिमों के लिए किसने देना चालू किया था लॉर्ड हार्डिंग टू ने और कब से चालू किया था 1911 में नेक्स रेस में बिर्सा को जो है कैप्चर कर लिया गया था जब वो सो रहे था कब बिर्सा मुंडा ये बहुत इंपोर्टेंट बिर्सा भगवान भी बोलते हैं 1900 में ठीक है तीन मार्च 1900 ये डेट रट लीजे क्योंकि बहुत इंपोर्टेंट है ये और जब वो कहां पे थे जाम को पेई करके एक फॉरेस्ट जाम को पाई करके फॉरेस्ट है चक्रधरपुर में वहां पे सो रहे थे तब इनको जो है कैप्चर कर लिया गया था और फा कोशन नमबर 50 तक ग्या अनसर की आवाद में आपने सुने ये modern Indian history questions अब आगे मैं आपको बताना चालू करता हूं BPSC previous year questions से हमारा कोशन नमबर 51 है कि मुसल्मान अगर संतोष्ट होगा और खुश होगा तो भारत में British सत्ता का सबसे बड़ा कह सकते हैं बांध बन जाएगा या फिर supporter बन जाएगा ये कह सकते हैं हम लोग तो बलवार का मतलब literally बांध होता है या supporting structure होता है तो इसमें ये किसने कहा था ये वाग कि ये कहा था www hunter ने option number C अगला हम को बताना है कि मुझे विश्वास है कि Congress अपने विनास की तरफ जा रही है और मेरी यही सबसे बड़ी इच्छा है कि भारत में रहते हुए कि इसके शांते प्रिये निधन के लिए इसका सहायक बनूँ कि किसने कहा था Congress के बारे में ये कधन है Lord Curzon का option number C Lord Curzon Who was elected the first President of all India किसान सभा लगनव में अखिल भारती किसान सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन बने थे ये बने थे आपके स्वामी सहिजानन्द सरस्वती option number C Sir Michael Doyer को कब 13 March 1940 में गोली मारी गई थी London में गोली किसने मारी थी उधम सिंग ने सरदार उधम सिंग ने option number D यहाँ पर सही है उधम सिंग पर फिल्म भी बन रही है तो most probably BPSC को repeat कर सकता है विक्की को ओशल जो है ये उधम सिंग का किरदार निभा सकते है most probably अगला मारा question है कि who was the first sorry who was the Prime Minister of England when the Montec Chalforms Act was passed in 1919 तो 1919 में जब Montec Champs Ford अधिनियम पारित हुआ था मिंग्लेंड का प्रधान मंत्री कौन था इस question का answer clearly आपको spectrum में मिल जाएगा इसका answer है Lloyd George ठीक है Lloyd George who became champion of socialism and wanted to overthrow of British rule princely state's landlordism and capitalism in 1933 मतलब कौन जो है समाजवाद का समर्थक बना था British आसन ये provincial government को जमीनदारवाद को पूजीवाद को उखाड़ फेंकना चाहता था 1933 में ये थे of course जवहार लाल ने रूप्शन उमबर B यहां पर आपका सही है अखिल भारती forward block यानि All India forward block की स्थापना के लिए सुभास चंदर बोस के साथ जुड़े और आयने अंदोलन के साथ भी जुड़े रहे इन विक्ति का नाम बताना है हमको तो personality से काफी सारे questions पूछे जाते हैं इंडियन revolution भारती क्रांती की जन्नी किसे कहा जाता है इस question का answer है डी मैडम भीखा जी रुस्तम कामा option number D यहां पर सही है देखी यह तो हर जगह given है कि house of commons के बने थे वो और पहले भारती यह थे जो की मनलब गया थे महाँ पार्लिमेंट में लेकिन किसकी टिकट पर उन्होंने चुनाव लड़ा था उन्होंने चुनाव लड़ा था liberal party की तरफ से ठीक है यह बहुत कम जगह दिया हुआ है स्वराद party का जन्म किसकी असफलता के बाद हुआ था स्वराद party जो है किसकी विफलता के बाद बनी थी यह question BPSC ने previous paper में तीन से चार बार repeat किया है 6-7 सालों में तो आप देख रहें इसकी importance यह question directly आ सकता है इस question का सही answer option number A असायोग आंदोलन चटगाउं शस्त्र छाप आमारी योजना किसने बनाई थी चटगाउं आमरी raid has been planned by या had been planned by सूरे सेन इसका answer option number A which journal is not associated with the revolutionary activities काउन से जर्नल जो है associated नहीं है तो of course जो महात्मा गांधी का जर्नल होगा वो तो कुरांतिकारी के अद्धिवदियों से related हो इनहीं सकता तो यंग इंडिया जो है जर्नल किसका था महात्मा गांधी का ठीक है option number T भारती राश्टी कॉंग्रेस के अगरदूत कौन थे who was the precursor of the Indian National Congress देखे हमेशा ही यह question जो है तेड़ा मेटा करके पूछा गया है इस question का सही answer आपको पता देते हैं Indian Association ठीक है Indian Association सबसे पहले बनाया गया था और उसको Congress का precursor माना जाता है ठीक है 1876 में इसके स्थापना हुई थी और सुरेंद्र नाथ बेनर जी और अनंद मोहन बोस इनके founder members थे ठीक है अगला हमारा question है कि खुदाई कित्मतदार को किसने संगठित किया था यह खुदाई कित्मतदार तर्म बहुत important है इससे BPSC ने चार से बात बार question बनाया है एक ही दो अगला हमारा question है कि cabinet vision भारत कब आये था ठीक है अब देखो cabinet vision के बारे में विकीपीडिया में सर्च कर लेंगे इसका answer आपको मिल जाएगा मार्च 1942 इसका answer है लेकिन एक बार exact date भी पूछ ली थी ठीक है तो उसको आपको option से करना थे क्योंकि exact date कहीं पर नहीं दी हुई है cabinet vision भारत डेली में आये था ये बात सही है मार्च में लेकिन exact date नहीं दी हुई है कहीं भी clearly spectrum में भी नहीं है who was the governor general of India in 1957 तो कौन होगा जो सबसे पहले बाइसराय बना था Lord Canning option बर C अगला हमारा question है कि कौन से कथे निम्ट में से सही है तो ये वाला question यहाँ पर सही है अठरव 57 में दर्भंगा, डुम्रा और हटवा के महराजाओं और उनके साथ ही जमीनदारों ने पुरुषों और पैसों से अंग्रेजों की मदद की ठीक है यानि कि आदमियों से आदमी भेजे और पैसा भेजा अंग्रेजों की मदद करने के लिए ठीक है अगला मारा question है कि पागल पंत की स्थापना किस ने की थी ठीक है इसका सही answer है करीम शाह option बर B अब यहाँ पर बताना है कि फराजी कौन थे फराजी अंदोलन से फराजीयों से question विहार को पूछना काफी पसंद है ठीक है फराजी कौन थे ये followers थे ठीक है followers थे किसके हाजी शरीयत उल्लाह के हाजी शरीयत उल्लाह के अनुई आई थे अगला question है कि रामोसी विद्रो की भागुलिक स्थिति क्या थी कहां पर रामोसी विद्रो हुआ था रामोसी बेसिकली ट्राइबल ग्रुप था ठीक है ट्राइब थी रामोसी जो कि मराठों के इंतरज़त काम करती थी लेकिन जब मराठों का annexation शुरू किया बिट्रिश ने तब वो बिरोजगार हो गये थे इस जैसे चितर सिंग के नेतरत्व में 1822 में विद्रो की शुरुआत होती है अगला कोशन है कि वगहरा विद्रो कहां पर हुआ था वगहरा अप्राइजिंग हुई थी बढ़ोदा के आसपास ठीक है option d अगला कोशन है कि new lamps for old लेक श्रंखला है जो है इसमें सर वहारा वर्क के साथ संपर्क से बाहर होने के लिए यह कॉंग्रेस की अलोचना की गई थी the new lamps for old was a series of articles that criticized the congress for being out of touch with the proletariat यह article किस ने लिखे थे यह लिखे थे और बिंदो घोष ने ठीक है option a अगला कोशन है बंगाल विभाजिन के बात कौन सा आंदोलन आपको देखने को विला था आपकोर्स इसका एंसर हो जाएका सुदेशी movement option number b मैडम कामा ने 1907 में प्रथम तिरंगा ध्वज कहां पर आये था यह बहुत अच्छा question है इसको हमने अपने जो टॉप 500 questions जो दिये हैं BPSC पेट रुपको उसमें भी इसको शामिल किया है हलांकि हमारे question one-liner या one-word वाले answer नहीं होते है one-word answer वाले नहीं होते है statement और matching वाले इस question का सही answer है Stuttgart Stuttgart है कहां पर Germany में है तो कभी आपको देश दे सकते हैं कभी जगह का नाम दे सकते हैं directly तो Stuttgart जर्मनी दोनों ध्यान रखिएगा पहला flag भीखा जी कामा ने कहां पर आया था जर्मनी में अगला question है हमारा who was the first Indian woman president of Indian National Congress Indian National Congress की प्रिथम भारती महिला अध्यक्षा कौन थी इसका answer है आपका सरोजनी नाइडू option number C Nightingale of India जिनको कहते हैं सरोजनी नाइडू थी any basic मत लगाईगे कोई कि इंडियन नहीं थी आइडिश लेडी थी अगला question है कि गांधी जी ने भारत में पहली बार सत्याग्राए आंदोलन बिहार में कहां शुरू किया था सबस्ते पहला इनका आंदोलन था चंपा रण में option number A यहां पर सही है एक मानिता चली थी बिहार में जानते थे नहीं इसका answer है कि बिहार के लोग मानते थे कि वे धर्म के प्रतीक थे ठीक है अगला question है कि कि घटना के बाद महात्मा गांधी ने असायोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताई थी अपना biggest blender माना था चौरी-चौरा incident को ठीक है उसी के बाद जो है यह रोकना पड़ा था अगला है 1922 में गया के इंडियनेशल कॉंग्रीस के अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे इस question का answer है चितरंजन दास option number A अगला question directly आपका बिहार जीके से ठीक है मतलब बिहार की history से बिहार की books में आपको देखने को पिलेगा normal books में आपको history की modern की book में नहीं देखने को पिलेगा ठीक है कि छेत्र में राहुल सांक्रतायन 1920 के असायोग आंदोलन में सक्रिये थे तो इस question का सही answer है option number A ठीक है option number A हमारा अगला question है कि स्वामी सहजानंद सरस्वती ने भूमी और जलमार के राष्टे करण की मांग के साथ अखिल भारती संयुक्त किसान सभा का घटन किया था कब किया था यह किया था early sorry 1930 के दाशक में ठीक है 1930 आयाटी वरियंग एज नहीं उनकी मृत्व से ठीक पहले नहीं 1920 पे बिढ़ाई 1930 में हमारा question है who highlighted the plight of the presents of चंपारण by writing under pseudonyms like दुखी दुखी आत्मा और दुखी हृदय दुखी दुखी आत्मा दुखी हृदय जैसे चद मुनामों से लेखन करने वाले और चंपारण की किसानों की दुर्दशा पर प्रकास डालने वाले लेखक क्या नाम था इनका नाम था पीर मुनीस option बर ए पीर मुनीस भारत की Communist Party और राश्ट्री स्वंसेवक संग की स्थापना के करमशे सबसे करीबी वर्ष पैचानना है ठीक है मिलब इनकी स्थापना जो है किन वर्षों में यह पूछ रहे है Communist Party की स्थापना हुई थी 1925 में और RSS की स्थापना हुई थी 1925 में ठीक है एक की September में हुई थी यह दिहान रखना है आपको Communist Party है Communist Party of India Marxist वाली उसकी स्थापना हुई थी September 1925 में और इसकी स्थापना हुई थी December 1925 में आगे हमको बताना है Fill in the blanks नहरु रिपोर्ट का नहरु रिपोर्ट वस ड्राफ्टेट बाइए कमिटी हैड़ेट बाइड़ डैश एड़ सब्जेक्ट वस डैश इस question का सही answer होगा C मौतिलाल नहरु ने head किया था और विशय था इस ड्राफ्ट का भारत में समवयधानिक विवस्था के बारे में अगला question है कि कौन सा गोलमेज सम्मेलन 1932 में 1932 में हुआ था गोलमेज सम्मेलन 1930 में स्टार्ट होता है 1932 में होता है किस के कारण से strategies के कारण objectives के कारण या फिर league में भागिदारी या लोगों की भागिदारी पर तो इसका answer हो जाएगा option number D ठीक है all of the above Catherine Mayo Elders Huxley, Charles Andrews और William Digby के बीच एक आहम रिष्टा क्या था क्यों ये सब लोग common है ये इसले common है क्योंकि इन्हों ने British आसन के दोरान भारत की हालत थी या फिर जो दुर्दाशा थी उस पर अपनी टिपड़ियां लिखी थी अगला question है कि रिमलिकित पंक्तियां किसकी है जारफोर रोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बादवे कातिल में ठीक है किसने काया था राम प्रसाद बिस्मिल ने option number a बिस्मिल सबसे पहली बार पूर्ण स्वतंतरता की मांग को किसने उठाया था बहुत लोग इसको पंडि जवाहरला ने उन्मार कर देते हैं लेकिन इसका answer यह नहीं है इस question का answer है मौलाना हसरत मौहानी मौलाना हसरत मौहानी पहली बार पूर्ण स्वतंतरता की मांग की थी और नारा दिया था इनकलाब का यह भी कई बार पूछा गया है और विहार ने भी कई बार पूछा है इनकलाब का नारा इन्होंने दिया था अगला question है कि महाराश्ट में रामोसी क्रिशक जथा किस ने स्थापित किया था रामोसी present movement महाराश्ट में चलाई थी वर्सुदेव बल्वंत फड़के ने next question है कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किस ने रद करवाय था इस question का सही answer है option number A Lord written अगर पूछ लेते कि लगवाय किस ने था तो इसका answer हो दिया था Lord written ठीक है publisher थे तारकनाद दास option number D यहां पर सही है अगला question है कि गदर आंदुलन की शुरुवात का मुख्य कारण क्या था इस question का सही answer है option number C First World War प्रथम विश्व युद्ध अगला question है कि home rule supporter कि सत्र में अपनी राजनितिक शक्ती में सफल हुए इस question का सही answer है लखनव अधिवेशन Congress का लखनव अधिवेशन जो वह था 1916 में option number A इसमें सही है बढ़ते हैं आगे हम लोग भारती अशान्ती के लिखा कौन है तो Indian unrest ये किस दे लिखी थी Indian unrest लिखी थी Valentine Shirol ने option number D अगर ये question होता कि father of Indian unrest के नाम से कौन जाने जाते हैं तो इस question का answer हो जाता लाला लाजपत्रा है अगला question है मारा कि गांधी जी की नेतरत में 1917-1918 में ऐमधाबाद सत्य अगरे में किस ने participate किया था ये किसान बर्क के लिए नहीं था आंदोलन ये people के लिए भी नहीं था laborers के लिए भी नहीं मज़दूरों के लिए भी नहीं ये था industrial workers के लिए ठीक है industrial workers option number B अगला question है मारा कि किस सहर में 1920 के खिलाफत समीती का सम्मेलन आयवजित किया गया था जिसने गांधी जी से गैर सहयोग आंदोलन को नेतरत्व कानरोथ किया था इस शायद translation error है खिलाफत कमीटी conference was held which requested गांधी जी to lead non-competition movement ये कहां पर हुआ था ये हमको बताना है ये हुआ था अलाहबाद में ठीक है option number C अलाहबाद इस question का सही answer जाएगा option number A no tax to the government अगर पूछले ये हुआ कहां पर था तो उत्तर प्रदेश में हुआ था ये सीतापूर हर्दोई जगहों में और basically लगान देना बंद करने संबंदित नहीं था जो record था भाली उतना ही देना था जो हाइक किया गया था वो नहीं देने की बात की गई थी और forced labor ना करने की बात कही गई थी एक अब बंड में ठीक है तो option number A इसमें सही option के हिसाप से option number A अगला question है कि नाई दोभी बंद समाजी की bycott का एक स्वरूप था जो 1919 में कहां पर हुआ था या क्या हुआ था वह उस लिख के छोड़ देते हैं आजकल हिस्टरिक में यह होता है कि आधा sentence दे देते हैं आधा option से करना होता है तो यह प्रताबगर district में हुआ था पीजैंड्स ने इसको किया था और basically इसमें क्या था कि जो जमीनदार थे या जो भी लैंडलोड थे ज्यादा के इराया पर सूलते थे तो ना ही धोबी जो है उनका काम करने से मना कर देते थे उनकी डाढ़ी नहीं बनाते थे ना धोबी उनके कपड़े धोते थे अगला कोशन है कि आये ने किस के दिमाग की उपच थी और किस ने इसकी स्थापना की आये ने ब्रेंचाइल्ट था डॉक्टर मोहन सिंग का अप्शन बर B अगला कोशन है कि कॉंग्रेस की किस कारिकारी समीती ने भू स्वामित्तु के अधिकार को समाप करने की नीती अपनाई सही एंसर है उप्शन बर A. Executive Committee 1937 1937 अगला कोशन है कि who among the following quoted 1857 movement a conspiracy शडयंत्र की संग्या किस ने दी थी 1857 के विद्रोह को यह दी थी सर जेम्स आउट्रम ने और डबलू टेलर ने और जेम्स आउट्रैम ने निमलिकित में से किस वर्ग ने 1857 के अंधुलन में भाग नहीं लिया था तो आयोग ने इसका एंसर मनत हसी उनके इसाब से पैटी मर्चेंट से ने की गरीब ब्यापारियों ने भाग नहीं लिया था ठीक है अगला कोशन है कि निमलिकित में से किस वर्ग ने 1905 के सुदेशी आंधुलन से प्रभावित नहीं हुआ मतलब कौन सा क्लास जो है ये आगे नहीं आए या फिर सुदेशी मूव्मेंट का प्रभाव इन पर नहीं पड़ा इसका एंसर हो जाएका option बर C और C का मतलब है किसान और मुसल्मान तो इसका प्रभाव नहीं पड़ा था सुदेशी मूव्मेंट का नमलिकित में से किसने होम रूल लीग की स्थापना में योगदान नहीं दिया तो HS All Cut का यहां पर कोई योगदान नहीं है ठीक है खिलाफत मूव्मेंट को किसने एक मौके गुरूप में देखा था हिंदू-मुसलिम यूनिटी का ठीक है यह हिंदू-मुसलिम एकता का एक ऐसा आउसर देखा था जो कि आगे आने वाले सैकड़ों सालों में नहीं देखा जा सकता था यह किसने देखा था महत्मा गांधी ने और तभी उन्हें कॉंग्रिस किया था जाफत मुव्मेंट को सपोर्ट करने के लिए असायोग आंदोलन के स्थगन संबंदित घटनाओं का सही क्रम चैन करना है ठीक है कि इन्हों का ओप्रेशन मुव्मेंट जो है इसमें कैसे कैसे क्या क्या इवेंट हुए थे अप्शन बर ए यहां पर सही है सबसे पहले जो है पुलिस फाइरिंग होई थी चौरी-चौरा में पुलिस टेशन को आग लगा दी गई थी भड़की भीड के द्वारा मुव्मेंट को यहां पर विड्रॉ कर लिया था गांदी जी ने और गांदी जी का इसको सही एंसर है उप्शन बर ए M.N.Roy All India State People Conference का गठन कब हुआ था इसका गठन हुआ था 1927 में उप्शन बर C यहां पर सही है अगला कॉप्शन है कि निमलिकीत कथन पर विचार करना निचे दिये गए कोड का उपयोग करके सही उत्तर चुनना है राश्री स्वन सेवक संग ने भारत छोड़ा आंदोलन 1942 में भाग नहीं लिया ठीक है और दूसरा है उन्होंने सोचा कि इस आंदोलन से भारत की सुतनत्ता में देरी होगी तो इसका सही कोड हो जाएगा C ए तो सही एक इन लोगों ने भाग नहीं लिया था रेसेस ने लेकिन R जो है ये रॉंग है 1856 में कौन से लाव पास किया गया था 1856 में दो लाव पास किये गये थे एक Religious Disability Act धार्मिक विकलांगता अधिनियम और दूसरा Hindu Widow Remarriage Act इन में से किस महरास्ट्रियन रिफॉर्मर को महरास्ट्र के सुधारक को हम लोग लोग हितवादी कहते हैं लोग हितवादी स्पेक्ट्रम में तीन वार मेंशन है और इस कॉश्चन का सही अंसर है गोपाल हरी देश मुख ऑप्शनमबर D स्पेक्ट्रम पढ़ना बहुत जरूरी है ठीक है 90% कॉश्चन उससे हो सकते हैं 22 आएं के Modern History के तो 18 स्पेक्ट्रम से तो होई सकते हैं अलग तरीके से आ जाते हैं वो नहीं होते हैं कभी भी किसी किताब से इनमें से एक इनके द्वारा तेरुडेल वली में मंदिर के प्रवेश के अधिकार की मांगी गई थी और जिसके कारण से 18 सुनिन्यानबे में एक भयानक दंगा भी हुआ था तो कौन लोग यहां पर मांग कर रहे थे नदार लोग ठीक है नादर लोग आप्शन नमबर बी नादर समुदाय के लोग इनमें से 19 सताबदी के धर्म और समासुधार आंधिलोनों ने चनसंख्या के किस वर्ग को मुखरूफ से प्रभावित आकरशित किया था तो इस कोशन का सही एंसर है भी यानि कि इंटलेक्ट्वल्स को और अर्बन हाई क्लासिस को प्रभावित किया था ठीक है सोशल रिफॉर्म मूब्मेंट ने हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिक एसोशियेशन जो की बात बन गया था हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोशियेशन शुरू में था इसकी स्थापना किस ने की थी ये अगर पूछ ले थे और कब की थी कब की थी उन्टी सोचौबिस में और किस ने की थी राम प्रसाद बिस्मिल ने आपके जोगेंदर चंद्रबनर जी ने और सचिंद्रनाथ सान्याल ने ठीक है और रिपब्लिकन एसोशियेशन कभी कभी हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी भी इसको कहते थे बाद में इसको हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिकन एसोशियेशन बना दिया गया था कहां पर स्थापन होई थी इसकी कानपूर में ठीक है अगला कॉशन है हमारा कि अब हमको नाम बताना है भारती राष्ट की कॉंग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष का हमको नहीं दिया गया है कि इंडियन का नाम बताना है तब हम लिखेंगे सर अनी बेसेंट अगर पूछा गया है कि इंडियन अध्यक्ष का नाम बताईए इंडियन या फीमेल लीडर का नाम बताईए या इंडियन फीमेल अध्यक्षा का नाम बताईए तब सरोजिन नाइडू होती है अगला कॉशन है कि सत्य सोधक समाज की स्थापना किसने की थी ये की थी जोतिबा फुले ने, option number B और नीश्वी सताबदी के उतरार्ध में नव हिंदुवाद, निव हिंदुविजम के सर्फस्टेश्ट प्रतनिधी कौन थे इस question का सही answer है स्वामी विवेका नंद, option number B अगला question है कि Home Rule Movement बारत के सुत्रता संग्राम में एक नए अध्या आये था क्योंकि, या क्यों हो था, निव होम रूल मूब्मेंट एक नए चैप्टर, इंडिन फ्रीडम स्ट्रगल में तो option number A इसका सही है, it paved the way of self-government to the country, इसने देश में स्वास्वासन का मार्ग प्रशस्त किया था इस जैसे गदर पार्टी की स्थापना किस साल में भी थी? गदर पार्टी की स्थापना हुई थी 1913 में, option number B किसने की थी? लाला हर्दियाल ने, सोहन सिंग भाकना ने, सैंटोक सिंग ने और भी दो-तीन लोग थे नोवा खाली समय में महात्मा गांधी के सचिव यानि सेक्रेटरी कौन हुआ करते थे? इसका एंसर है प्यार हिलाल, option number C अगला कॉश्चन है कि 1923-1923 के अवधी में, भारती राजनेती में करांतिकारी कतिनी विधियों के पुनरुथान का क्या कारण था? इसका एंसर है गांधी जीर के दोरा ये अगला कॉश्चन है सुतनत्र भारत के गौर्णर जनरल का थे? वह अगला कॉश्चन का सही एंसर हो जाएगा आपका C, डॉक्टर राजेंद फिशाद, option number C अगला कॉश्चन है कि इसमें ये भी नहीं दिये हुआ कि फर्स्ट ये सेकेंड ठीक है? अगला कॉश्चन है कि सभी ने अवग्यां आंदोलन की विफलता के बाद गांधी जी ने पहचान की कि मतलब गांधी जी ने पहचाना कि Civil Disobedience Movement क्यों फेल हुआ था उन्होंने पहचाना कि या फिर हम लोग ही कह सकते हैं कि यहां पर कहा जा रहा है कि Civil Disobedience Movement के फेल होने के बाद गांधी जी ने सोचा कि अब क्या करना चाहिए तब उन्होंने सोचा कि कि वॉइलेंस का यूज जो है बहुत लिमिटेड होना चाहिए किसी भी आंधी में ठीक है आगे बढ़ते हम लोग अगला मारा कोश्चन है कि फेलियर का क्या कारण था उन्हें 1857 की विद्रोग या सफलता क्या का कारण था सबसे बढ़ा कारण यही था कि लाइक आप अनी हिस्ट्री ओफ फ्रीडम मूव्मेंट इंडिया किसने लिखी है ताराचन ने उसके बाद बीव को मिलाएंगे हम लोग 5 से ठीक है हिस्ट्री ओफ फ्रीडम मूव्मेंट इन बिहार किसने लिखी है फादर बुलके ने उसके बाद सी को मिलाएंगे 6 से अम लोग ई को अगले कुशन है कि गांधी जी ने निम्लिकित में से कि सत्याग्रह यांदलन सीध्य भागने लिया था बहुत कुश्च तुन कह सकते हैं अब बस आपको पता होना चाहिए कि यह बत बनाने का कोश्चन है। ठीके, सल्ट सत्याक्रह किया था वायकाम सत्याक्रह में, किस ने किया था, नायर कॉंग्रेस की, क कहलनी की लीडर के कलंबपन ने यह लाम दियान रख़कते हैं, आप, काली क अर्यक्त ह shallot लोग इसुशेटेटल में है तो, salt law breach करने के शुरुवात गांधी जी नहीं की थी तो option number C यहां पर सही है तो हम कह सकते हैं गांधी जी इसमें indirectly associated थे बांकी नेतरत किसका था के कलबपन का भारत छोड़ों अंदोलन के बात के छेतर में गड़बड़ी सबसे अधिक प्रभावित हुई इस question का सही answer है D बिहार और United Province में है जो सबसे ज़्यादा disturbances देखी गई थी बारदोली सत्याग्राय में किसने नेतरत किया था सरदार वललब भाई पतेल ने option number B इनको Iron Man of India के नाम समझानते हैं भारत छोड़ों प्रस्तावित करने के बाद भारत छोड़ों अंदोलन प्रस्तावित करने के बाद गांधी जी जो है ये कहां रख दिये गए थे गांधी जी रख दिये गए थे आगा खान पैलेस पर दोती ये गोल में सम्मेलन के विफलता का का कारण कौन समुद्धा बना अगला कोशन है कि भारती राष्टे कॉंग्रेस ने रोलेट एक्ट का विरूत किया था क्योंकि उनका उद्देश क्या था ठीक है रोलेट एक्ट का उद्देश था सिविल लिबर्टी जो है इंडियन्स की उसको कंट्रोल में करना ठीक है उसका कह सकते हैं कि उसको दबाना ठीक है लिबर्टी को कम से कम करना तो नो ना इसका इसको कैसे डिफाइन किया गया था ना वकील ना दलील ऐसे करके जो है 1197 में, option number D, इसका सही answer है सुभास चंद्र बोस, option number B, सुभास चंद्र बोस, 38 में दोनों में यही रहे थे, अगला है निमलिकित में से किस ने बंगाल में द्वैद सासन प्रणाली को समाप्त किया, dual government को किस ने end किया, बंगाल में वारन हैस्टिंग ने किया था, option number C, यहाँ option number A, अगला question है हमारा कि लॉड वेलेजली की साहिक संधी को सुविकार करने वाला पहला मराथा सरदार कौन था, यह कई बार आ चुका है कई-कई state PCS में, इस question का सही answer है पेश्वा बाजी राओ, second, all India Muslim League के founder कौन थे, all India Muslim League के founder में काफी लोगों को doubt से यहाँ पर रहता है, स सली मुल्ला जो थे ढका यानि की अब धाका के तो उनके द्वारा स्थापना की गई थी, आत्मी सभा के संस्थापक कौन थे, यह थे राजा राम मुहन रोय, option number A, ब्रह्म समाज की स्थापना किस वर्ष में हुई थी, तो इसका answer है option number A, ठीक है, अगरेजूं के साथ श्री रंग पत्नम की संधी में, इसका सही answer है टीपू सुल्तान, अगला क्वस्चन है कि भारती राष्ट्री कॉंग्रेस का प्रतम अधिवेशन कहां पर हुआ था, पहले पूरे में होने वाला था लेकिन फिर वहां पर प्लेग हो गया था, तो कहां पर हुआ था यह finally, अगला क्वस्चन है मारा, कि किस वाइसरोइड ने 1905 मंगाल विवाजन किया था, लॉड करगन ने, अगला क्वस्चन है कि नील क्रशकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक, नील दरपन के लेखा कौन है, यह हैं दीन बंधु मित्र, दीन बंधु मित्र, 1947 के बाद भारत की राजनीती में किन महिलाओं का दिक्तम योगदान रहा है, तो इसका एंसर हो जाएका, option number A, अरुणा आसफ अली, इंडेन नैशनल कॉंग्रेस की स्थापना किस ने की थी, तो इसका एंसर है, A. O. Hume, कुछ लोग सुटेंट रनात पे इनर्जी सोच लेत कुछ बहुत कठीन, या फिर कह सकते हैं, अपसुलीट, या फिर हम कह सकते हैं कि जो बाहर की बुक से आते हैं, मुदब हमारे main stream बुक से बाहर से आते हैं, question, और कुछ होते हैं, काफी easy repetitive, the resolution complete independence was passed in Lahore session, Lahore Congress in which year, तो Lahore session में complete independence का resolution passed किया गया था, 1929 में, ठीक है, जवाहर ला नहरु की अध्यक्षता में, अगला question है, हिंदोस्तान socialist republican army या association के नेताओं के संस्थापक सदस्यों में से एक कौन था, तो भगत सिंग थे, option number B, हमने आपको बताया है कि पहले हिए हिंदोस्तान socialist republican army नहीं थी, केवल हिंदोस्तान republican army थी, तब संस्थापक कौन थे, तब थ साथ, बिस्मिल, सचिंदरनाथ, सान्याल, अगला question है कि सुराज मेरा जन्म से ददिकार है और मैं इसे पाकर रहूंगा, ये घथन किससे समधित है, तो अफकोस ये बाल गंगधा तिलक का है, ये उन्होंने कहा तो मराठी में था, Muslim League के द्वारा अलग पाकिस्तान बनाने क कि मांग का प्रस्ताव का पारित किया गया था, ये किया गया था 1940 में, ठीक है, 1940, अगला question है कि राम से मैक डॉनल्ड का communal अवार्ड जो है अगस्त 1932 का, ये create किया था, इसने create किया था separate electorate किसके लिए, ठीक, निरवाचक मंडल बनाए गय थे, depressed classes के लिए, जिसमें Muslims भी आत ठीक है, option number D, यहाँ पर सही है, Government of India Act 1935 ने इन में से किसको खत्म कर दिया था, इसको खत्म किया था, वो था provincial diarchy, यानि प्रांतिये द्वंद को खत्म कर दिया था, स्वराजिस made for masses, not for classes, ये किस ने कहा था, ये कहा था, CR 10 ने, option number A, अगला question है, all India Congress Committee ने भारत छोड़ो गया था, 1942 में, 8 अगस्त, 1942 में, अगला question है, भारती राष्टी सरकार, आजाद हिंद सरकार के घठन की घोष्णा कब की गई थी, यानि कि इंडेनाशनल गॉवर्मेंट कब अनौन्स किया गया था, 21 अक्टूबर 1943 को, 21 अक्टूबर 1943, अगला question है, स्वामी सहजानन्द का स अंबंध था इन में से किस्से, तो इसका answer है, present movement in बिहार, यानि कि बिहार में किसान आंदोलनों से, अगला question है, कि वर्स 1946 में किस ने कहा था, हम बढ़ी भूल करेंगे, यानि हम बिहार की जनता, यानि एक मंत्री मंडल को हिंसक और सब आकरमनों के आगे आरक्षित तो ये किस ने कहा था, ये कहा था सर्दार पटेल ने, सर्दार वल्लब भाई पटेल ने, अगला question है, कि 1917 में रश्यन रिवॉल्यूशन में योगदान देने वाले दो महत्पूर्ण राजनेतिक दलों का क्या नाम है, ये पार्टीज हैं, डेमोक्रेटिक पार्टीज और रिपब्लिकन पार्टीज, अगला question है, कि भारती राश्ट्री कॉंग्रेस की स्थापना कब हुई थी, ये हुई थी, 1885 में, अगला question है, निमलकित में से किसे उदारवादी नहीं मना गया है, मतलब, लिब्रल कौन नहीं है, तो गोखले तो लिब्रल है, आर्ची तर्थ अगला question है, इंडिया नैशनल आर्मी की स्थापना कब हुई थी, स्थापना हुई थी, उनिये सो तेतालिस में, 1943, next question is, अब भारती राष्टी कॉंग्रेस की संस्थापक कौन थे, तो अब उनका नाम ने दिया है, अब वो क्या थे ये पूछा है, तो वो एक सिविल सर्वेंट थे, A. O. Hume नाम था उनका, ठीक है, अगला question है कि भगत सिंग, राजगुरूर सुखदेव की मार्च में किस सन में उनको फांसी हुई थी, फांसी हुई थी 1931 में, अगला question है कि लंदन में जन्रल उडायर को किसने गोली मारी थी, तो एक बार फिट से सर्दार उधम सिंग ने, इंडरनाशनल आर्मी का गठन हुआ कहां पर था, अगर ही पूछे तो, ये हुआ था सिंगापूर में, अगला question है कि अधिकतर नरम पंथी नेता जो थे, वो कहां से आते थे, वो आते थे अर्बन एरियास से, option number B, मौपला आंदुलन किस की ब्रांच साबित हुआ, मौपला 1921 में वुआ था, और खिलाफत movement भी चल रहा था उसी दोरान, तो option number A यहां पर सही है, यह मौपला भी किस ने किया था, मुसल्मानों का आंदुलन था यह, मुसलिम टिनैंट्स का केरल में, माहत्मा गांधी ने कुट इंडिया movement से पहले एक executive committee की थी कॉंग्रेस की वर्धा में, 6 जुलाई 1922 को, प्रेजडेंट कौन थे बताना है, प्रेजडेंट थे मौलाना अबुल कलाम आजाद, सीमान्त गांधी के नाम से कौन जाने जाते हैं, हमने आप बताया था, प्रेजडेंट थे पंडित मदन मौहन मालवी, option D, अगला कोशन है, देनन सरस्वती किने क्या स्था अपित किया था, आरे समाज, दूर्गेश नंदनी नौवल किस ने लिखी है, दूर्गेश नंदनी नौवल है, बंकिन चंद चटोपाध्यागी, अगला कोशन है हमारा कि, निमलिकित में से प्रथम करनाटक युद्ध का ततकालिक कारण कौन था, इमेजियेट का और स्था वार का, capture of friendships by Englishmen, option D, अग्रेजों द्वारा फ्रांसिसी जहाजों का अधिकरहण करना, निमलिकित में से किस अधिनियम के तहट, Lord Cornwallis को अपनी परिशत के द्वारा लिये गैनेरिडायों को रद करने की शक्ती प्राप्त हुई, तो यह शक्ती मिली थी 1786 के अच्ट के तहट, option number B, अग्ला कोशन है हमारा, लंडन में प्रथम गोल में सम्मेलन में निमलिकित में से किस भारती नेता ने भाग लिया था, तो भारती नेता गये थे मौलाना मुहमद अली, option number A, मौलाना मुहमद अली, basically Muslim League की तरफ से गये थे, लेकिन और कोई बाकी option नहीं है, जो गया भारतीयों की तरफ से, वैसे महासभा की तरफ से भी लोग गये थे, लेकिन यहाँ पर उनका answer नहीं है, तो option number A ही यहाँ पर सही होगा, निमलिकित में से किस नेता ने 1906 में कलकत्ता कॉंग्रिस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, इतने भी कॉंग्रिस के सशन हुए हैं, शुरू से लेकर end तक, उनकी लिस्ट विकिपीडियम में गिवन है, और बुक्स में भी रहती है, आपको पता होना चाहिए, अटलिस् कलाइब ने बिहार का नायब दिवान नूक किया था, इसका सही answer है, शिताब राय, शिताब राय, इनका में निशन आपको स्पेक्टरम वाली बुक में देखने को बिलेगा, एक जगहे पे, ठीक है, इनके नाम का इस्तिमाल स्पेक्टरम में तीन बार हुआ है खाली, तब विनोबा भावे ने, option number A यहाँ पर सही है, अगला question है, बिखरते बैंक के post-dated check के रूप में, क्रिप्स मिशन के बारे में किसने comment किया था, यह कहा था महत्मा गांधी ने, महत्मा गांधी ने क्रिप्स मिशन को बोला था, कि एक गिरते हुए या फिर पतन की और जाते बीच बीच में जैसे मैंने question skip करें, तो इसका मतलब यही है कि वो question repeated वाले हैं, गुमा फिर आके फिर से वही पूछ लिया कि forward block की स्थापना किस ने की थी, forward block की स्थापना की थी सुभास चंदरवोस ने, दांडी मार्च कब शुरू हुआ था, 12 मार्च 1930 को यह शुरू हु गई थी, जितने भी factor दांडी से पूछ जा सकते हैं, हमने आपको बता दिया है, Congress Socialist Party की पहली बैठक कहां पर आउजित की गई थी, इसकी बैठक होई थी पटना में, option number C यहां पर सही है, अगला question है, who among the following was not extremist, इसमें से आपका उग्रपंथी, चरम पंथी कौन से नहीं ह अगला question है, उधम सिंग बिलकुल है, और आपके बाल गंगतर तिलक भी है, गोपाल, कृष्ण गोखले नहीं है, महत्मा गांधी दिसंबर 1931 से खाली हांत कहां से लौटे थे, बहुत लौजिकल कोश्चन हैं कहां से लौट सकते हैं, गोल में समहिलन से, option number A यहां पर सही ह round table conferences हुई थी 3, 30, 31, 32, ठीक है, तो 31 यानि second वाली से खाली हांत लौटे थे लौटे थे, अगला question है, गांधी एर्विन समझाता, कब हुआ था, यह हुआ था 1931 में, 1931 में, option number A यहां पर सही है, अगला question है कि non-corporation movement असाहिए गांधोरन कब शुरू हुआ था, 1930 में, option number B य यहां पर सही है, 1857 के विद्रोह को किस उर्दू कवी ने देखा था, यह एक logical question है, और मिर्जा गालिब, option number C, यहां पर सही है, भागी सारे आपके poet जो है, या तो बहुत पहले कहें, या बाद कहें, कोई 19, यह जो हमारे मिर्जा गालिब, जो है, यही है, हमारे 19th century के poet, ठ गालिब, option number C, अब BPSC ने इस तरह कोशन पूछा है, निमलिकित में से कौन 1857 के विद्रोह में, अंग्रेजों का सबसे कटर दुश्मन था, अब सबसे कटर कौन है, कौन नहीं है, ऐसा नहीं मेंशन करा हुआ होता है, हमको खाली अंदाज लगाना होता है, इसमें, तो मौ इसका एंसर है, मौमद रजा खान, option number A, निमलिकित में से कौन सा आयोग 1857 के विद्रोह में, दमन के बाद, फौज के 9 गठन से संबंदित है, तो ये है आपका, इसका एंसर है, option number A, public service commission, option number A, कूका मूव्मेंट किसने शुरू किया भाँ, कूका मूव्मेंट से associated कौन है, कूका मूव्मेंट को नामधारी मूव्मेंट भी कहते थे, ठीक है, नामधारी अंदोलन पंजाब प्रांत में चलाया गया था, किसने चलाया था, बाबा राम सिंग ने और बाबा बालक सिंग ने, ठीक है, गुरु राम सिंग यहाँ पर सही, option number C, आगे चलते हैं हम लोग अगला मारा कोश्चन है कि इंडियन एसोशियेशन के फाउंडर कौन थे, सुरेंद नात बेनर्जी और आनंद मोहन बोस, option number T, इंडियन एसोशियेशन को ही प्रिकरसर मानते हैं, INC का, इंडियन नैसल कॉंग्रिस का, कॉंग्रिस के second session में अध्यक्षता करने वाले कौन थ बारती राश्टी कॉंग्रेस के दूसरे अध्यक्षता किसने की थी, यह की थी दादा भाई नरोजी ने, ठीक है, option number C यहाँ पर सही है, सबसे पहले session की अध्यक्षता किसने की थी, W.C. बेनर्जी ने, वुमेश चंद्र बेनर्जी ने, अब बंगाल के भाजन की date पूछ किसने की थी, तो आप देख ने, बार-बार ही question repeat हो रहा है, आगे भी हो सकता है, उधम सिंग, भारत छोड़ो अंदोलन का नेतरत्व किसने किया था, इस question का सही answer है, इन में से कोई नहीं, option number D, आयोग ने option number D माना था, लेकिन spectrum में C दिया हुआ है, कि that the movement was led by Mahatma Gandhi, तो option number C म आजाद, फोज की स्थापना कहां परकी गई थी, इस question का answer हो जाएगा, C, Singapore, option number C, वैसे तो South East Asia, दिया वाय मेक्सिम बुक्स में, clearly नहीं mention है, लेकिन Singapore आयोग ने माना है, तो आप इसको मानिये, आगे बढ़ते हम लोग, भकत सिंग, राजगुरो, सुखदेव को फांसी ठीक है, option number D, इनकलाब जिन्दाबाद का नारक इसने दिया था, अब यहाँ पर हमको मुहानी का option नहीं दिया हुआ है, हसन मुहानी option में नहीं है, ठीक है, तो हम यह वाने के किस ने दिया था, भकत सिंग ने, option number C, हलांकि सबसे पहले उन्होंने दिया था, लेकिन इसको का अच्छी तरह से विक्सित कॉंग्रेस पार्टी का संगठन था, यह था मैसूर में, option number C, बंगाल का पार्टिशन हुआ था 1905 में और प्रोटेस्ट की वज़े से इसको रिपार्टिशन कर दिया गया था, रिवोक कर दिया गया था, पार्टिशन अब बंगाल कब? 1911 में, option number C, जलिया माला बाग कांड कब हुआ था, इसकी डेट पूछे हैं से, 13 अप्राइल 1919 को, हुआ था जलिया माला बाग कांड, जो दूसरी गोल में सम्मेलन थी, वो किसके बैकड्रॉप में, या फिर किसकी प्रश्ट भूमी पर आयोजित की गई थी, होना था गांधी-अर् इसकी डेट नहीं लिखी हुए, इस स्पेक्टरम में, इसकी डेट नहीं लिखी हुए, इस स्पेक्टरम में, इसका एंसर बहुत धूंडने पर मिला है, रिवर्ड चार्ली एंड्रूस, ऑप्शनमबर C, यहां पर सही है, अगला कॉश्चन है कि सुतंतर भारत के गवर्णर जनरल के पद में, समालने माले पहले भारती एक होन थे, तो इसका एंसर हो जाएगा, C, राजगोपालाचारी, ऑप्शनमबर B, मात पंगादी दिमाना था कि द्वतिय विश्युद्ध में भागिदारी का मतलब है, किसक का वाइलेशन होगा, यानि कि नॉन वाइलेंस का विएलेशन, अगला है 1935 के संसदी ये, समीती के अध्यक्ष, जो 1935 के भारत सरकार अधिनियम के गटन के लिए ने रितरत जिसने किया था, चेर्मेन ऑफ जॉइंट पार्लिमेंटरी कमेटी ऑफ 1935 बिल दाट लेट तो दो फोर्मेशन ऑफ गवर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ये कौन थे, ये थे लॉर्ड लिन्थिगलो, लॉर्ड लिन्थिगलो, इमलिखित में से किस राष्टपती ले लगतार दो कारिकाल के लिए पत संभाला था, ये थे डॉक्टर राजेंद प्रशाद, आप्शन नमबर ए, पूना पैक्ट का उद्देश क्या था, हिंदु मुस्लिम उनिटी टो रिप्रेजेंट लोवर कास्ट या फिर प्रिविलिजेस टू प्रिविंस या डायर की के रिव्यू के लिए, तो ये किसे रिलेटेट था, टो रिप्रेजेंट अपर क्लास, आप्शन नमबर बी, बटलर समीती का उद्देश क्या था, 1927 की बटलर समीती का उद्देश था, रिलेशनसिप इंप्रूव करना भारत सरकार और भारतिये राजियों के बीच, ठीक है, इंडिया और इंडि दियोगों किरावट का क्या कारण था, क्या कारण हो सकता है, क्या क्वाल्टी गिर गई थी प्रोडक्शन की बिलकुल नहीं, क्या कारीगर कम पड़ गए थे नहीं, रौ मटिरियल की कमी थी नहीं, हाई टैरिफ लगाए गए थे, ब्रिटेन से एक्सपोर्ट पर, ठीक है, अंग्रेजों की द्वारा भारत को 1947 में सत्ता हस्वांतरं के समय कॉंग्रेस का ध्यक्ष कौन था, तो ये थे जे बी क्रपलानी, अप्शन बर डी, मुसलिम डेलिगेशन की मीट हुई थी मिन्टों के साथ 1906 में शिमला में, और उन्होंने अनरोत किया था किस के लिए, उन अगला कोशन है जहंडा गीत किस ने लिखा था, ये लिखा था, कानपूर की तरफ से श्यामलाल प्रसाद गुप्त ने, अप्शन बर डी, जहंडा गीत है के हमारा बता सकता है के कॉमेंट करके, पहला उसका मुखडा बताईए, अगला है किस घटना के कारण गांधी जी असायोग आंदोजन वापस ले लिया था, इसका सही जवाब है B, चौरी-चौरा इंसिडेंट, विश्व शान्ती और पारसपरिक सायोग कि स्थापना के लिए नेहरुजी ने किस सिधान को प्रतिपादित किया था, इसको हम पंच शील के नाम से जानते हैं, ठीक है, ये इसको हम पंच शील के नाम से जानते हैं, अगला है हमारा कि सरवोदे शब्द का पहली बार प्रयोग किस ने किया था, इसको पता होना चाहिए आपको महत्मा गादी ने किया था, उप्शन नमबर A, नेक्स क्वेशन इसकी भारत ने अपना पहला बार्माडू विस्फोट कप किया था, अठारा माई 1974 को, ठीक है, अठारा माई को हम लोग एक डे मनाते हैं इसके लिए, बताइए उस डे का नाम क्या है, अगला हमारा क्वेशन है कि राजराम मुहन रॉय ने ब्रह्म समाज की स्थापना कप की थी, इसका एंसर है C, 1828 में, अनुशीलन समीती क्या अनुशीलन समीती नाम से तो बड़ा शील वाला चीज लग रहे ही, लेकिन एक रिवाल्यूशनरी और रेजेशन था, ठीक है, एक क्रांतिकारी संगठन था, ऑप्शन मुबर D, इसकी स्थापना प्रमोथ मित्तर और जतिहंदर नात और बरिंदर घोश ने की थी, ठीक है, अगला हमारा कोशन है कि रिंग फेंस नीती किस से संबंदित है, रिंग फेंस नीती है वोरन हैस्टिंग की नीती, ऑप्शन मुबर A, अगला कोशन है कि All India Trade Union Congress के पहले अध्यक्ष कौन बने थे, ये बने थे लाला लाजपत राय, अगला कोशन है कि भारत छोडो अंदोलन के समय, इंगलेंड के प्रधान मंतरी कौन थे, मेजर इवेंट्स जब भी होते हैं तो वहाँ पर इंगलेंड के प्रधान मंतरी कौन थे, ये आपको पता होना चाहिए, तो चर्चिल थे, ठीक है, अप्शन मुबर B, स्वतन्तरता अंदोलन में महत्पूर्ण भूमिका नि यहां पर सही है, अंग्रेजी भारती सेना में चर्बी वाले कार्तूसों से जलने वाली इंफिल्ड राइफल का भी शामिल की गई थी, तो देखो ऐसा है कि इसमें बहुत स्पेकुलेटिव है यह, ठीक है, आप समझ सकते हैं कि 1857 विद्रोव हुआ था, तो 1857 के टेट नहीं गिवन है, ठीक है, All India Trade Union Congress Bombay की स्थापना कप की गई थी, 1920 में, ठीक है, अमरत बाजार पत्रिका की स्थापना किस ने की थी, अमरत बाजार पत्रिका बहुत बार पूची जा चुकी है, अलग-अलग state pieces में, इसका answer है, शिशिर कुमार घोश, किसने का था कि Congress आ Devised or Planned by them, ये किसने का था, ये का था लाला लाजपत राए ने, option number D, लाला लाजपत राए, अगला है, गांधी-अर्विन पैक्ट पर हस्ताक्षर करने में किसने महतपूर्ण भूमिका निभाई, अब देखो, स्पेक्टर में तीन-चार लोगों के नाम दिये हुए है, च अगर यहां पर पांचवां option होता, तब हम E को टिक करते हैं, क्योंकि चिंता मणी की भी भूमिका थी, अंग्रेजी शाशनकाल में भारत का कौन सा छेत्र अफीम उत्पादन एतु प्रसिद्ध था, तो इस question का सही answer है, A, बिहार, option number A, अगला question है कि निश्क्री के सिध्धान को किसने प्रतिपादित किया था, पैसिव रजिस्टेंट का जो ड्यक्टरीन है, यह किसका है, यह है और बिंदो घोश का, ठीक है, और बिंदो घोश, निम्न अकबारों में से कौन सा मुखिता है, उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक था, तो यहां पर मौडरेट्स की और लिब्रेल्स की नीतियों का प्रचारक था, लीडर नाम का अकबार, अगला कोशन है कि कि कॉंग्रिस अध्यक्ष ने कृप्स मिशन और लॉड वेवल दोनों के साथ बातचीत की, इनका नाम है अब्दुल कलाम आजाद, अब्दुल कलाम आजाद, स दोनों के संख्या ह्याद रखना बेध जरूरी है, कि कम्यूनल लवार के बाद कीटों की संख्या कितनी मढ़ गई थी, शुरू में 71 थी बाद में 147 हो गई थी, और अप्शन बबर B यहाँ पर सही है, नेमलेकित पूंजी पतियों में से किस ने लंबे समय तक AICC कोशाध् अध्यक्ष की रूप में कार रिकिया और 1930 में जेल गए, तो इनका नाम है जमनालाल बजाज, अप्शन बबर B, जमनालाल बजाज 1899, 1900 की मुन्डा करांती का नेता कौन था, मुन्डा करांती की थी बिर्सा मुन्डा नें, भगवान मानते थे इनको बिर्सा मुन्डा, ठीक है अगला कोश्चन है कि अखिल भारती किसान सभा के पहले सतर की अध्यक्षता किस ने की थी तो अखिल भारती किसान सभा से कई बार कोश्चन आ चुका है स्वामी सहीजानन्द यहां पर answer सही है 1947 में इंडियन नेस्टल कॉंग्रेस के टेली सेशन के अध्यक्षता किस ने की थी तो हम देखी जुके हैं 1947 में कौन थे जे बी करपलानी option number A next question है कि मोपला विद्रो कहां पर हुआ था मोपला विद्रो केरल में हुआ था मोपला मुसल्मान जो थे मोपला ट्राइब के मुसल्मान थे उन्होंने किया था बेसिकली वो टीनेंट्स थे यानि किरायदार थे और बढ़े हुए किराय के विरोध में यह हुआ था सही सुमेलित करना है हमको तो आपर option number C कहीं साब से सही हो जाएगा A को मिलाएंगे आप 2 से क्योंकि बारदोली सत्यागरे गुजरात में हुआ था और आपका चौरी चौरा कांड उत्तर प्रुदेश में हुआ था यरवडा कहां पर है यह महरास्ट्र में है और नोवाखाली कहां पर है वस्ट बंगाल में अगला question है Queen Victoria ने British Crown की तहित भारत प्रचासन पर अधिग्रहन कप किया था एक नॉवंबर 1958 में अगला question है कि लॉड करजन के दौरा बंगाल विभाजन के स्वर्ष में रद किया गया था तो 1911 में 1911 में सिक्षा में सिधार हेतू ब्रिटिस सरकार ने Sadler विश्विद्यालाय आयोग कब न्यूक्त किया था Sadler विश्विद्यालाय आयोग आये था 1917 में Option B यहां पर सही है Next question है कि समराथ शाह आलम दुती ने इस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल बिहार और ओडिशा की दीवानी कब देदी थी दी थी 12 अगस्त 1765 में बकसर के युद्ध के बाद अगला है कि भारत में प्रथम रेल विलाइन के इस ब्रिटिस गौर्णर के शाषनकालन बिछाई गए थी लौड डलहोजी रेल विहारती रेल के जनक इनको कहते हैं लौड डलहोजी और आपके जो है टेलिग्राफ लाइन्स भी इन्हीं के समय बिछाई गई थी ठीक है चमपारण नील आंदुलन के राष्ट्री नेता कौन थे तो अफकोस महत्मा गांदी थे अप्शन नुबर A कॉंग्रेस के उधारवादी नेताओं की पद्धिती क्या थी कॉंस्टिूशनल एगिटेशन वो लोग करते थे के समवाइधानिक आंदुलन करते थे moderate leaders या liberal leaders तबके जलियाँ वाला बाग में प्रदर्शन के लिए लोग क्यों जमा हुए थे पूचायम से जलियाँ वाला बाग के प्रदर्शन इसलिए हुआ था क्योंकि किछलू और सत्यपाल को बंदी बना लिया गया था उसी के में विरोध हो रहा था जलियाँ वाला बाग में मारत में नारी आंदोलन इनकी प्रदिना से शुरू हुआ नारियों अंदोलन की शुरुवात होती है जोतिबा फूले के टाइम से option number D राजनेतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारती कौन थे तो ये थे बाल गंगाधर तिलक ठीक है option number D राश्ट्री कॉंग्रेस के सबसे पूर्व संस्था कौन थी तो प्री कॉंग्रेस हो ठीक है प्रीकरसर कॉंग्रेस हो तो हमेशा आप ध्यान रखिएगा इंडियन असोशेशन आफ कोलकाता ठीक है फारवर ब्लॉक किस था अपना किस ने की थी अफकोस सुभास चंदरबोस यहां पर सही है यह बार बार रिपीटेट कोस्चन है भारत ट्रेड यूणिन कॉंग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे बताना है यह लाला लाज पत्र आये थे अगला कोस्चन है कि कहां पर अखिल भारती किसान सभा का पहला अधिवेशन हुआ था यह वह था लखनोव में अगला कोस्चन है कि 1857 के विद्रोव में लखनोव में किसके नेतरत तुम्हें आगे बढ़ा तो 1857 के समय किस रीजन में कौन कौन नेतरत वो कर रहे थे यह भी याद रखना बहुत जरूरी है तो कौन थे यहां पर बेगम आफ अवद ठीक है अवद की बेगम रोलेट एक्ट भारत में लागू किया गया था कब रोलेट एक्ट आया था अपका 1929 में ठीक है 1815 के रिवोल्ट के बाद किन किन तरह के सैनिकों की भरती की गोरखा सिख और पंजाब के हैं वहाँ पर नौर्थ में यहाँ पर उन्होंने सोल्जर्स की निवक्ति की या फिर कह सकते हैं यहाँ से इस रीजन से सोल्जर्स की निवक्ति की गोरखा सिख रीजन से पंजाब के उत्तर में, ट्रेड यूनी ने अंदोलन के क्रांतिकारी चरंड का समय क्या था, ये था 1926 से 49 तक, अगला कोश्चन है कि कॉंग्रेस ने स्वराज प्रस्ताओं वर्ष 1905 में पारित किया, प्रस्ताओं का उद्देश क्या था, ठीक है, इसका objective क्या था, स्वराज का, इसका मत 26 जन्वरी को समिधान के उद्गाटन की तारीक में चुना गया क्योंकि क्या हुआ था, क्योंकि कॉंग्रेस ने यहाँ पर इंडिपेंडेंडेंस दे मनाया था, ठीक है, 1930 में मदरास महाजन सभा की स्थापना की गई थी कब, 1883 में महारती रास्ट्री कॉंग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया, कॉंग्रेस काफी important है, ठीक है कॉंग्रेस के बारे में facts जरूर पता होने चाहिए, पहले session में किबल 72 लोग आये थे, और session हुआ कहाँ पर था, बॉंबे में, पहले कहाँ पर होना था, पूरे में, लेकिन वहाँ पर plague फैल गया था, first governor general of independent India, first Indian governor general की बात कर लेंगे, तो हमारे सी राजगोपाल अचारी रहेंगे, और अगर पहले governor की बात कर लें, तो Mountbatten रहेंगे, National Council of Education की स्थापना कब हुई थी, ये हुई थी, पंदरा अगर्स 1906 में, National Council of Education, Montague James Ford Report का आधार कौन सी चीज़ बनी थी, तो आधार था, Government of India Act 1919, ठीक है, option number C, शेर पंजाब के नाम से हम किसको जानते हैं, अफ्कोस इसका इंसर है, लाला लाजपतरा है, अभिनाव भारत से एक संबंदित कौन है, तो अभिनाव भारत ये किसका संगठन था, V.D. सावर कर का, करो या मरो कनारा किस ने दिया था, ये दिया गया था, क्विट इंडिया के टाइम पे, भारत शोणो अंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने कहा था, करो या मरो, प्रार्थना समाज के फांडर कौन है? प्रार्थना समाज की इस्थापना की थी आत्मा राम पांडोरंग ने बारती पुनर जागरन आंदोलन के पिता या जनक कौन का जाते हैं तो ये थे राजाराम मुहन रॉय आप्शन नमबर T नम लिखित में से कौन से पुस्तक तिलक के द्वारे लिखी गई थी तो तिलक ने लिखी थी गीता रहस से Theosophical Society की स्थापना किस ने की थी? ये स्थापना की थी Madam H.P. Blavatsky ने स्वराज दल की स्थापना किस ने की थी? की चितरंजन दास ने और मोतिलाल नहरू ने ठीक है सियार दास और मोतिलाल नहरू और इसी की साथ हमारे questions जो हैं खत्म होते हैं हमारा paid group जॉइन कर सकते हैं BPSC का 15 टेस्ट यहां पर with model answers मतलब solution के साथ आपको मिलेंगे objective चैसा pattern आता है जिसे आप से questions बनते हैं जैसे जाएंगे 15 test series में जो कि आपके exam clear करने में काफी help कर सकती इस test series को buy करने के लिए इस नंबर पर call कीजिए का जैहिन दोस्तों वंदे मात्रम हेलो दोस्तों आप सारे viewers का बहुत बहुत स्वागत एक बार फिर से इस particular वीडियो में हम लोग ancient medieval modern के सारे previous year के questions देखेंगे जितने भी past BPSC exams में हमसे पूछे गए हैं 65 तो BPSC की जो लोग preparation कर रहे है 2019 के लिए उनको बात पता चल चुकी होगी कि history कितनी important हमारे preliminary exam के लिए 35 से 40 questions जो है directly जो आते है history से और पिछले साल आये थे 43 बिहार की history को मिला करके तो आप देखोगे कितना important role है 35 से 40% exam का cover करता है खाली history portion तो इसको बहु इसे questions का pattern पता होना हमको जरूरी है कौन कौन से ऐसे areas जिससे BPSCM से questions पूछता है ancient में medieval में modern में तभी आपको जो अच्छे से अंदाज लग पाएगा और आप अच्छे से history पढ़ पाएंगे history आपको पता है कोई भी आद तक ऐसी book नहीं बनी है जो ए claim कर सके कि सारे question हमार करते हैं अपने group में NCRT सबसे पहले जो है focus होता है फिर उसके बाद standard books और फिर प्रिविसर के questions और previous state pieces वगरा के questions इस सारे की सारे चीज़े हमारे paid group में उपलब्द करवा दी गई है PDF के form में सभी को और ये वीडियो भी आपको बिल जाएगा इस वीडियो के PDF मिल जाएगी हमारे BPSC paid group के aspirants को ठीक है आप हमारा free group जोइन कर सकते हैं आगे की हमारी updates के लिए आगे के हमारे free group initiatives के लिए या फिर free में जो जो वीडियो डाले जाते हैं उनकी updates के लिए इस group को follow करना आपको बहर ज़रूरी है इस वीडियो में सारे के सारे questions देखेंगे और relevant data मैं आपक किसी भी form में और आप हमारा paid batch भी जोइन कर सकते हैं BPSC का इस नंबर पर contact करके आप हमारी जो है BPSC के test series भी ले सकते 65 के लिए आईए आप बिना time waste करते हुए questions पर आ जाएंगे हम लोग सबसे पहला हमारा question पूछा गया कि सिंदु घाटी सभिता की सबसे महत्पूर विश पॉट की गई थी सुमेरियन सभिता बेबिलोनियन सभिता के समकाली जो सिंदु हटी सभिता थी इंडियन को सबकॉंटिनेंट की यहीं पर सबसे पहले इंडियन सबकॉंटिनेंट में burnt bricks का इस्तमाल हुआ था है आग से पकी हुई इंटे ठीक है पहले आप देखते थे इस अब आप देखेंगे इसके बारे में लोथल सीपोर्ट था काली बंगा से आपको क्या चीज बिलती है आपको अगनी कुंड बिलते हैं काली बंगा से छानु दाड़ों में आपको bead maker shop मिली यह सारी चीज़े पकी वींटे इसकी में जो है विशेषता है option बर ace में सही है बा आपको शाक्स मिलते हैं हवन कुंड बगेरा के लेकिन आपको जो है मंदिरों का शाक्स नहीं मिलेगा आगे बढ़ते ही हमलों हमारा अगला question है मैंगस्तिनीस जो है किसका दूट था मैंगस्तिनीस दूट था Salyukas निकेटर का ठीक है सलिकस निकेटर का दूट था और इसन चंद्रगुप्त के साथ ऐसा यहां पर हमको पता चलता है किसके साथ चंद्रगुप्त मौरी के साथ ठीक है तो मैं इस दिनीज किसका दूथ था से लिउकस निकेटर का अगला हमारा क्वेशन है कि कॉटिल की जो अर्थ-शास्त्र बूख है वो किस पर अधारित है कोई भी अगर बुक का टाइटल देखेगा तो यह सोचेगा यह एकनोमी पर अधारित होगी अर्थ-शास्त्र है यानि अर्थ के लिए जो है स्टडी पैसे के लिए लेकिन यह नहीं है एकनोमिक रिलेशन्स के बारे में नहीं है ठीक है जिसने लगाया हो गलत हो जाएगा इसमें foreign policy दी गई थी यह बात सही है लेकिन mainly एक चीज की थी principle of practice of statecraft यानि शाषन कला के सिध्धान्त और अभ्यासों के बारे में इसमें बताया गया था कि राजा के जो साथ अंग होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं मित्र और जो है गुप्तुचर वगारा मंत्री वगारों को क्य कहते थे शासन कैसे होता था गुप्त चरोंका important roll रहता था इसमें और साथी साथ राजा कैसे क्या काम करता था क्या निया राजा करता था मंत्री परिशत का रोल रहता था यह सब चीजें इसमें बताई गई ऑप्शन नमबर भी इसमें सही है कौटिल ले को क्या कहते थे औ लुक कि पहले पत्तों अगर हमें ही ये टीचिंगफ सी लिखी जाती थी बसकेट में रखी जाते इसको ऐते हैं सबसे पहला है हमारा सु constrained पिटक में क्या पताया गया है सुत्र कहतेएं तो सूत Cultural में बताये गए थे सूत्र कहा थे basically जो original science थी या तीचिंग थी बुद्ध की ऐसा माना जाता है कि वो थी सुत्ध पितक में बुस्ते बाद आता है विनय पितक कुझ विनय पिरख्ट में क्या हुआ करता था विनय पितक में जैसन जो लरुका है तो सग q कि जो उपासी का बगारा जो संग की होंगी उनका अचारवयोहार कैसा रहना चाहिए उसके रूल्स रगुलेशन बताए गए थे ठीक है उसके बाद आता है अभी धम पिटक अभी धम पिटक में क्या था बेसिकली इसमें इसमें थी फिलोसफी आइडिलोजी बुद्धिम्स रिलेटेड और question answer और summary यह चारी सीज़े थी जो जो मैं बता रहूंगी ध्यान रखी आगे तुरी पिटक हमसे पूछा है अगर तो आगे हमसे पूछ सकते हैं कि धम पिटक में क्या था विना पिटक में क्या था सुत्व पिटक में क्या था तो option number D इसमें सही है बुद्ध से रिलेटेड है central point था अशोक के धम का क्या वैसे तो इसमें जो है यह religious tolerance शामिल था कुछ लोग सोच रह सकते हैं B और D को मिला के हम option number E कर देंगे लेकिन आप गलत हैं मूल हमसे point पूछा गया है मूल point तो धम का यही था peace or non-violence ठीक है option number B अशोक का धम लाने का मतलब यही था जो कलिंग बहुर से उसका हर्दय परिवर्दन हुआ था वो उसको अपने विवहार में इंप्लिमेंट करना चाहता था वो धम का बात करता है धम बेसिकली जो है यह non-violence पर यह अधारित है कि किसी भी तरह के religious sect is related नहीं है इसमें बुद्धिस्म के अस्टांगिक वार मगारा के बारे में नहीं बताया गया है ठीक है इसमें बेसिकली नॉन-violence पर फोकस करना आचार विवहार अच्छा करना intellectual ethics के बारे में बात की गई है धम में ठीक है option number आपका भी इसमें सही है अशोक के जो कुछ रॉक एडिक्स हैं उस पर जो है questions आते है जो शिला लेक है अशोक के basically उसमें से कभी कभी question आ सकते हैं जैसे तेरवां शलालेक काफी important है तेरवां शलालेक उसमें जो है अशोक ने बताया है या फिर उसमें जानकारी दी गई है कि अशोक के राजा बनने के 9 वर्ष बाद 261 BC बे करीब जो है अशोक ने कलिंग पर हमला किया था और उ अशोक के पहले शलालेक में यह बताया गया है कि अनिमल सेक्रिफाइस नहीं होना चाहिए ठीक है और मतलब बली जो दी जाती थी पश्वों की उस पर रोक लिखनी चाहिए रिलिजियस टॉल्रेंस के बारे में बताया गया है उसके उसके साथ में शिलालेक में ठीक है सेवन्त वाले में डिवीजन ऑफ महरें सोसाइटी इन्टॉ सेवन क्लासिस कि जो महरे शासन है वो साथ क्लासिस में साथ वर्गों में विभाजी ता यह कहां पर मेंशन है तो इसका एंसर होगा मेगस्थनीज के इंडिका ओप्शन वक्छान ऑगहिरा जिसमें ब्राम्मन और श्राम्मन लोग होते थे फिर फार्मर्स होते थे फिर हर्ण्मैन ओते ठीक है और फिर होते थे आपके आल्टिशन्स यानिकी जो खाला बगहरा का काम करते थे उसके बाद managa stewardseds सोल्गौन ते से उसके बाद बाहर से honest वह करते थे लेकिन कुछ लोग जो है इसको फोड़ा exaggerated मानते हैं या फिर थोड़ा सा मतलब flatter करने वाला मानते हैं जो फाहियान था ये किसके शौशनकाल में आये था फाहियान आये था चंद्रगुप्त दृति यानि विक्रमादित के शौशनकाल में ठीक है गुप्त में आ चाहे तो याद कर सकते हैं हम तो ऐसे याद रखते हैं चोलों का जो काल था वो किसलिए famous था लेकिन चोल तो ऐसे अपने लिए काफी famous थे यह जो most famous जो उनको चीज बनाती है वो थी उनकी gram पंचायते थे ठीक है gram पंचायत थे उनकी बारे में NCRT में गिवेन है उनको उर क इसे की cotton trade के लिए काफी famous हुआ करते थे चोल ठीक है cotton trade अगला हमारा question है कि दक्षिण भारत के मंदिरों के आकर्शक द्वार क्या कहलाते हैं तो mighty gates होते हैं उनको हम लोग कहते हैं गोपुरम option number 20 में सही है और यह दिया हुआ है हमारे books में NCRT में given है standard books में भी गोपुरम इ इतना हिस्सा जो है यह गोपुरम का है ठीक है यह gate गोपुरम है उसके बाद जो आप यह सारी चीज़े देख रहे हैं यह वाली यह वाली यह वाली तो यह क्या चीज़े हैं यह कलश है ठीक है कलश है तो इसमें कितने कलश आप देख रहे हैं यह कलश यह कलश और यह कलश तो तीन कलश है इसमें और एक गोपुरम है और यह जो चीज देख रहा है यह क्या है यह शिखर है ठीक है शिखर आपको पल्लव और चोल शासकों दोवरा बनवाये के मंदिरों में यह चीज देखने को बिलेगी क्या कहते हैं आपके कलश विजय नगर सामराज की दोरान भी कुछ ऐसे मंदिर बनवाये गये जिसमें गोपुरम आपको देखने को मिलते हैं इसको चोटे एक्जाम्स भी पूछ चुके हैं बंडे एक्जाम्स भी पूछ चुके हैं अगला मारा कुशन है यहाँ पर कि किस हडपन स्थल से हमको हल कटे रेकोटा मिला है हमको हल कटे रेकोटा मिला है बनावली से ठीक है बनावली और काली बंगन से आपको अगनी कुंड मिले हैं लोथल जो था वो most important port था यानि कि आपका जो है बंदरगाह था ठीक है ये आपको पताऊना चीए और कभी-कभी ये पूछा जाता है कि ये स्थल हैं ये कि स्टेट में मिले हैं ठीक है ये काली बंगन कहां ये राजिस्थान म में है ये कच्छ डिस्ट्रिक्ट में है और यहां पर बहुत बड़ा रिजर्वायर मिला है तो आई ये बढ़ते हैं आगे अगला मारा कोश्चन है कि कलिंग का राजा खारवेल जो था ये किस से असुशीटेट था किस वन से इसका तालुक था खारवेल जो है ये आपके deg you one से ठीक है चेडी डाइनेस्टी से है और चेडी डाइनेस्टी के खाली एक ही किंग का जो है प्रोमीनेटली पता चला है कहां से हमको पता चला है हातई गूमफा इंस्क्रिप्शन्स से जो कहा पर पाया जगया है उदैगीरी हिल्स में भूवनेश्वर ओडिशा में профゲ है यह भारत कब आये था तो most prominent sources के इसाफ से भारत ही आये था 1515 से 1520 के बीच क्योंकि इसका expedition ही मानते हैं कि कब से रहा था इसका expedition ही शुरूब हुआ था 518 AD से लेकर के 522 तक तो इसी बीच ही आया होगा option number A most appropriate है कुछ लोगों के यहां पर doubt है लेकिन मैंने इसको चेक कर दिया option number A ही इसमें सही है अपरत किसको कहते हैं वाट इस अपरत भूमी किसको कहते हैं तो वैदिक काल में अपरत उसको कहते थे जो uncultivated wasteland होती थी तो इसमें कोई भी option जो है सही नहीं जा रहा है नहीं सही है नहीं सही है option number E इसमें सही होगा uncultivated wasteland इसको अपरत लिखा गया है और इसको कहीं कहीं पर standard books में दिया गया है पूनम दलाल दहिया की किताब में भी हैईगी वेन है तो हम इसको मानेंगे E यहाँ पर सही है, Uncultivated Waste Land होती है अपरत अब ओधन्ती पूर सिक्षा के इंदर निमलिकित समय से किस राज में अवसित था तो of course इसका एंसर होगा option number B, बिहार ठीक है, B, बिहार यहाँ पर सही है यह question आ सकता है आगे भी अगला हमारा question है, कि who among the following was not associated with the excavation of Harappa and Mohanjodoro Harappa और Mohanjodoro के उत्खनन से संबंदित कौन नहीं थे option number D, इसमें सही है, ठीक है, V.A. Smith का उत्खनन में कोई योगदान नहीं था V.A. Smith किसले जाने जाते हैं थी हास में, इन्होंने समुद्र गुप्त को क्या बोला था नेपोलियन आफ इंडिया बस इसलिए जाने जाते हैं, इन्होंने अपने किताब में मेंशन किया था समुद्र गुप्त को नेपोलियन आफ इंडिया, आईडी बिनियर जी अशोशेटेड हैं के अंदिक्षित है मिस वत्स है, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहां पर दिया था, 65th BPSC में भी आया था, 64th में भी आया था, 63rd में भी बहुत पहल देश का, बुद्ध को 5 फॉर्म में दिखाया जाता है ठीक है, और इनके पहले जो सर्मन है, जो पहला उपदेश इसको किस फॉर्म में दिखाया जाता है, धर्म चक्र परावर्तन के रूप में, ठीक है, धर्म चक्र परावर्तन, बुद्ध के जन्म को किस से दिखाते हैं लोटस से और बुल से और बुद्ध के renunciation यानि कि उनके ग्रहतयाग को किसे दिखाते हैं horse से symbolize करते हैं और उनके निर्वान को किसे दिखाते हैं footprint से ये सब भी आ सकता है ठीक है बुद्ध से जरूर से जरूर भी हार कुछता है आपको पता होना चाहिए और उनके तधागत रूप को हांसिल करने वाला क्या दिखाता है बोधी tree ठीक है बोधी व्रक्ष अगला हमारा question है कि इंडिका के लेखा कौन है आफकोर्स मेगस्थनीस option number B आगे हमारा question है कि Napoleon of ancient India किसको कहा जाता है समुद्रगुप्त को किस ने कहा था V.A. Smith ने कहा था ठीक है अगला हमारा question है कि अज़ा और भी चीज़ें इसमें देख लेते हैं इस question में चंद्रगुप्त महुरे के बारे में आपको काफी चीज़ें पता होंगी पोश्यमित्र यहां पर लिखा हुआ है लिखाल है यहां सियनों ने शुंग डाइनस्टी की स्थापना करी थी पोश्यमित्र सुंग के बारे में कहा जाता है कि उसने एक यग किया था श्मेध्या की उसके बारे में को जानकारी किस से मिलती है? उसको बारे मेंद्री मिलती है अयोध्या Instagram से ठीक और इसके बाद कनिश्क के एक ँख कुषाणड बनस थे था, ख? और इसके बारे में दो चीजे फेमस है एक तो शक्समवथ के बारे में ठीक है शक्समवथ के लिए जो सरकार अब भी इसके को फॉल्लोव करती है शक्त सम्वत कप से हम को बताया गया है 78 AD से ठीक है और दूसरी चीज है 4th Buddhist Council कहीं कहीं पर इसको Wim Cutfishes का बेटा बताया गया है कहीं कहीं पर अलग King बताया गया है लेकिन ये थे यहाँ पर Kushant Dynasty से ठीक है इसको Wim Cutfishes का सन बताया गया है या फिर Cutfishes 2 का बाकी सारी चीज़ें इसके बारे में हो गई एक और चीज बस बाकी है कि इसने टाइटल एक हांसिल किया था देव पुत्र का ठीक है कुशाणों के बारे में फेमस है कि सबस्यादा जो है शुद्ध सोने की सिक्के सबस्यादा संख्या में सोने की सिक्के किसने चलवाए थे कनिश्क ने या फिर हम कह सकते है कि कुशाण बन्स के सास्कों ने सबस्यादा गोल्ड कोई चलाए थे सबसे पहले विम कटfishes ने फिर कुशाण बालों ने चलाए थे कॉपर के भी गोल्ड के भी तो हम कह सकते हैं कि कुल विला के कुशाण बनस के सांट को ने सबसे ज़ाद अभारत में सोने के सिक्के चलवाए ठीक है option number C इसमें सही है तो कोई particular king का अम नाम नहीं ले सकते हैं कहेंगे कुशांड बन्स के शास्कों ने ज्यादा सोने के सिक्के चलवाए यह आया था 64th BPSC में अगला कोश्चन है हमारा कि इन में से कौन से चाइनीज ट्रैवलर है जो कि हर्शवर्धन के रूल में आया हमने आपको पताया था कि नालंधा उनिवरिष्टी का फाउंड इभी कई बार आ चुका है में तो नालंडा इनॉंवरिष्टी का पंटर का कौन का यह कुमार गुपत प्सकर और ठीक है विट्रण शिला का अगर पूछे तो वह धर्म पाल यह डोनों अच्छे सभ्यान कर लीजेगा यह आता जरूर है विक्रम शिला का फाउंडर पाल वन्स का धर्म पाल और नालंदा का कौन कुमार गुप्त नालंदा को तोड़ा किस ने था यह आगे हम देखें कोशन में अगला मारा कोशन है कि इंदुस civilization जो है किस पीरेट माना जाता है इस्तौन अयजिष के इसाहस से बात करें तो नियो-लिथी पीरेट माना जाता है ठीक है 1750 से लेकर के आपका BC 2500 यह इसका most appropriate जो accepted काल करम माना जाता है और यह आता है प्रागयतिहासिक काल में option number D प्रागयतिहासिक काल को pre-historical age कहते हैं pre-historical मानते हैं कि लोगों ने लिखना पढ़ना नहीं सीखा था हलांकि यहां से pictographical हमको कुछ चीजें मिली हैं लेकिन उनको हम decipher नहीं कर पाए हैं इस वज़े से इसको अभी बानते हैं कि यह प्रागयतिहासिक काल का ही हिस्सा है option number D pre-historical period period जो है 800 से लेकर 600 BC कई कब तक कमाना जाता है यह directly तुमको किसी book में इसका answer आपको नहीं देखने को मिलता है लेकिन चूकि सूत्र का period माना गया है आपका 500 से लेकर रफली 300 BC के बीच इस वज़े से हम मान सकते हैं कि ब्राम्हण period यह होगा option number A इसमें सही है ठीक है option number A गरमायन और महाबारत तो काफी बाद में compile किये गए थे option number A इसमें सही होना चाहिए ब्राम्हण period अगला है बुगास कोई की importance क्या है option number A इसमें सही answer है वहाँ जो अभिलेक प्राप्त हुए है Central Asia में है बुगास कोई और इसमें वैदिक देवी और देवताओं का वैडन किया गया है इसमें चार देवताओं का वैडन मिलता है बुगास कोई में क्या हुआ था basically कि राजाओं के बीच एक संधी हुई थी जिसमें देवताओं को साक्षी बनाया गया था तो साक्षिक इनको बनाया गया था नात्स को, इंद्र को, वरुन को और मित्र को ठीक है तो इन चार देवताओं का इसमें वैडन मिलता है वगास को इसें इंट्रेलेशिया में है, गायतरी मंत्र हमने किस से लिया है English और Hindi Wikipedia में थोड़ा थोड़ा अंतर दिया है गायतरी मंत्र के बारे में लेकिन हम यह मानते हैं कि हमने इसको लिया है रिगवेट से option number C वैसे तो गायतरी का जो मंत्र है वो यजुर से लिया है हमने और इसका जो कह सकते हैं छंद है वो हमने रिगवेट से लिया है पितर में यह शुरु में आता था ठीक है च शोल समंत वा करते हैं पहले फिर उन्हें और यह उलेहर उले में पैट बनाई यो फिर तन्जर में तंज्या भूर में अजीवक संपरदाय का संस्थापक का उन था आजीवक संप्रदाय का संस्थापक था मखली को साल आजीवक कल्ट के बारे में चीज जान लीजिए कि वो लोग डस्टिनी में विलीव करते थी ठीक है उनका मतलब था कि जो नियती है उसी से सब कुछ होता है और कर्म विकार सब कर्म से कुछ नहीं हो ठीक है अगला क्वश्चन कि भागत संप्रदाय के विकास कि कि किसदेन अध्यादिक थी यानि कि किस्नने इसका फॉण किया है किसके फाूंडर thou charm करें और क्रश्ट्रे था ठीक है अगर पूछ है कि भागत धर्म या संप्रदाम के सब्स्थापक तो क्रश्ट्र है लेकिन सबसे ज़्यादा डवलब किस ने किया इसको गुप्त बंश के साथ को ने ठीक है अप्शन नमबर 20 में सही है गुप्त बंश पार्थियन्स जो थे इनका बहुत इंपोर्टेंट रोल नहीं है इस्ट्री में आरो मेंस में एक मैचिंग आई थी और उसे इसको मिलाना था गुप्त बंश के बसासकों के बारे में बहुत सारी चीज़ है जानने को कुशाण बंश के बारे में बताई चुके हैं आपको मुझे पॉर्टेंट किंग का निश्क है इंडो ग्रीक पीपल के बारे में एक चीज़ ध्यान रखी जा सकती कि सबसे ज्यादा जो है सिक्के चलाने की शुरुवात इन्हों नहीं की थी ठीक है और चुनागर के इंस्क्रिप्शन से यह बात पता चलती है जो सुदर्शन लेक थी उसके निर्माण का कारे चंद्रगुप्त के शाशनकाल में शुरू हुआ था अब इसका क्या मतलब हुआ कि सुदर्शन लेक थी कहां पर यह काथिया वाड जगह पर थी काथिया वाड गुजरात के पास वहां पर सुदर्शन लेक के निर्माण का कारे शुरू होता है तो यह हमको पता चलता है कि चंद्रगुप्त के काल में अगर सुदर्शन लेक ब गुप्तकाल पर्फ़ zad Wenn You ृफियो करवाता थिक कर वाता है तो ये तो सुधर्शन लेक recognise बैद्ब्र के कर लिया की सइंब कर लिया रुथ्रदामन के बारे मैं आप कyा जानते हैं रुद्र दामन एक शक 63 प्रूलर खीक है शत्रपों में जो सक था शक आते थे तो शक शत्रप रूलर था रुद्रदामन ठीक है इसने गौतम पुट्र सतकर्डी को राय था सत्वाहन वनिश्के को और यह वात ओगे रुद्र दृमन के बारे में रुद्र दृमन के जुहुनागर description है यह काफी important है जुहुनागर description को माणा जाता है कि काव विशैली में लिखा गया शुद्ध संस्कृut में लिखा गया यह पहला आपको inscription मिलता है हमारी hem चेष्ट संस्क्रिट में लिखा गया पहला है। परना जर्वा सिलेक, या अग्राफि अपने में स्तंभ lorsे में declare कि औस अपके ब्राकरत में इसका मतले हुआ हुआ है कि वह लुंबीनी जाता है वहाँ पर और वहां पर जो टैक्स होते हैं उसको 1-8 कर देता है जहां पर अशो के काल में 1-6 लिया जाता था लुबिने बुद्ध का जन्मुवा था इस कारण वहां का जो टैक्स है वह 1-8 कर देता है यह काफी बहुतन टेड़ा सा कोशन है कि इन में से उस सोर्स का नाम बताना है उस त्रोथ का नाम ब बता चलता है लेकिन मिलिंद पानों में नहीं बता चलता ठीक है मिलिंद पानों यहां पर सही है मिलिंद पानों किस ने लिखी है यह नागारजुन ने लिखी है ठीक है मिलिंद पानों जो है मिनेंडर के प्रश्न उत्तरों पराधारित है ठीक है यह question answer पराधारित जो है ये आपका बुक है, मिलिंद पानू, हमारा इंडो-ग्रीक शासक जो था मिनेंडर और उसने जो प्रशन पूछे थे नागारजुन से, उसके बारे में है, ये मिलिंद पानू, अगला यहाँ पर, इनमें से किस डाइनेस्टी ने, किस डाइनेस्टी ने सबसे ज़्याद जो है, टेंपल और ब्रामणों को दिये थे, सबसे ज़्यादा किस से दिये थे, गुप्त वन्ष के सास को ने, option number A इसमें सही है, अगर ये question आता कि सबसे पहले जो है, ब्रामणों को, लेंड जो है, उपहार सुरूप देने की शुरुवात किस ने करी थी, तो किस ने करी थी, अगला है उमारा question कि, untouchability की जो अधाड़ा है, इस पस्टitating रूप से किसमें दिखती है, इस पस्टAudब से आपको दिखती है, धर्मशास्तर पिरेड में, बहुत विविड़ी क्लियरली दिखती है, शुरुवात तो इसकी हो जाती है, पोष्ट वैदिक से, लेकिन, मोश् नुबर D, धर्म शास्त्र में लिखा गया है कि जो शूद्र होते थे जो है वो वेद की शिक्षा नहीं ले सकते, शूद्र होते हैं उनका यग्यो पवीत नहीं हो सकता, और विमेन जो होती हैं उनको भी जो है वेदिक टेक्स्ट परने का अधिकार नहीं रहेगा, अगला है ह हडपा के काल में हम लोग सब ज्यादा किस तरह के रंग की क्ले यूज़ करते हैं हमको क्ले यूटेंसिल कहां पर देखने को मिलते हैं यूटेंसिल की सुरुवात मतलब कब से हुई थी यह मेरा कहने के मतलब है कि पौटरी की शुरुवात हुई कब से थी बहुत हलके प्र कि आपको जो भी बरतन मिलेंगे वो रेड और ब्लैक मिलेंगे मतलब लाल बरतन होगा और ब्लैक से उसमें कुछ न कुछ न कुछ न कुछ डिजाइन बनाई गई होगी तो यहां पर आसानी से सही हो जाएगा अगला कोश्चन है कि जो नवा मंडल रिगवेद का लिखा गया ठीक है सोम और इस पेपर नामकरत देवता से अप्शनमबर डी अगला कुछण है कि धर्म्शास्त के अनुसार जो लैंड रिवेंड्यू है वो कितनी होती थी लैंड रिबिन्य होती थी 1-6th, option number C, 1-6th, अशोक के काल में भी ज्यादा तर 1-6th रही है, ठीक है, इसको 1-8 कर दिया था, लुंबिने के लिए अशोक ने, रुमिन दई शिलाल एक मताया गया उसमें, और आपकी 1-6th ज्यादा तर गुप्त काल में भी थी, थोड़ी बहुत कालिक जैन ग्रंथ क्या कहलाता है, तो सबसे पूर्व कालिक कहा गया है, 14 उपपूर्व को, 14th उपपूर्व, स्वरी मिश्टे कहें, यहाँ पर, यहाँ पर 14 पूर्व होगा, ठीक, उप पूर्व नहीं, 14 पूर्व जो थे, यह सबसे ओल्डेष्ट ग्रंथ पताया गया ह जहन के और ऐसा मानते हैं सभी इनके सेक्ट के लोग कि ये अब लॉस्ट हो चुके हैं ठीक है इनके खाली हमको जो है प्रमाण बिलते हैं ग्रंथ खो चुके हैं अगला है हमारा की शहरों का पतन किस काल की एक महत्पूर्ण विशेशता थी ठीक है शहरों का पतन जो है पोस् ठूप्त शासनान आफनर अंड पर था नगरं में घृतने लगे थे इनना पतन होने लगा था इन में से किस राज़वन्ष का उनलेग जो है संगम साहित में नहीं हुआ है तो इसमें कदंबों के बारे में बताया गया है चेर, छोल, पांड के बारे में बताया गया है जो चेर है उनको केरल पुत्र कहा गया था उसमें अगला हमारा ये matching वाला question है इसको मिलाना है हमको बुद्ध के जितने जो जीवन के काल थे उसको इससे तो फर्स्ट सर्वन को मिलाएंगे हम लोग सारनाथ से बर्थ कहां पर हुआ था लुंबिनी में हुआ था इनलाइट्मेंट कहां पर मिला था बोध गया में और डेट कहां पर होई थी कोशी नगर में तो बस मिला लीजे आप और इसमें जो भी आंसर होगा उसको टिक कर दीजे अगला हमारा कोश्चन है कि चंद्रगुप्त का जो महल था वह किससे बना था वह लकड़ी से बना था यह बहुत इंपोर्टन चीज है किससे बना था लकड़ी से इसमें श्रेडियों के बारे मताया गया है कि जो यहाँ पर बैंकर्स के ग्रूप होते थे वो उनके बारे में और मतुरा में जो फेमस जो है कौटन के उत्पादन उसके बारे में बांड जो है यह कहां का नेटिव है तो बांड भट किस राजक का शाशन काल में था यह अगर आपको पता है तो आप इसमें बता सकते थे हर्ष की राध्धानी कौन थी यहां पर थानेश्वर और बी यहां पर होगा रिगवेद का कौन से मंडल पूर्ड तरह से सोम को समर पी तो एक बर फिर से सोम पर कुश्चन आया और सी यहां पर साइए नवा मंडल सोम और उसके देवता से संबंदित है अगला कुश्चन है हमारा कि दस राजन युद्ध कहां पर लड़ा गया था दस राजन युद्ध लड़ा गया था परूश्णी नदी के किनारे और राजा जीता कौन था सुधास ठीक है कि अई छोग कि किंडम का पार्ट कॉन से हुए था अंसी कि बूग और आपके स्टेंडर्ड बुक में बार-बार मैप दिखाते हैं हुएक भार मौरी का शासनle का मैप एक बार देखा करिए उससे कुशान आ सकता है तो अशोग के शासनकाल में पूरा एंडिया लगभग अंटीग्रेट कर लिया गया था लेकिन श्रीलंका नहीं किया गया था option C यहांपर सही है श्रीलंका को केवल एक ही बार कपज़ा किया गया था पूरा किसने किया था सब से पहले चोलवन्च की लोगों ने ठीक है और इसने किया था चोलवन्स के राजेइंद्र प्रथम ने राजेइंद्र प्रथम ने एक नेवी सेट अप की थी और श्रिलंका का बहुत बड़ा हिस्सा जो है कपजा किया था अगला कोश्चन है कि गुप्तकाल में भूराजस्व की दर क्या थी तो 6th of the produce हमने बता को मिलता है अगला कोश्चन है मारा कि पाटली पुत्र जो है पहली बार राध्धानी किसके कालन बनता है यह भी बहुत इंपोर्टन कोश्चन है उदेइन के शासन कालन बनता है option no.8 है बहुत लोग इसको जो अजात्शत्रु का मानते हैं उनका गलत है अगला है नालंदा उन्यवस्टी किसके लिए फेमस है नालंदा फेमस के लिए अगला कोश्चन है कि जयन नालंदा क्या है कुण्द ग्राम c goes से वालों से गुंडखर podem आने गे enabling बगर वैसे तो वैशाली लिखा रहता है, अगला हमारा कुश्चन है कि स्वप्नवासदत के लेखक कौन है, स्वप्नवासदत के लेखक हैं भास, ऑप्शन बर भी सही है, कालिदास का जो विक्रमोरशी, मेगदूत है, अब इजनान शाकुंतला में यह आ सकता है, जो कलन ने लिखी थी वो बहुत इंपोर्टेंट है, तो इस तरह की बुक्स जरूर ध्यान रखा करिया अलग-अलग पीरेड में, अगला है कि खारवेल जो है किस से रिलेटेड है, तो हमने आपको पताया, खारवेल के बारे हम किस में दिया है, हाँ थी गुमफा में, श्विद्याले के विनाश के कारण क्या थे, तो मुसल्मान थे, ऑप्शनमबर A, किस ने तोड़ा था, बक्तियार खिल जी ने, ऑप्शनमबर A, सही है इसमें, अगला है कि कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन जो है, ये बिहार, ये जो तामर पत्र शिलाले के प्राचीन का भी बोला जाता है, इस एज को हम लोग किस नामस जानते हैं, इसको कहते हैं हम लोग तामर पाशान का यूग, ठीक है, तामर और पाशान, यानि तामबे और आपके स्टोन से बने हुए आपको मिलते हैं, वीपन्स, चालको लिथिक एज प्रारंभिक में पैस्टोरल थी, यानि कि देहाती थी, लेकिन बाद में हडपा कालीर में ये प्योरली अर्बन हो गई थी, ठीक है, कहने का मतलब है कि शुरू में आपको विलिजस देखने को मिलते हैं, चालको लिथिक में, और फिर बाद में आपको इंदुस वैली सिवलाइजेशन, सुमेरियन और बेब महापदनन्द बोलते हैं, ये गलत है, महापदनन्द जो है, वो हटा दिये गए तब तक, घनानन्द था यहाँ पर, महापदनन्द की हत्या करवा दी थी, चंदरगुप्त ने, मौरिवनिश के बाद कि स्थापना होई थी, तो मौरियों के बाद आये थे आपके शुंग, जो उन्ही के जो है, आपके सेनापती या फिर सामन्त कह सकते हैं, ठीक है, तो उन्ही के सामन्त जो थे शुंग, जो की ब्रामण हुआ करते थे, ठीक है, तो इन्होंने जो है, बाद में समाला था, तो ब्रहदरत जो धा, उसी की हत्या पुश्मित्र सुंग ने की थी, most probably, और फिर शुंग वन्स का शुरुवात हुई थी, तो option number D इसमें सही है, शुंग वन्स के बाद कौन आते हैं, शुंग वन्स के बाद सत्वाहन आते हैं, फिर उसके बाद आते हैं, शक, ठीक है, sorry याँपर mistake होगे, शुंग के बाद कर्ण वो आते हैं, कुछ टाइम के नहीं हैं, तो आत्म दमन तो समान है, दोनों में जो है, self regulatory rules है, और सहीय में जीवन के बारे मताया गया है, यह खुद का दमन करना है, ठीक है, तो यह तो है दोनों में, अहिंसा बिलकुल है, जैन धर्म तो बहुत, देखोगे आप अहिंसा के वो है, अहिंसा मूल मंत्रत है जैन धर्म का, rejection of rituals, यह भी बिलकुल common चीज है, वेदों के प्रती उदारसीनता भी दोनों का common चीज है, अब आप कहोगे कि सब सब common है, तो भी differentiate कैसे करेंगे, देखें कौन सी चीज जादा है, कौन सी कम है, दोनों ने बिलकुल reject किया rituals को यह बात सही है, हलांकि बात में, आप देखोगे कि बुद्ध के मृत्ति के बात जो है, थोड़ा, वो इसमें corruption आ गया था, वो अलग चीज है, लेकिन non-violence जो है, दोनों का एक जैसा था, ठीक है, वेदों के प्रती उदारसीनता भी एक ही जैसी थी, self-infliction में थोड़ा सा अंतर है, जहां आप देखते हो, जैन धर्म में क्या है, कि बहुत जादा, जो है, इंफ्लेक्शन पर जोर दिया गया है, जैन धर्म में एक सलेखना प्रता चलती है, यानि कि मृत्वी के निकट आने पर जो है, लोग खाना पीना छोड़ कर अपने शरीद का त्याग करते हैं, ठीक है, तो पिनेंस बहुत ह जैन धर्म में अंतर है, जैन धर्म बहुत ज्यादा टाफ है, इसके पुरती सल्फिक्शन के मौमले में, लेकिन भात धर्म थोड़ा सा इसके पृति नमर ने है, तो सल्फिफिक्शन ही जो है, ये दोनों के बीच करता है डिफ्रेंस, अगला कुशन है हमारा, निमलकित में से किस सहर में पहली बहुत परिशद हुई थी और किस में हुई थी राजग्रह में और फिर कश्मीर में पुंडग्राम में ठीक है और फिर एक होता है अगला हमारा कुश्चन है कि बूद्ध काउंसिल कहां पर हुई थी अशोक के शासनकाल में यह पूछा है तो पाठली पूत्र में आमने देखा आर वी पी के और एकए एकए तो यहाँ पर आर वी हां तो ये और पी तो आधार है यानि की अशोक और पाठली पुत्र है तो अप्शन मुबर 20 में सही है अगला कुश्चन है कि शुंग वन्ष के बाद किस वन्ष ने भारत में शाषण किया तो इसका एंसर है कणव वन्ष ठीक है और भाण भट की मुश्ट इंपोटेंट है हर्ष चरित्र हर्ष चरित्र अगला कुश्चन है हमारा कि अर्थ शास्त्र किस से डील करती देगे बार बार देगे कुश्चन रिपीट हो रहे हैं तो यह किसे राजनीतिक नीतियों से पॉलिटिकल अफेरस ऑप्शन नुमबर ब लगी थी महाबीर की मृत्तिय और को ते दर्फ कि कोशी न तब यहां के अधीन था पहले मलों के अधीन था घंड अगला हमारा क्मारा कुश्यन है की गौतम बुध को एक देवता के स्थान पर किस राजा के के युग में प्राप्त हुआ तो बुद्ध को देवता कस्थान प्राप्त हुआ था कनिश्क के युग में कनिश्क जो था यह बहुत आर्डेन फॉलोवर था बुद्धिस्म का और महायन बुद्धिस्म का यह काफी सनरक्षक भी था और कनिश्क पहला साशक था जिसने जो ह बुद्ध को सिक्कों में छपवाया था ठीक है ध्यान रखिएगा अगला कुश्चन है कि बोध गया में महाबोधी मंदिर बनाया गया है जहां तो यहां पर गौतम बुद्ध तधागत बने थे ठीक है जहां पर उनको ग्यान प्राप्त हुआ था इंलाइट्मेंट जहां उन्होंने हासिल किया था अगला कुश्चन है कि इसा पूर्व छटी सदी में विष्व की प्रथम गढ़तांतरात्मक विवस्था कहां थी यह बहुत इंपॉर्टन कोश्चन है ठीक है इस कोश्चन का एंसर यह नहीं है यह भी नहीं है यह भी नहीं वैशाली गढ़ पहला था जहां पर आपको जो है गढ़तांतरांत्मक विवस्था देखने को मिली थी यह बहुत इंपॉर्टन कोश्चन है हुईन सांग ने किस युनिवर्श्टी में जो है अध्यान किया था नालंदा में ऑप्शन नुबर डी चंद्रगुप्त मौरे क वैर्डन हुआ का वैर्डन हुआ है आपको था नैस्ट मौरे को देखने को बिलता है इंडिका में ऑप्शन मबर सी अगला मारा कॉश्चन है कि तीसरी बौध परिशत कहां पर आयवजित की गई थी तो थर्ड बुद्धिस काउट्सिल कहां पर हुई थी हमने अब देखा था आर वी पी के आर वी पी के तो पी पाटली पुत्र में ऑप्शन मुबर बी अशोक के शिला लेक जो है यह किस भ ब्राहमी को लिखते हैं हम लोग लेफ्ट से राइट और खरोष्टी को लिखते हैं राइट से लेफ्ट यह तो बात हो गई कि अशोक के इंस्क्रिप्शन की ठीक है लेकिन एक और चीज हम से अगर पूछ ले कि भारत में कि भारत में ऐसे शिला लेक जो की पढ़े जा सकत जेम्स प्रिंशेप ने ठीक है जेम्स प्रिंशेप ने इन लिकित में हिसे किस राजा ने दक्कन की वुजय प्राप्त की थी चंद्रकुप्त ने ओप्शन नुबर B मेंग इसनीज ने भारती समाज को किसनी स्टेंडियों में भाजित किया है इसका एंसर साथ है ये भी देखिए कई बार रिपीट हो रहा है प्रिवियस कोश्चन में 16 जन्पदों की सूची जो है ये किसमे उपलब्द है इनका वैंडन मिलता है अंगुत्तर निकाये में प्ररांथ प्राइब्स को निकायी स्टेंडन मिलक्त है अगरन करनाशी में ऑग्रीकDambalर अगरेजमनाइक ऐते थे जो एक荷ाध व्यूय होगत्ते घ्यकएंक्तनित तबसूंची स्टेटक की मिलता तबूलै कि अगर्ड़ुकेट कि ऑगर्द के पाका ठीक ब्रामणों के द्वारा ली गए थी यह नहीं तया है, forest land थी यह कहीं नहीं लिखा है, uncultivated नहीं थी, तो option number C ही इसमें सही होगा, ठीक है, मौरिकाल में, जो है, सीता अध्यक्षियों की नियुक्ति आपको देखने को मिलती है, सीता land के लिए, हरपकाल की एक उन्नत जल, प्रबंधन, प्रणाली का प्रता कहां से लगाया गया है, यह कहां से लगाया गया है, धौल वीरा से, option number A, कनिश्ट के सासन काल में, बहुत सभा किस नगर में आउजित की गई थी, कश्मीर में, कुंडग्राम, कश्मीर, option number C, option number B, मुद्र राक्षस किस ने लिखा था, विशाख दतने, अगला कुश्चन है, महावीर स्वामी का जर्म कहां पर हुआ था, कुंडग्राम में, option number A में, वैशाली कुंडग्राम में, महावीर निर्वान कहां पर हुआ था, बुद्ध का, ये हुआ था, कोशी नगर या कोशी नारा में, और कोशी नगर तब मल्लों के अधीन था, ये भी एक बारा चुका है, ये विशिस में, अगला कुश्चन है कि धर्म चक्र परावरतन जो है, ये कहां पर हुआ था, ये सारनात में हुआ था, option number B, first capital जो है मगद की कौन सी बनती है, ये गिरिवज्र या राजग्रे थी, बाद में पाटली पुत्र बनती है, अगला कुश्चन है हमारा कि डाइनेस्टी जो है, मगद, नंद वन्ष के प महरे काल में सिक्षा का प्रसिध केंद्र कौन सा था, तक्षय शिला था, option number C, तक्षय शिला, अगला कुश्चन है कि कौटिल लिकाए अर्श शास्तर में कितने अधिकरण हैं, तो कितने अधिकरण हैं 15, option number D, अगला कुश्चन है कि सैंड्रो कौटस की रूप में किसने identify क विल्यम जोन्स ने सेंड्रो कॉर्टस बोला है ठीक है चंद्रकॉप्त को ओफ्शन मबर ए अगला है अशोक के ब्राहमी शिलालेक कंडिडे सबसे पहली बार किस ने किया था हम बात कर चुके हैं जेम्स प्रिंसेप ने ओफ्शन मबर ए ठीक है की प्राकरत में लिखी गई है ब्राह्मी में तो पहले तो पराजित किया था लेकिन बात में नहीं कर पाया था और अगला है कि कल्लंड की पुस्तक क्या नाम है रात तरंगी ने, option number D कि शिलालेक में रुद्र दामन प्रथम की विभिन उपलब्दियां है, ये किसमें जूनागड इंस्क्रिप्शन में और इसी को गिरनार भी कहते हैं, गिरनार इंस्क्रिप्शन अगला मरा है कि महापरि निर्वाण कहां पर हुआ था बुद्ध का, ये कुशिनगर में अगला है फिर धर्म चक्र परवरतन ये बार-बार आपके कोशन आ रहे हैं, आगे भी आ सकते हैं राध्धानी एक बार फिर से राजग्रह और गिरिवज्र थी अजाद शत्रू के वन्ष का कहनाम था हर्यंक वन्ष और इसको कभी-कभी पित्रहंता वन्ष भी कहते हैं, ठीक है पित्रहंता वन्ष तीसरी बुद्ध परिशत कहां पर हुई थी? एके-एके तो कहां पर हुई थी? यह पाटली पुत्र में अशोक के टाइम पर ठीक है अगला फिर यह कोश्चन्स यहां पर खत्म होते हैं, आप चाहें तो हमारा पेट बैज जोन कर सकते हैं, इस गिवन नंबर पर कॉल या वाट्सअप करके अब आगे के कोश्चन्स होंगे, मेडिवल इंडिया के BPSC में मद्ध कालीन भारत से जो भी कोश्चन्स पूछे गए हैं, उनको यहां पर हम डिस्क्रस करेंगे तो सबसे पहला हमारा कोश्चन है कि वह प्रथम मुस्लिम शासक कौन था, जिसने शासन के सिद्धान्त को राजाओं के इश्वरिये आधिकार सिद्धान्त के समान प्रतिपादित किया यह किया था, यह किया था, घ्यासुदीन बलबन ने, गुलाम वन्स के सासक बलबन ने किया था, कुछ important चीजें जो इससे रिलेटर पूछ सकते हैं, इल्तुतमिस ने जो चिहलगानी चलाई थी, ठीक है, चालीस नोबलमेन, उनको यहां पर इसने खत्म कर दिया था, उनके सुल्तान को, यानि कि खुद को, कहा था कि वो इश्वर की छाया है इस धर्ती पर, और खुद को कहा था, जिल्ले लाही, और साथी साथ इसने नौरोज का तेवार भी शुरू किया था, जरुखा दर्शन भी शुरू किया था, और साथी साथ, उनने दो टर्म शुरू किये है कि सुल्तान के पैरों को चूम करके अपना जो है प्रिकट करना सम्मान तो यह सब questions आ सकते हैं बलबन से related इसने policy follow की थी blood और iron की यह भी एक बार पूछा गया है आगे हमारा question है कि भारत में कागर्स का प्रयोग कब से शुरू हुआ तो एक्जायम की में इसको माना गया था बारवी सताब्दी ठीक है यानि कि बारवी century AD में करी paper का यूज शुरू हुआ था paper की industry सबसे पहले किसने setup की थी अगर पूछे तो तो यही चीज हुई थी चौदवी सताब्दी में जैनु लाबिदीन ने की थी कश्मीर के सासक जैनु लाबिदीन ने जो की कश्मीर के अकबर की नाम से जाना जाता है अगला question है कि European painting का की शुरुवात किसके समय में हुई थी तो European painting किसने शुरू करवाई थी अकबर ने option number B एक question हम से हमेशा ये पूछा करते हैं कि zenith बर भारती चित्रकारी अपने zenith पर कप पहुंची भारती चित्रकारी अपने zenith पर पहुंची है जहांगीर के टाइम पर option number C इसका सीधा सेंसर है option number C जहांगीर के समय में जहांगीर से फर्मान क्राप्त किया था Hawkins ने और 16-13 में फिर finally सूरत में setup की जाती है factory और फिर दूसरी setup की जाती है 16-15 AD में और Hawkins को जहांगीर ने एक title दिया था ठीक है? वो भी पूछा जा सकता है Hawkins को टाइटल दिया था जहांगीर ने इंग्लिश खान का इंग्लिश खान अगला हमारा question है कि दिवान अर्ज किससे सम्मंदित था? दिवान अर्ज सम्मंदित था रक्षा विभाग से option number C दिवान अर्ज setup किसने किया था? घ्यासुदीन बलबन ने ठीक है मंगोल आकरमण सिन पटने के लिए आर्मी से डिफेंट से रिलेटेड ये टर्म है दिवान अर्ज आगे बहुत से दिवान है आपके मेडिवल में दिवाने अमीर को ही है जो कि अग्रिकल्चर से रिलेटेड है तुगलक के टाइम पे आई थी ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए ये टर्म बह्मनी राज का संस्थापक कौन था अगर आपको खाली हसन गंगु पता है तो हो सकता है आप कंफ्यूज हो जाए उसका असली नाम था अलाउद दीन हसन और उसका नाम हसन गंगु भी था हसन गंगु ज्यादतर टेक्स्ट में दिया हुआ है तो गंगु नाम के ब्रामण के याँ पर उसने जो है काम किया था उसका सामंतरा था तो हसन गंगु नाम पढ़ गया था उसका अप्शन गंगु नाम पढ़ गया था उसका यानि कि गज बेते दाग्र ऐसे करके जो टाइटल था इनको मिला था इनको क्रश्न देवराय से कन्फ्यूज नहीं करिएगा क्रश्न देवराय जो थे ये तुलूप वनिशके थे और जिनकी हम बात करने देवराय दुति ये हैं आपके संगम वनिशके वसावन और दस्वंत ये पैंटर थे किस मुगल संब राट के चित्रकार थे ये थे अकबर के ओप्शन नमबर ए अकबर के समय में थे दस्वंत और वसावन दस्वंत काफी फेमस थे जो महाभारत पर जो पेंटिंग बनाई गई थी वो उन्हें ने बनाई थी महाभारत के ट्रांसलेशन कि जो पेंटिंग थी वो दस्वंत ने मनाई थी ऐसा कहते हैं आगे मारा कुशन है कि करनाट डाइनेस्टी के सनस्थापक कौन थे हैंसे यही करनाट से खाली आता कि यही कुशन पूछा गया कि सनस्थापक कौन थे सनस्थापक है नानेदेव option number A आगे मारा कुशन है कि बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था तो बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता हो जाएगा आपका बक्तियार खिल जी option number C बक्तियार खिल जी ने नलंदा युनिविस्टी को तोड़ा था और ये भी कई बार कुशन आ चुका है राजनीती रतनाकर के लेखक कौन है राजनीती रतनाकर के लेखक थे हैं आपके चंद्रेश्वर ठीक है चंद्रेश्वर बहृत कम बुक्स में ये मिलेगए आपको ठीक है बहुत जो पुरानी भुक्स से भुक्स है उसमें answer दिया हुऊ है ये बिहार की history is related है उदेंत प्रकास किसकी रचना है ये है मौली कवी की option number A ठीक है ये भी बिहार से related आपकी history है आगे question है नालंदा बिहार का विध्वन्स किसने किया था देगे आगे question ये कई कई बार आ चुका है most important question है तो किसने विध्वन्स किया था बक्तियार खिल जी ने option number A आगे मारा question है कि करनाट बन्स का अंतिम राजा कौन था तो इसका अंतिम राजा था हरी सिम्हा option number A आगे मारा question है कि धाई दिन का जोपड़ा क्या है exactly तो एक मौस्क्यूव है simple option number A कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसको बनवाए था ठीक है कुतुबुद्दीन ऐबक जो गुलाम वन्स के founder माने जाते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक तुजू के बाबरी किस भाषा में लिखी गई है तो ये बाबर की autobiography है ये लिखी गई है चकताई भाषा में जिसको तुर्की भाषा बोलते है option number C इतने native language में लिखी थी बहां की सारी आप देखोगे जैसे तुजू की जहांगीरी autobiography लिखी जहांगीर ने वो पर्शन में है लेकिन चकताई भाषा में अपनी भाषा में लिखी थी बाबर ने तुजू के बाबरी के नाम से अगला हमारा question है कि हल्दी घाटी के युद्ध में मारणा प्रताप की सेना का सेना पती कौन था ये आ चुका है कई बार इसका एंसर हो जाएगा हकीम खान option number C और शिवा जी की राध्धानी कौन सी थी ये simple सा question इसका एंसर हो जाएगा रायगड अगला हमारा question है कि भारत पे मुहमद गोरी ने किसको प्रत्थम अक्ता प्रदान किया था तो सबसे पहला अक्ता बनाये गया थे तैजुद दीन यल्दाउज option number A गटना चक्र के में एक question है आकी ना NCR team given है और ना सतीश चंद्रा में आगे हमारा question है कि कि सुल्तान के काल में खालिसा भूमी अधिक पैमाने पर विक्सित हुई थी इस question का सही answer है B अलाउद दीन खिल जी आपको खालिसा के बारे तर्म है उनको समझा देते हैं तो सल्टनत पिरियड में अलाउद दीन खिल जी के काल में और मुगल में अकबर के काल में या फिर और भी ज्यादा तर मुगल एम्परेर्स ने तीन तरह के यहां पर चीजें चलाएं थी सबसे पहला था यहां पर सल्टनत में था इकता ठीक है इकता चलते थे यह ओफीशल्स के हाथ में रहते थे हमेशा ठीक है ओफीशल्स इसको रं कर रहते थे revenue collect करते थे और इसी से payment भी की जाती थी उड़को तो दूसरा चलता था आपका खालिसा खालिसा इसमें क्या होता था कि ये सुल्तान के direct control में रहता था ठीक है direct control में रहता था इसमें officials का कोई intervention नहीं हो सकता था और तीसरी तरह की चलती थी इनाम, इनाम का मतलब क्या है कि लर्नेड persons को नोबल में को जो है ये दे दी जाती थी दान सरूप या उपहार सरूप और यहाँ पर थोड़ी सी चीज बदलेगी, यहाँ पर जागीर चलती थी, जागीरदारी सिस्टम चला दिया था मुगल के काल में और इसमें भी वही होता था, officials के अंतरगत ये run होती थी, officials को देखते थे अधिकारी लोग और खालिसा ये चलती थी, अकबर के टाइम पे, खालिसा में क्या होता था, same, direct control रहता था, revenue direct जो है, अब मुगल emperor जो है करेलेक्ट करता था इससे, इनाम, same रहता था, इनाम जो था, वो learned persons और noblemants के लिए, जमीन reserved थी, ठीक है, I hope आप समझ चुके होंगे एक्ता, खालिसा इनाम जो सल्तनत पिरेड का है, मुगल काल में जो जागीर, खालिसा और इनाम है, इन तीनों में क्या difference है, क्या similarities है, I hope समझ चुके होंगे आप अब ये important question है, sequence related हमेशा एक question आया है हमारे exam में, history में, टका, शसगानी और जीतल जो है, ये किन धातूं के थे, तो धातू किसमे क्या use किया गया है, ये बताना है, तो सबसे पहले तो टका है, ठीक है, सबसे छोटा, sorry सबसे छोटा नहीं है, सबसे छोटा जीतल है, तो ये इस था silver का, आपका शसगानी भी था silver का, और जीतल था copper का, ठीक है, copper का, टका और जीतल की शुरुवात, इल्तुत्मिश के काल में हुई थी, और उस समय उसने pure Arabic, जो है, coinage शुरू की थी, ठीक है, मतलब की पूरी तरह से Arabic language में, लिखे हुए सिक्के चलवाई थे, टका औ इन सिक्कों के इलावा, एक और सिक्का इन्होंने चलाया था, अधा और दूसरे को बोलते थे, बिच, ठीक है, तो अधा और बीच चलाया था, अधा क्या था, ये अपके जीतल के 50% के बराबर होता था, अधा जीतल के 50% के बराबर होता था, और ये बिच जो था, ये 23% ज इसमें सही है आगे बढ़ाते हैं 12 मासा किसकी रचना है यह मलिक महुम्मद जायसी की मलिक महुम्मद जायसी अगला कोशन है विजय नगर सामराज के वित्तिय विवस्था की मुख्य विशेष्था क्या थी तो वित्तिय विवस्था की मुख्य विशेष्था यही थी भूर अगला कोशन है कि पानीपत के युद्ध में बाबर्क जीत के प्रमुक कारण क्या थे तो इसका एंसर है उसकी मिलिट्री लीडर्शिप ठीक अप्शन बर बी बाबर का एक और युद्ध काफी फेमेस है वो है खांडवा का युद्ध यानि बैटल अफ खांडवा किसके साथ लड़ा था राणा सांगा के साथ और इसने एक उपाद ही ली थी उस युद्ध को जीतने बाद गाजी की ठीक है और शब्द जो इसने प्रयुक्त किया था इस युद्ध के लिए वो था जिहाद युपज थी शेर शाह सूरी की ओप्शन मुबर सी लेकिन काफी है तक अकबर ने भी इसको फॉलो किया था कुछ मॉडिफिकेशन करके तो इसमें काफी कन्फूजन हुई थी इस कॉप्शन में आयोग ने अकबर माना था शायद कुछ लोग बोल रहे हैं मेरे साब से शेर इसमें वसूला जाता है जबती ही हर साल ये पूरा नाम है और जबती या फिर बंदोबस्त के नाम से किसने यूजश किया था इसको अकबर ने ठीक है तो ये है इसमें अगर यह पूछे कि देहशाला सिस्टम किस ने शुरू किया था रेट फिक्स करने के लिए पैदावा तो जवाबित रिलेटेड है राज कानून से है निकि law of the state से जवाबित ये किसके शासनकाल में आये था औरंग जेब के शासनकाल में ये बहुत कम जगह दिया है ठीक है जवाबित law of the state है और basically यही है थोड़ा सा मतलब non-muslims के पृति tolerant हुआ जाए ठीक है tolerance ये साही श्रुता से काम किया जाए इरान के शाह और मुगल सास को भी जगड़े की जर क्या थी ये थी कंधार option number B ये तो सभी को पता होगा कंधार दुवस्पा और सिंगस्पा ये किसने शुरू की थी ये शुरू की थी जहांगीर ने ठीक है और basically ये है कि से रिलेटेड य और इसमें बिना rank increase किये जो है मनसबदारों को ज्यादा salaries में मिलती थी तो दो तरह की salary होती थी एक तो और दो तरह की salary होती थी एक तो fixed salary होती थी और दूसरा जो है कुछ होते थे incentives उसी में से आप मान सकते हैं roughly दोवस्पा को सिंगस्पा को तो option number 20 में सही है मैंने पूरा नहीं बताया है at least आपको idea रहे ऊपर ऊपर से चीज़े पूछ जाती है अमाने लिए पूछ ले दोवस्पा किस से related term है तो आप लिखें कि मतलब option होगा उसमे salary या payment officers related officers की salary या payments related या मनसबदारों से related अगला है सरंजमी प्रथा किस से संबन दी थी तो सरंजमी जो है ये land revenue system है मराठों का option number A ठीक है 1612 में कार खाना कहां पर स्थापित किया गया था ये date बहुत ज्यादा विवादियत रहती है को इसको 1613 मानता है को इसको 1614 मानते है spectrum वगारा में इसमें 13 दिया है कहीं पर 1612 आप रफली मान सकते हैं तो सूरत में factory setup की गई थी option number D इसमें सही है ठ ठीक विजय नगर के उस सासक का बहुं को नाम बताना है जिसने बह्मनियों से गोवा को छीना था ठीक है बहुत छिपा हुआ सा कोशन है इसका answer है हरिहर द्वितिये हरिहर सेकेंड ने मतलब छीन लिया था बचा लिया था बह्मनियों से गोवा को जहांगीर से English Khan की पर बैठने वाला अंतिम मुगल समराट कौन था इस मयूर सिंगहासन को तक्त ताउस कहा जाता था ठीक है तक्त ताउस और इसको उठा ले गया था या फिलूट ले गया था इरान का शासक नादिर शाह अब इसमें हमको मैचिंग करनी है इसमें तो थोड़े थोड़े मिल इसमें लिए तो हम लोग कर लेंगे दीन बंदू तनील दरपने इसमने मिला दिया उसके बाद अगर हम देखें तो तुगलक नामा किसने लिखी है अमीर खुसरो ने इसको इधर से मिला दिया और हर श्रित बार भट ने लिखी है तो मिल जाएगी अब हमको मैचिंग तो ह जाके और हम लोग को इंगित करता है तो यहां पर सही हो जाएगा खराज है यह यह रेलीटेड भूमी उत्पाथ से और आपका मुक्तई है ठीक है क्योंकि जो मुक्ती है वो बनाए गए थे यहां पर इनके ओफिसर्स इंचार्ज बनाए गए थे तो लैंड्ड प्रो डॉक्षिंस लिएट जो टैक्स है वो खराज vessel Timothy की कchae बेदी है लपटौम्स दोनों auf में रिलेटेड नहीं है इसलद क्या जाता सब्सक्राइब माइनस के प्रोड़क्ष ने से ठीक है और अगर हम khams की बात कर लें तो khams अलग चीज है यह लूट में अजलब जो युद्ध में लूटी गई दावलत का जो है वन फिफ्ट होता था जगात जो है यह दान होता था मुसलिम को दान देने के लिए और खराज क्या चीज है यह बेसिकली नौन मुसलिम पर लगने वाला लैंड रिविन्यू का टैक्स था और इसको फिरोज शात उगल लगए था ठीक है फिरोज शात उगल लगने तो इसमें मारकॉन सही होगा, खराच सही है, ओशर सही है, मुक्ताई सही है, खुम्स इसमें नहीं है, खुम्सलक चीज है, समझ गए इसके अलावा इंपोर्टन टैक्स जो में डिविल इंडिया में आपको देखने को भी लेंगे वो है जजिया ये नॉन मुसलिम्स पर लगने वाला था, नॉन मुसलमानों पर लगाया जाता था, इसको कब किस ने हटाया, कब किस ने लगवाया, इससे कोशन्स आते हैं आपके एक्जैम में, इसको इंट्रिड्यूस किस ने किया था सलतनत काल में करीब अलाउदीन खिलजी के टाइम पर फिर जैनुलाबदीन ने इसको हटा दिया था, फिर अकबर ने इसको हटावा दिया था, और तुगलक काल में फिरोध शाह तुगलक ने इसको और टफ बना दिया था, इसको लेंड रिवेन्यू से सपरेट करके ब्रा बताई दिये आपको अगल पेसे सबसे पहले किसके काल में कैपटल ौहला वनस्ट के काल में फीडिक इसे सबसे पहले डिली पर सासनंगि ने किया था ंमर वनस्ट के सास को हुने शासन किया था है फिर founder कह सकते हैं ठीक है founder कौन थे दिल्ली के वो थे तोमर बन्ष के सासक अलाउद दीन खिल जी के प्रसिद सेना पतियों में से किसकी मंगोलों के विरुद लड़ते वी मृत्तिवी थी ये घटना चक्र का exact question है ये आ चुका है ये किसकी मृत्य हुई थी जफर खान की option number A हुमायूं दौरा जो चार यूद लड़े गए थे उनको काला नुकरम में सही अंकित करना है ठीक है तो इसमें हम लगाएंगे option number D को टिक क्योंकि सबसे पहले देवडा का यूद हुआ था ठीक है निमलकित में से किस इतिहासकार ने शाजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वइड यूग कहा है ये किसने कहा है A.L. श्रिवास्तो ने option number C. A.L. श्रिवास्तो तबकात नासरी इसका लिखा कौन है तबकात नासरी लिखी है मिनाज उस सिराज ने मिनाज उस सिराज ये अलबरूनी की और जियाउदीन भर्नी की इनकी रचनाय दियान रखी का काफी important होती है अलाई दर्वाजा के निर्मान किस सुल्तान ने करवाये था ये करवाये था अलाउदीन खिल जी ने option number C. अलाई दर्वाजा हुमायू नामा किसने लिखी है हुमायू नामा लिखी है कुल बदन बेगम ने ये बाबर की बेटी थी और हुमायू की सौतेली बेहन थी इसने लिखी है हुमायू नामा ये बायोग्राफी है हुमायू की आगे मारा question है कि दिल्ली के लाल के लिए का निर्मार्ड किस ने करवाय था दिल्ली का लाल के लिए किस ने बनवाय है शाह जाने option number D अगला question है पृत्विराज रासो किस ने लिखी है ये तो पता ना हो तो क्या बात है फिर ये किस ने लिखी है पृत्व राज रासो चंद बरदाई ने ठीक है आफ अफ्ष नमबर डी खाजुराहों के मंदिर किस से बनवाएं है ये चंदेल बंश की सासकों ने बनवाएं है चंदेलों की आपकी कैपिटल भी सबसे पहली खजुराहों में थी और फिर बाद में यह महोबा शिफ्ट हो गई ठीक है गोलकुंडा का युद्ध कई बार पूछा जाता है राजा करश्न देवराय ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा था यह लड़ा था कुली कुतुब शाह के साथ मस्नवी बाबर दौरा एक मुस्लिम कानून का संकलन है जिसे किस नाम से हम जानते हैं इसको जानते हैं टर्की कमपाइलेशन और प्रोस्टी के नाम से तुर्की का प्रुस्दी कमपाइलेशन और basically सबसे पहली मस्णवी किस ने लिखी थी ये लिखी थी रूमी ने ठीक है इनका बहुत बड़ा सा नाम है मैं इनके निक नेम से बला रहा हूँ रूमी की है मस्णवी सबसे पहली मस्णवी ठीक है आगे हमारा question है कि औरंग जेब चलाएगा जिहाद का क्यार था औरंग जेब के जिहाद का नाम था दारुल इसलाम option no B दारुल इसलाम और दारुल हर्ब किसको कहा था औरंग जेब ने काफिरों के देश को ठीक है काफिरों के देश को काफिरों के देश को मतलब इसलाम का देश बनाना चाहता था तो दार दारुल हर्ब को दारुल इसलाम बनाना चाहता था ये कह सकते हैं आगे मारा कोश्चन है राणी पदमिनी का नाम अलाउद्दीन की चित्तोड विजय से जोड़ा जाता है इनके पती का क्या नाम था शाहिद कपूर ऑप्शन बडी राणा रतन सिंग आगे मारा कोश्चन है क ने बहुत मैं से किस सुल्तान से निजामुद्दीन औॉलिया ने भैंट करने से मना कर दिया था घ्यासुद दीन के संबध अच्छे नहीं बता जाते हैं निदा मुद्दीन औॉलिया के दोरा कि जहां पना दिल्ली औभी दूर है कि कहा गया गियासुद्दीन तुगलक के लिए और फिर एक लकड़ी का महल बनवाए जाता है कॉंस्पिरेसी की जाती है मुम्मद बिन तुगलक के द्वारा ठीक है और फिर अहां थी एक जगह पर जोर लगाता है उस महल में वो सुल्तान गियासुद्दीन उसमें दब करके मर जाते है तो ये भी कुश्चन बन सकता है कि किसने बोला था यासुद्दीन तुगलक के लिए कि हनूज दिल्ली दूर असते है यानि कि दिल्ली अभी दूर है अगला हमारा कुश्चन है कि निमलकित में से कि सुल्तान ने हजरते आला की उपादिय अपना यो बाद में सुल्तान की तो ये था शेर खान और शेर शासूरी, option number C, ठीक है, इसका असली नाम शेर खान था, सबसे पहले ही हजरते आला बनता है, और फिर royal title लेता है, हजरते आला ये कब उपाधी ली थी, मालो ये पूछ लें तो, तो बहुत सारे टुकड़े होते हैं और question के, तो बंगाल के नुस चारत शाह, बंगाल के ruler को हरने के बाद, शेर शासूरी, हजरते आला बने और फिर बाद बनते हैं, सुल्तान, ठीक है, शेर शासूरी बाद बनते हैं, नहीं लेकित में से किस सुल्तान ने, फौलों की गडवत्ता सुधारने के लिए उपाए किये थे, तो एक इसने किया था फिरोज शाह तुगलक ने, ऐसे मानते थे कि बहुत सारे बगीचे इनके यहाँ पर फ्लोरिश कर रहे थे, फिरोज शाह तुगलक बहुत सारे अडिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म के लिए जाने जाते हैं, जिसे कि दिवान एक हैरात के लिए चैरिटी का सेटप करने के लिए, आधा और बीच सिक्के चलाने के लिए और दिवान ए बंदगां सेटप करने के लिए जो कि स्लेफ का डिपार्टमेंट था, गुलामों का बहुत शौक था फिरोज शाह तुगलक को और ऐसा मानते हैं कि करीब एक लाख असी हजार के करीब गुलाम ज इसार तक, लंबे लंबे 200 किलिमेटर लंबे कैनाल डवलप कराए गए थे इरिगेशन के लिए, फिरोज शाह तुगलक के बारे में एक और चीज फेमस है कि इसने मुस्लिम विमेंस को प्रोहिबिट किया था, उनको रोका था मजारों में जाने के लिए, ठीक है, और ब्रा इसने सेट अप किया था, सिकंदर लोधी ने, सिकंदर लोधी के बारे में एक चीज ध्यान लेजिए कि फारसी में कुछ लिखता था, गुलरुखी के नाम से, ठीक है, गुलरखी या गुलरुखी के नाम से, निम्लिकित में से किस मुगल बादशा को वजीर गाजुज दि इन ने दिली में दाखिल नहीं होने दिया था, वो इन ही का ऑफिशल था, शाह अलम दुतिये का, लेकिन उसने उसको हटा करके अपने नाम से अड्मिनिस्ट्रेशन और सिक्के चलवाना शुरू कर दिया, शाह अलम कभी डर से फिर दिली आया ही नहीं, ठीक है, तो वजीर इस नेवी का इस्ट इंडिया कंपनी के साथ युद्ध हुआ था, 1612 में करीब, ठीक है, 1612 में गलत लिक है, और यहाँ पर लीड किस ने किया था, इंगलिश ओफिशल को थॉमस बेस्ट ने, ठीक है, थॉमस बेस्ट कर लीजे यहाँ पर, अगला कुश्यन है कि तैमूर के आकरमड के बाद भारत में किस वन्ष की स्थापना हुई थी, 1398 में नसीरुद्दीन महमूद के टाइम पर, जो अख्री शाशक माना जाता है, तुगलक वन्ष का, ठीक है, उसका खात्मा हुआ था, इस जुद्ध के साथ, और फिर भारत में सेयद वन्ष की स्थापना हु नाम से एक डिपार्टमेंट भी इस के लिए सेट अप किया था, अगला कॉश्चन, निम्लिकित में से किस मुगल बादशाह ने व्यापार में अंग्रेजियों की मदद के लिए एक महत्पूर्ण फर्मान जारी किया था, ये किस ने किया था, फरुक साइयर ने, उप्शन 15-16 सताब्दी की शुरुवात में, फ्रांसिसको डी अलमीडा इसका नाम में, और दूसरा कौन बना था, अलबुकर्क, जबसे उसने राजत तु प्राप्त किया वे शरीयत के नियमों और आदेशों से पूड़ताया सुतन था, बर्णी ने एक अथन कहा है, अलाउद्दी तो लेमाओं के संबन्द में दो कोश्चन हो सकते हैं, अगला कोश्चन है, मुगल प्रशासन में मदद माश इंगित करता है क्या, तो ये है विद्वानों को दी जाने माली, राजत्व मुक्त अनुदत भूमी, रिवेन्यू फ्री लैंड गिवें टू लेंडिट परसन, अगला कोश्चन है, दास्ताएं हमीर हमजा का चितरांकन किस ने किया है, तो A और C इसमें दोनों हो सकते हैं, काफी जगें डिस्प्यूटेड है, और ये बिहार ने फिर हटा भी दिया था कोश्चन इसको, आगे बढ़ते हैं, सल्तनत काल में भूर आजस्व के लिए अधरी भी कहते थे, तो ऑप्शन बर, A इसमें सही है बिलकुल, ठीक है, गलत कोश्चन नहीं है, गुलाम वन इसका प्रतम शाषक कौन था, उपको पता है कुत्व पुद्दीन अभग, अब छोटे-छोटे कोश्चन आएंगे, अलाउद्दीन खिल जी के आक्रमड के समय अलाउद्दीन खिल जी का ये किस ने किया THा, मलिक काफूर ने, ठीक है, मलिक काफूर ने देव गिरी पर किया THा, गुजरातम किया THा, और मधुरई में भी किया THा, एक्सपीडीशन हारा मलिक काफूर ने मलिक काफूर के बारे में कहा जाता है कि रामेश्वरम तक वो ले गया था अपने एक्स्पिडीशन को और वहाँ एक मस्जिद बनवा कर आया है अगला हमारा कॉश्चन है कि मुगल प्रसासन में मुहतसिब कौन था हुआ अगला है सभी भक्ती संतों के मद्धे एक समानता थी कि अपनी वाड़ी को उसी भाषा में लिखते थे जिसमें भक्ते समझते थे ठीक है बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करते थे ठीक है अगला कॉश्चन है कि इतमादुल्ला का टॉम किस ने बनवाय था ये बनवाय था नूर जहान ने ऑप्शन नमबर सी समय सई है अगला कॉश्चन है कि हमायू ने चुनार दुरुग पर प्रथम बार आकरमण कप किया था इसका साही एंसर ऑप्शन नमबर ए 1532 में अगला कॉश्चन है मदिकाल में बटाई शब्द कारत क्या था वाट इस बटाई बटाई जो शब्द है ये शेरशा सोरी ने इंट्रड्यूस किया था ये लगान निर्धारन का एक तरीका था तो किसान बटाई रासी बटाई ठीक है खेती बटाई ऐसे करके कुछ इसने शाषक था आपका राम चंद्र देव ऑप्शन बर बी हमारा अगला कोशन है कि निमलिकित में से किस मुस्लिम शाषक ने तीर्ध यात्रा कर समाप्त किया था ये किसने किया था अफ्कूस इसका एंसर होगा अकबर ऑप्शन बटी और एक और किसने किया था कश्मीर के चप्शन किया था लेकिन अप्शन में नहीं है अगला कोशन है फिरोत तुगलक द्यूरास थापित दार Üल्शफा क्या था वाट वट्बस दार ल्शफा ये है खैरातियी ऐस्प्मित था.. ऑप्षन मबर B दार उल्शफा आगे हमारा कुश्चन है कि स्थाई बंदोबस्त के साथ बनाये गया था स्थाई बंदोबस्त जो था वो जमीन दारों के साथ बनाये गया था उप्शन नबर ए ठीक है तो ये बात रही मेडिवल की अब आ जाते हैं मौडरन पर हलो दोस्तो स्वागात है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पर इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे बिहार PCS Pre-Examination से प्रीवियस एर के कुश्चन को जो कि Science and Technology के टॉपिक पे होंगे जो Science के कुश्चन है वो सारे के सारे आपके NCRT से आते हैं की टेकनोलोजी के Current Affair में Include हो जाते हैं तो जितने भी Science के कुश्चन है बिसिकली उन पे हमारा फोकस रहने वाला है इस वीडियो में इससे पहले अधर सब्जेक्ट पे भी प्रीवियस एर कुश्चन की पूरी सीरीज हमारे चैनल पे चला दी गई है तो जिनको जिस भी सब्जेक्ट पे वीडियो देखना हो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आप जाके उस वीडियो को देख सकते हैं आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए हमारे पास information है कि बिहार PCS के लिए specially test series और complete paid group इससे में हम लोग चला रहे है test series बाय करना हो या फिर complete paid group से आपको जुड़ना हो फिस सम्बंदी सारी जानकारी आपको 8564 वाले नंबर पे मिल जाएगी आप यहाँ पे call या फिर whatsapp करके अपनी relevant information को पूँच सकते हैं free study material और video notification के regarding इन चारों telegram channel को subscribe कर सकते हैं इनका subscription आपके लिए एकदम free है other state pieces के भी paid group चलते रहते हैं और वहाँ पे भी सारी information आपको इसी particular number पे मिलेगी which of the following has pH value 7 pH value का concept यही होता है कि बीच में आप 7 रख देते हो बाकि इस तरफ अगर जाओगे left में तो आपका acidic content बढ़ जाएगा उधर जाओगे right hand side में तो basic strength आपके material की बढ़ जाएगी तो इसका क्या answer हो जाएगा इसका answer जो कि I.O.K. साबसे वो है pure water option A वैसे जो neutral solution होता है उसका भी pH value 7 के आसपास ही मानी जाती है 7 या फिर 7.5 तो इसका वैसे तो answer E जाना चाहिए था लेकिन I.O.K. साबसे A है which of the following elements does not contain neutron तो neutron इन में से किसके पास नहीं होते hydrogen के पास नहीं होते है option C hydrogen को सबसे lightest element भी बोला जाता है या फिर कहीं कहीं पे lightest gas भी इसको कहते है angstrom is the unit of angstrom किसको नापने के काम में आती है तो ये wavelength को नापने के काम में आती है इसका symbol होता है ये और इसमें 10 to the power minus 10 meters होते हैं option A energy की कहीं सारी unit होती है लेकिन SI unit इसकी होती है joule, frequency की hertz, velocity की meter per second frequency is measured in तो मैंने आपको अभी बताया था कि frequency को तो आप hertz में measure करते हैं meter per second अभी बताया था velocity, radian, angular distance या फिर angular displacement what का मतलब power मतलब what power को measure करने के काम में आती है इसका correct answer क्या है तो A है who discovered DNA Wikipedia के हिसाब से अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे तो दिया हुआ है कि इससे पहले James Watson और Francis Crick इन दोनों लोगों को DNA की खबर मिलती दसकों पहले इसका विशकार किया जा चुका था लेकिन official credit इन ही दोनों को जाता है और आपके exam में भी इसी को true माना गया था तो इसके हिसाब से option A जाएगा James Watson और Francis Crick और ये जो correct answer A है ये आपके UP PCS आयोग ने माना था जबकि BPSC वालों ने E माना था जो कि Wikipedia के हिसाब से सही है कि दसकों पहले इसका विशकार हो चुका था तो ऐसे doubtful question भी आ जाते हैं जिस पे आयोग को कभी कभी action लेना पड़ता है और अपनी गलती सुधारनी पड़ती है तो ये एक फैट की कटेगरी में आता है ये फैटी एसिड से बना हुआ एक easter होता है और अप्शन C अगर बात चले EEG की तो इसको brain को regulate करने के काम में लेते हैं और अगर कहीं पे ECG दिया हो तो heart को regulate के काम करने के लिए इसको यूज करते हैं ECG हो तो heart को टिक करेंगे फिलाल इसका answer क्या है D, brain body temperature is regulated by तो brain का एक हिस्सा होता है जिसको hypothalamus के नाम से जानते हैं body temperature उसी के द्वारा regulate किया जाता है और अगर उसने 37 degree से ज़्यादा value अपनी दे दी तब हमारे शरीर को बुखार भी लग सकता है because यह 37 degree से compare करता रहता है हमारे body temperature को इसका correct answer है option B choose the correct statement चारों option को सरसरी निगा से देखने पर पता चलता है कि red, violet और green इन सब चीजों की बात हो रही है तो आपको एक order बता देता हूँ इसमें आप ध्यान रख सकते हैं web gear आप इनका full form तो जानते ही होंगे लेकिन इनके दो parameter के बारे में आपको जानकारी दे देता हूँ सबसे पहले बात चलती है frequency की अगर frequency की बात करें तो V से R की तरफ आगे बढ़ने पर frequency कम होती जाएगी लेकिन V से R की तरफ बढ़ने पर wavelength क्या होगी बढ़ेगी तो यहाँ पर red की wavelength सबसे जादा होगी जबकि violet की सबसे कम अगर frequency की बात करें तो उल्टा हो जाएगा तो यहाँ पर wavelength of red light is less red के बारे में जहाँ भी less है उसको गलत कर दो wavelength of red light is more than violet light यह हो सकता है wavelength of violet light is more यह तो नहीं हो सकता उसकी wavelength सबसे कम बानी जाएगी because उसकी frequency maximum है wavelength of violet फिर से more गलत हो गया तो इसका correct answer क्या हो जाएगा B red की wavelength सबसे ज़्यादा होती है केवल violet से ही नही the value of 40 degree Celsius in Fahrenheit scale तो एक equation आप याद रख सकते हैं F-32 by 9 is equal to C by 5 आपको F की value बतानी है तो उसको F ही रखिए और बाकी C की जगह पे क्या जाएगा degree Celsius वाली value यानि 40 5 weights of 40 9 जाएगा उपर तो multiply हो जाएगा 9,8,72 यह negative का 32 उधर जाके positive हो जाएगा तो final answer क्या हो जाएगा 72 प्लस 32 यानि 104 degree Fahrenheit option A the unit of electric power is power को measure करते हैं watt में मैंने आपको पहले भी बताया है option D बाकी का भी देख लीजिए ampere unit होती है electric current की volt होती है voltage या फिर potential difference की PD coulomb होती है charge की इन तीनों को भी आप ध्यान में रख सकते हैं in electric motor electric motor में सबसे पहला important question बनता है उसके energy conversion से और यहाँ पे conversion ही पूचा है तो electric motor के अंदर electric energy mechanical energy में convert हो जाती है आप बिजली से उसको चलाते हो और आपको घूमता हुआ एक पहिया मिलता है जिसके थूप पानी को आप उपर चड़ा सकते हो या फिर variety of application में इसका use कर सकते हो तो mechanical to electrical नहीं होगा electrical to mechanical होगा option C mechanical to electrical होता है generator में human body contains body के अंदर करीब 70% पानी होता है option A आपके आयोगने भी इसी को सही माना था the device is used to measure electric current is electric current किसके थूँ नापते हैं तो m meter के थूँ नापते हैं volt meter के थूँ नाम सही समझ में आ रहा है voltage या फिर potential difference नापते हैं फिर से volt meter दे दिया तो आपको पहले ही समझ जाना चाहिए था कि ये दोनों नहीं होगा potential meter में भी potential difference नापते हैं the main component of greenhouse gases तो इसका answer क्या हो जाएगा methane अगर आपसे bio gas के बारे में पूछते हैं तो उसमें भी सबसे ज़्यादा methane ही होता है करीबन 75% के आसपास Einstein got the noble price for Einstein को वैसे तो उनकी theory of relativity के बारे में मतलब उसके लिए जाना जाता है लेकिन noble price नको मिला था photoelectric effect के कारण option D साल 1921 या फिर 22 में ऐसा हुआ था the powerhouse of the cell is तो cell का powerhouse होता है आपका mitochondria option B बाकि जो terms दिये हुए है cell wall, ribosome, nucleus एक बार इनके structure और function आप पढ़के जाईएगा इनसे भी question बन सकते हैं AIDS is caused by AIDS किसके कारण होता है तो यह होता है virus के कारण option C जितनी भी viral disease हैं जितनी भी bacterial disease हैं या फिर other disease बिमारियों से कई सारे question बनते हैं इस बार भी बनेंगे आप इने पढ़के जाईएगा which instrument is used to measure humidity humidity का जहां तक सवाल है जहां तक नमी की बात है तो इसको measure करते हो hygrometer से बहुत important है इसको extremely high temperature को measure करने के लिए use किया जाता है lactometer से आप यह चेक करते हो कि आपका दूद कितना प्योर है उसमें कितना पानी मिला हुआ है या फिर नहीं मिला हुआ है what is the unit of pressure तो pressure की दो unit होती है एक तो पासकल लेकिन पासकल अगर ना दिया हो तो उसकी unit हो जाएगी Newton per meter square इसका correct answer क्या हो जाएगा option A Newton per square meter pressure की equation क्या होती है force upon area force की unit होती है Newton और इसकी meter square ऐसे भी हम निकाल सकते थे the normal dry cell has electrolyte off dry cell के अंदर जो आपकी cell होती है batteries होती है radio वगरा चलाने वाली उनमें electrolyte के रूप में क्या भरा होता है तो ये भरा होता है ammonium chloride NH4Cl dynamo के बारे में बताना है कि कौन सा statement सही है तो इसमें energy conversion के लावा आपसे मुश्किल है कुछ पूचेंगे इसकी working थोड़ी technical होती है dynamo कुछ नई electric generator ही होता है और इसमें मैंने आपको बता रखा है कि mechanical energy से kinetic या फिर potential energy बनती है sorry mechanical energy से electricity बनती है kinetic potential तो mechanical का ही example है तो इसका correct answer क्या हो जाएगा it transfers mechanical energy into electrical energy option B the sky appears blue because sky जो आपका blue दिखता है मतलब आकास निला होता है वो किस कारण होता है because वहाँ पे blue color की scattering सबसे ज़्यादा हो जाती है जबकि बांकी के color उतना scatter नहीं होते तो इसका correct answer क्या हो जाएगा short wavelength scatter more than the long wavelength by the atmosphere यानि कि option B मैंने आपको पहले भी बताया था कि विबग्योर के case में इधर वाली wavelength सबसे कम होती है जबकि right side वाले जो color है वाई यो आर इनकी ज़्यादा होती है तो जो short wavelength होती है मतलब इधर वाले color V.I.B. something ये सबसे ज़्यादा scatter हो जाते है बांकी red की scattering सबसे कम होती है एक्जाम में ये भी कुछ से ना सकता है किसकी scattering सबसे ज़्यादा और किसकी कम होती है तो इसको भी याद रख सकते है 1 micron is equal to micron का मतलब होता है mu इसको इस तरीके से लिखते हैं और इसका मतलब होता है 10 to the power minus 6 meter अब लेकिन यहाँ पर meter में तो पूछा नहीं है millimeter में पूछा है तो millimeter का जहां तक सवाल है तो इसमें 1000 मतलब एक meter में 1000 mm होते हैं तो 10 to the power 3 से multiply करा लिया इसको solve करोगे तो 10 to the power minus 3 आएगा इसको लिख सकते हो 1 by 10 to the power 3 यानि एक बटे 1000 तो एक बटे 1000 mm होते हैं एक micron में option C the characteristic of super conductivity is super conductivity ऐसा फिनॉमिना होता है जिसमें अगर conductor का temperature बहुत कम कर दोगे तो उसकी resistance 0 की तरफ आगे बढ़ जाएगी या फिर कलीजे 0 हो जाएगी और resistance और permeability का inverse relation होता है मतलब अगर resistance आपकी 0 हो रही है तो permeability हो जाएगी 1 by 0 यानि की infinity option D इस केस में सही होगा ER is maximum on इसका मतलब यह है कि एक साल की लंबाई सबसे जादा कौन से ग्रह में होती है जैसे हमारे यहां प्रित्वी के अंदर एक साल में 365 या फिर 366 दिन होते हैं उसी प्रकार से बाकी के जो आपके ग्रह हैं उसमें इतने दिन नहीं होते हैं उसमें एक साल हमारी प्रित्वी के साल से compare किया जाता है तो जहां तक इन चारों का सवाल है अगर आप Pluto को ऐसा planet treat कर रहे हो यह question उस समय का है जब Pluto एक planet हुआ करता था तो उस समय Pluto पे जो साल होता था वो 289 सालों के बराबर होता था जो प्रित्वी के अंदर होते हैं तो इसमें इसका answer हो जाएगा A लेकिन आज के time पे ऐसा question अगर पूछा जाए तो answer का आप कौन सा टिक करेंगे Neptune वहाँ पे एक साल का मतलब है प्रित्वी के 166 साल लगबग Rounded shape of raindrop is caused because of एक बारिश की वर्षा जो होती है उसकी बूंद हमेशा गोल होती है ऐसा होता है surface tension के कारण तो इसका correct answer हो जाएगा B Open door of refrigerator in a room can अगर आप एक कमरे में fridge का दरवाजा खोल दोगे तो क्या होगा तो कुछ लोग सोचेंगे ठंड़ा का जाएगी अरे fridge है AC नहीं है In fact temperature बढ़ा देगा वो कमरे का तो इसका correct answer क्या हो जाएगा Warm the internal room to some extent गर्मी फैला देगा Option C इसका reason माना जाता है कि CFC मतलब उसका जो compressor होता है वो वहीं पे होता है जैसे AC होता है उसका compressor हम उपर कहीं पे आके रख जाते हैं जिससे कि वो गर्मी ना फैला है जबकि fridge में compressor वहीं पे होता है उसमें CFC गैसे निकलती है तो आपका कमरा गर्मा जाता है Which mineral is the source of radium Radium कहां से निकलता है Radium निकलता है pitch blend से Option B The theory of atom bum is based on अगर कहीं पे लिखा है atom bum तो इसका answer होगा nuclear fusion इस case में option B लेकिन अगर कहीं पे hydrogen bum पूँच लेते तो इसका answer होता nuclear fusion The formula for plaster of Paris is Plaster of Paris का formula होता है CASO4.halfH2O लेकिन अगर यह option में ना मिले तो इस दो को उधर बेज दीजिएगा तो twice CASO4.H2O हो जाएगा इस case में option C लेकिन अगर gypsum का formula आप से पूँच ले तो यह होता है CASO4.2H2O अगर दो dot के right में है तो आपका gypsum है अगर dot के left में दो आ गया तो आपका plaster of Paris है ऐसे इन दोनों को याद रख सकते हैं lemon taste sore is caused by नीमू खट्टा किसके कारण होता है तो यह citric acid के कारण होता है sorry citric acid option D HCL आपका mineral acid होता है इसको कई सारे application में यूज करते हैं acetic acid से vinegar बनाते हैं और tartaric acid प्रेजेंट होता है इमली में और बाकी सारे जो acid होते हैं oxalic acid वगेरा कहां पर पाए जाते हैं आप कम से कम एक नजर जरूर देख लीजेगा which one of the thing false about bleaching powder bleaching powder के बारे में निमलिकित में से कौन सी चीज गलत है highly soluble in water पहली चीज तो यह गलत है वो पानी में नहीं गुलता है light yellow color जी हाँ वो इसी color का होता है oxidizing agent भी होता है और acid से अगर react कराओगे तो chlorine release करेगा यह भी सही बात है इसका formula क्या होता है caocl2 amalgam is amalgam वही होता है जो की दांतों में भरा जाता है dentist वगरा इसको यूज करते हैं यह कुछ नहीं alloy होता है mercury का option c the normal type of coal is मतलब जो common coal है जो की आपको हर जगे मिल जाएगा इसका नाम है by two minutes option a वैसे सबसे बढ़िया coal कौन सा होता है तो यह होता है anthracite जो की जल्दी नहीं मिलता भारत का राश्टी पसू जो की स्तंधरी है कौन होता है यह तो यह question आपका थोड़ा सा विबादित है national animal which is mammal of India इंडिया का जो national animal है सभी जानते हैं tiger है लेकिन आपके आयोग ने इसको loin माना था तो कई बार misprint हो जाता है उन लोगों की तरफ से तो आप ध्यान रख सकते हैं which one of the cold blood animal इन में से कौन सा ठंडे रक्त का जीव है यह चीज आपको बतानी है तो इन में से जो आंसर है आपका वो है tortoise option D because वहाँ पे जो tortoise है वो surrounding के temperature के हिसाब से अपने शरीर के temperature को regulate करने में सक्षम है जबकि चाहे penguin हो चाहे whale हो चाहे otter हो यह सब लोग ऐसा करने में सक्षम नहीं है out of water fish die because हम लोग ने कई बार सुनाए कि मचली को पानी से निकाल दो तो वो जादा देर तक जीवित नहीं रह पाएगी लेकिन इसका कारण जानने की किसी ने कोशिस नहीं की है और आपके exam में इसको पूँच बे लिया तो इसका कारण यह होता है कि जो fish होती है वो गलफडे से सांस लेती है गिल्स से और water के बाहर गिल्स एकदम deactivate हो जाते हैं जिसके कारण उनके शरीर में हवा जाई नहीं पाती है तो option C इसका correct हो गया वे सांस नहीं ले पाती है The members of bee colony, bee colony जो होती है उसमें कई सारी मदमक्या एक दूसरे के उपर लिप्टी रहती है तो आपने इस question का answer पहले दे दिया होगा Recognized one another, how कैसे वो एक दूसरे को पहचानती है तो by touch, तबी तो वो छट्टे में एक दूसरे को लिप्टी रहती है Option D एक बार ये question पहले भी आया था जिसमें touch माना गया था लेकिन ये इस का answer touch नहीं है Technical Language के इसाब से ये लोग dance करती है हवा में और इसी इसाब से एक दूसरे को पहचानती है तो correct answer इसका है C जो कि आपके आयोग ने माना था How many teeth developed two times in the life span of human मानव का जो जीवन होता है उसमें कितने ऐसे दाथ हैं जो कि दो बार develop होते हैं मतलब एक बार जैसे develop हुए फिर तूट गए फिर दुबारा आ गए ऐसे कितने दाथ होते हैं तो ऐसे होते हैं 20 Option C The leg bones of human body are मानव के पैर में कितने हड़ियां होती हैं तो कौन से भाग में कितने हड़ियां होती हैं स्कल में या फिर दूसरे और्गेन में इन सब बातों को भी पूच लिया जाता है तो इसका अंसर है B 30 हड़ियां होती हैं आपके पैर में How many bones are present in human skull मैंने कहा था कि ये question कई बार आ चुका है तो लीजे आ गया इसका correct answer है 8 Skull के अंदर 8 हड़ियां होती है The latest predecessor of modern man हम लोग अपने पूरवजों के बारे में इतना ही जानते हैं कि हमारे पूरवज बंदर थे कुछ लोग दूसरे जानवरों को मानते हैं लेकिन यहां पे हमसे latest पूचा है मतलब थोड़ी बहुत knowledge होनी चाहिए तो इसका correct answer हो जाएगा Chrome Megan Man Option B Generation of plant like mother plant मतलब ऐसा पौदा हो गाना है जो उसकी mother पौदे जैसा हो मतलब जैसे पिछले वाला पौदा हो exactly वही चाहिए आपको कैसे आप ये चीज़ अचीज़ अचीब कर सकते हैं आप बीज भी बो सकते हैं और stem काटके उसमें जोड़ देंगे तो भी काम हो जाएगा यानि कि both of them Option C In cells, more than 80% which of the thing are present 80% content क्या होता है तो ये होता है पानी Option D Illunin is extracted by Illunin कैसे निकलता है तो डाहलिया नाम की जो पौदे की प्रजाती होती है उसकी जड़ों से Option B Generally, stem cutting is used for the generation of तो ये गन्य वगेरा को उगाने के लिए use करते है मान लो कि एक पौदा है उसकी stem को उठा के आप जमीन में गाड़ दिये और उसके बाद exactly जो original पौदा है उसी की भाती उग जाएगा तो इसी को बोलते है stem cutting और इसका correct answer है sugar cane Option B Plant of P is जो मटर का पौदा होता है वो निमले कितमे से किस category में आता है तो इसका answer क्या है तो इसका answer क्या है herb ये एक shark की श्रेणी में आता है आप बोलते नहीं है कि shark सबजियां खाना है तो वो shark ही होता है The main factor of evolution is evolution की कई सारी थियोरी आती है Charles Darwin की उनमें से सबसे famous है उनके अनुसार main factor क्या होता है evolution का Natural selection Option D The age of the oldest rock system is confirmed भाई तो सबसे पहले तो ये एक tech का question है जिसको current affairs से सीदे सीदे उठा लिया गया था उस time पे तो वैसे तो कुछ लोग confused हो सकते है कि C14 लगा के चले आए क्या लेकिन उसका answer ये नहीं है इसका जो answer था उस समय के इसाब से वो potassium margin method था के AR method option A वैसे एक और technique जो आज कल very popular है uranium lead method आज कल इसका भी use करते हैं तो अगर कोई ऐसी चीज खुजी जा रही है तो उसके बारे में जितनी भी technical चीज़े हैं कम से कम थोड़ी थोड़ी आपको पता होनी चाहिए air is a air के बारे में कौन सी चीज सही है तो air एक mixture है किसका mixture है it is the mixture of gases जिसमें सबसे ज़्यादा content होता है nitrogen का 74% option C which of the following is the biggest reservoir of non-conventional energy resources non-conventional जो आपके energy resource होते हैं वो ऐसे होते हैं जो कि प्रचलन में नहीं है लेकिन उनमे infinite possibilities हैं वह ज़रूरत है तो सही technology को develop करने की तो ऐसी सबसे ज़्यादा आसीम चमता है किसके पास हैं तो solar energy के पास हैं option A bill of electricity consumption is based on measuring of जब आपके घर में कोई meter reading वाले आते हैं तो वो किन किन बातों के दिमाग में रखते हैं उनको सिर्फ इसी बात से मतलब होता है कि कितने kilowatt कितने घंटे तक आप use कर रहे हो लेकिन अगर kilowatt ना दिया हो तो सिर्फ watt से भी काम चल सकता है because kilowatt हो चाहे watt हो दोनों power की unit होती है power की तो इसका correct answer क्या हो जाएगा सिर्फ watt से मतलब है option A only one what is a laughing gas laughing gas होती है nitrous oxide and two o option D which of the following is the heaviest metal heaviest metal वो होता है जिसका atomic mass सबसे ज़्यादा हो तो uranium हमारा answer हो जाएगा option B because उसका atomic mass होता है 234 के आसपास इसका एक isotope होता है 92 U-235 इसको nuclear power plant में as a fuel use करते हैं लेकिन uranium इंडिया में कम है इसलिए इंडिया में thorium जादा use होता है permanent hardness of water is due to तो water की जो permanent जो hardness है यानि की कठोरता है वो magnesium के salt की वज़े से होती है तो जहां भी आपको magnesium दिखरा हो उस पे टिक कर सकते हैं यानि की option B magnesium के sulfate ले सकते हैं उसकी chloride ले सकते हैं इनके कारण जो पानी है वो स्थाय रूप से कठोर हो जाता है और उसको zeolite की माध्यम से आप धीरे धीरे purify करना शुरू करते हो blood group of universal donor is अगर लिखा हो universal donor तो answer क्या हो जाएगा O group अगर universal acceptor दिया होता तो answer A B होता ये भी question पूँशा जाता है आपके exam में कि blood group की खोज सबसे पहले किस ने की थी तो इसका answer है Charles या फिर कह लिजे काल्स जो भी इनका नाम है लेंड स्टीनर ऐसा करके दिया होगा According to the present evidence Origin of life on earth is started about आज के जो evidence है जो आज कल के साक्ष लगातार आपको मिल रहे हैं उसके इसाब से पृत्वी पे जीवन कब शुरू हुआ था आज से लगबग कितने साल पहले तो इसका correct answer हो जाएगा साड़े तीन अरब साल पहले लेकिन अगर ये आपके एक्जाम में ये कुछ सना जाए कि अर्थ कितने साल पुरानी है तो उसका answer क्या हो जाएगा साड़े चार बिलियन एर्स अगो इन दोनों question में थोड़ा संतर है आप ध्यान रखेंगे Which edible plant has maximum protein तो जब भी maximum protein की बात होगी अगर dairy product है तो इसका answer milk होगा अगर non dairy है तो answer soya bean होगा option C Soil erosion can be checked by checked या फिर कह सकते हैं controlled तो soil erosion को control करने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि आप maximum से maximum पेड़ लगा लो a forest station कर लो option C because जितने ज़्यादा पेड़ होंगे मिटी पानी के साथ बहना कम हो जाएगी ocean appears blue due to तो ocean का जो रंग है वो नीला इसलिए क्योंकि आसमान से reflection हो जाता है और साथी साथ जो particles से light के वो scatter हो जाते हैं पानी के उपर option B reflection of sky and scattering of light by water particles scattering की condition क्या होती है कि जो भी आपका particle है जिसको scatter होना है उसका size जो है वो light की wavelength से बड़ा होना चाहिए dew is not formed in turbulent high wind blow turbulent वो areas होते हैं जहाँ पे wind की speed बहुत जादा होती है और ऐसा जादा तर रात में देखा जाता है कि अगर वहाँ पे wind की speed जादा है तो ocean नहीं बनेगी उसका reason यह है कि wind की speed डाई होने के कारण जो भी पानी है atmosphere के अंदर जो भी वास्पी करण हो जाता है उसका evaporation हो जाता है वो उपर चला जाता है तो नीचे कहां से रहेगा the rate of evaporation is greater option A according to life cycle the most important part of the plant is तो इस cancer क्या हो जाएगा root अगर जड़ नहीं होंगी तो बाकी की growth का कुछ सवाली नहीं उठता R.Q. Patricks यह क्या है तो यह सबसे पुरानी टाइम की चिडिया है जो की सबसे पहले अवलेबल हुई थी जुरासिक पीरेड में आपने मूवी देखी होगी वहाँ पे डाइनासोर को आप सिर्फ जानते होंगे लेकिन वहाँ पे कुछ उड़ने वाली चीजें भी थी जिनको आर्कियोपेट्रिक्स भी का जाता है option A यह लोग ऐसे थे कि इन में छिपकली और बाकी के जो रेप्टाइल से उनके फीचर भी पाए जाते थे तो आप सीधे सीधे कह सकते हैं कि अगर इस तरफ रेप्टाइल हैं उस तरफ बर्ड हैं तो यह इनके बीच में आते हैं कहीं पे aspirin इजा aspirin बहुत लोगों ने बिमार पढ़ने पे खायोगी लिकनी है क्या aspirin एक anti-piratic है anti-piratic का मतलब वो temperature regulate करती है हमारी body का जब आप उसको consume करते हैं तो option B what is detergent तो detergent soap नहीं होता soap और इसके बीच का difference होता है एक minor सा ions इसके अलग होते हैं तो इसको soap नहीं मान सकते otherwise आप इससे नहा रहे होते नहाते तो नहीं हम लोग इससे यह medicine की category में नहीं आता catalyst यह होता नहीं है तो यह होता है cleaning agent जिससे सफाई बगरा करते हैं option D radioactive element emits radioactive element alpha, beta, gamma तीनों rays छोड़ता है all of these option D dolphins are classified as जो dolphin होती है किस category में आती है तो mammal की category में आती है option D और जो आपकी blue whale होती है वो भी mammal होती है when we eat mutton of goat and sheep we are हम लोग count से category के consumer उस टाइम पे बन जाते हैं तो हम बन जाते हैं secondary option B और जिनको हमने खाया है बेड बकरियों को वो क्या थी तो वो primary consumer थे और जो tertiary consumer होते हैं वो या तो ऐसे होते हैं जो की बड़े से बड़ों को खा जाएं जैसे की tiger loin या तो वो होते हैं जो सफाई करने का काम करते है natural scavenger on celsius scale the normal temperature of human body is तो इसका correct answer क्या है 37 degree या फिर इसके आसपास की value को लेंगे तो option C select कर लेंगे because उसमें लिखा हुआ है 36.9 जो की 37 के आसपास है अगर आपसे फारे नाइट में पूछ लेते तो इसका answer क्या हो जाता 98.4 the biggest planet of our solar system is हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा जो planet है वो कौन है तो उसका नाम है Jupiter इसको ब्रस्पत ग्रह भी कहते हैं option C in air which gas has the maximum amount तो ये repetitive question है इसका answer मैंने आपको पहले बताया था nitrogen सबसे जादा होती है 74% इसका लगबग content होता है option D in comparison to female male has high color blindness एक तरफ आप female ले लो और दूसरी तरफ male को आप consider करो तो आप ये देखेंगे कि male के अंदर high probability पाई जाती है कि उनको color blindness हो जाए और उसका reason ये है कि उनके पास सिर्फ एक chromosome available होता है option C जहां तक male का सवाल है तो उनमें जो pair बनता है वो double X का बनता है और female का XY chromosome का pair बनता है सौरी मैंने उल्टा बता दिया जो XX होती है ये female का chromosome pair है जबकि XY male का है और जहां तक color blindness का सवाल है तो वो X-linked disease है इसी कारण male में इसकी probability ज़्यादा होती है the chances of desert on the earth is more near आपको वो location बतानी है कि जहां पर A पृत्वी के उपर desert सबसे ज़्यादा पाए जाते है तो इसका correct answer क्या हो जाएगा 23 degree latitude option B the height of ozone layer is तो ozone layer की height होती है stratosphere में वो पाए जाती है जिसकी strength होती है 40-50 km sea level से मतलब इतनी उपर जाओगे तो मिलेगी option B ये मैंने पूरा आपको बना के दिखाया है इसमें आपको atmosphere की सारे layers के बारे में जितनी जानकारी exam level पे चाहिए वो सब मिलेगी सबसे पहली layer होती है troposphere इसकी strength होती है 0-10 km के बीच यहाँ पर जितनी atmospheric activities होती है वो involve होती है जैसे समुद्र में बाढ़ आना तूफान आना बारिश होना ये सारी चीजे हैं आंधी तूफान आना ये सब कुछ ये सब troposphere में होता है थोड़ा सा उपर जाओगे तो आ जाएगा stratosphere ये चलेगा 10-50 km के बीच यहाँ पर जितने भी aeroplanes होते हैं वो उड़ते हैं फिर उसके बाद आ जाओगे mesosphere पे वहाँ पर जो rocket होते हैं वो पार कर जाते हैं इसको because उनको तो space में जाना है तो rocket यहाँ पर पार करते हैं और यहाँ पर उलका पिंड भी पाए जाते हैं उसके बाद आ जाओगे thermosphere पे यहाँ पर उल्टा phenomenon काम करता है हम लोग यह जानते हैं कि अगर आप पृत्वी से उपर जाना चालू करोगे तो temperature कम होगा लेकिन यहाँ पर चीज उल्टी हो जाती है यहाँ पर temperature बढ़ता है इन विंटर सीजन इफ विट आच आइरन ब्लॉक और वुडन ब्लॉक यहाँ पर वुडन ब्लॉक होगा इन दी मॉर्निंग मॉर्निंग की टाइम पर हमारे पास दो चीजे हैं एक लोहे का ब्लॉक तो दूसरा लकड़ी का ब्लॉक यह तो होगाई ऐसा इसलिए होगा क्योंकि आइरन का जो ब्लॉक है उसकी conductivity बहुत ज़ादा है as compared to wooden block तो इसका correct answer क्या हो जाएगा आइरन is a good conductor of heat than wood जितनी जल्दी heat इससे आ सकती है उतनी जल्दी बाहर भी जा सकती है option B isotope of any atomic nucleus is that nucleus in which isotope की definition बतानी है क्या है तो isotope उसको कहते हैं जिसका atomic number same हो लेकिन mass number different हो और mass number different होने का मतलब यह हुआ कि proton तो वही रहेंगे neutron हो जाएंगे अलग option B active chemical in mosquito replant जितने भी all out good night या फिर जो molten वगएरा होती है उनमें mainly क्या पाया जाता है तो उनमें la3 नाम का compound पाया जाता है option A surface of earth which is covered by water is about तो दो ती हाई हिस्सा आपका पानी से कबर है बाकी के जो one third हिस्से हैं उनमें आपके continent देश प्रदेश ये सारी चीज़ें पाय जाती हैं तो पानी का पूंचा है तो अनसर हो जाएगा वन तू थर्ड option C which constellation star direct towards the pole star धुरूप तारे के आसपास कौन सी ऐसी constellation family है जो पाय जाती है तो सब तरिशी मंडल वहाँ पे पाया जाता है great bear option A heavy water is that water which तो heavy water actually D2O होती है जहाँ पे D का मतलब है deuterium deuterium का मतलब है hydrogen का isotope hydrogen ये होता है 1H1 इसकी place पे आप ले लेते हो 1H2 और इसकी place पे D लिख देते हो तो यहाँ पे क्या हो जाएगा place of hydrogen is replaced by its isotope option C the fundamentals of nucleus of an atom is nucleus के अंदर कौन कौन सी चीज़े पाय जाती है तो nucleus के अंदर proton और neutron पाय जाते है proton and neutron option C अगर आपसे ये पूछ लें कि nucleus के उपर net charge क्या होता है तो ये positive होता है और ये पूछ लें किसके कारण आता है तो ये आता है proton के कारण neutron के कारण क्यों नहीं आता because वो neutral होते हैं the number of bones in human body at the age of 20 20 साल के human being की कितनी हड़िया होती है तो 20 साल की एज में तो कोई भी person adult बन जाता है adult में वो लोग आते हैं जो की 19 से 40 साल तक के होते हैं तो अगर आपसे इन में से किसी age group के बारे में पूछ दें कि इनकी कितनी हड़िया होती है तो आंसर आएगा एकदम सेम क्या आंसर आएगा तो ये आएगा 206 हड़िया होती है option D the disease is spread by HIV तो HIV से तो भाई AIDS होता है कोई भी बता देगा option D if 100 watt electric bulb is lighted for 10 hours what is the electricity consumption तो भाई numerical question भी आते हैं तो जब भी ऐसा कुछ पूचे कि number of unit बताओ तो power को किसमे लोगे हमेशा kilowatt में ध्यान रखेगा कुछ लोग इसको SI में लेने की चक्कर में confused हो जाते हैं और time को किसमे लोगे तो हमेशा घंटों में लिया जाएगा time को तो energy क्या होती है energy और फिर कह लिजिए number of unit power into time power आपका watt में है तो 1000 से divide कर दो तो kilowatt में चला जाएगा because एक kilowatt में 1000 watt होते हैं into कर देंगे 10 से 100 tensa 10 tensa तो इसका अंसरा क्या आ जाएगा एक unit option B if the lens of a glass has a power plus 2 diopter then what is the focal length तो एक diopter में 100 cm सोरी ये तो थोड़ी problem है इसमें सीधे सीधे reciprocal ले लिजिए 1 by 2 तो 1 by 2 का क्या मतलब है आधा मीटर यानि की 50 cm अगर इसका answer एक होता तो 100 cm होता power और focal length एक दूसरे के reciprocal होती है तो इसका reciprocal कर दोगे तो focal length मिल जाएगी लेकिन आधे को convert कर लोगे cm में तो पचास आजाएगा option C which of the following is not the language of computer तो basic है C है, Fortran है, fast नहीं है option C the electrolyte used in a car battery is car battery में तो भाई sulfuric acid यूज होता है option B 1 picogram is equal to तो जब भी picogram keyword आपको देखने को मिले तो 10 to the power minus 12 से multiply करा लिया करेंगे आप तो 10 to the power minus 12 gram यहां से correct हो जाएगा option C milk is an example of तो milk क्या है यह एक emulsion है option C emulsion भी colloid के अंदर ही आता है इस वज़े से emulsion अगर दिया है तो priority उसको देंगे अगर emulsion ना दिया होता तो इसका answer क्या हो जाता है colloidal solution which of the following gas is responsible for the depletion of ozone layer ozone layer depletion किसके कारण होती है तो यह CFC के कारण होती है option D from which of the following minerals iron is obtained तो iron तो by hematite से obtained होता है option D the chemical name of vitamin C is तो C का जो नाम होता है वो होता है ascorbic acid option A A, B, C, D, E से लेकर K तक सब के scientific name कम से कमा प्याद कर लीजेगा हो सकता है question आ जाए the creation of energy on the sun is by तो sun के उपर जो energy आती है वो nuclear fusion के कारण आती है hydrogen helium में लगातार convert होता रहता है option B यहाँ पर correct होगा तब ही तो आप इस बात को लेकर कभी confused हो जाते हैं कि जब उपर oxygen है ही नहीं तो sun जलता कैसे रहता है तो वो nuclear fusion के कारण जलता है तो carbon किसके पास नहीं होती है यह चीज़ आपको बतानी है which of the following has no carbon तो diamond होती है, carbon होती है और graphite में भी carbon होती है because diamond, graphite और bug minister fullerence यह carbon के ही दूसरे रूप है coal में तो carbon होती है उसके बिना वो किस बात का coal तो इस cancer क्या आओ जाएगा none of these और आपके आयोगनी diamond माना था उस टाइम पे इसमें तो भाई carbon होती है Sir C.V. Raman received noble prize of physics in तो यह इनको मिला था साल 1930 में option B The density of water is maximum at तो यह होता है 4 degree Celsius यहाँ पे पानी की density सबसे अधिक होती है The most abundant element found in the earth crust ध्यान रखेगा earth की crust के बारे में पूँच रहे है तो इसका correct answer क्या आजाएगा oxygen option A Which of the following acid is found in vinegar तो vinegar का जहां तक सवाल है उसमें तो acetic acid होता है option D velocity of sound in the air is approximately तो यह होती है 330 meter per second option B The time taken to reach sunlight to the earth surface is about तो इसका answer है 8 minute लेकिन इसके आज़ पास की value अगर दी है तो उसको भी select कर सकते है 8.5 minute इसका answer हो जाएगा option C What is increased to hardening the steel इस steel की strength को बढ़ाने के लिए आप उसमें क्या add करोगे तो आप add करोगे carbon amount of carbon option A लेकिन आपके आयोग ने उस time पे manganese माना था जो की गलत था उस time पे और बाद में साइद इन्होंने अपनी गलती सुदारी भी थी The technique of chromatography is used in तो chromatography में किसी substance को उसके salute से अलग करते हैं और किस basis पे अलग करते हैं color के basis पे separation of substance from a mixture option D इसका correct होगा color को देखके वहीं पे टिक मत करने भाग जाईएगा यहाँ पे option A में लिखा हुआ है recognition of color substance सिर्फ recognize करना उसका purpose नहीं होता है separation भी involved होता है उसमें In household LPG cylinder pressure scale is not given आप देखते हैं कि जो oxygen की cylinder होते हैं उनमें से एक sweet type की लगी रहती है meter type का उसमें दिखाते रहते हैं कि कितना pressure maintain है कितना नहीं है लेकिन LPG में ऐसा कुछ नहीं किया जाता because वो चोक हो जाएगी जो भी आपकी device LPG में इतना pressure होता है कि वो चोक कर देगी उसको option D होगा इसमें the nature of radiation of light is तो light दो तरीके से behave करती है wave और particle दोनों की तरीके से option C dry ice is तो dry ice होती है solid carbon dioxide option B the genetic constitution of man is तो man के बारे में आपको बता रखा है कि इनको XY chromosome pair प्राप्थ हुए होते है nature के द्वारा तो answer क्या हो जाएगा option B XY photosynthesis takes place in photosynthesis कौन से time पे होता है तो यह सिर्फ और सिर्फ दिन में होता है because input में light energy भी चाहिए उसको initiate होने के लिए उनको photon के particle की जरुरत पड़ती है जो कि रात के time पे अवलेबल नहीं होते है option D which gas is essential for photosynthesis तो photosynthesis में input में क्या देते हैं carbon dioxide option D who was the first to discuss evolution of life evolution की जो सबसे सफलतम थियोरी थी वो तो Charles Darwin की थी लेकिन इससे पहले landmark दे चुके थे option D which metal alloy is used in aeroplane parts of railway compartment aeroplane के पार्ट किसे बनते हैं तो aluminium से बनते हैं option C which state of India produce silver वैसे तो जहां तक silver का सवाल है सबसे ज़्यादा ही produce होती है राजिस्थान में लेकिन वो अगर option में नहीं है तो आंध पदेश के साथ आप जाएंगे दूसरे number पे आता है option B which gas is used as tear gas तो जहां तक aansu gas का सवाल है इसको हर किसी compound से बना सकते हैं कई सारे compound से इसको बनाया जाता है लेकिन उनमें सबसे ज़्यादा chlorine होता है option D the velocity of light in vacuum is approximately तो ये होती है 3 into 10 to the power 8 meter per second option A which acid is considered to be a basic chemical in chemical industry तो chemical industry में बिना H2SO4 के काम नहीं चल सकता option C इसको king of chemical भी कहते हैं और साथी साथ oil of vitriol भी कहते हैं oil of vitriol which ray is used to cure in instantinal disease मतलब जो आथ की बिमारियां होती है कौन सी रेसे इसको सही किया जाता है तो इसका answer क्या हो जाएगा x ray option A ये जो जितनी भी rays है especially infrared ray और radio wave सबके application आप जरूर पढ़के जाईएगा इनसे question बन जाते है the theory of fuses जो पुरानी time के fuse होते थे और जो आज के time पे RCCB, MCB ये सब हैं कौन सी theory पे काम करते हैं तो ये काम करते हैं joules law पे ये काम करते हैं joules law पे यानि की heating effect of electricity पे option C the following particles are present in the nucleus of an atom तो ये तो repetitive question है मैंने आपको बता दिया nucleus के अंदर दो चीज़े होती है proton plus neutron proton and neutron option A में given है इसको tick करेंगे और आगे बढ़ेंगे which lens is used in the remedy of long sightedness long sightedness का मतलब है कि आपको सिर्फ दूर की चीज़ें दिख रहे हैं आप पास वाली चीज़ों को देखने में असमर्थ हैं तो इसमें जो lens use होगी वो ऐसी होनी चाहिए कि वो इधर से मान लीजे ऐसे light आ रही है तो वो उसको एक point में focus कर दें जिससे आप आस पास की चीज़ों को असानी से देख पाएं तो ये lens होती है convex lens मैंने shape भी बना रखा है वहाँ से भी आपको clear हो गया होगा option C convex और concave ये दो बड़े important term होते हैं लेकिन lens और mirror अगर इनके आगे लगे हुए हैं तो इनमें आपको समझ के रखना होगा क्योंकि properties change हो जाती हैं in which direction can one see a rainbow at 12 o'clock at noon तो इतने time पे तो rainbow दिखता भी नहीं है option D it is not seen for shaving purpose what is used तो आप concave mirror को use करते हो option A concave mirror ऐसा mirror जो की pass वाली चीजों को एकदम focus करके दिखा सकता है zoom करके दिखा सकता है so that छोटे से छोटे बाल आपके दिख जाएं और आप अच्छे से shaving कर सकें ऐसा ना लगे कि shaving से आप unsatisfied है the chemical formula for washing powder is washing powder का होता है Na2CO3 dot 10H2O washing soda बनता है ऐसे तो Na2CO3 हमारा answer हो जाएगा अगर baking soda पूछते तो इसका answer क्या हो जाता NaHCO3 NaOH होता है यह होता है NaOH यानि की caustic soda caustic soda का NaOH हो गया और CAOH का whole twice होता है calcium की hydroxide From which of the following we get solar energy बिना sun के तो संभव भी नहीं है Option C The process of making a camphor vapor from solid camphor आप जानते हैं कि जो कपूर होता है वो उसको हवा में रखके छोड़ दो वो सीधे सीधे उड़ जाता है कोई liquid state बीच में नहीं आती है तो इसका मतलब होता है sublimation हो गया उसका Option D The process of making food by plants and trees is called तो ये तो photosynthesis होता है बहुत पहले से आप जानते हैं Option D Which metal is used as a semiconductor in transistor तो transistor में semiconductor के तोर पे या तो silicon यूज़ करोगे या तो germanium तो germanium option में given है तो टिक करेंगे B option को और आगे बढ़ेंगे Which is responsible for catalyzing मतलब reaction का rate बढ़ा देना The process of chemical reaction in biotic system मतलब जीवित वस्तूओं के संदर्ब में आपको answer करना है इसको natural catalyst भी बोलते हैं इसका नाम है enzyme Option C Loss of following is responsible for diabetes in human being तो insulin की कमी हो जाती है इन लोगों को जिनको diabetes होता है insulin की इनको tablets और injection दोनों ही लेने पड़ते हैं Option D Vitamin Which is found in citrus fruit मतलब खटे फलो में कौन सा vitamin होता है तो यह होता है C मतलब vitamin B C और option B C बड़े सारे C The process of purification of blood in human body is called तो इसका नाम तो dialysis होता है dialysis जब तक natural चल रही है तो ठीक है otherwise kidney हो जाती है फेल और आपको करवाने जाना पड़ता है Electricity generated by turbine and dynamo Which energy is converted into electricity तो आपके पास dynamo है और आपको यह बताना है कि कौन से energy आपकी बिजली में बदलेगी तो mechanical energy देना पड़ेगा उसको घुमाना पड़ेगा पहले तो option C Which type of lenses used in reading glasses Reading का मतलब ऐसा चस्मा जो की पढ़ने लिखने वाले लोग पहनते है तो पढ़ने लिखने के purpose के लिए आपको क्या चाहिए कि पास की चीज़ें आपको अच्छे से दिखें और मैंने आपको अभी बताया है कि पास की चीज़ें अच्छे से दिखती है Convex lens के कारण तो option B Which of the following metals is liquid at normal temperature मतलब 20-25 डिगरी पे कौन सा metal liquid अवस्था में पाये जाता है तो इसका answer क्या है mercury अगर आप से non-metal पूछ ले तो आप answer देंगे bromine Which of them is hardest one तो दुनिया में diamond एक ऐसा substance है जिसकी hardness के बराबर आसपास भी कोई नहीं है तो option A Which of the following is used in making soap साबुन बनाने के लिए क्या use करते हैं तो vegetable oil use करते हैं Option A The gas used in cooking purposes primarily तो इसका तो answer methane होगा Option C लेकिन LPG में क्या होता है सबसे ज़्यादा इसका answer methane नहीं है LPG के बारे में पूछ दें तो इसका answer butane है The laughing gas used by the doctor in anesthesia मतलब laughing gas क्या होती है आपको बताना है तो ये भी repetitive question है N2O Nitrogen मतलब nitrous oxide Option C The polluted gas emitted through vehicles is primarily तो vehicle के जो exhaust वाली system होते हैं जहां से धुवा निकलता है वहां से mainly carbon की monoxide निकलती है और सरकार आपको इसलिए बोलती है कि समय समय पर production की जाच कराई है जिससे की carbon monoxide की वज़े से atmosphere और लोगों को जादा नुकसान ना हो तो option B Which is used in the preservation of edible substances मतलब खाने पीने के वस्तों को सरने से रोकने के लिए क्या करते हैं मतलब कौन सा chemical लगाते हैं तो इस chemical का नाम है sodium benzoate option C Which metal is used as a filament in light bulb तो filament किसका बना होता है यह जो ऐसे करके होता है bulb के अंदर तो यह बना होता है tungsten का option D कई बार exam में यह भी पूछते हैं क्यों बना होता है because उसका melting point high होता है बहुत जादा जिससे वो असानी से melt नहीं होता है तो कई बार तो यही पूछ देते हैं कि पहला सेटिलाइट कौन सा है तो नाम याद रख लेजिए आर रिभट इसकी date है 19 अपरेल 1975 option B the ratio of momentum and velocity of a substance momentum का मतलब P और इसका ratio ले लेंगे velocity के साथ P बराबर क्या होता है MV और उसको V से डिवाइट करेंगे तो M बच जाएगा तो आपको यही पूछ बताना है which physical quantity is produced तो mass produce हो रहा है option C the multiplication of forces तो force की equation जो Newton के second law के हिसाब से है वो यह है mass into acceleration तो mass into acceleration यानि की option B which of the following quantity is not vector तो vector quantity वो होती है जिन में magnitude के लावा direction भी important होती है जबकि scalar में सिर्फ value important होती है direction से कोई मतलब नहीं होता तो displacement, velocity और force ये तीन के तीनों आपके vector है volume vector नहीं है option D one kilometer distances तो एक kilometer में तो भाई हजार मीटर होते हैं अगर दे रखा है तो टिक करेंगे otherwise कुछ और सोचेंगे दे रखा है तो option C टिक करिए और आगे बढ़िए for determining acceleration which of the following is correct तो A बराबर होता है V minus U by T first equation of motion से ये आपके पास आता है result तो option A यहां से correct हो गया what is called the distance between consecutive crest और trough तो crest का मतलब होता है ये उचाई और trough का मतलब होता है ये जो depression है और बीच में होती है एक reference line तो इन दोनों के बीच का distance होता है wavelength मतलब इनके और इसके अगले वाले crest के बीच का ये तो half wavelength है तो बहरहाल इसका अंसर है wavelength option B which of the following has negative charge तो negative charge होती है beta particle में option C यहां पे दो unit के negative charges पाए जाते है alpha होती है positive charge gamma होती है neutral an atom of any element has two proton, two neutron and two electron what is the mass number तो mass number में सिर्फ दो चीज़े important होती है वही दोनों चीज़े जो की nucleus का part होती है proton plus neutron सबी दो दो है तो answer क्या हो जाएगा 4 option B which of the following electronic configuration is for metallic element तो metal का जहां तक सवाल है तो last में electron एक, दो या तीन होना चाहिए ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा ये हो जाएगा, last में 2 है अगर 5, 6 या 7 होता last में तो non metal की बात करते हैं अगर last में 4 है तो सिर्फ 2 possibility बनती हैं जो most popular हैं वो हैं carbon और silicon where is the controlling center of reflex action तो इस cancer क्या हो जाएगा spinal cord, option C which is the interesting hormone to stimulate thyroid gland to secret thyroxin पहली चीज़ तो ये important हो गई कि thyroid gland से कौन सा hormone निकलता है, तो thyroxin निकलता है कौन सी और ये निकलवाने के लिए कौन सा hormone responsible होता है इस question में आपको ये बताना है तो इस cancer क्या हो जाएगा TSH, option A where does the action of fertilization occur fertilization होता है female के oveduct में, option B how much distance per minute is covered by the earth in one revolution तो distance in one revolution क्या होता है 2 pi r आप इसमें एक चीज़ अजिम कर रहे हो कि earth का जो shape है वो spherical है और इस spherical का 2D version circle होता है जिसका perimeter मैंने लिख रखा है 2 pi r तो 2 into 22 बटे 7 और इसकी radius को क्या ले लोगे 7 का multiple ही लेना पड़ेगा 6400 होती है ना तो आप approach 6300 ले लो तो इसका answer क्या आजाएगा या फिर ऐसे समझो ये नीचे 7 है ना तो जो भी answer आएगा वो 7 से कटना चाहिए 69 नहीं कटता 69 नहीं कटता 28 कट जाता है तो वो आपका answer हो जाएगा option A while tinning of brass utensil the ammonium chloride powder used to clean the hot utensil produced fume of brass की आप क्या कर रहे हो tinning कर रहे हो और उस time पे गरम बरतन को दोते समय आप जिस ammonium chloride powder का use कर रहे हो जैसे ही आप उसका use करेंगे वैसे कौन कौन सी गयसे निकलेंगी या फिर कुछ जार टाइप की निकलेगी तो इस fume में इंकलूड होती है ammonia और hydrochloric acid option D the American spaceship Columbia meet with tragedy in ये इंडिया के लिए important घटना है दुखत घटना है because वहाँ पे कलपना चावला जी के मृत्ती हो गई थी जैसे ही उनका spaceship नीचे आ रहा था उस time पे कब हुआ था ये ये हुआ था 10 फरवरी 2003 को option D इसका correct answer होगा which of the following vitamin is necessary for clotting of blood रक्त को बहने से रोकने के लिए कौन सा vitamin responsible होता है ये होता है vitamin K option D the end product of alcoholic fermentation is नाम सही समझ में आ रहा है कि इसमें alcohol बननी चाहिए यानि कि ethyl alcohol option C out of the following which is the hormone इन में से hormone कौन सा है RNA नहीं है invertis नहीं है ascorbic acid तो vitamin है insulin आपका hormone है इसको लिया जाता है external लूप से tablet या फिर injection के थुरू option C hydrofluoric acid hydrochloric acid नहीं है HF यहाँ पे है HF जो कि acidic nature है is not kept in glass bottle इसको glass bottle के अंदर भरके नहीं रखते हैं आप ऐसा क्यूं करते हैं because इसका reaction हो जाएगा glass के material से glass किससे बना है तो silicon की oxide से SI O2 से option D इससे react करेगा और glass को चिटका देगा A metal when left exposed to air for some time gets coated with green basic carbonate तो इसमें ऐसा metal पूछा जा रहा है जिसका corrosion जब होगा तो वो green color अपने उपर ले लेगा तो ऐसा metal तो भाई copper होता है option A और copper के बारे में एक चीज़ और खास है कि इसका जो corrosion rate होता है ना मतलब इसके सड़ने की समता वो बहुती मतलब देर में सड़ता है दो साल तीन साल लगते हैं तब थोड़ा थोड़ा green वो दिखने लगता है the gas used for artificial ripening of fruit समय से पहले फलों को पकाना और उनको बजार में बेचना किसके कारण संबभ हो पाता है तो ये acetilene की gas के कारण संबभ हो पाता है इसका जो chemical formula है वो है C2H2 the explosive nitroglycerine तो nitroglycerine क्या है glycerine में nitrogen gas के कुछ compound मिला तो convert हो जाएगा और इस से धमाका होता है क्या होता है ये तो it is an easter option D evolution proceeds on account of evolution किसके कारण संबभ हुआ कैसे इसकी प्रक्रिया आगे बढ़ी तो इसका जो reason है वो ये है कि लोग exist करने के लिए अपने अस्तित्व को बचाने के लिए संगर्स कर रहे थे option B in the process of electroplating a utensil with zinc utensil का जब electroplating आप करते हैं वो भी zinc के through तो zinc आप जानते हैं कि इसका जो iron बनता है वो ZN2 plus होता है मतलब positively charged तो इसको positive terminal पे ही connect करेंगे इसका बनाएंगे anode और जो बाकी बच गया utensil उसका बना देंगे cathode ऐसी बात कहां पर दे रखी है the utensil is made at cathode and pure zinc is anode तो option C the noble gas which is not present in the air तो जो noble gas होती है उनका electronic configuration कुछ इस तरीके से होता है कि उनके सबसे बाहरी शल में 8 electron हमेशा maintain हो रखे होते है इसलिए उनको किसी से react करने की जरुरत नहीं होती बाकी सारी चीज़ें आपको हवा में मिल जाएंगी बस redon नहीं मिलेगी option D the metal iron present in chlorophyll is तो chlorophyll में magnesium का iron present होता है mg2 plus option B which of the following is not a vestigial organ in men तो इसका सबसे अच्छा तरीका यह है कि चारों option में से आप ऐसी चीज़ धूढ़िए जो आपने अपने शरीर में कभी न कभी देखी हो तो incisors यानी की जो नकीले दाथ होते हैं तो आप देखते ही है तो इसका मतलब option C एकदम correct हो गया the sweetest among all sugar is मतलब जितने भी चीनी होती है मतलब glucose, fructose, galactose इन सब चीजों में सबसे मीठा कौन है तो सबसे मीठा होता है fructose option A fructose के बारे में एक चीज़ बहुत important यह है जितने भी फल होते हैं उनकी मिठास का कारण भी यही fructose होता है 170 number you are standing in a lift यह मान लीजे कोई lift है और यह बंदा अगर खड़ा हुआ है the force on the floor due to the lift on your weight मतलब जो force आप नीचे लगा रहे हैं lift के उपर तो obviously obviously बात है आपके वज़न की बात हो रही है option में तो लगातार इसको zero करने की बात हो रही है तो मैं आपको बता देता हूँ कि यह zero कब होगा lift आपकी connect होती है एक string से वही string आपको उपर लेके जाती है और वही string आपको नीचे लेके जाती है अगर यह string कभी तूट गई तो सबसे पहली बात यह lift जाएगी G escloration से नीचे मतलब ठीक वैसे ही होगा जैसे आपको किसी डब्बे में बंद कर दिया और नीचे छोड़ दिया उस डब्बे को तो सबसे पहली बात आप भागेंगे उपर की तरफ और आपका सर लिफ्ट की छट को फाड के बाहर आ जाएगा और आपका वेट हो जाएगा 0 और जब वेट 0 होता है तो आप हवा में उड़ने लगते हो तो इसका मतलब हो जाएगा option C कहां पे लिखा है तो B में option B most commonly used safety fuse wire is made up of तो fuse बना होता है tin और lead के alloy से option D a rock is brought from the surface of the moon to earth एक imaginary situation आपके सामने दे रखिए कि एक पत्थर के टुकडे को चांद से आप अर्थ की तरफ ले आए तो क्या होगा उस time पे तो उस time पे ये होगा कि उस पत्थर का वजन हमारी अर्थ पे एकदम अलग आएगा जो कि आप चांद पे उसका वजन मेजर कर रहे थे उससे तो इसका मतलब ये हुआ its weight will change but not mass mass एक constant quantity होती है ये चांद पे पानी पे किसी भी medium में constant होती है लेकिन weight बदलता रहता है तो option B the smallest day occurs on तो जहां तक छोटे दिन का सवाल है तो सबसे छोटा दिन होता है 22 December को कुछ लोग 23 भी मानते हैं तो option A होगा इसका अगर सबसे बड़े दिन की बात करें तो 21 June होता है वो और 21 June एक वज़े से और important है कि उस दिन World Yoga Day भी मनाये जाता है The solar eclipse occurs when The solar eclipse occurs when तो solar eclipse तभी होता है जब चांद आपका बीच में आ जाता है और अगर लिखा होता lunar eclipse तो उसमें फृत्वी बीच में आ जाती है बाकी दोनों के तो इसमें option A जाएगा Light is made of seven colors What is the method of separating the colors? जिस तरीके से white light को सीधे triangular prism से pass करते हो तो साथ अलग-अलग रंग मिल जाते हैं ले करके आना पड़ेगा The colors can be separated by a prism option A Cooling is done by तो cooling किसके कारण होती है? जब high pressure gas को आप release कर दो gas के molecule का अपस में दूर-दूर होते हैं न pressure लगा के उनको पास-पास ले आओ तो release of compressed gas option B तो जो white light होती है वो tube के अंदर produce होती है एक phenomenon के कारण जिसका नाम होता है fluorosense और उसके अंदर mercury के vapor को excite किया जाता है और यह excitation होती है atomic level पे तो इसका answer क्या हो जाएगा? exciting the atoms option C gold is dissolved in तो sona किसमें घुल जाता है? तो वो aqua regia में घुलता है और aqua regia अगर option में ना हो तो आप टिक करेंगे mixture of sulfuric and nitric acid because aqua regia होता ही भई है कि उसमें sulfuric इस cancer क्या हो जाएगा? option C acid rain is caused by तो acid rain किसके कारण होती है? acid rain तब होती है जब आस पास की industry से chemical atmosphere में moisture के साथ मिल जाता है और बारिश में पानी के साथ नीचे आ जाता है तो इसका आपको main कारण बताना है जो कि है industries अगर industries नहीं होती है तो ये सब कुछ नहीं होता option A the high tide in the ocean is caused by तो चाहे high tide हो चाहे low tide हो gravitational force of moon इसके लिए responsible होता है moon का जो gravitational force है उसकी वज़े से पानी उपर और नीचे आता है दिन में दो बार तो इसका correct answer हो जाएगा D moon the magnetic needle points to तो जो magnetic needle होती है और फिर compass की जो सुई है उसका जो point होता है हमेशा north की तरफ point करता है option C burning of hydrogen produced तो hydrogen को जलाने पे सिर्फ पानी निकलता है option D इसलिए कई बार hydrogen को as a fuel यूज़ करने की कोशिस की जाती है लेकिन problem यह आ जाती है कि उसका storage बहुत जादा difficult होता है इस वज़े से ऐसा frequently हम लोग कर नहीं पाते है meo globin contains the metal तो meo globin में तो भाई iron होता है option D aspirin is obtained from aspirin जो बुखार की tablet होती है कहां से मिलती है तो यह मिलती है पेड से option C लेकिन ऐसा answer आपके आयोग ने आपको दिया था तो कई बार वो लोग गलती करते हैं और बाद में revised answer की दे देते हैं लेकिन इसका जो correct answer है वो क्या है दो acid का आपस में reaction एक होता है salicylic acid salicylic acid और दूसरी चीज क्या होती है acetic anhydride anhydride वो सारे compound होते हैं जिनमें H आपका attach होता है लग से तो इनका जो reaction होता है वो देता है aspirin option D होगा इसका हम लोग के इसाब से बाकि आपके आयोग ने सीमाना था brass is made from brass किस से बनता है तो copper और zinc से बनता है option D which chemical is used for making red poison तो इस cancer हो जाएगा potassium cyanide KCN ये इतना खतरनाक होता है कि थोड़ी सी amount में खाने पर किसी के भी प्राण ले सकता है for wheat cultivation which fertilizer is used तो इस cancer हो जाएगा nitrogen nitrogen के जो उलवरक होते हैं उनका use करते है which metal can be used for the production of electricity तो इस cancer strange है लेकिन सही है uranium uranium का जो isotope होता है 92 U235 इसका use करते है nuclear power plant में इंडिया में 6 nuclear power plant है जिन में सबसे पहले बना था तारापुर महरास्ट में Time period of a pendulum Time period की equation होती है pendulum की 2 pi root over L by G तो 2 pi constant हो गया L और G पे depend करता है तो इन में से जो कुछ भी है वो आपका answer हो जाएगा लिखा हुआ है depends on its length तो ये option आपका correct हो जाएगा People get burns in swimming pool due to swimming pool पे मिली होती है chlorine उसको purify करने के लिए लेकिन कई बार ये skin भी आपकी जला देती है Option B When electricity is converted into motion तो इसमें heat loss 30% होता है Option C इसका होना चाहिए लेकिन आपके आयोग ने उस समय ये माना था कि कोई भी heat loss नहीं होता है मैंने आपको दोनों आंसर बता दिये Fermentation of sugar leads to तो जब भी sugar का fermentation होता है Ethyl alcohol produce होती है Option A The energy on the sun is released due to तो ये तो repetitive question ने इसका आंसर हम लुब डिसकस कर चुके हैं आंसर हो जाएगा nuclear fusion Option B Who was the inventor of radar तो radar का विशकार किया था Taylor and Leo Young ने Option D Which of the following instrument measure blood pressure तो ये measure करता है sphygno-manometer Option C तो kobalt आपकी present होती है vitamin B12 में ये एकला होता है ऐसा vitamin होता है जिसमें metal present होता है kobalt के रूप में और ये store कहां पे होता है तो liver में Option D Which of the following human organ is affected by the consumption of afloctisine food adrenaline तो इसको consume करने से आपका liver पर भावित होता है Option D The visible range of solar radiation is तो solar radiation को देखने की जो wavelength है वो 400 से 700 के बीच में nanometer में लाई करती है Option B Plants grow on which on saline soils are जो नमकीन मिक्टी में उगते हैं वो कौन से पौदे होते हैं तो इसका अंसर क्या हो जाएगा Halophytes अगर आप zero fight की बात करें तो ये रेगिस्तान में उगते हैं Environment is a composite state of Environment में क्या क्या चीज़ें आते हैं Biotic factors आते हैं Physiographic आते हैं Abiotic भी आते हैं तो इसका अंसर क्या हो जाएगा D उपर के सारे आते हैं Water is conducted in vascular plants by तो पानी का जो conduction होता है जो आदान प्रदान होता है ये xylem के द्वारा होता है Option D और जो minerals होते हैं उनका जो आवागमन होता है वो flowem के कारण होता है Which component of plant receives Stimulus for flowering Flowering कहां से initiate होती है तो flowering initiate होती है Full कहां पे उगते हैं तो वो तो stem में उगते हैं लेकिन शुरुवात होती है पत्तियों से Option C Mineral सार तो mineral क्या होते हैं ये actually solid होते हैं जो की organic नहीं होते Inorganic solid Option B Development of natural system is described as तो natural system का development क्या मतलब होता है उसका तो इसका मतलब होता है Self sustained process of system मतलब Automatic development कोई आपको force नहीं कर रहा आप खुदी development कर रहे हो Option C Genetics deals with Biology में एक ब्रांच होती है जिसका नाम genetics होता है इसका संबंद mainly किस से है Mendel's law से है बागी सब से है लेकिन उसका जो main concept होता है Heridity और Variation में लाई करता है Option D Mendel's principle of inheritance are based on तो Mendel के जो law होते हैं कहां पे लागू होते हैं ये लागू होते हैं Sexual reproduction के अंदर Option C Embryo is found in तो embryo जो छोटा सा पाउदा होता है बहुत जरासा कहां पे पाया जाता है तो ये पाया जाता है Seed में, Beige में Option C What soil particles are present in loamy soil तो loamy जो soil होती है उनमें क्या क्या चीज़े होती हैं उनमें sand होता है Clay होता है Silt भी होता है तो इसका मतलब सारे होते हैं Option D A single type of item is found in तो कौन सी चीज़े जो की एक type के atom से मिलके बनी होती है तो ये element होते हैं केवल element बाकी mixture, compound ये सब अलग-अलग element के थूँ बन सकते हैं तो इसका answer क्या हो जाएगा C Soil water available to plants is maximum on Though मिट्टी की तरफ से पानी provide होता है प्लांट को कौन सी type की मिट्टी में सबसे ज़्यादा पाये जाता है तो ये clay जो मिट्टी होती है उसमें पाया जाता है option A Capillaries are most effective in तो capillary का जो main role है वो कहां पे होता है तो वो सबसे ज़्यादा बालो ही मिट्टी में पाये जाती है option C में photosynthesis कहां पे होता है तो photosynthesis होता है chloroplast के अंदर option C which of the following do not belong to solar system asteroid होते हैं, comet होते हैं planets of course होते हैं nebulae नहीं होते हैं option D table salt जिसको NACL भी गएते हैं किस से बना होता है तो ये acid और base से बना होता है जहाँ पे acid और base दोनों ही वी को option A sexual reproduction causes genetic variation becomes of because of हो गए यहाँ पे तो जब भी sexual reproduction का case हो और उसमें आपको genetic variation नाम की चीज़ देखने को मिले तो क्या-क्या इसके symptoms होते हैं blending of genes दो genes आपस में मिल जाती हैं, होता है यह chromosomal change होता है genes आपस में बदल जाती हैं, सब कुछ होता है option D India's third research center at Antarctica's name is तो तीसरा research center है आपका भारती quartz crystal used in clocks are घड़ियां जिससे बनी होती है quartz के crystal से इन में क्या-क्या चीज़ें होती है sodium silicate होता है SIO2 भी होता है और semi conductors भी कुछ-कुछ होते हैं तो उपर के 102 answer भी match कर रहे हैं, इसका मतलब option नहीं जाएगा bromine के बारे में आपको बताना है तो bromine इकलाओता non-metal है जो की liquid state में पाया जाता है तो ये होता क्या है red color का liquid, option D gases used in welding are एक तो oxygen होती है otherwise जलना संभव भी नहीं हो पाएगा और दूसरी होती है acetylene C2H2, option C यहाँ पे correct हो जाएगा galvanized iron pipes 7 coating of, जब भी galvanization की वर डिमेंशन हो तो आप यह समझ लीजे zinc की ही coating होती है, option A the wavelength of visible spectrum is in the range तो यह होती 78, 100 से 82, 83 सो के आसपास तो option C इसमें सही जाएगा detergents used for cleaning cloths कौन से detergents आपके कपड़े धोने के काम में आते हैं तो यह होते हैं आपके carbonate, option A भी पाया जाता है और बाकी चीजें भी include हो जाती है कुछ adulteration के वज़े से कुछ किसी और reason के वज़े से तो इस cancer वैसे तो E जाना चाहिए था हम लोग के इसाब से E है the element excreted through human sweat पसीना निकलता है तो उनमें क्या क्या चीजें होती है उनमें iron भी होता है magnesium बहुत सारी चीजें होती है तो more than one of the above, option E blue vitriol is chemical तो blue vitriol होता है copper sulfate option C, cuSO4.5H2O ऐसे ही green vitriol, white vitriol इन सब को भी याद कर लिजेगा the positively charged part इस part को मैं अंडर लाइन कर रहा हूं क्यूंकि लोग इसको particle से confuse कर लेते हैं, तो positively charge part जो होता है atom का उसको बोलते है nucleus, option D अगर particle का नाम लेते तो इसको हम बोलते proton the conversion of a solid directly into gas is called, तो इसका मतलब होता है sublimation आपका solid सीधे सीधे उड़के gas बन जाता है, liquid state बीच में नहीं आती in human system insulin controls the metabolism of insulin अगर नहीं होगा, तो carbohydrate को पचाने में difficulty होगी तो answer क्या हो जाएगा, carbohydrate option B और carbohydrate में basically glucose होता है special root से the antibiotic among the following is, तो penicillin है, aspirin भी है, paracetamol है, सब कुछ है, तो इसका मतलब E चला जाएगा आपका सही which of the following is mostly carbohydrate, carbohydrate वैसे तो सभी लग रहे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा rice में होता है, option C तो mostly पूचा है, इसका मतलब सबसे ज़्यादा किस में होता है यह बताना है the heaviest metal among the following is तो heaviest metal इन सब में तो platinum हो जाएगा, option D stainless steel is an alloy off stainless steel में iron nickel होती है, iron chromium होते हैं copper chromium भी होते हैं और 1.2% carbon भी होता है इसका मतलब option E सही जाएगा आपका to protect broken bronze plaster of Paris is used it is, तो plaster of Paris क्या है actually यह एक gypsum है उसी को heat करते हो 170 degree पे तब जाके वो बनता है option D hydrocarbon in which two carbon atoms are joined by double bond तो जब भी double bond की बात होगी तो answer हो जाएगा alkyne, triple bond की बात होगी तो alkyne single bond तो alkyne the chemical name for vinegar is तो vinegar होता है acetic acid option C the acid used in car battery is तो car battery में तो H2SO4 डालते है option D the gas which comes out on opening soda water bottle तो soda water bottle हो या फिर pepsi को आप खोल रहे हो जब भी आप उसको खोलते हैं तो physics ही sound आती है तो ऐसी sound आती है carbon dioxide के कारण option A which of the following pairs is not correctly matched तो एक तो हमने ये find कर लिया D cod liver oil में तो D नहीं होता के aflata तो इसमें कई सारे option है जो match नहीं कर रहे है इसका मतलब option नहीं जाएगा teflon is a polymer of which of the following monomer monomer आपस में combine हो के polymer बनाते हैं कौन combine होगा जिससे की teflon बन जाए तो tetra fluoroyethylene को combine करने पर teflon बनेगा option A which of the following is responsible for controlling the heredity characteristic of living cell तो heredity जो features होते हैं वो DNA के द्वारा control होते हैं option D which of the following vitamins is known as ergo calciferol तो ergo calciferol बोलते हैं D2 को option A which of the following pair is not correctly match इन में से कौन सा गलत है retinol यानि की vitamin A उससे 0 thalemia होता है बिल्कुल हो जाता है 2 को फिरॉल इससे बरी बरी नहीं होता तो आपका answer हो जाएगा option B bakelite is formed by the condensation of तो bakelite बनाने के लिए किन को आपस में react करना पड़ेगा तो phenol और formaldehyde को option B which of the following is antibiotic तो कुनीन है aspirin है दो मिल गए ना तो इसका मतलब option E क्योंकि उसमें लिखा है more than one of the above sorry यहाँ पे aspirin अभी अरली बताया था वीडियो में यह antipiratic है लेकिन बाकी की तीन तो है ना तो option E तो फिर भी सही चला जाएगा insulin is basically what insulin क्या है तो insulin एक हार्मोन है जो की externally internally दोनों तरीके से लिए जा सकता है और इसको peptide से बनाते हैं इसको protein के अंदर रख सकते हैं option D LPG used as a domestic fuel mainly contents तो LPG में क्या होता है मैं आपको पहले बता चुका हूँ C4H10 यानि की butane option D soap removes grease by तो इस process का नाम होता है emulsification option C which of the following hormones play a role in the release of milk from mammary glands मतलब जो दूद निकलता है mammal लोगों मतलब जो female होती है उनसे कौन सा hormone इसमें responsible होता है तो दो combination इसमें चलते हैं progestron और oxytocin लेकिन जो milk निकलता है वो oxytocin के कारण होता है तो option D the gas used in the manufacture of vanaspati gas vanaspati घी from vanaspati oil यहाँ पे oil होगा is तेल है उससे आप डालडा या फिर घी बनाना चाहते है तो कौन सा process इसमें इस्तिमाल होता है तो इसका नाम है hydrogenation और कौन सी gas यूज होती है तो इसका नाम है hydrogen option A in human body vitamin A is stored in liver कई सारे vitamin और भी है जो liver में store होते हैं सबको आप याद रख सकते हैं last question है इस video का which of the following vitamins used then as an antidote to anti-cogulant poison मतलब जो anti-cogulant जहर होते हैं उसका antidote कौन से vitamin को ले करके किया जा सकता है मतलब ये vitamin दे दो तो person को बचाये जा सकता है तो इसका answer क्या है के है इसका answer vitamin K option D BPSC के pre-examination के लिए आप test series अमारी buy कर सकते हैं 15 test उसमें provide के जाएंगे latest pattern के हिसाब से और उसको attempt करते समय आपको ऐसे feeling आएगी जैसे आप सही में BPSC दे रहे हो और इसके लावा दूसरे paid group की जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको like और share कर दीजेगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजेगा हेलो दोस्तों आप सारे वीवर्स का बहुत बहुत स्वागत एक बार फिर से इस particular वीडियो में हम लोग अपने previous year BPSC section wise questions की सीरीज को आगे बढ़ाएंगे सबसे पहला हमारा question है कि मुर्दा संरक्षण वे फ्रक्रम है Soil conservation is a process in which Soil conservation के बारे में मारी NCRT में पढ़ा है कि Soil को जब लोग erosion से यान की अपरदन से बचाते हैं तो यहां पर होता है मुर्दा संरक्षण अगला question है कि टेरोशिया जो है Mono Lava क्या है basically Mono Lava जो है यह basically extinct volcano इनको लिखते है Wikipedia में लेकिन यह active भी है तो आयोग ने active सही माना था Mono Lava आपके active volcano से option number A अगला question है कि हम आवसादी चट्टानों के बारे में यानि कि sedimentary rocks के बारे में कौन से statement को यहां पर सही मानेंगे तो सही यह है कि these rocks are stratified deposited ठीक है stratified deposited option number C यहां पर सही है अगला question है कि आपको tin कहां से मिलता है तो tin आपको placer deposit से या फिर आपके placer nix shape से मिलता option number A यहां पर सही है अगला हमारा question है कि आपको सिवालिक south series में भाबर region में जो चीज देखने को मिलती है वो किस चीज की example है यह question कई बार आ चुका है तो Pidmont region यह दिखाता है ठीक है Pidmont situation आपको देखने को मिलती है जो आपका south शिवालिक rock की series है आपकी बहाबर region में अगला question है कि island जो है sorry island जो है यहां पर island लिग गया है दूइपों का संग्रह लक्षुदीप एक क्या है तो लक्षुदीप आपका एक coral origin का है ठीक है option number A यहां पर सही है आपका coral origin का है आपका island लक्षुदीप अगला question है कि भारत जो है यह कहां से कहां तक फैला हुआ हुआ है तो इन में से कोई भी नहीं होगा क्योंकि आप देखोगी कि आपका 82 होना चाहिए 8.2 तो हो गई नहीं ठीक है तो 8.2 यहां पर नहीं होगा किसी में भी सब में 86 किसी में 8 degree 4 minute दिया हुआ है actually में आपको यहां पर रिखना है actually 33 degree आपके 4 minute N latitude से लेकर के 8 degree 0 4 minute आपके N latitude तक है जबकि इसमें S दे रखा है तो इस वज़े से नहीं होगा actually 82 नहीं है गलत बोल रहा था यहां पर IST का ध्यान मेरे मतलब जहन में था ठीक है confusion हो गई थोड़ी सी comedy of errors भी ठीक है 8 degree 4 minute और आपका 37 degree 0.6 minute N latitude ठीक है अब उनसे कहा के 9th question में कि इंडिया का area अगर हम देखें पूरे वल्ट के हिसाब से तो भारत पूरे विश्व का 2.1% cover करता है लेकिन population के हिसाब से कितनी cover करता है population के हिसाब से cover करता है करीब 17% ठीक है 17 point something इसका figure है आप total figure भी याद कर सकते है अगला है कि आपको depth जो है कितनी तक देखने को मिलेगी यह काफी disputed question रहा था इसका answer finally आयोग ने माना था 600 meter ठीक है 600 meter फाइनली most of the books में given अगर आपको इससे तरीक तो कोई जहनकारी तो हमको बताइएगा Indian monsoon जो है वो change of season से दिखाये जाता है याणि कि अगर monsoon आने वाला है तो आपको क्या changes देखने को मिलते हैं तो आपको भूमी और महासागर के बीच तापमान का अंतर देखने को भी लेगा temperature difference between land and ocean option number A अगला question है कि तिबबत में मानसरोवर जील के पास कौन सी नदी है ठीक है मानसरोवर लेक के पास कौन सी नदी का source है तो ये तीनों का ही है इंदुस का भी सतलुज का भी और ब्रह्म पुत्र का भी ठीक है आगे हमारा question है कि हुंडू जल प्रपात निदुस के नतको करते हम है तो हंडू झेलप्रपात आपका निकलता है स्व्रेड रेखा से हिश्रीपात में जार्खंड इसे निकलता है हंडू गयते हैं इस को ठीक है है अगला question है मारा कि हिम रेखा निमने से कितने सका कितने के बीच होती है काफी disputed question था क्योंकि हर book में हर website में कुछ ना कुछ अलग दिया हुआ National Geographic में मैंने भी देखा था इसको काफी सर्च मारा इसको लेकिन most appropriate यहीं लग रहा option number A 4300 से लेकर के आपकी 6000 मेटर पूरू में आपको देखने को बिलती है ठीक है अगला है भारत की तट रेखा कितनी लंबी है coast line इंडिया की कितनी लंबी है यह करी भी 600 km की एक और question पूछ जाता है कि सबसे लंबी coast line जो है जमारा कौन सा राज ही cover करता है तो वो है गुजरात अगला question है कि कौन सी नखदी फसल में नहीं आती है cash crop में included कौन सी नहीं है तो wheat नहीं है ठीक है wheat नहीं है अगला question है आपका कि भारत सबसे अधिक उतपादक और उब्भोगता किसका है तो rice का है वैसे change हो सकता है latest नाकडों के अनुसार लेकिन इसको अभी मैं सही बान रहा हूँ ऐसे बहुत सारे question आपको देखने के मिलेंगे production, mineral के productions related, agriculture के productions related, storage related, per hectare productions related इस बहुत सारे figures पर एक special video आएगा तब तक हम जो है इसको outdated मान सकते हैं हमसे कहा गया है कि अगर इंडिया के population 2% यहां पर NL बढ़ती रही तो भारत के population 2 गुनी कब हो जाएगी अभी बहुत disputed question है क्योंकि previous year का है तो यह उस दिन के इसाप से जोड़ रहे हैं अभी आज के इसाप से जोड़ेंगे तो यह figure कम आएगा उस साल उन लोगों ने माना था 40 year लेकिन अब यह कम हो जाएगा है ना? अब यह हो जाएगा 35 के करीब अगला है कि most populous city कौन सा है तो अगर हम census 2011 के इसाप से सही बाने तो हमारा सब ज़्यादा populous सहर तो मुंबई है ठीक है? उसके बाद कौन सा है? उसके बाद most populous आपका हो जाएगा Kolkata option number B यहाँ पर सही है ठीक है अगर यहाँ पर मुंबई होता तो मुसको सही मानते अगर आप मेंसे कोई हमको कोई कोमेंट करके बताए कि UN की लिस्ट में भारत के कितने mega cities आते हैं ठीक है यहाँ बता सकते हैं कि mega cities का criteria क्या है अगला question है कि छेटरफल की दरश्टी से सबसे बड़ा महाद्वीब कौन सा है तो of course इसका answer Africa होगा option number B ठीक है Africa सबसे बड़ा है map में देखने से ही पता चल जाता है वो तो अगला है कि the clear night is colder than cloudy sky night तो इसमें क्या होता है कौन सा फिनामेना काम करता है तो इसमें sun के radiation से इसा होता है ठीक है option number B यहाँ पर सही है क्योंकि आपके जब sky होते हैं night में चुद तो heat radiate की गई होती है उसको रखे रहते हैं ठीक है उसको यहाँ पर नहीं reflect करते हैं लग sky से अगर sky clear है तो चला जाता है radiation वापस लेकिन जब sky होते हैं आसमान में तो नहीं जा पाता है इस वज़े से गर्म होता है अब बताना है कि कौन सा pair यहाँ पर correct है pair number B यहाँ पर correct होगा कि equatorial region में आपको rainfall जो है यह thunder के साथ देखने को मिलती है afternoon में ठीक है rainfall with thunder in the afternoon अगला question है mistress of the east कि इसको कहते है तो यह हमारे भारत देश को कहते है ठीक है option number D अगला question है कि आकाज गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूरु को कितना समय लगता है यह करीब 230 million है तो यह approximately 25 करोड के आसपास आ जाता है option number D यहाँ पर सही है अगला question है कि इगनियस चक्तानों के बारे में कौन से यहाँ पर सही है तो सही है कि यह crystalline भी होते हैं और non crystalline भी होते हैं crystalline और amorphous दोनों form में exist करते हैं अगला question है कि निमली कित्मी से कौन सा एक बंदरगाह वाला शहर नहीं है टोक्यो आपका बंदरगाह वाला शहर है आपका नियूयोक भी है लेंडन भी है लेकिन कैन्बरा नहीं है कैन्बरा किसी कैप्टल है औस्ट्रेलिया की है अगला हमारा question है कि पारिस्थितिक संतुलन के लिए नियूंतम वन आवश्यक है तो कितना होना चाहिए 33% है तब भी तो हमारी जो गॉवर्मेंट है वो इसमें रहती है कि हम जो है कम से कम 33% forest plus tree का बबर अचीव कर लें जबकि अभी कितना है अभी से काफी हम पीछे हैं latest Indian state of forest report के नुसार अगला है कि किस देश में लिगनाइट का सबसे बड़ा बंडार आपको देखने को बिलेगा तो इस question का answer है चाइना चाइना यहां पर सही होगा option number D अगला question है कि चावल का कटोरा कहां को कहते हैं चावल का कटोरा जो है जहां पर आपका 36 गड़ रीजन परेगा यानि कि आपका डेल्टा रीजन पढ़ेगा क्रिष्टा गुदावरी का वहां पर है चावल का कटोरा यानि कि 36 गड़ अगला question है कि लैंड लॉग्ड नदी कौन सी है लैंड लॉग्ड रिवर है आपकी लूनी रिवर option number C यहां पर सही है अगला question है कि monsoon की वापसित के संकेत आपको कैसे मिलते हैं withdrawal of monsoon is indicated by withdrawal of monsoon is indicated by option number A यहां पर सही होगा ठीक है ए नमबर इसलिए सही क्योंकि आस्मान साफ हो जाता है वहां की दो option जो दिए हुए है यह दिखाते है अराइवल of monsoon के बारे में अगला है longest river को होने तो longest river हमारी है गंगा ठीक है option number C more disputed है कोई गंगा मानता है कोई नहीं मानता है लेकिन बिहार माना है कि गंगा longest Indian river है अगर water की quantity के बारे में बात कर लें तो ब्रह्मपुत्र मानी गई है अगला question है कि descending order में लगाना है area के इस आपसे ठीक है यानि कि सबसे ज्यादा जिसका area है उसको पहले रख रहा है तो इन में सबसे ज्यादा area कि इसका MP का है फिर आपका UP का है फिर आपका है आंध प्रदेश का फिर आपका बिहार का है ठीक है आंध प्रदेश ते लंगाना अलगा-लगा हो चुके है कुछ लोग मैं आप वही पुराना में जी रहे हैं ठीक है उनके इसाप से गलत होगा फिर तिलंगाना को अगर हम अलग करके माने अंदर प्रदेश से तो यहां पर आप्शन सही होगा वैसे तो अंदर प्रदेश जब था 2014 के पहले तो उसका अरिया जादा था इससे निमलिकित में से सब से बड़ा glacier कौन सा है इस question का answer book में दिया हुआ है रुंदुन लेकिन अभी इसका कोई हमको ऐसा प्रूफ ने मिला है ना ही NCRT इस में ना ही standard books में अगर आपको पता है तो हमको जरूर बताईएगा अगला question है कि मार्मगाव पोर्ट आप कहां पर देखने को मिलता है तो मा आपकी मुंबई तरफ से आती है बस्टिनर साइट से वह करीब आपकी वन थर्ड कवर करती है ठीक है अगला question है कि 1991 की जंड करना की तो 1991 की जंड करना नहीं ध्यान रखते हैं ना हम 2001 की यहान रखते हैं हम 2011 के census को ध्यान में रखेंगे जब तक 2021 का आनी जाता है अगला question है हमारा की local time पठना का क्या है ahead and standard time से behind है same है कि not related है तो यह आपका ahead होगा क्योंकि मिर्जापूर 90 से आपकी IST गुजरती है और IST से इस्टर्न साइड में पड़ता है तो IST से इस्टर्न साइड में time यहां पर ahead होगा जानते अरवनाचल प्रदेश से उकते सूरज का प्रद कितना समय लगता है तो आप जानते हैं यह लगता है करीब यह 367.25 ठीक है और बी यहां पर सही है यही 2525 करके एक दिन बढ़ जाता है 366 हो जाते है किसमें लीपियर में अगला है कि सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है ठीक है सबसे गर्म आपका वीनस है ठीक है और सबसे पास अगर मरकरी तो वहोगा नहीं ऐसा नहीं है सबसे पास सूर के तो बुद्ध है मरकरी लेकिन सबसे हौटश्ट शुक्र है अगला कॉस्चन है कि विश्व की सबसे लंबी परवतमाला कौन सी है तो यह इंडीज है ठीक है अप्शन बंबर-बी इंडीज अन्डि अगला हमारा question है यहां पर कि cotton industry जो है यह dependent है raw materials पर भारत का जो extra peninsular हिस्सा है अतिरिक्त प्रायद वीपी यह परवत यह किस समय में निर्मित हुआ था हमसे पूछा है तो most acceptable इसका period है अगला question है कि आपका old alluvium soil जो है ठीक है old alluvial of the plane of the ganga is called तो इसको क्या बोलते है old को इसको बोलते है बांगर ठीक है और जो new होता है उसको क्या बोलते है उसको बोलते है खादर भद्रावती steel plant आपका कहां पर है भद्रा river के पास है ठीक है यह वैसे outdated question है यह JPSC वालों के लि अगला question है हमारा कि इंडिया का largest producer dude का कौन है यह हम update करेंगे वैसे लेकिन अभी तक के लिए आप West Bengal देहन रख सकते है ठीक है अगला हमारा question है कि भारत में किस फसल का सबसे बड़ा छेतर है तो भारत में rice का सबसे बड़ा छेतर है अगला question है कि विदर्ब भारत की किस छे इतर का हिस्सा है तो विदर्ब हमारे महराशठ रीजन का हिस्सा है नरदन महराशठ का ठीक है North Western महरास्ट्र का अगला है कि छेरा पूंजी आप कहां पर है तो छेरा पूंजी जो है और मासिन राम दोनों ही यहाँ पढ़ते हैं आपके मिगाले में option no.C अगला है कि निम्लिकित में से किस त्रोथ से भारत में अधिक्तम बजली का उत्पादन होता है तो यह आज भी सही है कि हम लोग thermal से ही सबसे ज़्यादा create कर रहे हैं ठीक है बिहार भी thermal से create कर रहा है सबसे ज़्यादा करिये बाव का 89% और हमारा इंडिया भी काफी बड़ाईंस से थर्मल से create कर रहा है हलांके हम चाहते हैं कि renewable पर डिबेंड हो जाए renewable का target कितना रखा गया है मेगावाट गीगावाट हमको बता सकते हैं आप लिकर के comment में 2022 तक हम renewable sources से कितनी बिजली बनाएंगे oldest biggest industry हमसे पूछा है यहां पर वैसे तो इस कहने से textile होना चाहिए था ठीक है अगर ऐसे हम देखे technically लेकिन cotton यहां पर हमाने के cotton हमारे पास बहुत पहले से है इंडूस वैली के टाइम से ही का option option number a यहां पर सही है अगला है कि हमारे latest census के हिसाब से ठीक है यानि कि 2011 census के हिसाब से आपको tendency कैसी दिख रही है तो tendency increase होती होगी दिख रही है option number a अगला question है कि भारत में भूमी सुधारों में कौन सी चीज नहीं शामिल है तो भूमी revolution के इस पर dependent है तो all of these dependent है high yield varieties पर भी sufficient irrigation sources पर भी और chemical fertilizer insecticides पर भी option number a आपको यहां पर मैं आपको खाली question दिखा रहा है उनका answer नहीं बताऊंगा आपको answer आपको तीन सेप्टम्बर तक हमारे separate video के माध्यम से मिल जाएंगे separate video आएगा agriculture production पर mine production पर per hectare production mineral production सबका data यहां पर आपको प्रवाइट करवाई जाएगा latest updated official sources के हिसाफ से तो भारत में बिहार का उत्पादन का एक अधिकार किसमें है यह हम बताएंगे आपको वैसे आप outdated fact यह तब की बात हो रही जब जहारखंड एक ही था जहारखंड जब से अलग हुआ है तो घनी संपदा ले करके अलग हो गया है बारत में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है तो इसका answer हम उत्तर प्रदेश मान से किसे चल सकते हैं अभी देखें कि यह अपडेट के नहीं है 2006 के पहले का एक कोश्चन है ठीक है गल्फ स्क्रीम है क्या बेसिकली गल्फ स्क्रीम में एक ओश्यानिक करेंट है ठीक है एक आपकी महासागरीव प्रवाह है ऑप्शन बबर बी अगला कोश्चन है कि दुनिया का सबसे बड़ा अधिक आबादी वाला देश कौ अप्शन मबर ए अगला कोश्चन है कि पिग्मी के निवासी जो है है इन ऐटंट्स कहा के है पिग्मी ऑफिकण रीजन में पाए जाते हैं और ये कंगो म मिलेंगे आपको डेमुट्रेक रिपब्लिक औजियरियन रीजन में आपको मिलेंगे इनकी हाइट कम होती है बारत नमेशा सही ही अपना जो POK को है अपना हिस्सा मानता है उसे आप से देखें तो यहां पर Godwin Austin या K2 सही है अगर वैसे देखें कि POK को हटा के तो हमारा केंचन जंगा सही है Option B तो अब बताईए कि अपने हिसाब से क्या माने इसको Formation जो है शिवालिक सिरीज का यह किस पीरेड में हुआ है यह आपका सीनोजोईक पीरेड में हुआ है ऐसा हम मानके चल सकते हैं Option D यहां पर सही है सीनोजोईक पीरेड अगला है कि आपका रीगर जो है किसको कहते हैं तो रीगर कहते हैं हम Black Soil को ठीक है यह माराज जेड पाय जाती है कॉटन इसमें एक क्रॉप जो है प्रॉमिनेटली उगाई जा सकती है अगला Question है कि Delhi क्या है तो Delhi एक डिविडनेट ट्रेट्री है ओफकोर्स फोटा से Question आया था कावेरी जेल विवाज जो है किसके किसके बीच है 2018 में भी चीज काफी चर्चा में रही थी इसका एंसर है option c करनाटक और तमिल नाडू गारो जिन जाती है आपको यहां पर देखने को मिलेगी तो गारो खासी जैनतिया जो ट्राइब्स है वो आपको असम में देखने को बिलती है तो यहां पर answer हो जाएगा असम अगला question है कि भाक्रा नंगल संयुक्त परियोजना यानि कि joint project एक इसका है जोएंट प्रोजेक्ट है option number a हरियाना पंजाब राजस्थान का option number a कोंकन रेलवे किन-किन राज्यों से होकर गुजरती है तो महराष्ट्र गोवा करनाटक ठीक है ग्रेंड कैनियन क्या है तो ग्रेंड कैनियन बेसिकली एक गौर्ज है ठीक है option number a अगला है कि base to determine the standard time of any place यह क्या होता है तो हमेशा longitude होता है ठीक latitude कभी नहीं होता longitude अगला question है कि border जो जन जाती है ठीक है यह कहां आपको देखने को भीलती है यह आपको गारो hills में देखने को भीले कि गारो की पहाडियों में असम में अगला है आपका कि Panama Canal जो है कि इसको जोइन करती है तो Panama जोइन करती है Pacific Ocean को और Atlantic Ocean को Canals के बारे में जरूर देख लिए आपका ये Panama Canal सब बहुत important है अगला है कि Mount Etna क्या है what is Mount Etna तो Mount Etna बेसिकली एक volcanic mountain है तो इसको volcano सही माना है आयोगने option बर C वॉलकैनिक mountain है हिमालय का पिड्मॉंट region जो है कैसा है अबने पहले इप डिसकस किया हो हिमालय का पिड्मॉंट region कैसा है शिवालिक शिवालिक छेत रहे ठीक है भारत का सब चो बड़ा रबर उतपादक कौन सा है तो इसका इन सरव जोएगा केरल अगर यहाँ पर कॉफी पादक पूछते तो करनाटक होता करनाटक की अभी एक कुर्ग अरैबिका काफी होती तो इसको अभी जी आई टाइक भी मिला है इसके लिए अगला है कि mango शार क्या है what is mango शार तो यह आपके मार्च अप्रेल के मंत में बिहार और बंगाल में जो वर्षा होती है वो है mango शा अगला है कि the meeting point of eastern and western guards तो यह क्या है आपका यह है आपका नेल गिरी option number B यहां पर सही है नेल गिरी में eastern and western guards meet करते हैं और यह सबसे उंची peak है आपकी western guards की अनाईब मोडी ठीक है अगला है कि India produce करता है अपने जरूरत से ज़्यादा वो चीज़ क्या है वो चाय है ठीक है चाय का हम काफी export करते हैं क्योंकि जितनी हमको चाहिए हम उससे ज़्यादा produce करते हैं अगला है कि पश्चिम में बहने वाली नदियां कौन सी है वेस्ट flowing river आपकी नर्मदा भी है पर तापती भी है ठीक है पश्चिम की और बहने वाली नदियां अर्मदा भी तापती भी option number A यहाँ पर सही है अगला कोशन है हमारा कि राश्टी पर्यावरण अनुसंधान संस्थान आपको कहाँ पर देखने को बिलता है नाकपुर में देखने को बिलेगा option number D यहाँ प किस भी है महाराष्टर सिलिकोन वैली नाम से हम किसको जानते हैं तो सिलिकोन वैली है हमारा बैंगलूरू और हमारा जिनॉम वैली क्या है है अगला है कि कंपैरिजन करें 1971 लेकर81 तक डिकेटल पॉपलेशन में तो यह अब अमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है हम अब डबल क्रॉपिंग का मतलब क्या है क्रॉप उगाने में ठीक है दो क्रॉप को हम साइमिल्टेनियसली उगाते हैं ठीक option number B टेमोग्राफी में आपका sex ratio का क्या मतलब है sex ratio का मतलब है आपका the ratio of females per thousand of male लिए निकी पर 1000 पूरुषों में महिलाएं कितनी हैं यह बताना होता है सबसे कम 211 सिंस में sex ratio किसका पाया गया था हरियाना का और सबसे ज्यादा किसका पाया गया था केरल का ठीक है अगला कोशन है कि भारत में पहला hydroelectric power project कौन सा था यह हमेशा रहे हमारा important question इसका answer है शिव सुंदरम option number D और अगर हम से पूझे कि सबसे पुरा ना आपका nuclear power plant कहां पर मिलता है तो यह तारापोर में मिलता है महराश्ट्र में ठीक है अगला है कि रामेश्वरम के इस राजिका हिस्सा है तो यह हमारा हिस्सा है तमिल नाडू का option number C रेगर मिट्डी आपको कहां पर मिलेगी। रेगर Black soil है कहां मिलेगी आपको Deccan region में और Maple prat heavily महराश्ट्र में ठीक है कि कोरभा कोईला च्ER्थ्र कहां पर सतीत है कोरबा कोल्स डीज़न आपका है 36 गड़न ठीक है कोरबा कोईल कॉयल फिल्ड गद्धी जंजाती आपको गहां पर देखने को भी लेगी हिमाचल प्रदेश में उप्शन नुबर डी यहां पर सही हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश के इस समय सिया में जैराम ठाकुर अगला है कि मानस जो रिवर है यह किस नदी की ट्रिब्यूटरी य बनाती है अगला है आपका किस राज में अधिक्तम जनसंख्या घनत हो है तो अधिक्तम किस में है इन में से बताना है ठीक है तो अधिक्तम वैसे तो बिहार का है ठीक है उसके बास किसका है वेस्ट बंगाल का है ऑप्शन नुबर सी यहां पर सही है वेस्ट बंगाल के पा बड़ा शहर क्या है तो इसका एंसर हो जाएगा आपका कानपुर ठीक है अगर संसस 2011 के हिसाफ से हम बात कर लें तो यूपी का कौन से डिस्क्रिक जो है जनसंख्या में यानि पॉपलेशन सबसे आगए है वो है अलाहबाद सबसे कम कौन से पॉपलेशन में वो है महोबा हमा अगला है कि मलक का जल डमरू मध्य संचार जो है किसको प्रोवाइड करता है मलक का स्ट्रेट स्ट्रेट भी काफी इंपॉर्टेंट है स्ट्रेट भी देख लीजेगा इंडियन ओस्यन से चाहिना सी को यह जो है देता है संचार मलक का स्ट्रेट और एकनेट किसको करता है Pacific Ocean से Indian Ocean को अगला कोशन है कि हमारी इंतरराश्टी तिधी रेखा जो है ये किस्से के ऊपर खीची गई है तो ये हमारी खीची गई है प्रशांत महासागर के ऊपर Pacific Ocean के ऊपर किली मंजारो क्या है किली मंजारो बेसिकली एक आपका वोलकैनिक माउंटेन है ठीक अजवाला मुखी परवत है अगला है कि पांट अंचल आपको कहां पर देखने को बिलेगा तो पांट रीजन आपको देखने को बिलेगा जहारखंड में ठीक है अप्शन बर B अगला कोशन है कि भारत को सबसे बड़ा कपास का उत्पाद अकौन से हम अपडेट करेंगे क्योंकि अभी हम शोर नहीं हो सकते क्या एंसर होगा जहारखंड को बनाने के लिए पुरानी बिहार से कितना प्रतीशत हिस्सा लिया गया था यह आज भी बूच सकते हैं तो 45 असरमलो 85 प्रतीशत हिस्सा लिया गया था बिहार से अगला कोशन है कि कौन सी भ्रंश से होकर बैती है यानि कि फॉल्ट से होकर कि कौन सी नदी गुजरती है तो यह है नर्मदा ठीक है आपको सोन नर्मदा और महानदी कहां से देखने को मिलेगी निकलते हुए अमर कंटक्स है अगला कोशन है कि पैरदीप आपको कहां पर देखने को मिलेगा पैरदीप आपका नैचरल सीपोर्ट है ओडीशा में ठीक है ओडीशा अगला है कि हीरा कुन टैम आपका कहां पर है यह आपका महान अधीपर ठीक है यह सबसे बड़ा बांध बाना जाता है महान अधीपर है जहारखंड राज की स्थापना कब हुई थी तो 2000 में option number D यह तारीख बताईए किस 2000 में प्रतीशत में अधित्तम वन छेत्र कहां पर है लेटेस्ट इंडिन स्टेट और फोरेस्ट रिपोर्ट की अनुसार 90% से भी अधिक वन है लक्षवदीप के पास तो यूनियन टेरिटरीज और स्टेट्स को मिला करके सबस्यादा वन आच्छादन है लक्षवदीप में और व प्रिदेश तो है लीडिंग प्रिड्यूसर यह बात सही है उसके बात महराष्ट की भी है यह बात सही है लेकिन अभी क्या डेटा चेंज हुआ यह हम लोग देखेंगे ठीक है प्रोडक्शन पर स्पेशल वीडियो आएगा आप उसको जरूर से जरूर देखिएगा चाहे पेड़ रूप वाले हो चाहे हमारे नॉर्मल मेंबर्स हूँ निम्ड में से किस राज में शीत कालीन वर्शा होती है आपको यहाँ पर विंटर रेनफॉल कहां पर रिसीव होती हुई देखने को मिलेगी तो इस क्वेशन का सही एंसर है इसका सही एंसर है ओडिशा ठीक है में 1756 में ठीक है option number D यहाँ पर सही है हमारे अंत्रिक्ष में कितने तारा मंडल है यह हमसे पूछा है कि वो constellation चेंज हो सकते है इसको हम स्किप कर सकते है question को अगला मारा question है कि the time taken by the Saturn Saturn को कितना समय लगता है यहाँ पर हमको बताना है Saturn को एक revolution में लगता है आपका 29.5 वर्ष का समय option number C अगला question है कि महराश्ट करनाटक जो है इसमें जो पश्चिमी घाटों का हिस्सा होता है वो क्या कहलाते है तो इसमें पश्चिमी घाट का हिस्सा कहलाता है सही आद्री ठीक option number B अगला है कि दामोदर घाटी निगम कि स्थापना कप की गए थी दामोदर वाली प्रोजेक्ट कब आये था यह था 1950 में 1950 में अगला question है कि evening star हम लोग किसको कहते हैं तो evening star हम लोग कहते हैं Venus को इसको morning star भी कहते हैं और इसको और क्या कहते हैं वताइए आप comment करके cycle of erosion इस किस वग्यानिक के द्वारा रची गई थी तो cycle of erosion थी आपकी जब से पहले correction कर लेते हैं कि दामोदर वाली प्रोजेक्ट जो है यह आया था आपका 1948 में ठीक 1950 में नहीं ठीक है यह एक गलत है यहाँ पर C सही है cycle of erosion यह किस की है यह डेविस की है थियोरी option number B अगला question है कि Eskimo जो है यह मूल निवासी आपके कहां के हैं तो Eskimo कहां के हैं Canada के option number A अगला question है कि आपका roof of the world यानि कि विश्व की छत किसको कहते हैं पामीर को कहते हैं पामीर नौट को अगला है कि किस मिट्टी को रेगूर के नाम से जानते हैं तो option number C यहाँ पर साहिए काली मिट्टी black soil पिग्मीज कहां के निवासी हैं अफ्रीका के बारत की सब्सक्राइब बड़ी उची चोटी गाउन सी तो Godwin Austin होगी अगर हम पियोके को इंट्लूट करें अगर ना करें तो कंचन जंगा होगी अगला हमारा question है फिर कि इसको गैसे के इन्विलप को कहते हैं अट्मास्फिर यानि की वायू मंडल यह तो इंसी आर्टी का था छोटा question revolution सन का करने में युरैनस को कितना समय लगता है युरैनस को लगता है 84 वर्ष का समय ठीक है पलामू जो है कि इस खनीच के लिए प्रशिद्ध है तो यह outdated fact है लेकिन आप ध्यान रख लेजिए यह बॉक्साइट के लिए है ठीक है JPSC वालों के concern हो सकता है यहार खंड की भा जनगर्णा के इसाब से birth rate कितनी है तो यह हम जो है इसको skip करेंगे क्योंकि हम लेटेस्ट वाला ध्यान रखेंगे at least 2016 तक का जवाहर लाल नहरू समुद्र बंदरगा कहां पर है यह आपका है मुंबई में option number B अगला हमारा question है कि बिहार की में cash crop कौन सी है तो बिहार की में cash crop आपको sugar cane है sugar cane अगला question है कि Asia का सबसे बड़ा जहरना जो है हुंड्रू यह कहां पर आपको मिलता है यह स्वर्ड रेखा नदी पर मिलता है आपको राची के पास option number A जहरखंड में आपको pigmies कहां पर देखने को मिलेंगे तो pigmies आपका A और B दोनों में देखने को तो पता नहीं क्या यह किस आप से option डाले गए थे लेकिन मेरे साब से A और B दोनों यहां पर सही है ठीक है Nigeria में भी Congo मिलते है अविश्व का सबसे बड़ा मुलायम लकडी का उत्पादक कौन सा है जो यह हम update करेंगे अभी updated चीज नहीं है आपकी आपका है which crop is best suited for dry land dry land में स किस तरह का mountains में आप देखेंगे कि सबसे ज़्यादा उंची चोटियां पाई जाती है सबसे ज़्यादा उंची चोटियां हमारे हिमाले में पाई यहां पर सभी है ठीक है अगला कोश्चन है कि भारत में कुल कितने राष्टी राजमार्ग है उनकी लेंथ कितने हैं यह अपडेट करेंगे ठीक है यह चीज वैसे अभी रिपोर्ट आई थी हमने टेलिग्राम पर बता दिया था आपको एक्जैक्टली नहीं आज आ रहा मु सकते थे व्ल्ड कप पर आपने देखा था कि वहां पर दिन मैच चल रहा होता था बाराब बजाम टीबी खोलते थे वहां पर दिन दिखता था अगला है कि भारत के कुल भागोलिक छेत्र में वन का छेत्र कितना है तो फॉरस्ट प्लस ट्री कबर मिला करके मैं बता रहा प्रशन पर यह यह यूपी पीसेस में भी आये था आगे भी पीसेस में भी आ सकता है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है जब तक इंडियन स्टेट ऑफ फॉरस्ट की अगली रिपोर्ट का पप्लिकेशन नहीं होता है तो बाकडा नैंगल डाम जो है यह कहां पर बनी है य कितने राज्यों और कंदसासित प्रदेशों से घिरा भूँआ है इस को शन कासा यह एंसर है 7 एंसर है अगला है कि लक्ष दीब में कितने दिवी पाते हैं तो मैंने लक्ष दीब में कितने दिवी पाते है यह उनकी अफिचल वेपसाइट से देखा है नो माई इंडिया की पर दिया हुआ है कि वहां पर कुछ habitat और कुछ अन्हाइबिटेंट आइलेंड है कुल विलाकर कि उनकी संख्या 36 या 36 आती है करीब 36 आती है 37 option में इसको टिक करेंगे अगला हमारा question है कि इन में से किस स्टेट में आपको highest population density देखने को मिलेगी इसका answer है बेंगाल option number B अगर यहां बर बिहार होता है तो हम उसको टिक कर से अगला है कि लाओ ऐसकों के उत्पादन में जो है सबसे question है कि जमशेदपूर कि इस नदी की किनारे है फिर भी चलिए याद कर सकते हैं इसको इतो fact है तो यह है आपका स्वाड रेखा की किनारे अगला है कि नमलिकित में से कौन से कथन सत्य है तो विवाजन से पहले बिहार जो है मेन प्रड्यूसर वह करता था कोल और माइका का हलंकि जो है बाद में अलग हो गया है बिहार ठीक है गुजरात की राध्धानी क्या है तो यह गांधी नगर है option option c अगला question है कि पूर्वी घाट और पश्चमी घाट का समापन बिंदू कौन सा है तो पूर्वी घाट और पश्चमी घाट का समापन बिंदू है नील गिरी यहां पर यह मिल जाते है ठीक है option B अब तो यह latest data कि इसा आप से जो भी fact दिये गए हैं हम इनको true या untrue नहीं कह सकते क्योंकि अभी obsolete हो गए हैं तो जार एक कसंसे पूछा यह भी मार लिए जरूरी नहीं है अब पूछा है कि approximately कितने million वर्ष पहले आपके great old fold mountain बने थे तो इसको 220 million यह माना है लेकिन मैंने यह देखा है जहां तक यह पूरा-पूरा सही नहीं मिला है मुझको आप मिड कॉंटिनेंटल बेल्ट में और सरकम पैसिफिक बेल्ट में ठीक है option बर यह पर सही है अगला एक विश्व का सबसे बड़ा स्वर्ड छेत्र किस छेत्र में स्थीता है जो दक्षिड अफ्रीका की निम्न परवस रंखलाओं में से एक है यानि कि world's greatest gold field area जो है यह आपक किस mountain range में मिलता है तो इस question का answer है with water strand ठीक है with water strand अगला question है हमारा की world's greatest potential water river basin यह कौन सा है तो world's greatest हम लेंगे तो हम लेंगे इसको kangoo columbia yangstay को ठीक है option number a हम विश्व की दो तिहाई संख्या की मंधुमक्खी रूप में कागरता पाते हैं तो यह थोड़ा सा beehive concentration देखें तो हमको कहां पर मिलेगा यह बताना है तो इस question का answer है south और east Asia में ठीक है एक बरफिर से पुराने सालों के paper में इंडिया की location पूछी गए थी location इंडिया की latitude 8 degree 4 minute n से लेकर के 37 degree 6 minute n latitude तक longitude 38 degree 07 east से लेकर के 97 degree 25 minute east आपके longitude तक ठीक है सतलज और सिंधू ठीक है इंदूस या सिंधू अब अगला मिलाना है उनको कौन कौन से forest आपको कहां कहां पर देखने को मिल जाएंगे तो मिलाएंगे उनको option number C के इसाब से यानि कि आपका शिलॉंग प्लैटियो सही आदरी में आपको tropical evergreen forest देखने को भी लेंगे आपको forest देखने को भी लेंगे temperate mangrove forest आपको देखने को भी लेंगे वेस्ट बंगाल के तरही डीजन में ठीक है अब अगला है यह fisheries related data है ठीक है GDP में fisheries का contribution पूछा है हम budget दो जार्मनिस का वीडियो बना चुके हैं सब को दूसी में include कर लिया गया है यह पुराना fact है इसको outdated मान के आगे बढ़ेंगे अगला question है हमारा copper gold iron coal का यहां पर sequence बनाना है तो copper आपका खेतरी रीजन में gold कोलार रीजन में और iron कुंड्रे मुख में और coal जहरिया में तो option number A हम पर match हो जाएगा बारत का कौन सा हमारा राज है जो किसी भी देश के साथ boundary नहीं बनाता है तो हरियाना नहीं बनाता है ठीक है वाकि बिहार बनाता है नेपाल के साथ पंजाब बनाता है पाकिस्तान के साथ राजस्तान बनाता है पाकिस्तान के साथ अगला है कि शक्ति स्थल किससे संबंदित है तो शक्ति स्थल related अगला है कि भारत की जन संख्या 100 करोड का आखड़ा कब पार की थी तो मई 2000 में रिपोट आई थी कि हम 100 करोड हो चुके हैं एक बिलियन, 2001 की जनगर्णा के हिसाब से लिंगानुपात पूँचा ही हम नहीं ध्यान रखेंगे 918 ध्यान रखेंगे यहाँ पर, ठीक है 2011 संसेस के हिसाब से अज काफी मिस्टेक हो रही है, 942 है सेक्ष रेशियो, 2011 के संसेस के हिसाब से ना की आपका 918 गलत बता दिया मैंने, 919 जो है यह चाइल्ड सेक्ष रेशियो था, 2011 संसेस के हिसाब से इंडिया का, ठीक है अगला हमारा कॉश्चन है कि भारत में कोर इंडस्ट्री कौन कौन सी है, तो इस कैने सरो जाएका ऑप्शन बर D, all of these, ठीक है अगला कॉश्चन यहां पर हाइवेस वगारा के बारे में इचाहिए, आरीज इस 6400 किलोमेटर लॉंग, 2000 किलोमेटर तो 2400 किलोमेटर वाइड रन्स डाउन दा मिडिल ओफ द नौर्थ और साउथ अट्लांटिक ओश्चन बेसिंस इंटू इंडन ओश्चन देट पासेस ब अधिक अर्बन पॉपलेशन वाला राजी बताना है हमको, हमने आपको बताया 2001 संसस से अब नहीं लेना देना है, 2011 संसस की बात करेंगे, 2011 संसस के हिसाप से इसका इंसर क्या होगा आप हमको कॉमेंट में लिख करके बता सकते हैं, और अपडेट कर सकते हैं खुद को, इसरा अधिरिया की कैप्टल है, डमस्कस, जॉर्डन की कैप्टल है, अम्मान, इजिप्ट की कैप्टल आप बताईएं, अब यह आउटडेटेड कोशन है, यहाँ पर यहाँ पर यूएस के मक्का उत्पादर से रिलेटेड है, बहुत पहले का, हम इसको नहीं याद रखेंगे, इसको भी यहाँ पर स्किप कर लेंगे, 2001 के सिंसेस के हिसाफ से कि साक्षर्ता दर, देश की साक्षर्ता दर से कम पाई गई थी, यह बताना है हमको, तो 2001 के सिंसेस के हिसाफ से तो इसका इन्सर, ओडिशा है, लेकिन आप 2011 के सिंसेस पर ज़्यादा फोकस करिए, ठीक है? अ option number आपका एक सब्यासी में option number A सही है यह करेक्ट है कि structurally मेगाले प्लैट्यू जो है यह extended पार्ट है डेकन प्लैट्यू का यह सही है value of कश्मीर जो है यह सिंग्लोरिनम की बनी है ठीक है सिंग्लोरिनम में बनी है और दा यह फोल डीप के फॉर्म में है ठीक है सही है यह आई रन स्टील प्लांट के बारे में जो डेटा है काफी पुराना है हम इसको skip कर रहे है अगले कोश्चन के बारे में आ जाते हैं इसमें green revolution के बारे में है इसमें आज भी कोश्चन आ सकता है तो हमको बताना है कि कौन सा कोश्चन यहां पर सही है तो इसमें हमारा answer सही हो जाएगा दो तीन यानि कि इसका एम है कि seed water fertilization technology को यूज किया जाए और जो लोग green revolution को नहीं effort कर सकते हैं उनके लिए ठीक है तीसरा यह कि है second green revolution के बारे में कि हम crops को मतलब जादा हुगाना चाहते हैं इनकी yield को बढ़ाना चाहते हैं और green revolution का use करके शुरूब में कौफी का maximum उत्पादन कौन करता है हमारे देश में तो यह करनाटक करता है option बर B यहां पर सही है अगला question यहां पर हमको मिलाना है हमको हिमालियन foot hill, flood zone, earthquake मतलब जहां जहां जो चीज़े देखने को मिलती है phenomena से और region से मिलाना है ठीक है इस question का सही answer हो जाएगा आपका A यानि कि A को मिलाएंगे 3 से ठीक है flood zone आपका कौन सा है आपका plane जो है उत्तर प्रदेश और बिहार के वहां पर floods आती है आपका अर्थ को एक वाला northern zone कौन सा है हिमालियन foot hill में जहां पर उत्तरा खंड वगएरा है आपका C कौन सा मिलेगा C मिलेगा 2 से ठीक है यह C है यह D है C मिलेगा आपका 2 से यानि कि droughts कहां पर देखने को बिलते है जहारखंड और ओडिशा में cyclones आपको कहां पर देखने को बिलते है जहारखंड और ओडिशा में ड्रॉट्स आपको कहां पर देखने को बिलते हैं मिड इस्टर्न इंडिया में, ठीक है, इनमें से किस इयर को हम लोग the year of great division बोलते हैं, इंडिया के population के टर्म में, तो year of great divide बोलते हैं, 1921 को, ठीक है, 1921 को, 2011 की जनगड़ना रिपोर्ट के नुसार की साक्षरता दर सबसे कम है, तो साक्षरता दर सबसे कम कहां है, बिहार में, तबी बिहार आप देखेंगे, 2019-2020 के estimated expenditure में सबसे जादा खर्चा बिहार ने किस पर किया है, education पर, करीब 35%, total expenditure का, education पर खर्चा 35% है जो भी है, अभी आप नहीं मेरे को, आप जो है मेरा budget का वीडियो देखेंगे, उसमें हमने बताया है, पूरा, 191 नंबर का question आपको बताना है, इसमें, maximum माईगा का production कौन करता है, यह हम update करेंगे, यह पहले का दिया हुआ है, जब भी हारो जार्खन देखी थे, अब यहां पर the hottest, the coldest, the wettest, the driest बताना है, ठीक है, desert बताना है, desert से मेशा question आते हैं, आपके exam में, यूँ भी पी से जरूर पूचता है, तो आपका इसको मिलाएंगे B से, यानि कि 4 को मिलाएंगे A से, आपके 3 को मिलाएंगे B से, coldest desert कौन सा है, आपका नटाक्टिका है, hottest सहारा है, wettest desert कौन सा है, गोलार्द में सबसे छोटा कौन सा होता होगा, जून होता होगा, ठीक है, 21 जून, world yoga day के दिन, great barrier reef आपके किस के पास है, औस्ट्रेलिया के पास है, अगला हमारा question है, दक्षिन कंगोतरी कहां पर है, तो या Arctic region, दक्षिन कंगोतरी कहां पर ये बूचा है, तो इसका answer हो जा तो आपकी South America की सबसे बड़ी नदी है आपकी Amazon, ठीक Amazon नदी, अगला question है, अमारा की, इसको भी हम update करेंगे, कि भारत के सकल घरेल उत्पादों में क्रेशी और संबदे छेत्रों की कि इतनी हिस्तेदारी है, ये budget वाला question है, ये साक्षरतादर वाला है, हम Decadal Road जो दियान र रखते हैं, उससे पहले की नहीं ध्यान रखना जरूरी है, अगला है कि छेतरफल की क्रम में भारत की तीन बड़े राजी कौन से हैं, ये भी नहीं ध्यान रखेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि एक राज जब कम हो गया है, जब मुँ कश्मीर दो यूटीस बढ़ गए है तो थोड़ा से यहां पर अब थोड़ा देखना पड़ेगा, कोईले का डैस प्रतीशत भारत को वाणी जी कूर्जा पुर्दान करता ही, अभी देखना पड़ेगा एक एनर्जी प्रोडक्शन में, अगला है डैस, डैस भारत के सड़क वयातायात का 40 प्रतीशत वहन करता यह भी हम देखेंगे लेटेश डेटाने, बारत को सबसे ज़्यादा वर्षा किस से मिलती है, बारत को सबसे ज़्यादा वर्षा मिलती है, साउथ वेस्ट मॉनसून से, यह बात ध्यान रख लीजेगा, यह चीज अभी भी नहीं चेंज होई है, बारत और उतरप्रदेश राजियों की एक समलित सिचाई परियोजना कौन सी है बिहार उत्तर प्रदेश की देश की समलित सिचाई परियोजना है गंडक ठीक है उससे Trimedi Canal निकाली गई है जो lights provide करती है विहार के रीजन्स को इसनदी से टकला मांकन आपको कहांँ पर देखने को बिलता है यह आपका चाइना और मंगोलिया के बीच है तो चीन आप्षिन में है तो अप्षिन इंडियन ओषिन को आपको देखने कुबलती है इंडियन ओषिन में हिंदमा सागर में हेलो दोस्तों आप सारे विवर्स का बहुत बहुत स्वागत एक बार फिर से इस परिटुकलर वीडियो में BPSC Prelims Exam 65th 15 October 2019 के लिए हम लोग लगाता है BPSC के previous year के questions देख रहे हैं, topic wise देख रहे हैं और आज most important topic पर हैं PR Special पर, PR Special से पहले बहुत सारे questions आते थे, अब भी कावी सारे अच्छी खासी संख्या में question आते हैं आपके BPSC exam में PR Special में history वाले facts चेंज नहीं होते हैं, हलांकि बहुत सारे facts चेंज हो जाया करते हैं जैसे census हो गया आपका और बहुत important आपके economic survey के जो facts होते हैं highways की length वगारे जो पूची जाती है, productions related जो data आता है, उसको यहां पर मैंने 2019 exam के हिसाप से update करके इसमें रख दिया है, ठीक है तो यहां पर काफी beneficial रहेगा आपको वीडियो, आप हमारा BPSC का paid group जोइन कर सकते हैं, अभी भी ठीक है या तो separately BPSC की test series बाई कर सकते हैं, इस given number पर आपको contact करना पड़ेगा 15 full length pattern based mock test आप हमसे buy कर सकते हैं, तो आईए चली है, questions पर आजाएंगे बिना time based करते हुए, पहला हमारा question है कि निमलिकित में से कौन सा जिला, बिहार का, नेपाल से सीमा साध्या नहीं करता है, आप जानते हैं कि बिहार जो हमारा state है, जहरकंट से भी भाजित होने के बाद, उतरफदेश से boundary share करता है, जहरकंट से boundary share करता है, और बेंगाल से boundary share करता है, और नेपाल से boundary share करता है, तो इसमें हम से पूछा है कि नेपाल से कौन सा district नहीं लगता है, तो नेपाल से पूर्णिया नहीं लगता है, option number D यहां पर सही है, option number D पूर्णिया नहीं touch होता है, आ अगला हमारा question है कि UNESCO World Heritage Site की list में बिहार state से कौन कौन सी चीजें शामिल हैं कौन सी नहीं तो इसका answer हम लगाएंगे option number E, E में कौन से लगाएंगे none of the above नहीं लगाएंगे more than one of the above क्योंकि 2 हैं ठीक है यहाँ पर आपका option number A भी शामिल है और B भी शामिल है ठीक है आप जानते हैं कि 38 कुल मिलाकर के हमारे world heritage site हो चुक है UNESCO की list में लेटेज जैपूर सिटी सामिल हुआ है तो यह ध्यान रखेगा बिहार की तरफ से दो हैं महाबोधी बिहार भी है नलंदा से और मतलब महाबोधी बिहार भी है और बुद्धिस मुनास्ट्री भी है नलंदा से दोनों हैं आपको यह बढ़ सुपर थर्मल पावर स्टेशन कहां पर देखने को बिलेगा तो कि यह VPSC का पेपर है तो आफकोस इसका एंसर हो जाएगा बिहार ऑप्शन नमबर A यहां पर सही है अगला कोशन है कि बिहार प्रोविंशियल किसान सभा का गठन कब हुआ था बहुत सार यहां पर आपको देखने को बिलेंगे जिनको आपको दिहान में रखना पड़ता है अप्शन नमबर A यहां पर सही है 1929 यहां पर एंसर सही होगा ठीक है आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला कोशन है कि by which act बिहार became a separate province ठीक है किस अधिनियम के तहत बिहार एक अलग प्रां प्रोविंस और फाइनली ओडिशा और बिहार अलग अलग कब हुए थे 1936 में ठीक है तो यह आपको पता होना चाहिए अगर यह पता होता तो आप कर लेते इसको आप्शन नमबर A यहां पर सही है 1935 के Government of India Act से अगला कोशन है कि अने राजियों की तुलना में बिहार में भ ठीक है करेंट प्राइस पर कौन सा राज सबसे लोवेस्ट पोजीशन पर है तो इसका एंसर हो जाएगा आपका बिहार हमने एकनोमिक सर्वे में आपको बताया था यह चीज ध्यान रखनी पड़ेगी आपको अगर यह पूछ ले कि किसका सबसे जादा है तो गोवा इसका एंसर होगा ठीक है तो नवीनतम आये प्रतिवेक्ति वर्तमान की इमतों पर है कितनी यह भी हमने एकनोमिक सर्वे के वीडियो में आपको बता दिया था आप चाहें तो हमको कमेंट सेक्शन में लिख करके बता सकते हैं अगला है कि बिहार में प्रती लाग जनसंक्या पर स सबसे कम रोड है उतर प्रदेश के पास और दूसरा स्थान है बिहार का तो यह दिहान रख सकते हैं यह आज भी आ सकता है और यह मैंने लेटेस्ट डेटा के हिसाप से बताया आपको ठीक है लेटेस्ट फैक्ट के हिसाप से निमलकित में से कौन सी नदी फतुहा के पास ग तो हम नौर्थ बिहार की जलवाईव दिखाएंगे CWG के हिसाप से ठीक है यानि कि विंटर ड्राई आपके समर मौनसून यह सब जो करेक्टरिस्टिक हैं वो CWG से दिखाए जा सकते हैं option number A यह पर सही है अगला है मुझफरपूर धरभंगा चंपारण जिलों में कौन सि नंवीन जलोड देखने को विलेगा, आगे मारा क्ουषुन है कि बिहार का सर्वाधिक जूट उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो आज के fact के हिसाब से भी इस question का answer हो जाएगा आपका पूर्डिया वैसे बिहार जो है leading producer नहीं है जूट में सबसे ज्यादा जूट जो है भारत में कौन सराज produce करता है तो उसका answer है वेस्ट बंगाल त्रिवेडी के नाल के बारे में बहुत बार question आता है हमारा question है कि जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर स्वामी जी का ये मोक्ष स्थल कहाँ पर है जहाँ पर उन्होंने salvation अचीव किया था तो पावापूरी में option number C कैमूर का पठार जो है किसके लिए प्रसिद्ध है ठीक है जो चीज यहाँ पर outdated है उसको नहीं consider कर रहे है स्वामी सहजानन्द सरस्वती ने एक पत्रिका निकाली थी ठीक है इसका क्या नाम था इसका नाम था हूंकार option number B यहाँ पर सही है ये पिछली बार भी आये था अपकी बार भी आ सकता है सैजणन सरस्वती से question वहाबी अंदोलन से question ठीक है, राजेंद प्रसाद जी से question आने की बहुत संभावना होती है 1913 में पत्ना में अनुशीलें समीती की एक साखा किसने खोली थी तो खोली थी सचींदर नात सान्याल ने सचींदर नात सान्याल ने भी थी ठीक है कानपुर नगर में 1922-1923 में मुंगेर में किसान सभा का आयोजन किस ने किया था इस question का answer यहाँ पर E हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर जिन दो option given है यहाँ पर दो लोग होंगे मुंमेद जुबेर भी होंगे यहाँ पर आपके और श्रीकरशन सिंग भी होंगे ठीक है मुंमेद जुबेर श्रीकरशन सिंग बिहार सोशलिस्ट पार्टी से बहुत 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 बार question आता है इसके secretary कौन थे तो इसका answer हो जाएगा आपका जय प्रकास नरायन जेपी जिनको बोलते थे ठीक है जेपी से बहुत सारे question आते है option number B यहाँ पर सही है बिहार सोशलिस्ट पार्टी का जन्म हुआ था 1934 में और जेपी secretary बने थे बिहार में भारती सम्विधान सभा के अध्यक्ष कौन थे तो आपका answer यहाँ पर हो जाएगा आपका option number E यहाँ पर सही होगा option number E इसले सही होगा राजेदर प्रसाद जी तो है ही इनका जन्म सिवान में हुआ था और सब्विधान सभा में of course सामिल थे A and सिना भी सामिल थे ठीक है option number A इनका भी सही है बिहार का पहला बारती मंतराले बने स्रसायती इसमें किसके नेतरत में आया था पहली ministry आया थी महुम्मद यूनूस के नेतरत में option number B यहाँ पर सही है यही fact आते हैं हिसी इसाप से ठीक है मान लीजे आप बिहार के history पटने म मतलब नहीं इतना समय दे पा रहे हैं तो इसी को revise कर सकते हैं अगला है हमारा कि राजेंद प्रसाद जी के विचार से पाकिस्तान का जनक कौन था अब यहाँ पर सब लोग तो जिन्ना को कहते हैं लेकिन राजेंद प्रसाद जी के अनुसार थे Lord Minto option number C यहाँ पर सही है पटना लॉन का नाम बदल करके गांधी मैदान कब रख दिया गया था गांधी मैदान की मैंने पूरी हिस्ट्री पढ़ी है साफ साफ तो कहीं ने लिखा हुआ है लेकिन most accepted यह ही है कि चंपारण जत्याकरय के दौरान यह नाम पढ़ा था ठीक है अब इन में से कौन सा कना सिस्टम जो है यह इरिगेट करता है बिहार के अरियास को तो इसको स्ट का एंसर भी हो जाए को option बर B यानि कि त्रिवेडी नहर भारत वैगन एंड इंजिनरिंग कंपनी लिम्टेड निम्लिकित में से किस थान पर स्थित था अब इसको जो है बंद कर दिया गया है मुदी को करेक्ट मानेंगे option number D यहां पर सही है option number D कुछ भी डिस्क्रिपेंसी रही हो एंसर की मैं तो मानूगा कि यही सही है कि मुझफफर और मुकामा के अलावा और कोई नाम नहीं गिवन था P.I.B. के official page में मलब जब यह news आई थी निमलिकित में से कौन सा आपका राजमार्ग छप्रा और गोपाल गंजी को जोड़ता है इस question का सही answer है option number C यानि कि NH 85 अगला question है कि 2001-2011 के दावरान निमलिकित में से किस जिले के जनसंख्या में सरवाधिक वृद्धी वी थी यानि कि आपकी जो है ये decadal growth किस में देखी गई थी इस question का सही answer हो जाएगा option number C मधेपूरा में देखी गई थी ठीक है मधेपूरा अगला question है हमारा कि बिहार में रेशम कपड़ा उत्पादन के इंदर निमलिकित में से कौन सा है तो भागल पूरी सिल्क के बारे में अपने सुना होगा option number C यहां पर सही है यह question आज के लिए relevant है हमारे 65th BPSC में भी आ सकता है अब हमको बताना है यहां पर कि किस sector में सबसे ज्यादा growth देखी गई है 2005-06 से लेकर के 2014-15 यह हमको बताना है तो यह अब देखो previous question है अब जब यह आएगा तो इस तरीके से नहीं आएगा अब आएगा तो 2007 से लेकर के पूछेंगे 2007-08 से लेकर के 2016-17 तक पूछेंगे तब वो answer बदल जाएगा ठीक है बदला वो answer क्या होगा मैं बताऊंगा आपको अभी के लिए इसका answer है option number C यानि कि आपका पंजीकरत विनिर्माण और अगर 2007 से 16 आप पूछ ले तो तो इसका answer हो जाएगा आपका services ठीक है services बिहार का सबसे poor district कौन सा है per capita income के criteria पर यह हमको बताना है तो यह है तो प्रिवीजर के question लेकिन आज भी relevant है और इसका answer जो तब था वो अभी भी है शिवहर यहां पर per capita income के मामले में सबसे करीब है मैं अब कहूंगा कि बिहार special जब पढ़ने जा रहे हैं अगर नहीं समय त तो at least economic survey का वीडियो ठीक है दो पाट है उसके बिहार budget का वीडियो जरूर complete कर लीजेगा total national highway कितने है total length कितनी है national highway के बिहार में यह हमसे कई बार पूछा है यह data बदलता रहता है लेकित मैं आपके लिए अपडेट कर खिलाया हूं September 2018 तक अपडेट किया है economic survey 2018 2019 में बिहार के official document में तो national highways की length है 497 km ठीक है option number D यहां पर सही है यह थोड़ा सा उपर नीचे हो गया option 497 ध्यान रखिएगा एक और directly question हमारा economic survey से economic survey से question है है तो previous इरिका लेकिन हम इस economic survey के इसाफ़ से answer करेंगे इसको per capita energy consumption कितना है बिहार state में पर capita energy consumption यह आपका हो चुका है अब 5149 मेगा वाट ठीक है highest demand यह गई थी 5149 मेगा वाट हम सारे option को यहां पर correct मानेंगे और यह चीज याद कर लेंगे अब ठीक है अगला question है कि GB का scheme चलती है यह किसके लिए है बेसिकली जी विका बेसिकली social है ठीक है मतलब social causes के लिए है ठीक है social inclusion के लिए financial inclusion के लिए नहीं employment generation के लिए भी नहीं उसके अंतर के self-help groups create की जा रहे हैं और ODF बिहार को करने में भी important role निभाया जी विका ने ठीक है ध्यान रखिएगा इन में से क्रांधिकारियों के नेता कौन थे 1857 के विद्रोह में यह question कई बार आपको घुमा फिरा के कुमर सिंग जी के बारे में पूछेगा बाबू कुमर सिंग इसका answer है option number B यहाँ पर सही है इनकी रियासत का नाम व कर्शित किया यह question पिछली बार भी आया था उससे पिछली भी आर भी आया था और यह लगभख हर साल भी पीस से पूछता है एक ही तरह से इसका answer है राजकुमार शुकला option number B बिहार के current affair में भी हमने आपको इसके बारिम बताया था राजकुमार शुकला अस्वयोग आंद question है कि असयोग आंदोलन के दवरान अपने आकरशक विवहार को छोड़ने वाले यानि कि अपने लुक्रेटिव प्रैक्टिस को छोड़ने वाले आपके यहां पर याचिका करता कौन थे तो यह थे राजेंद प्रसाद option number B यहां पर सही है राजेंद प्रसाद बिहार से ल विधान सभा में कितने मेंबर होते हैं अगर पूछ ले तो विधान सभा में है 243 इस समय राज सभा में 31 हैं एक वेकंट सीट है बिहार की तरफ से ठीक है लेटेस्ट अपडेट के हिसाप से बिहार का नूठा तेवार क्या है छट पूजा है ठीक है छट पूजा option number D एक औ में का पूजाना में किस सीख गुरू का जन्मूवा था ठीक है चरेंट अफैर्ममें में बताया था कि 2018 में इनकी 350th जो है एंवंवरिस्ट्री बनाए गई थी इनका नाम है आपका गोविं सिंग गुरू गोविं सिंग पत्ना साहिब में इनका जन्मूवा था अब डालव अपने इसाफ से बनाया है बिहार में कितने मीटर का बंचेतर है जब यह पूछा गया था तो उस वाली रिपोर्ट के इसाफ से बताना था लेकिन अब हम लेटेस्ट रिपोर्ट का डेटा बताएंगे बिहार के टोटल जोगरिफिकल एरिया का 7.8% जो है बनाता है ठीक है 7.8% यह दोनों ही पूछे जा सकते हैं चाहे तो एक ही में चाहे तो अलग-अलग अगर केवल किलोमेटर स्क्वाइर में बिहार में फॉरेस्ट एरिया पूछेगा ध्यान रखिए का इसमें फॉरेस्ट प्लस ट्री कवर बता रहे हैं तो बहत्तर सुन इन्यानवे किलोमेटर है और यह 7.8% जो है जोगरिफिकल एरिया का यह कवर करता है बिहार के सबसे प बिहार में बिसिकली 3-4 जील है जिनका नाम आपको ध्यान में रखना है वह की बीडियम मिल जाएगा और वैसे तो जब उमने वीडियो बनाए था वाटर बोडी इन बिहार का तो बता दिये था आपको जै प्रकास नारायन तो किस नाम जना जाता था तो लोक नायक लोक न अगला हमारा क्वेशन है कि छोटा नाकपूर आदिवासी विद्रोह कब हुआ था यह हुआ था अठारा सो बीस में अठारा सो बीस अप्शन नंबर बी अगला है निमलिकित में से क्या गांधी जी के चंपारण सत्याग्रह से संबंदित है तो गांधी जी के चंपारण सत तेक रहकिया था वैसे तो बहुत तरह के करते क्रीब 21 तरीके थे लेकिन 3 गथिया जरूर दियान रखा करिए चंपारण से रिलेटेड है तीन कथिया उल्गुलन आंदोलन से संबंदित कौन था उल्गुलन आंदोलन संबंदित थे आपके बिरसा मुंड़ा option number D ठीक है उल्गुलन को हिंदी में क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं great tumult अगला question है कि मुंगेर के बरही ताल आंदोलन का उद्देश क्या था तो demand of return there बकस्त land ठीक है उनकी बकस्त जमीन को वापस करने की मांग उन्हों ने रखी थी option number A यहाँ पर सही है अगला है बिहार बंगाल से कब अलग हुआ था इस question का सही answer है option number B 1912 यहाँ पर सही मानेंगे वैसे तो actually मैं अर। ओडिशा से बिहार कबा लग हुआ था 1936 में ठीक है कि बिहार अपना जो दिवस है कब मनाता है बिहार दिवस कब बनाया जाता है यह को comment section में लिख करके बताइए और O कि शा दिवस जाता है यह भी हमको comment section में निख रक बता इनमे से के जिले में बरही कांग्रेस ने 1930-1931 में ब्रिटिश प्रसासन को पूरी तरह से तोड़ दिया था तो इसका एंसर है गया ये इवेंट हुआ था गया में अगला कोशन है कि कौन सराज ये खनीज उत्पादन में धनी है तो ये अभी हम नहीं बता सकते ठीक है अगरि तो मोस्ट रसप्टेट जो है ये सिंद्री है ठीक ऑप्शन बर भी यहां पर सही है सिंद्री में हुआ था पहला औरवरक संयत्र की स्थापना अब देखिए आउट्डेटेट कोश्चन है जब ज्यारखंड और आपका बिहार एक ही हुआ करते थे कि इंडेस्ट्रियल क्ल बिहार में 1 शेत्र कितना है तो बिहार में 1 शेत्र आप हैक्टेज में पूचा है हमको किलमेटर में या मीटर में नहीं पूचा तो हैक्टेज में आपका पड़ता है 6,64,64,00, यह िनॉमिक सर्वे 2018-2019 के latest edition पर अधारी था ठीक है इसको कोई भी गलत नहीं कह सकता option number D यहाँ पर सही है बिहार में इस पात सहीतर कहाँ पर है आप देखेंगे outdated question है बिहार अब अलग हो चुका जहारखंट से जब कभी रहा होगा तब इसका answer D बाना गया था बिहार के प्रसिद सूफी सर्फुद्दीन मनेरी सूफी सिलसिला किस सिलसिला समंदित थे ठीक है इनको सूफी सर्फुद्दीन मनेरी कहते है ठीक है यह समंदित थे फिर्दौसी से फिर्दौसी सिलसिले से और फिर्दौसी टाइटल भी नहीं लिया था इनके गुरु भी फिर्दोसी थे मद्यकालीन शहर बिहार शरीफ किसलिए प्रसित था मद्यकालीन भारत में बिहार शरीफ जो था ये एक आपका education center हुआ करता था और एक religious center हुआ करता था option number D यहाँ पर सही administration का कोई खास इसमें नहीं था मामला अगला है कि किस छेतर ने यूरोपी लोगों को नाइट्रा शोरा या अच्छी quality की जो है आफीम आपूर्ती की तो इसका answer obviously option number A होगा कई बार आ चुका है ध्यान लग लिजिएगा ठीक है बराबर की गुफाएं किसके निवास स्थान के रूप में आपके प्रयोग होती है तो बराबर की गुफाएं जो है अच्छेंट में आपके पढ़ा है अशोक ने इसको दान कर दिया था किसको दान किया था आजीवक धर्म के लोगों को बराबर की गुफाओं को option number A हाँ पर सही है आजीवक धर्म के संस्थापक अगर पूछ ले तो इसका answer आप ध्यान रख लेजिए इसका answer हो जाएगा मखली गोसाल अगला question है कि चीनी यांतरी इत्सिंग ने बिहार किया तरह कपकी ये बहुत disputed question रहा था काफी लोगों ने इसको सी माना था लेकिन मैंने जो बहुत सारी सर्च की थी इस पर कई बार Google पर इधर उधर वेबसाइट पर तो 673 उसके भारत आने की डेट है ये कहीं नहीं लिखा है कि वो बिहार गया था 673 इस वी में हालंकि ये लिखा है कि 673 में उसने नालंदा पर जो है यातरा की नालंदा आकर के राजगीर में और एजुकेशन ली तो ये डिस्प्यूटेड है नन ओफ दीस इसको माना गया था योग के द्वारा तो option number D हम भी मानेंगे अगर बिहार में जाने की डेट पूछे है अगर 676 होता तो इसको consider कर सकते थे अगला है कि कितने MP जो है लोकसभा से आते हैं तो लोकसभा से 40 MP आते हैं 32 राजसभा से आते हैं 243 विधान सभा से आते हैं बिहार में इस समय आज की डेट तक 32 में से एक seat राजसभा की vacant है छोटा नागपूर प्लैटिव जोग्राफिकली एक क्या है क्या एक scarpland है क्या एक ट्रफ है क्या एक pidmont है या एक penny plane है तो इसका एंसर है option number D ये एक penny plane है बिहार की पहली चीनी मिल की स्थापना की स्थान पर की गई थी तो बहुत सारी sources मैंने यहाँ पर देखे और यहाँ पर बेतिया को सही माना गया है पहले चीनी मिल खुली थी बेतिया में ठीक है और इस समय कितनी चीनी मिल है बिहार में latest data के इसाप से 11 है जिसमें से दो आपकी public sector की है कच्चे तांबे के उत्पादन में बिहार की rank क्या देखिए अब यह हम update करेंगे ठीक है बिहार की website पर दिया हुआ है विकीपीडिया में दिया हुआ है सही सही 94-136 km धियान रख लिजे ठीक है option number C अभी यहां पर एक question हम से अगर पूछे कि विहार जो है area wise किस थान पर आता है total states में तो अभी थोड़ा साथ कहना मुश्किल होगा क्योंकि जो आपका जम्मू कश्मीर वाला मसला हुआ था जम्मू कश्मीर को हटा दिया गया राज के दरजे से और दो union territory अब जुड़ गई है तो यहां पर अब देखना पड़ेगा बिहार जो है किस number पर आएगा फिस्कल फीचर देख लीजिए यहां पर बिहार के बिहार की website से copy paste है यह latitude, longitude नहीं तो जरूरी है लेकिन rural area और urban area यह ध्यान रख लीजिए total area यह है sea level से height अबोग इतनी है 63 feet बिहार में गंगा निमलिक इत्मे से किस नदी से जुड़ती है तो गंगा जो है आप जानते हैं कि बिहार को आधे हिस्से माट देती है आपके नर्दन बिहार में सदर्न बिहार में बीच से बिल्कुल काटती हुई जाती है काफी सारी नदियां जो है इसमें मिलती जाती है उपर से नीचे से यह हमने river system में देखा हुआ है तो सारी की सारी नदियां मिल जाती है गंड़क भी मिलती है सोन भी मिलती है घागरा भी मिलती है पुनपुन भी मिलती है आप्शन नमबर A यहां पर सही है हमें पूरे world का सरवोत्तम अभरक कहां से मिलता है सर्वोत्तम माई का हमको प्राप्त होता है हजारी बाक से option number 2 हजारी बाक से हमको सर्वोत्तम माई का मिलता है बिहार की सिचाइच हमता कितनी है ये बहुत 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 बहुतरीन question है ये economic survey से था जब ये 1996 का question है आप देखोगे इतना old है मैंने इसको अप्डेट कर दिया 2019 के लाइक तो अब हमारी जो है irrigation potential कितनी है economic survey के साब से 117.54 लाख हेक्टेर ठीक है 117.54 लाख हेक्टेर हमारा irrigation potential है हमारा कमतलब बिहार लोगों का अब एक और ऐसा question crop से पूछा गया है cropping intensity कितनी है intensity of crop बिहार के कितनी है percentage में अपसे पूछा है percentage में अब है 1500% कि latest data है ठीक है economic survey 2018-2019 के इसाब से फसल घनत्व है 1500% बिहार की क्रशी का सुरूप क्या है तो बिहार की क्रशी जो है ये subsistence agriculture में आती है ठीक है option number A अब उनसे पूछा है कि 1857 में जो आपका संगर्श हुआ था वहाँ पर events जो है chronologically कैसे हुए था इसका एंसर हो जाएगा option number B रोहिनी, पटना, मुझफरपूर और जगदीशपूर ये यहाँ पर सही क्रम बनेगा सबसे पहले कहाँ पर रोहिनी में फिर पटना में, फिर मुझफरपूर में, फिर जगदीशपूर में अब उस जन्जाती का नाम बताना है जिसने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रो किया था क्योंकि वो उनके human sacrifice tradition पर जो है interference कर रहे थे तो ये हैं khond खोंड लोगों का का tradition था वहाँ पर human sacrifice का और infanticide का उस पर अंग्रेजों ने कुछ लगाम लगानी चाही तो ये विद्रो हुआ 1846, 1848 ध्यान रख सकते हैं विद्रो का नेता कोई नोन नहीं है विर्सा मुंडा के गुरू कौन थे ये पूछा गया है तो इसका एंसर है B, आनंद पांडे अगला है कि 1855, 1856 में संथालों ने किस छेत्र में अपनी सरकार की घोष्णा की संथालों ने विद्रो किया था और भागलपूर राजमहल पर अपना कबजा घोषित कर दिया था ठीक, एंग्रेज ओफिसर्स को मार दिया था मैडर कर दिया था उनका 1930 में पटना जो है सेंटर किसका था तो वहाबी अंदोलन यहाँ पर एंसर सही होगा अगला है कि इनडिगो पीजेंट रिवॉल्टेड इन 1866 से लेकर 1866 तक यह कहाँ पर हुआ था यह आपका विद्रो हुआ था चंपारण में और मुझफरपूर में बिहार में प्रोविंशिल कमीटी किस रेगुलेटिंग एक्ट के तहट बनाई गई थी हमको बताना है तो इस कोश्चन का साही अंसर हो जाएक ऑप्शन बर B यानि कि 1773 एक्ट के तहट विनियमन अधिनियम 1773 के तहट बिहार में एक प्रांती समीती गठन हुआ था बिहार सोश्लिस्ट कॉंग्रेस पार्टी गठन का भुवा था तो इसका एंसर है ऑप्शन बर C 1934 सेक्रेटरी जेपी ठीक है बिहार के सांसर्द ये ये आउटडेटेट कोश्चन है बिहार में प्रस्तावित महिला आयो कि अध्यक्षता कौन करेगा ये भी आपका आउटडेटेट कोश्चन है ये तब के करेंट अफेर का कोश्चन है अब मारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है अब देखो बिहार में ग्रामीड शाहरी जनसंख्या का अनुपात कितना है मैं लेटेस्ट के हिसाब से बता रहा हूँ ठीक है मन लेटेस्ट का मतलब कहां पर है 2011 सेंसेस के हिसाब से तो ये है लगभग इतना वैसे तो 11.3 परसेंट है आपका अर्बनाइजेशन बिहार मे अगला कोश्चन है हमारा कि 1995 के अंत तक बिहार में जिलों की संख्या कितनी थी अभी 1995 BPSC का कोश्चन है तो हम इसको एंसर नहीं करेंगे आज की डेट में कितने जिले हैं तो 38 हैं ये ध्यान रखिएगा पटना एक प्रांती राजधानी की रूप में कब बनाए गए थी एक प्रोवेंशिल कैप्टल किसके टाइम बनाए गए थी शेर सा सूरी के टाइम पर शेर सा सूरी option number A 17 सताबदी में बिहार का स्वेंड खनन कहां पर स्थित था तो स्वेंड खनन कहां से वो था 17 सेंचुरी में पटना से option number B 2011 के population density की reports के नुसार यानि कि census 2011 के population density की criteria में बिहार किस नमबर पर आता है भारत में पहले स्थान पर ठीक है सबसे ज्यादा population density है बिहार की अभी कितनी है उस पर भीमसी की हुआ आगे बिहार सबसे पहले है यहां पर फिर आपकी population density में आएगा वेस्ट बंगाल फिर आएगा आएगा आपका फिर केरल की है फिर उत्तर प्रदेश की है और फिर हरियाना की है यह क्रम याद रखिएगा यहां पर states की बात कर रहे है यूटी इसको इंक्लूट नहीं किया यहां पर बिहार का सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है तो इसका answer है option बड़ D शेखपुरा बिहार का सबसे जनसंख्या वाला जिला कौन सा है अगर पूछ लेते तो इसका answer हो जाता पत्तना अगला कौश्चन है कि बिहार का तराई प्रदेश विश्त्रित है कहां पर तो यह तराई प्रदेश जो है बिहार का यह पैरलल है इंडियो नेपाल बाउंटरी के भारत नेपाल सीमा के समना अंतर फैला हुआ है चोटानागपूर के जंगल में, sorry, the forest of चोटानागपूर, चोटानागपूर का forest आपको कैसा देखने को भी लेगा आपको डेसी डिवेस भी देखने को भी लेगा और समाना भी तो option number C यहाँ पर सही है option number C बिहार मिला हो आयसक आपका कहां से निकाला जाता है यह फिर से outdated question है जब जारखंड और बिहार एकी थे अब हमारे लिए relevant नहीं है छोटा नागपूर के फटार की मुख्य फसल कौन सी है छोटा नागपूर आप relevant है किसके लिए JPSC वालों के लिए जो most important facts है वहाँ आएंगे यहाँ पर नहीं है इसको skip कर रहे हैं बिहार में आपकी जूट उद्योग बेल्ट कहां पर है यह अभी भी आ सकता है option number A यह आँ पर सही है आपका यह उत्तर पस्चिम बिहार के मैदान में भी है और northeast plane में है बिहार में ठीक है कुल खनिज उत्पादन का कितना प्रतीशत बिहार द्वारा उत्पादित किया जाता है यह डेटा अभी आपको नहीं बता सकते है डेटा अभी आपको बताएंगे जब agriculture mineral production का एक साथ वीडियो आएगा तब तक तक के लिए आप इसको skip कर सकते है यह आ सकता है हमारा यह आया हुआ है यह फिर से आ सकता है बिहार economic survey 2018-2019 से मैंने इसको update कर दिया है फैक्ट वाट परसेंटेज ओफ टोटल कल्टिवेबल लैंड आप बिहार इस इरिगेटेड यानि कि बिहार की कुल जो जोती हुई भूमी है उसको सीचा जाता है कितने परसेंट तो टोटल जोती हुई भूमी को 57% सीचा जाता है ठीक है option number C यहां पर सही है around 57% बिहार को industrial finance कौन दे रहा है उन्हें 95 का current affair का question है अब outdated है obsolete हो चुका है आगे बढ़ते हैं जैप्रकास नारायन के संदर्ब में हम उनको national leader किस event से जानते हैं यह हमको बताना है तो उन्होंने किस में participate किया था quit India movement में ठीक है option number B यहां पर सही है आगे बढ़ते हैं लोग अगला question है कि 5857 के विद्रोव से बिहार के कौन से हिस्से प्रभावित नहीं होए था यह हमको बताना है दानापूर प्रभावित हुआ था पटना हुआ था of course आरा मुदफर प्रभावित हुआ था लेकिन option number 5 यहां पर सही है मुंगेर नहीं प्रभावित हुआ था अगला question है कि गवरक्षिनी सभा कब establish की गेती बिहार में गवहत्या रोकने के लिए इस question का सही answer है exact answer है option number B 1882 यहां पर सही है मैंने काफी इसको देख लिया है समझ लिया है बुक से और यही most accepted है और कोई भी इसको 1893 मार्क नहीं करेगा ओडिशा बिहार से अलग कब हुआ था तो 1936 में ठीक है 1936 में और इसी के मतलब इसी वर्ष के उपलक्ष में ओडिशा दिवस बनाए जाता है चोटा नाकपूर किराइदारी अधिनियम पारित किया गया था कब तो चोटा नाकपूर टीनेसी एक्ट यह लागू हुआ था 1908 में ठीक है option number 8 में sorry option number A में 1908 में आये था और यह जो मुंड़ा विद्रो हुआ था उसके कारण यह हम कह सकते हैं कि यह act लागू किया गया धंग्रेजों के द्वारा बिहार में production wise second crop कौन सी होगी यह बताना है हमको rice के बाद second कौन सी होगी क्योंकि rice तो सबसे ज़्यादा हुगाता है बहुत पुराना question है लेकिन आज भी relevant है और आज के लिए भी सही है क्योंकि चाहिए हम land कप पर hectare उत्पादन देख लें चाहिए total उत्पादन देख लें सबसे ज़्यादा उत्पादन बिहार का किस area में है राइस करता है सबसे ज़्यादा उत्पादित बिहार फिर उत्पादन करता है बिहार wheat का फिर करता है मेंस का यह क्रम याद रख लिजे ठीक है तो अब हमसे राइस के बाद पूंचा है तो इसका एंसर हो जाएका wheat option number A है अब आजादी के बाद बिहार का सिंचित छेत्र कितना बढ़ा है यह outdated question है तब के economic survey आता ही नहीं था इकनोमिक survey वहाँ पर 2005-2006 से आना शुरू हुआ है ठीक है तो outdated question है यह हम इसको skip कर सकते हैं यह भी outdated question है छोटा नाखपूर में primary level पर इकनोमिक ऐसी है मैंने बताया था आपको कि छोटा नाखपूर अब आपका ज्यादतर हिस्सा जहारखंट के पास है तो जहारखंट वाले जहारखंट PCS वाले इससे concern रहेंगे Bihar में सुमेश्वर की spaghetti कैसी है क्या ये पारसनाथ hills से पुरानी है क्या ये राजमहल hills से पुरानी है क्या ये older है खड़कपूर hills से या सभी से नही है आपको बता दें इसका answer हो जायगे QUE option number D, यह सभी से नहीं है, option number D, अगला हमारा question है कि बिहार में दामूदर नदी जो है, यह कहां से निकल, यह क्या है basically, यह flow होती है, कैसे, छोटा नागपुर से निकलती है, फॉल्ट ट्रफ से यह flow होती है, option number B, बिहार के कुल भागोलिक छेतर के 1 प्रतीशत कितना है, 1 प्रतीशत कितना है, यह है आपका 7.8%, ठीक है, 7.8% अगर स्क्वाइर किलो मीटर में पूछे तो 7299, यह भी आपका outdated हो गया, यहां पर machine plant पूछा है, और जहारखंड के विशह में है, तो देखी, जहारखंड के सारे related जो option दिये हुए है, तो यह हम नहीं mark करेंगे, मुरिक इसके लिए प्रसिद्ध है, यह भी आपका जहारखंड का question है, ठीक है, जहारखंड में चला गया है अब यह हिस्सा, तो यह हमारे लिए outdated हो गया है, मैथोन, यह मैथान आपका है, यह भी relevant नहीं है आपके लिए, आ भारत में बिहार सबसे किसका अग्रेडी उतपादा कहिए, आपको August 10 पर जो agricultural mineral का data मिलने वाला है, agriculture, mineral, production, export, import, इन सब का data मिलेगा आप सबडेट करिएगा, नालंदा क्यों प्रिशिद्ध है, हम पहले भी history question में देख चुके हैं, कि buddhist, religious, philosophy के लिए प्रिशिद्ध है, इ Uncivilized Attack of League Leader, ये किस ने कहा था, उनने 46 में, ये कहा था कथन, सर्दार पटेलने, सर्दार वल्लब भाई पटेलने, 1857 बिहार में, इस संगर्ष का नेतरत्व किस ने किया था, ये कई बार आ चुका है question, इसका answer आप ध्यान कर लिए, बाबु कुमर सिंग यहां पर होगा, ठी जो भी थे, मतलब कुमर सिंग, इनका नाम ध्यान रख लिएगा, ठीक है, आगे मारा question है, कि in which present movement, महत्मा गांदी had participated first time, ये बहुत बार question आता है, C, A, K, E, आपको ध्यान में रखना पड़ता है, C से चंपारन है, फिर आहमदाबाद मिल है, और फिर आपका के खेड़ा है तो सबसे पहला यहाँ पर होगा चंपारन, फिर आहमदाबाद मिल सत्याग रहे होगा, फिर खेड़ा सत्याग रहे होगा, option number B यहाँ पर सही है, इस movement में किसान अंदोलन में महत्मा गांधी का नितरत, मतलब महत्मा गांधी के साथ कौन थे बताना है, तो of course इस cancer हो JP नहीं associated है, चंपारन में उनका कोई रॉल नहीं है, बेगु सुराय में चौकीदार कर के खिलाफ आंधोलन फी, किसकी प्रेण़ा से मिला था, तो non-corporation movement के दरान, सयोग आंधोलन के दरान बेगु सुराय में चौकीदारी कर के खिलाफ आंधोलन हुए थे, उक बताना है क कि हिंदू मुस्लिम दंगा हुआ था काव प्रोटेक्शन को लेकर के शाहबाद गया और पटना में ये कब हुआ था ये एक कोशन है जो आपके 1994 भी आये था और अभी लेटेस्ट भी आये था एक दो साल पहले बिहार पीस्टिस में तो ये कब हुआ था दंगा आपका 1917 में तो अब वो नहीं ले जानी थी और कोई भी दीकू याने की बाहरी विक्ति वहाँ पर आदिवासियों की लैंड नहीं खरीच सकता था तो आप्शन नुबर C यहाँ पर सही है किस वर्ष बिहार को ब्रिटिस प्रसाशन के शाशनकाल में एक अलग प्रांत का दर्जा मिला द्यान में रखिये का हम यहाँ पर ब्रिटिस प्रसाशन में अलग प्रांत की बात कर रहे है इस क्ष्ण का एंसर हो जाएगा ऑप्शन पर C 1936 जब ओडिशा और बिहार अलग अलग कर दिये गए अगला है कि सोचलिस्ट कॉंगरेस पार्टि की पहली बैठक पत्ना में किस वर्ष मयावजित की हुई थी जान रखिए कि यहाँ पर हम लोग Congress Socialist Party की बात कर रहे हैं बिहार Socialist Party की नहीं तो इसका answer है option number B ठीक है option number B पटना में हुई थी आचार नरेंदर देव यहाँ पर बने थे अध्यक्ष अगला है कि बिहार में एक अलग प्रांथ के लिए आंदोलन जिसको प्रथक बिहार अंदोलन बोलते हैं यह कब चलाया गया था जिसकी वज़े से जो है बंगाल Presidency से बिहार और ओडिशा को finally 1912 में अलग कर दिया था 1911 में अंदोलन जिसने चलाया था सचिदानंद सिनहने ठीक है प्रथक बिहार अंदोलन चलाया था सचिदानंद सिनहने अगला कोशन है मारा कि भारत के राजियों की सीमा की संख्या जो बिहार से छोती है तो तीन राजिये हैं खाली हम अता चुके हैं आपको एक जारखंड है एक आपका उत्तर प्रदेश है ठीक है और एक पश्ची मंगाल है सिम्पल अगला कोशन है कि बिहार से होकर जाने वाला राष्ट्री राजमार्ग कौन सा है इसमें से तो ये है एनेच थर्टी थरी ऑप्शन नबर डी यहाँ पर सही है अगला यहाँ पर आपडेटेट हो जाएगा टिस्को के बारे में आपर पूछा है कि टिस्को पर आइरन सप्पलाई कौन करता है ये जारखंट से रेलेटेट अब कोश्चन है इसको आउटडेटेट कहेंगे सबसे बड़ा शहर कौन सा है इस देखिए इसमें इसमें भी आप देखो कि जारखंट के शहर सामिल कर दिये हैं तो हम इसको आउटडेटेट बाहन लेंगे आगे बढ़ते हैं पहले इससे बंगाल का शोक कहा जाता था इस नदी का उद्गम बिहार में कहां से है यह हमको बताना है तो सौरो बंगाल जिसको कहते हैं वही यहां पर इसका एंसर हो जाएका दामुदर रिवर सौरो बिहार किसको कहते हैं कोशी को कहते हैं सौरो बंगाल किसको कहते हैं दामुदर ने दी को बस इतना ध्यान रखिए अगला भी हम skip कर देंगे क्योंकि अब यह थर्मल पावर स्टेशन जो पूछे हैं यहाँ पर कुछ डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जो आपके आते हैं जार्खेंड में ठीक है इसको skip कर देना ठीक रहेगा अगला है अब यहाँ पर पॉलिटिक्स बेस जोन टास्टिस्ट रिसेजन सेना यह भी आपका करेंट अफेर का outdated fact है अब हमारे लिए 65th BPSC के कामका नहीं रहेगा इसको भी outdated कहेंगे और आगे बढ़ेंगे हम लोग अगला है कि बिहार में मानसिक शरण स्थान कहां पर है यह भी outdated है इसको नहीं कंसीडर करेंगे अगला यह हमारे लिए कामका है कि नर्व सेंटर जो है 1858 के रिवोल्ट का बिहार में जो चला था 15 जुलाई से ले करके 20 जनवरी 1858 में उसका सेंटर कहां था जगदीशपूर में बाबु कुवर सिंग के नेतरत में उप्शन नुबर D है होस विद्रो किस से रिलेटेड है होस विद्रो रिलेटेड है मतलब कब हुआ था यह हुआ था 1820-1821 में उप्शन नुबर B या C जो भी है देहान रखी 1821-1820 में होस विद्रो जगदीशपू अगला question है कि रामविलास सिंग जो active member थे forward block के यह कहां से आते थे बिहार के किस district से यह थे मुंगेर से option number D मुंगेर से दो निताओं को हजारी बाग से arrest किया गया था 6 अगस्त 242 को यह लोग कौन थे यह आपके थे नरायन सिंग और सुखलाल ठीक है option number B हमसे पूछा है श्री जगत नरायन पाल की वाइफ का क्या नाम था तो वाइफ का नाम था श्री मतिर राम प्यारी option number A राम प्यारी राजिंद प्रसाथ को अरेश्ट किया गया था 9 अगस्त उमने सबैलिस को कहां भेजा गया था पहले तो उनको पटना जेल भेजा गया था लेकिन बाद में बांकी पूर भेज दिया गया था यह confirm है मैंने इसको देख लिया है समझ लिया है option number T यहां पर सही है जैब्रकार दिवस कब बनाया गया था यह outdated question है हमारा ठीक है इसको हटा सकते हैं हम लोग अगला है कि बिहार की गरीबी रेखास के नीचे अधिक्तम लोगों को रहने क्या खारण है अब तो बहुत सारे लोग नहीं है अब तो गरीबी रेखास से बाहर आ रहे हैं तो इस उजह से outdated question है बिहार के budget में बिहार के economic survey में जो latest trend है उनका discussion हो चुका है यह outdated है अब mod wet यह चलता ही नहीं है अब बिहार में सबसे ज़्याद और revenue किससे generate किया जा रहा है केंद सरकार के हिस्से से SGST से ठीक है अगला है मुंडा जंजातिया अधिकानस्ते कहां बसी हुई है तो अफकोस इस कैंसर और जाएगा बिहार option बर D सचिदानंद सिना कब जुड़े थे किस आंदोलन से तो इन में से किसी आंदोलन में उनका active role रहा है उनका active role रहा है प्रथक बिहार आंदोलन में ठीक है अगला question है कि बिहार में किसान आंदोलन से कौन जुड़ा था यह हमको बताना है तो इसका answer है राजेंद प्रसाद option बर A राजेंद प्रसाद कहां की निवासी थे तो इसका answer है बिहार अगर मान लिजे इसको tough करते थोड़ा पूचले कहां रहते थे बिहार में मतलब कहां इनका जर्म हुआ था उस सीवान में हुआ था सीवान डिस्ट्रिक्ट में जैप्रकास नारायन किस आंदोलन से सम्मंधित थे यह हमको बताना है तो इसमंधित थे कुट इंडिया भूब्मेंट से भारत छोडवान दोलन से बिरसा मुंडा कहां के थे यह हमको बताना है तो इसका answer जहार खंड होगा option no.1 अगला question है कि निमलिकित में से किस राजा ने पाटली पुत्र को establish किया तो उधीन इसका answer हो सिचाई नहर कहां से निकलती है यह भी outdated question है हमारे काम का नहीं है बिहार में साक्षरता दर कितनी है यह 1991 के fact के हिसाप से लिखा वह था previous year में लेकिन 2011 के हिसाप से इसको देखें अगर हम तो यह है 63.82 ठीक है यह है अब इस email कितनी है email कितनी आगे बताएंगे आपको कौन सी अगे से नहीं यह इस नहीं दी अपने channel को स्थान आंत्रित करने के लिए कख्यात है湊 ना आपको बताएंगे था अपने channel बदलती रहती है आपकी को सी ठीक है option बर सी बिहार का कौन सजिला सबसे बड़ा है बिहार का कौन सजिला सबसे बड़ा एरिया वाइस बताना है तो पॉपलेशन कितनी है बिहार की इतनी है दस अड़ तिस जीरो चार शाहत्तर इदर वाला सही है यहाँ पर यहाँ पर हिंदी वाला से लिखा है इसमें दो डिजिट जादा हो गए है अगला कोशन है बिहार की शहरी जनसंख्या कुल कितनी है बिहार का अर्बनाइजेशन डेटा अभी तक अपडेट नहीं हुआ है अभी हम 2011 वाला इमान के चल रहे हैं तो 11.3 द्यान रखिएगा यह इतना अर्बन ने खाली वांकी सब ग्रामीड है बिहार में तेल रिफाइन नालंदा और बी नहीं आउट्डेटेट मानते हैं इसको और बी यहां पर सही हो जाएगा हमारा त्रिवेडी नहर में किस नदी का पानी आता है तो और शुरू में देखा गंडक त्रिवेडी बहुत आ चुका है कोश्चन अगला कोश्चन है कि बिहार में राश्री महार् संख्या है हमारी बिहार कितना कंस्ट्टूट करता है उसमें तो बिहार की पॉपलेशन कंस्ट्टूट करता है 8.6% 8.6% पटना नगर निगम में वाल्डों की संख्या कितनी है तो आप बढ़ गए हैं पहले कम हुआ करते थे अब वाल्ड हो गएं 75 ठीक है अगला अगला कुश्चन है कि हाल इमें बिहार में कौन सा राज बना है तो यह जारखंड इसका एंसर हो जाएगा हाल ही का मतलब यह तब का कुश्चन है 2001 का जैसे जारखंड बिहार से अलग वह था तो बिहार के पास कितने डिस्ट्रिक्ट रहे गए थे 37 रहे गए थे लेकिन मै बिहार में 38 डिस्ट्रिक्ट है 9 डिवीजन है ठीक है बिहार की मेन फूड क्रॉप कौन सी है तो ऑप्शन बर यह यहां पर से होगा सब ज्यादा राइस फिर वीट फिर मेज उगाया जाता इसमें बिहार का कौन सा शहर जारखंड की राध्धानी है तो जारखंड की राध बाना है इसका एंसर हो जाए का ऑप्शन बर डी 1895 में ऑप्शन बर डी कुट इंडिया मूव्मेंट के दोरान साथ दिसंबर 1942 को योगेंद्र शुकला को कहां बेज दिया गया था कहां नजर बंद किया गया था 177 का most accepted answer है ऑप्शन बर सी पतना अगला कोश्चन है कि नि यहां पर सही है अगला Koosya मारा कि राम्छंदर शर्मा किस गाउं से है तो राम चंदर शर्मा है अम्रा हा गाउंसे श्री नर्शण नर्षब ड़ा जो थे यह क्या थे सोचलिस्त थे शोशलिस्ट इस फ्टेंड्ब शल फ़िश्टी जैश्य नरेंड्र आरियो गया थे क्स सोचलिस्ट थी ठीक है सोचलिस्ट कॉंग्रिस पालिटी कि फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन बने थे यहां पर इंडिपेंडेंट इंडिया के कि स्टेट से थे बिहार से आफकोर्स राजिंद प्रसाद जी सिवान डिस्क्रिक्ट से ऑप्शनुबर सी निम्लिकित में से कौन सा पूडिया और मन भूम दिया गया था ठीक है तब ही पूडिया जो है बंगाल सीमा साज्ञा करता है अगला कॉशन है हमारा की 1927 में 1927 के सशन हुआ यह कहां पर हुआ था यह भिहार मैं फैजबर में हुआ फैश पूर में हुआ था फैजबर है इंडिन थन दानता के दवर इसका कहने का मतलब है कुश्चन का कि बिहार में जब तक गांधी जी नहीं आये थे तब तक वहां पर किस चीज की कमी देखी गई थी, वहां पर United Community की कमी देखी गई थी, option number A यहां पर सही है, अगला हमको बताना है कि pre-independent बिहार में जो landlords हुआ करते थे, उन्होंने अपनी पॉलिटिकल पावर को कैसे प्रोटेक्ट किया, पॉलिटिकल पावर को उन्होंने प्रोटेक्ट किया, economic power के माध्यम से, option number C, 1930 के दोरान एक टाउन में civil disobedience movement के दोरान, Congress जब इतनी successful, Congress इतनी successful रही थी कि British राज एकदम से disappear होने लगा था, ऐसा कहां पर हुआ था, ऐसा 29 में होता है, ठीक, ध्यान रखिएगा इसको, British वासन के दोरान, बिहार में क्रेशी वर्क को निमलिखित में से श्रेडियो में रखा गया था, तो इसका answer हो जाएगा, option number C, 3-fold division के हिसाब से, अगला question है कि कि सासक दोरा, पाटली पुत्र को पहली बार राधदानी चुना गया था, तो उदाइन के दोरा, option number C, अगला question है कि निमलिखित में से आप बिहार के भावतिक प्रभागों में नहीं होगे, तो ये भी, physical division कौन से नहीं करेंगे, east ganga plane का, ठीक है, east ganga plane को नहीं divide करेंगे, अगला है हमारा कि बिहार में निमलिखित में से किस समूव से जु option number C, यहाँ पर सही है, बिहार राज के साथ किस देश का छेतरी सेमा संबंद है, तो बिहार किस से लगा हुआ है, नेपाल के साथ, option number B, भागोलिक प्रदेशों के नुसार, अब देगे, लेटेस डेटा जो है, current affair में चल रहा है, कि हमारा जो है, एक state गाएब हो गया, अब क्या हिसाब से रैंकिंग दी जाएगी, यह भी देखना पड़ेगा, तब बताएंगे कि बिहार में भागोलिक प्रदेशों के नुसार बिहार की रैंक कितनी है, अगला है, 2011 संसेस के हिसाब से female literacy कितनी है बिहार में, female literacy है आपकी option number C, 53.33%, most accurately, 1855 में संथालों ने किस British commander को ह आये था, major borrow यहां पर हार गये थे संथालों से, option number C यहां पर सही है, major borrow, next question है कि, when was कुमर सिंग the leader of revolt of 1857 in बिहार, breath his last, यानि कि उन्होंने आखरी सांस कब ली थी, आखरी सांस उन्होंने ली थी, 9 माई 1908 को, ठीक है, 9 माई 1958, अब हमको उस करांतिकारी का नाम बताना है, ज इंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का सप्टेंबर 1928 का सेशन, तो यह कौन है, फणी इंदर नाद घोश है, फणी इंदर नाद घोश, अगला question है कि, बिहार में कि स्थान पर 1922 का भारती राश्ट्री कॉंग्रेस का दिवेशन हुआ था, यह हुआ था गया म option number C, अगला है कि, बिहार उत्तर प्रदेश के बीच सीमा से सम्मदित निमलिकित में से समू कौन सा है, कहने का मितलब है कि कौन सी नदियां यहां पर बिहार उत्तर प्रदेश की सीमा जैसी बन जाती है, उनके बहाओ के हिसाब से, कौन बनती है, कर्मनाशा, गंड़क और गहागरा, ऐसा लगता है कि, बिहार उत्तर प्रदेश के बीच, बाउंडरी का काम कर रही है, अगला question है कि, 2002 बर्थ रेट यहां पर कितना है, तो 2002 के हिसाब से यहां पर दिया हुआ था data, लेकिन हमने इसको 2016 तक के लिए अपडेट कर दिया है, जो भी लोग वीडियो दे option number B, यह 2016 हिसाब से data है, यह question यहां पर आपका outdated हो जाएगा, ठीक है, इसको update कर देते हैं, क्योंकि million ten में यहां पर production बताना है, production का data भी हमने update किया नहीं है, और यह भी तबी का बताना है, जब जहारकंड बिहार एक हुआ करते थे, बिहार के कुल श्रमिकों में क्रशी श् आ सकता है, ठीक है, अगर हम से पूछे कि total यहां पर worker हैं बिहार के किस छेत्र में लगे हुए हैं, मतलब कितने जो है agriculture में लगे हुए हैं, तो इसका answer हो जाएगा 74, यह आया था, आपके 64th BPSC में, ठीक है, approximate में आपको बताना था, तो option number D यहां पर सही है, 74% according to latest economic survey, at present हमा अब यह हम से पूछा है कि यह भी जो है, यह पुराना question है, ठीक है, कि quality infrastructure और business friendly अब नहीं है, यह बहुत पहले का data है, अब तो quality infrastructure भी है बिहार में और data भी है, इसको हम outdated मान करके इसको skip कर सकते हैं अगला हमारा question है कि वर्तमान मूली पर भारत में किस राजगी प्रतिविक्ति आये, सब से कम है, तो इसका answer बिहार होगा, ठीक है, सब से कम यहाँ पर per capita income है current prices पर, सब ज़्यादा किस टेट की है, तो गोवा की है इल्तुत्मिष ने अपना पहला सुबेदार बिहार में किसे बनाया था, ये बनाया था मलिक जानी को, option number D अकबर ने बिहार और बंगाल को अपने सामराज में कब मिला लिया था, 1575 में, option number B अगला है कि बोध गया में बोधिवरक्ष अपने परिवार के किस पेड़िस समंदित है, तो वो अपने 5th generation समंदित है, ठीक है बोधिवरक्ष को किस ने कटवाया था, ये आपको पता होना चाहिए, समानते हैं कि अशोक की एक wife हुआ करती थी, उसके राजा बनने के 19th year में उसने कटवाया था, बोधिवरक्ष को उससे जलती थी, बाद में फिर पुश्यमित्र सुंग ने काट दिया था, क्योंकि वो और्थोडोक्स ब्राह्मन था और वो बुद्धिस्म के खिलाफ था, फिर यहाँ पर पाल रूलर शशांक ने इसको काट दिया था, ठीक है, ठीक है, लेकिन ये फिर बार-बार उगाता था, तो किसने किसने काटा था, अशोक की wife ने कटवाया, ठीक है, उसका नाम था तिस रखा और शशांक ने कटवाया और पोशिमित्र सुंग ने सुंगवन इसकी तरफ से, अगला है विश्व की सबसे उची सांती स्तूप बिहार में कहां पर है, विश्व सांती स्तूप कहां पर है, यह है राजगीर में, option number C, आपका नव नालंदा महा बिहार जो है, यह किस स्थापित किया गया था, तो लिच्वियों के द्वारा, विश्व का पहला गणतंत्र लिच्व के द्वारा, मतलब लिच्वि के द्वारा वैशाली गण स्थापित किया था, पहले आपके गण होते थे, ठीक है, हमने NCRT में पूरा देखा हुआ है, NCRT से प्योर यह question है, आपका पाटली पुत्र किसने स्थापित किया था, तो उदैइन इसका answer होगा, अजात शत्रु का पुत्र, पित्रहंता वन्ष का एक राजा, बिहार में कोई लेक अनुमानित टन, तो हम इसको outdated कहेंगे, चुकि अभी यह कोई भी option नहीं match होगा इससे, यह बहुत interesting, important question है हमारा, ठीक है, कि बिहार का जो कुल छेत्रुफल है, उसमें से कितना जो है, agriculture में use किये जाता है, तो total cultivable area है 56.55%, ठीक है, 56.55%, ध्यान रखिएगा, अब 2001 के census का data यहाँ पर पूछा है, यह outdated question है, इसको आगे बढ़ाएंगे, यह भी outdated है, यह भी outdated है, यह भी outdated है, जंगरना खाली हम ध्यान रखेंगे, 2011 की, ठीक है, 2001 से अब नहीं question आएगा, Decadal growth भले ही धियान रख सकते हैं कि 1 से 11 तक किसने की सब्सजादा, उसके अलावा कुछ नहीं, बिहार की history में सबसे पहली बार economic survey किसने पेश किया था, तो किसने पेश किया था, सुसील कुमार मोदी जी ने, option number C, और latest वाला भी उन्होंने पेश किया है, यह economic survey का 13th edition है, इस साल वाला, latest वाला, उस पर वीडियो भी बनाया था, हमने यह outdated question है, इसमें 2007-2006 की विकास report के हिसाप से बिहार का percentage पूछा है, जो कि अब नहीं आने वाला है, वरतमान में बिहार में धन कम्मुख स्तरोत क्या है, तो इस question का answer मैंने 2018-2019 के data के हिसाप से रखा है, ठीक है, तो सबसे बड़ा साध ज़धन है service, option number B, service sector सबसे ज़्यादा revenue यहाँ पर collect कर रहा है, सबसे ज़्यादा GSVA जो होता है, वो services का है, तो उसके बाद manufacturing का है, इस question का answer मैं latest budget के इसाप से tweak कर दिया है, वैसे पूराना question है कि total expenditure जो है बिहार की government का 2,05,000 करोड रुपए है, ठीक है, नहीं, 2,501 करोड र एक करोड रुपए, उनमें से 26% जो है, वो committed liabilities पर खर्च हो जाता है, committed liabilities में कौन कौन चीज़े आती है, आपका वेतन, pension, कर्मियों को और payment of interest, तो option number B यहाँ पर सही है, 26% विहार खर्च कर देता है, developmental चेत्रों में 79% total expenditure का खर्च करता है, और भी बाकी data आप ध्यान रखि बजट का वीडियो देख लिजे, study for civil services का, बिहार में सबसे पहला सत्यागरे गांधी जी का कौन सा था, in fact गांधी जी का सबसे पहला सत्यागरे चंपारण का ही था, चंपारण, फिर आपका अहमेदाबाद मिल सत्यागरे, फिर आपका खेडा सत्यागरे, फिर बाद में आ सफरपूर में राजा फोर्ड, राजा फोर्ड लिखा है यहां पर गलत है, लॉर्ड किंग्स फोर्ड की हत्या करने का प्रयास किसने किया था, अभी तो यह पूछा है कि कब प्रयास किया था, इस question का answer हो जाएगा option number A, 1908 में प्रयास किया था, किसने किया था, प्रफुल चाकी और खुदी राम बोश ने, खुदी राम बोश और यह लोग successful नहीं हो पाये थे, ठीक है क्योंकि गाड़ी में पहले आने वाला था कि सोड फिर बाग में नहीं आये थे, प्रभावती देवी किस छेतर की स्वतन्रता से नानी थी, प्रभावती जुड़ी हुई थी भागलपूर से, प्रभावती देवी जो है ये वाइफ है जेपी की, ठीक है, बल्देव सहाय ने महा धिवक्ता पत से स्तीफा कब दिया, ये स्तीफा दिया गया 1942 में, ठीक है, उप्शन नमबर A, अगला है कि 1942 के आंदोलन में किस जेल में डॉक्टर राजेंद्र ले जाया गया, बिरसा मुंटर का कारे छेतर यहां पर कौन सा है, तो उनका कारे छेतर भी चंपारनक का है, अप्शन नमबर A, जैप्रकास नाराएंड किसे समंदित है, वो Congress Socialist Party समंदित है, तो इसका एंसर है C, आपका बिहार में 857 के विद्रोव के नेता, ये बार-बार रिपीट होने वाला question, option number D, कुमर सिंग इस cancer होगा, अब देखो कि बार-बार question repeat होते हैं, बिहार से उसलिस्ट पार्टी की स्थापना किसने की थी, जैपी नाराएंड ने, ठीक है, ये प्रकास नाराएंड, बिहार में या फिर कह सकते हैं कि बंगाल प्रेसिदेंसी में ज दिया गया था, और hereditary transferable जो system होता, यानि कि हस्तान तरंड वन शानुगत बना दिया था, तो option number B, यहां पर सही है, industries commissioner का office कहां पर है बिहार में, ये मुझफरपुर में है, option number D, यहां पर सही है, अगला है कि उत्तर बिहार किसके लिए प्रसिद्ध है, उत्तर बिहार floods के ये प्रसिद्ध है, वहां पर बाढ़ बहुत आती है, कोसी की वजए से, NH2 पर कौन सा स्थित नहीं है, ये हम से पूछा है, अजाए कि यहां पर correction करिएगा, ये बहुत mistake हो गई, यहां पर पटना में है, ठीक है, यहां पर उद्ध्यों का office पटना में है, ना कि मुझफर नगर में, पुर में, ठीक है, मुझफर पुर में नहीं है, अगला है कि इसमें आपका, NH2 में कौन सा नहीं है, NH2 में आपका पटना नहीं है, option number D यहां पर सही है, अगला है कि पटना अंतराश्ट्री हवाई अड़े से सीधे जुड़ा हुआ आपका कौन सा है, तो काटमा इसमें बिहार से किस जिले को चुना गया, यह अगर पूछें तो इसका अंसर आप लगाएंगे, दर भंगा, ठीक है, और यह आपका एरपोर्ट चालू भी हो जाएगा अभी एक दो महीने में, बिहार की एर सर्विसेस जो है कौन-कौन से कंपनी प्रोवाइड करती है, अ नीचे रहने वाले लोगों का प्रतीशत कितना था, तो यह प्रतीशत था आपका 55 प्रतीशत, ठीक है, खैर फैक्ट पुराना है, लेकिन हो सकता है, पूछ लें, क्योंकि प्लैनिक कमिशन से रिलेटेड है, बिहार में जमीनदारों को निस्सो बावन में वैधानिक तो जमीनदारों को यहां पर अटा दिया था, और अब मतलब अथा कि टॉमिनेंट कास्ट हिंदूस थी, ठीक है, जमीनदार ज्यादातार हिंदू थे, और अगला है, यहां पर outdated fact हो जाएगा, क्योंकि यहां पर industrial area development authorities के बारे में पूछा है, ठीक है, before separation पूछा है, जो हमा किसके प्रयासों से 2nd बिहार प्रांतिय का अधिवेशन हो पाया इस question का answer है श्री दीप नरायन सिंग, option no.B next question है कि at which place was the 27th session of Indian National Congress held 27th session आपका कहां पर हुआ था Congress का ये हुआ था पत्ना में, option no.B अगला हमारा question है कि 16th session बिहारी Students Conference का हजारी बाग में कहां पर हुआ था, हजारी बाग में कब हुआ था ये हमसे पूछा है तो उसका answer है 1921, 1921 अगला question है कि बिहारी नाम के newspaper के editor कौन थे, बिहारी नाम के newspaper के editor थे बाबू, महेश्वर, प्रसाद राजकुमार शुकला चंपारंड से थे, लेकिन ये किस गाओं के निवासी थे, एक बारम से पूछा है तो राजकुमार शुकला हमारे associated थे मुरली भरहुआ से, मुरली भरहुआ गाओं से थे, इध्यान रखिएगा अगला question है कि श्री निवारन चंद दास कुपता जो है कहां से बिलॉंग करते थे तो ये आते थे हमारे पूरूलिया से, option number B, पूरूलिया से कुमर सिंग कहां के राजा थे तो जगदीशपूर अरियासत के option number C अगला है कि लॉर्ड सिना ने रिजाइन कर दिया था, उनी 21 में गौर्णर की पोस्ट से कहां के लिए तो बिहार ओडिशा के लिए, बिहार ओडिशा परांत के लिए महावीर स्वामी का जण्म कहां पर होता है, महावीर स्वामी का जण्म हुआ था वैशाली में, option number D बाकरी की कोश्चन यहां पर outdated कह देंगे, यह 2001 की जणगड़ना पूचा है, नहीं ध्यान रखेंगे 2001 की जणगड़ना नहीं ध्यान रखेंगे पूर्व मध्य रेल्वे जोन का हैड़कॉर्टर कहां पर है, हाजीपूर में है, option number B यह भी outdated fact है यहां पर खाली दोस्तों, आप सारी विवर्स का बहुत-बहुत स्वागत एक बर फिट से BPSC प्रिवियस एर कोश्चन की जमारी सिरीज चल रही है इसमें most important topics cover कर चुके हैं, miscellaneous portion हमारा रह रहा है miscellaneous portion के बाद खाली एक maths portion आएगा और उसके बाद हमारी सिरीज खत बोजाएगी miscellaneous portion में static GK आ जाती है, static GK वो होती है जो कभी बदलती नहीं ठीक है हर exam में इससे question, कुछ न कुछ आते ही है, static GK portion की एक खास बात होती है कि उसमें question एक ही तरह के पूछे जाते हैं और हर exam में repeat होते रहते हैं तो ऐसे बहुत सारे repeated question आपको देखने को मिलेंगे और मैं कह सकता हूँ कि वीडियो सभी लोगों को देखना चाहिए सारे exam की जो लोग तयारी कर रहे हैं जिसमें GA पूछी जाती है, उसमें static आता ही आता है आईए चलिए इसमें शुरुवात करते हैं आप हमारी BPSC की best in the market test series buy कर सकते हैं उसमें आपको 15th full length mock test भी लेंगे with solution और आप bilingual इसको buy कर सकते हैं जिस भी language में आपको चाहिए सबसे पहला हमारा question है कि भारत में निजी छेतर के तहत पहला विश्विद्याल है कौन सा था तो first private sector की university कही जाती है हमारी राजीव गांधी computer science national university ठीक है पहले इसको अरुनाचल university कहा करते थे यह आपको इटा नगर district अरुनाचल प्रदेश में पाई जाती है ठीक है लेकिन सोनिया गांधी जी ने इसको विजिट करा था 2005 में या 2004 में तो इसका नाम change कर दिया था फिर तो राजीव गांधी computer science national university जो है हमारी private sector की पहली आपकी university है अगला हमारा question है कि हर गोविंद खुराना को यहां पर किस invention के लिए पुरुसकार मिला था सबसे पहले तो noble पुरुसकार मिला था ठीक है यह अगर मान लिजे पूच ले तो दूसरी चीज़ यह है हमारी कि noble पुरुसकार की website पर जब मैंने इसको सर्च किया तो जो reason लिखे आया कि जिस अविशकार के लिए या फिस achievement के लिए उनको यह पुरुसकार मिला था वो था for their interpretation of the genetic code and its function in protein synthesis तो हरकमबिंद खुरानक और एक और व्यक्ति को बाट मिला था जिस साल तो interpretation of genetic code के लिए और protein synthesis में genetic code का क्या function उसके लिए है तो देखो आप option इस तरीके से आया था synthesis of gene दे दिया था synthesis of protein दे दिया था मेरे इसाफ से option number B आप लगाना थीक है अब करका भी ऐसा repeat हो जाए तो क्योंकि हम देखेंगे कि इसमें interpretation of genetic code के लिए मिला था genetic code का क्या function होगा protein synthesis के लिए ठीक है gene synthesis यहाँ पर नहीं सही term रहेगा option number B यहाँ पर सही है उसके बाद हम से पूछा है कि विश्व का सबसे बड़ा fool कौन सा है what is the biggest flower the biggest flower in the world is reflisya ठीक है reflisya को मानते है biggest flower पूरी पृत्वी का पूरी विश्व का सबसे बड़ा fool और यह पैरसाइटिक flower है ठीक है रिपोर्ट्स वगेरा change होती रहती है बदलती रहती है फिर भी इसका answer बता दे रहे हैं इस question का answer option number C South Asian collision child service attribute की report आये थी उसके नुसार बंदो मजदोरी कितने बच्चे कर रहे थे 6 करोड हलांकि यह question ही 2014 के असपास का है तो data पुराना है आप इसको skip कर सकते है यह भी पुराना question है लेकिन फिर भी यह कभी-कभी चर्चा में रहता है तो इसको हम search करेंगे मतलब इसको समझें सैतूष क्या ही सबसे अच्छे सबसे गर्म सबसे हलके और सबसे best quality उन की category में आता है हम लोग इसको कहां पे grow करते हैं सबसे पहले आपको सैतूष के बारे मता दें कि यह उन आप लेते किससे हैं यह आप उन लेते हैं चिरू राम के जानवर से चिरू local name है और इसका नाम ह है Tibetan antelope Tibetan antelope यानि कि आपका तिबबती म्रग तिबबती म्रग के खाल की जो नीचे की surface होती है उससे यह सातूष के साल बनाए जाते हैं ठीक है तो बहुत जादा चिरू के साल बनने लगे थे तो यह endangered की species में आ गए थे तो endangered की category में यहाँ पर रख दिया गया था में और इंडिया नेपाल श्रिलंका ने इनको मतलब इनकी हंटिंग को बैन कर दिया था ठीक है सैतूष के कुछ शाल पकड़े गए थे आपके डेली से उसी संदर्ब में question उस दोरान आये था जिस समय एक्जाम हुआ था तो वहाँ पर option number B सही होगा क्योंकि यह जो हमको श इंटिंग को रोकने के लिए यहां पर ना सिर्फ बैन किया गया थे इस तरह के शालों को सैतूष से बने सालों को बकाइदा अगर किसी को विरासत में साल मिले थे तो उनको जो है declare करने की बात कही थी government ने ठीक है एक बार और यह चीज चर्चा में आई थी कि यह जो प्रमाणू शक्ति का उपयोग में भारत किस देश से बहुत ज़्यादा आगे है तो हम किस से आगे है पाकिस्तान से अप्शन बर भी यहां पर सही है अगला कोश्चन है स्टार टीवी के मालिक कौन थे उस समय चर्चा में यह चीज रही होगी तब यह कोश्चन आया है अ उनकी अपेक्षित संख्या कितनी है जब एक्जाइम हुआ था आपका 62 वाला तब यह कोश्चन आया था ठीक है आप जानते हैं कि टाइगर सेंसस हुआ था 2015 में और उसी की तर्च पर फिर लिपॉर्ड सेंसस भी टाइप का हुआ था सेंसस तो नहीं कह सकते क्योंकि उसमे नौर्थ इस्टन राजियों को और आपका वेस्टन राजस्थान को छोड़ दिया गया था उसमें तेंद्वों को गिंती के गई थी ये निउस्पेपर की कटिंग मेंने लिया है तो इन्होंने आका था कि करीब इन राजियों में 2910 आपके तेंद्वे आने की ये कब तक का डेटा में बता रहा हूँ आपको 2015 तक का ठीक है उसके बाद लिपॉर्ड की ऐसी कोई रिपॉर्ट नहीं आई है तो हम इसको आज सही मान सकते हैं तो 1910 यहां पर आके गये थे हलांकी मिनिस्ट्री ने ये भी कहा था कि जैसे नौर्थ इस्टन राजियों को ह 13,000 तक यह 12,000 से 14,000 इस बीच रह सकती है तो हमारे option के हिसाप से हम A सही मानेंगे क्योंकि जितनी संख्या इन्हों ने बताई थी 1910 उसके करीब यही फिगर है 8,000 तो आप ऐसे समझे कि इस तरी के से question solve करते हैं जब आपसम फिगर मैच नहीं होते आगे हमारा question है कि oceanographers ने एक नया mountain खोजा था यह 2017 का आया हुआ question है तो इसमें 1515 मीटर का mountain खोजा गया था और यह South West of Mumbai से करीब 455 किलोमीटर दोरी पर पाया गया था Arabian Sea में इस mountain का नाम क्या रखा गया था हमको बताना है mountain का नाम रखा गया था आपका mountain का नाम रखा गया था रमन सागर परवत option number B यहां पर आपका सही है अगला question हमारा outdated हो जाएगा outdated current affair का है क्योंकि US अथियारों का नवीनतम खरीतार पूछा है आपको बता दें कि 90 से ज्यादा देश 93 ज्यादा आप US से अथियार खरीतते हैं और नवीनतम का ऐसा कोई data नहीं मौझूद है question outdated है आगे बढ़ते हम लोग अच्छा यह question जो है यह static का है यह मतलब नहीं दलता है जैसे national assembly और सिनेट में division होता है South Africa की Parliament में ठीक है उसमें कितनी कितनी सीटें होती है यह आपको बताना है तो वहां कि national assembly में 400 सीटें होती है और सिनेट में होती है 90 सीटें तो यह ध्यान रखना है आपको ठीक है तो California answer होगा ठीक है और उस tree का नाम क्या है यह पूछेंगे तो इसका answer हो जाएगा आपका सिक्वा ठीक है सिकोया तो सिकोया national park में California में आपको देखने को बिलेगा सिकोया इसका common name है इसका botanical name है ध्यान रख सकते हैं कि जीता जागता सबसे पुराना पेड़ प्रत्वी का यह California में पाया जाता है इसका नाम है सीकोया या सिकोया जाएगा कोशन है मारक New Zealand का उड़ेन हीन पक्षी कौन सा है तो यह तो सभी को पता होता है तो छोटे से बच्चे को पता होता है ठीक है New Zealand का होता है What is Greenpeace Greenpeace के बारे में से पूछा है Greenpeace basically organization है किस बारे में काम करता है Greenpeace की website पर लिखा है ensure the ability of the earth to nurture life in all its diversity तो यह organization किसका होगा यह होगा international organization of environmentalist ठीक है question है मारा कि मोहाजिर कौमी आंदोलन क्या है मोहाजिर कौमी आंदोलन चला था यह political party जो है यह Muslims जो आकर के पाकिस्तान बस गय थे उन्होंने चलाई थी यह भी static current affair का question है अब उतना important नहीं रहेगा आपके लिए फिर भी पता होना चाहिए कि मोहाजिर कौमी आंदोलन है कहां का यह पाकिस्तान का अगला मारा question है कि the second Indian women to climb on Mount Everest हमेशा पहले पूछ जाती है लेकिन second पूछा था आपकी बार ठीक है फर्स्ट अगर पूछते तो बशेंद्री पाल होती और इसमसे पूछा है कि first Indian women to climb on Mount Everest स्वरी second पूछा है second पूछा है तो इस कहने सरो जाएगा संतोष यादो ठीक है इनके नाम एक world record भी है to climb the Mount Everest twice ठीक है world record है यानि कि world की पहली मैला जिन्होंने Mount Everest को दो बार climb किया तो यह है संतोष यादो हमारे Mount Everest पर बहुत सारे static question बन सकते हैं question latest में बना था कि सबसे ज़्यादा oldest women कौन है ठीक है Mount Everest पूछाई करने वाली oldest Indian women कौन है तो उनका नाम है संगीता सिंग बहल ठीक है संगीता सिंग बहल इनकी एज थी करीब 53 2018 में 2018 की शुरुवात मिनोंने climb किया था Mount Everest को जहारखंड castle over graves यह किस ने लिखी थी किताब यह उस समय की famous किताब थी अब तो नहीं important है फिर भी आप general knowledge के लिए धियान रख सकते हैं castle over graves लिखी थी विक्टर दास ने विक्टर दास गोट निर्पेग शांदोलन में किस देश को हाली में प्रवेश मिला है तो हाली में उस तब के जमाने के साब से जिस दिन ही question आये था ठीक है 2013-2014 में यह outdated current affair का question है हम अपने current affair obviously अब तयार करी रहे हैं तो हमको outdated questions की ज़रु प्रवत नहीं एपक का मतलब क्या है एपक का मतलब आज भी पूछा दा सकता है एपक का मतलब हो गए यहाँ पर एशिया Pacific Economic सॉरी एशिया Pacific Economic आपका cooperation option number D यहां पर सही है एशिया Pacific Economic cooperation option number D एपक के headquarter कहां पर है Singapore में ठीक है और इसके head कौन है अगर ही पूछे तो समय head है सिबेस्टिन पिनेरा आगे हमारा question है यहाँ पर कि which of the following statement relating to the composition of the Trump of the spirit is true Trump of the spirit नाम की किताब जारी की गई थी करीब दो साल पहले ठीक है तो इसके author थे रोमी देव यह sport life जित थी कपिल देव की world cup जीतने तक कि उसमें इसको cover किया गया था वो दूसरा है इसको launch किया था अब जानते हैं नई किताबों के बारे में ज्यादव तक ट्रेट पीस या फिर कोई भी एक्जाम पूछते हैं पुरानी उतनी नहीं आती हैं यूएनों के महासचिव का नाम पूछा था 61 BPSC में ठीक है तो अभी पूछ सकते हैं उस समय जो नाम था वो लिखा हुआ था मैंने इसको change कर दिया है आज के हिसाब से एंटोनी गुटेरेस हमारे अब यूएन के सेक्रेटरी हैं और यह बने रहेंगे 2022 तक क्योंकि 5 साल का कारिकाल रहता है 2017 में एक जनवरी को इन्होंने पद समाला था और 2022 तक हम इन नहीं को याद रखेंगे ठीक है एंटोनी गुटेरेस पॉर्चुगल या पूर्टगाल स अग्षा पॉर्चूगल की केपटल क्या होती है और पॉर्चुटिल की केपटल होती है लिस्बन ठीक है अगला क्वेच्ट्चन है कि international court of justice कहा पर है कि कई कई बार आ चुका है question international court of justice हेग में है नीदर लैंड में option number B next question है कि statue of liberty आपको कहां देखने को भी लेगा statue of liberty आपको देखने को भी लेगा US में option number D अगला question है कि दक्षिन अफ्रीका में लंबे समयता करंगभेद के लिए किसे लड़ाई लड़ी थी तो यह है अगला question है कि महिला दिवस किस दिन मनाते हैं हम लोग महिला दिवस हम हर साल मनाते हैं March 8 option number A अगला question है कि मदर टेरिसा की जन्म भूमी क्या थी तो मदर टेरिसा का जन्म हुआ था अलबानिया में ठीक है अलबानिया इस्राइल देश किस के लिए बसाया गया था इस्राइल देश बसाया गया था जिविस के लिए ठीक है यहूदियों के लिए option number C अगला question है कि कौन सा देश दक्षिण, एशियाई, छेत्री, सायोग, संग का सदस से नहीं है यानि कि South Asian Association of Regional Conference सार्क का सदस से कौन सदेश नहीं है सार्क का सदस से आपका किरगिस्तान नहीं है बाकी, बंगलदेश है नेपाल है पाकिस्तान भी है स्रिलंका भी है आपका अफगानिस्तान भी है ठीक है और भूतान भी है ये सारे देश हैं, आट देश है गुल बिलाके अगनी किस से related है अगनी term जो है ये पूछ लिया गया था तो अगनी of course हमारी missile है ठीक है अगनी 5 तक आ चुकी है इसका 5 आ चुका है ठीक है अगनी 5 अगनी 5 हमारी intercontinental ballistic missile है जमीन से जमीन से मार करने वाली missile है मदरास का नहीन हम क्या है अपसुलीट क्लीशी question इसका answer चैन नहीं होगा सभी को पता है ठीक है खमेर शाह तानशाह party कहां की थी तो खमेर शाह के बारे में पूछा है उस दवरान के इसाफ से तो इसका answer है Cambodia अब उतना relevant topic नहीं है पारिस्तितिक अच्छा ये famous ecological specialist सुंदरलाल किसलिए जाते हैं सुंदरलाल बहुगुणा को हम याद करते हैं chip को अंदोलन के लिए ठीक है option a chip को अंदोलन कौन से दो राज जी यहां पर कह सकते हैं कि nexus बना रहे थे smuggler वीरपन को पकड़ने के लिए तो वीरपन को पकड़ने के लिए आंध्र और sorry sorry वीरपन को पकड स्केल में जुड़ी हुई है कि स्केल से associated हैं तो मनु भाकर रिलेटेड हैं आपकी शूटिंग से option c shooting बरहम अहमद साली ये प्रेसिडेंट कहां के हैं जिस समय सद्दाम हुसेन प्रेसिडेंट थे और काफी जर्चा में थे तब ही हमसे question पूछा था अब तो सद्दाम नही सचिव कौन है सेग्रेटरी ऑफ स्टेट कौन है सेग्रेटरी ऑफ स्टेट है इस समय माइक पॉंपियो ठीक है option बर भी माइक पॉंपियो अगला question है कि निमलिकित में से कौन सदेश संयुक्त राश्टर संका स्थाई सदस्य नहीं है यह बहुत बार आया हुगा question है कोई भी नहीं राएगा सदस्य ग्रेट बिटेन से लॉड की पाधी प्राप्त करने वाले एक मात्र आपके इंडियन कौन थे तो लॉड की पाधी मिली थी स्वराज पॉल को option बर सी स्वराज पॉल अगला question है कि गुट निर्पेक्ष आंदोलन याजी कि non-aligned movement का अग्रें पोखरेंट सेगेंड का टेस्ट हुआ था आपका 11 मई 1998 को ठीक है 2018 में इसकी 20 में वर्सकांट मनाई गई थी और इसी दिन को हम लोग मनाते हैं Technology Day की नाम से साइन्स डे हम लोग किस लिए मनाते हैं रमन एफेक्ट का जब खोज हुई थी उसको हम फेब मन्त में मनाते हैं ठीक है अब बताईए हमको किस तारिक में हम लोग फेब मन्त में राश्ट्री विग्यान दिवस मनाते हैं अब हमको बताना है कि comprehensive test band treaty को यहां पर general assembly UN की general assembly में कब adopt किया गया था तो adopt तो किया गया था 10 सेटमबर 1996 को 10 सेटमबर 1996 लेकिन इसको signatures के लिए open किया था 24 सेटमबर 1996 को तो दोनों date ध्यान रखिएगा जब पूछे signatories को कब आमंतरित किया गया तो 24 सेटमबर 1996 को और adopt कब किया गया UN की general assembly में तो 10 सेटमबर 1996 को कि कौन कौन signatories नहीं है चाइन नहीं sign किया इसको पाकिस्तान नहीं sign किया है इंडिया ने खुद इसको अभी तक नहीं sign किया हुआ है ठीक है नौर्थ कोरियन नहीं इसको sign किया है यह P.I.U card scheme के बारे में है अभी scheme हमसे नहीं पूछ जाएगी हम इसको skip कर रहे है अगला हमारा question है कि निमलिखित में से कौन wish bank समूव से सम्मंदित नहीं है यह हमको बताना है तो wish bank समूव से सम्मंदित यह तीनों है IBRD है IFC है International Development Association है IBRD भी है IFC भी है दो और organization है जो पूरे world bank group को create करते हैं लेकिन IMF तो अलग organization है IMF world bank group का हिस्सा नहीं है option number A यहां पर सही है IMF का head का नाम आपको हमको comment section में लिखकर कर बताना है world bank के जो head change हो गए उनका नाम आपको comment section में लिखकर कर बताना है चरूर अगला question है कि WTO जो है अस्तित्व में कब आया WTO came into force in यह आया था एक जनवरी 1995 को ठीक है एक जनवरी 1995 को GATT को इसने replace किया था आप जानते हैं अब उसे पूचा है कि world trade organization WTO के पहले director general कौन थे ठीक है पहले director general थे आपके Peter Sutherland option number B Peter Sutherland इस समय हमारे कौन है महानी देशक WTO के यह आप हमको सर्च करके comment section में चाहें तो लिखकर के बता सकते हैं अच्छा चली हम ही बता देते हैं WTO के इस समय head है Robert S. Widow अगला हमारा question है कि India today के इस समय आपके वह कौन है समपादक कौन है तो इंडिया today के समपादक के इस समय अरुणपूरी ठीक है अरुणपूरी अगला question है कि what is Linux बहुत चोटा सा प्यारा सा question Linux का मतलब होता है एक operating system operating system होता है इसे हमारा windows होता है ठीक है उसे प्रकार से Linux होता है अगला question है मारा कि इन में से किस देश ने खुद को एक हिंदू राष्ट्र घोशित किया हुआ था ठीक है अब मुनार्ची नहीं है आपकी नेपाल में जो तो मुनार्ची थी तब तक वो लोग खुद को एक हिंदू राष्ट्र कहते थे अब वो खुद को सेकुलर कहने ल परत कर रहें जब question आया था मैंने इसको जानबूच करके लिया है क्योंकि confusion ना रहे कोई अब नेपाल सेक्यूलर है हमसे अगला question पूछा गया था कि रामेश्वरम कहां प्रस्तित है सभी को पता है यह चैन्ने एक्सप्रस्ट में दिखाया गया है रमेश्वरम कहां पर है विद्यालाई सिक्षा के राष्टी कारक्रम को सभारने के लिए operation whiteboard जो है 2018 मन्त में announce करी गई थी ठीक है यह उससे पहले भी जब इचारडी में प्रकास जावेड कर हुआ करते थे इससे पहले की सरकार में तो उन्होंने operation whiteboard शुरू किया था whiteboard का मतलब है कि काले board को अटा करके वहां पर लगेंगी smart classes जिसके जितने भी maximum classroom से वहां पर smart class का access हो यह दिलाने के लिए whiteboard योजना आई थी अगला मारा question है कि what is chip को अंदोलन ठीक है चिप को अंदोलन है क्या basically तो basically आपका B सही है इसमें save the tree movement था यानि कि पेड़ों से चिपक जाओ उन्हें ना कटने द अब यहाँ पर राज्यों को मिलाना है उनके popular dance से ठीक है तो आपका यह आंद़् प्रदेश को मिलाएंगे B से बुर्र कफ्था से और असम से मिलाएंगे आपके इयाँ भी हू को और फिर आपके घूमर को मिलाएंगे यहां पर राज erstahन से फिर आपके माचल प्रदेश को तो नटी से मिला देंगे इस हिसाब से ये सही हो जाएगा अगला हमारा कोशन एक कि सूर्य टैंपिल कहां पर है ठीक है कोनार्क का सूर्य मंदिर कहां पर है यह आपका है देव नाम की जगह पर है ठीक है option बर C तो कोडार्क बंदीर आप जानते हैं कि किस ने बनवाये था गंग शाषक ने बनवाये था गंग डाइनस्टी की शाषक ने बनाये था उनका नाम है नर्सिंग देव फस्ट ध्यान रखिए कि नर्सिंग देव में बोल रहा हूं नर्सिंग वर्मन नहीं बोल रहा हूं हम चालू के बनिशवाले की बात नहीं कर रहे हैं पल्लव बनिशवालों की बात नहीं कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं गंग डाइनस्टी की साषक नर्सिंग देव की आप हमको यह बताई कि क्या कोडार के सूर बंदिर को अभी किसी नोट में दिखाया गया है तो अगर उस नोट का डिनोमनेशन क्या है बताईए हमको कमेंट करके इन में से किस जगे पर जापानियों ने एक वर्ड पीस स्तूप बनवाय था यानि कि विश्व सांती स्तूप जापानियों ने कहां पर बनवा दिया है यह बनवाया है राजगीर में हम इस्ट्री में भी देख चुके हैं इस चीज को राजगीर ऑप्शन बर ब यहां पर सही यहां पर सभी हैं अगला कोश्चन है कि फर्वरी 2000 में गठित समिधान समीक्षा आयोग जिसकी अद्यक्षता किस ने की थी समिधान समिक्षा आयोग के देश्टा की थी M.N. वेंकट चलाईया ने अटल बिहार की सरकार में गठित की गई थी और किसले की गई थी Constitution के रिव्यू के लिए यानि कि और कोई amendment अगर जरूरी है तो चलाईया committee सजेस्ट करने वाली थी अगला हमारा question है कि अनीता रौडिक की किताब कौन सी है अनीता रौडिक की किताब अब मार लिए important नहीं है आप इसको skip कर दीजे अगला हमारा question है सामाजिक अधिकार पर memories day हम लोग कब बनाते हैं हम लोग की दिवस मनाते हैं 20 मार्च को ठीक है option number C यहाँ पर सही है अगला question है हमारा कि इलाहबाद उच नयाले लखनव बेंच के समक्ष बाबरी मस्जित या राम जनभूमी विवाद के समंधित में एक मामला कैसा रखा गया था यह event जो है 2018 से पूछा गया 2017-2018 में जो event चल रहे थे उसमें कह दिया गया था कि इसको जो है एक pure land dispute या फिर एक title suit की तरह treat किये जाए option number B यहाँ पर सही है तो राम जनभूमी मामला इजा title suit अगला question है कि भारत का पहला निजी विश्विद्याले कौन सा है ठीक है फर्स प्राइबेट उनिवस्टी है आपका money paal university ठीक है option number C money paal university अगला है विश्व भोकता दिवस हम लोग कब बनाते है विश्व भोकता दिवस हम लोग मनाते हैं 15 मार्च को ठीक option number C यहाँ पर सही है यापान की crown princess का नाम क्या है यापान की crown princess जो पहले थी वो अभी भी है जब Crown Princess का जन्म हुआ था तब का ये कोशन है अब वो 12-12 साल की हो चुकी है, उनका नाम है ICO, ठीक है, Option C, ICO Disabled लोगों के लिए एक Olympic चलाया था इंडिया ने, ठीक है, ये बहुत पहले की बात है, 2014 के असपास की, इसको कहा गया था Abililimpics, ठीक है, Abililimpics, Option D, हमारा अगला कोशन है कि, US ने अफगानिस्तान की धर्ती पर सबसे बड़ा operation कौन सा किया था, तो इस operation का नाम है, Operation Anaconda, ठीक है, ये बहुत पहले की बात है, ठीक है, 1999 की Operation Anaconda, आगे general knowledge के लिए ध्यान रख सकते हैं, exam के लिए उतने important नहीं है, Chairman कौन है, आपके National Human Rights Commission, NHRC के chairperson है, इस समय HL Dattu, Option A, श्री HL Dattu, आज की date तक है, आप उनको comment section में लिख कर बताईए कि, क्या NHRC हमारा constitutional body है, क्या non-constitutional body है, क्या statutory body है, किस तरह का निकाय है, समाजी, अधिकार्ता, स्मृति दिवस्यम देख चुके हैं, अगला हमारा question है कि, अगला हमारा question है, only unelected president in the history of US, तो वहाँ पर Ford है, ठीक है, Ford को यहाँ पर unelected चुना गया था, ठीक है, vice president थे और फिर इनको president बनाया गया था, 3 साल के लिए, 3 एर के लिए, अगला है कि, आपकी अंतरराश्टरी नियाल है कि, स्थाई seat कहां पर है, तो इसका answer है, हेग, ठी National Court of Justice की permanent seat, अगला question है कि UN में कितने member है, UN में member पूछे गया थे उस समय, अभी UN के member, मैं आपको बता दूँ कितने, UN के member आप अगर ऐसे पूछे, 193 option में, तो 193 आप मार्क करिएगा, UN के permanent, non-permanent member मिला करके, 193 है, दो non-observer हैं यहाँ पर, ठीक है, non-observer, उनको मिला दे तो संख्या हो जाएकती है, 193, ठीक है, non-observer कौन है, तो holy, sea है और एक है पलिस्तीन, holy sea और पलिस्तीन, तो ऐसे आप याद रखीगा, अगला हमारा question है कि 11 स्तंबर 2001 को, US की कि किस इमारत पर हमला हुआ था, यह उस समय का current affair का question है, तो यह वैसे याद रख सकते हैं कि Pentagon को साइन किया गया था, 1945 में साइन किया गया था, यह साइन फ्रांसिसको conference में, option number B, NATO की कितने member हैं, नाटो के वरतमान सदस्य है, आज की date तक 29, ठीक है, 29, अगला है आपका कि, अच्छा, नाटो का मतलब क्या है, North Atlantic Treaty Organization है, Soviet Sun का विगटन कब हुआ था, आपको बताना है, 26 December 1991 को UN का यहाँ पर resolution हुआ था, ठीक है, या फिर disintegration हुआ था, American spaceship Columbia ने tragedy कब देखी थी, मतलब, spaceship Columbia जो है, इसके साथ हाथसा कब हुआ था, यह हुआ था, 2003 में, ठीक है, 2003 में, अगला question है मारा कि, कौन सा international economic relation में, third pillar माना जाता है, ठीक है, third pillar माना जाता है, GATT के बाद WTO, और पहले दो pillar कौन है, IMF और World Bank, यह तीन pair है, ABC, economic relations के, अगला question है कि, Millennium Development Goals में क्या शामिल नहीं था, तो Millennium Development Goals में, D शामिल नहीं था, यानि कि, double digit growth जो है, यह शामिल नहीं थी, 2000 में introduce करेगा, Millennium Development Goals, 2015 में, इनको खत्म करना था, यानि कि, इनको अचीव करना था, और 2015 से फिर, Sustainable Development Goals आ गये थे, आपको पता है, Sustainable Development Goals की संख्या क्या है, आ ठीक है, अब Millennium Development Goals नहीं चल रहे है, Sustainable Development Goals का नंबर, और कुछ Sustainable Development Goals आपको याद होने चाहिए, अगला क्योश्चन है, वाट, विच वन इस नॉट आ कॉंपिटेंट टू, कंस्ट्रक्ट, Human Development Index इंडेक्स इन इंडिया, सौरी, कौन सा कंपोनेंट है, जिसको शामिल नही करते हैं, HDI Index जो है, इंडिया का प्रिपेर करने के लिए, इंडिया का HDI जो है, यह बनता है, Real GDP यहाँ पर मेजर करते हैं, पर Capital Income के इसाब से, ठीक है, फिलिट्रेसी रेट मेजर करते हैं, यानिकि एजूकेशन को कंसीडर करते हैं, लाइफ एक्सपेंटेंसी एड क्या है, आप हमको comment section में लिख करके बताईए, अगला हमारा question है कि Indian Ocean Rim Association for Regional Cooperation का charter कप sign किया गया था, यह इतना important नहीं है आपके लिए, अब आप इसको skip कर सकते हैं, इनमें से कौन सा non-permanent member है, UN Secretary Council का यह आपको बताना है, तो अपने आपको बताया है कि US है, Britain, France और UK है, और आपका Russia है, ठीक है, यह तो है permanent वाले, इसके लाब वागी सारे non-permanent है, तो Japan यहाँ पर सही option है, अगला है UNO के महासरचिव कौन है, तो UNO के महासरचिव है Antonio Guterres, यह आपके 2022 तक बड़ी रहेंगे, अगला हमारा question है, यह NATO के बारे में है, यह NATO की meeting के बारे में है, अब हमा अगला हमारा question है कि France का यह G7 group है, इसकी meeting हुई थी, फ्रांस में यह कब हुई थी, यह भी हमारे लिए important नहीं है, चीन के राष्टपती कौन है यह पूच सकते हैं, उस समय चीन के Supreme Leader हुआ करते थे तब पूचा था, अब यह चीन के राष्टपती है, तो चीन के President है इस समय शी जिन पिंग, ठीक है, और यह निश्चित काल के लिए हैं, ठीक है, रिप्लेस तहीं होगे अभी, गोवा मंतराले ने क्या चीज़ खारिज कर दी थी, यह outdated current affair है, BPSC में नहीं आएगा, contribute अगर होगा international relations में तो किसकी वज़े से नहीं होगा, यह हमको पताना है, यह यान में अच्छे संबंद होगे, लेकिन अगर aggressive nationalism रहेगा, तो जरूरी नहीं है कि संबंद अच्छे हो, तो option B, यहाँ पर सही है, अगला है कि BSF की स्थापना कब हुई थी, BSF को स्थापित किया गया था 1965 में, option A, यहाँ पर सही है, 1965, अगला question है कि भारत की कुल जनसंख्या कि इतनी है, 2011 census के हिसाफ से total number पूच सकते हैं, वैसे तो आपको बता है कि World Bank के अगर को रिपोर्ट आई तो ही total number पूच सकते हैं, या तो, मतलब absolute number बहुत कमाता है, यह सब चीजें पहले आती थी, 2011 census के हिसाफ से इंडिया के population इतनी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, आपका station है, कोचीन में, ठीक है, कोचीन, Wellington Island वहाँ पर है, कोचीन में, अगला है हमारा, कि Dynamite Limited Center कहाँ पर है आपका, तो Dynamite Limited Center है आपका, Genome Valley, हाइदरबाद में, option number B, इनमें से कौन सा country, G8 का सदस्ट नहीं है, G8 अब G7 रह गया है, G7 अब क्यू रह गया है, क्योंकि रश् चीन की समचार agency का नाम बताईए, तो ये outdated question है, जब कभी चीन की agency news में रही होगी, तो ये हमसे पूछा गया है, अब चीन की कौन सी एक news agency थी, इस बार news में, जिनुवा थी, ठीक है, आपकी 5 मंत में करीब, जिनुवा ने क्या किया है, कि दो robots बनाए है, ठीक है, robot anchor बनाए एक male बनाए है, एक female बनाए है, तो वो robot anchor जो है news read करते हैं, जिनुवा में, तो ये आप अभी के लिए ध्यान रख सकते हैं, ये चाइनीज news agency तब के समय के महारे लिए ज़रूरी नहीं है, इन में से किस country की सरकार की report को हम लोग yellow book के नाम से जानते हैं, तो yellow book किसकी होती है फ्रैंस की, option number A है, हमारा अगला question है कि भारती जीवन बीमा निगम की स्थापना कप की गई थी, LIC की स्थापना 1 सितंबर 1906 को ही थी, ठीक है, आप ये राद रख सकते हैं, MR कुमार इस समय head है, ठीक है, हमारे IRDAI, जो insurance regulatory body है हमारे यहाँ पर, ठीक है, उसके अध्यक्ष सुभास चंद्र खुंटिया, ठीक है, सुभास चंद्र खुंटिया, अगला हमारा question है कि भारत में पहला कानून विश्विदयाले कब स्थापित हुआ था, August 1887 में आये था, स्थापित हुआ था, बेंगलूरू में, ठीक है, option number C, हमारे भारत रतन की लिस्ट में अभी तक किस foreigner को भारत रतन दिया गया है, तो भारत रतन मिला है Nelson Mandela को, option बर, यह यहाँ पर सही है, अगला question है कि पुलिजर पुरुसकार निमलिकित में से किस चेत्र समदित है, तो यह जर्नलिजम में दिया जाता है, जर्नलिजम की भी इसमें इनों लोगों ने 30 के करीब कटेगरी चीज बना रखी है, exact number ने मालू मुझे, लेकिन दिया जाता है, ठीक है, इसमें एक कटेगरी जो है, हम से exam में कई बार पूछी जाती है, वो है, कि आपकी novel की छेत्र में, यानि कि novel की कटेगरी में, पुलिजर पुरुसकार किसे मिला है, novel की कटेगरी में, पुलिजर पु राधा मोहन कब जो ही किस से associated है, राधा मोहन कब सम्मंदित है आपका polo से, ठीक है, आगों कोई comment section में लिखकर बताइए कि इन में से ऐसा कौन सा शाशक है, जिसकी मृत्य हो गई थी, polo खेलते हुए, ठीक है, polo या चौगान खेलते हुए, किस साशक की मृत्य हुई थी, अगला question है 1984, यह किस ने लिखी है, 1984 लिखी है George Orwell ने, यह कब लिखी कही थी, 1949 में, पुरानी novel है, तब भी याद रख सकते हैं इसको general knowledge के लिए, अगला question है कि कौन सा UN परिशत का स्थाई सदस से नहीं है, तो आप देखो कि UN Security Council वाला question बार-बार repeat होता है, France है, Great Britain है, China है, UK है, UK मतलब Britain, आपका US है, रशिया है, जर्मनी नहीं है, ठीक है, ASEAN का मतलब कहा, What is meant by ASEAN, ASEAN का आपका मतलब है Association of Southeast Asian Nations, ठीक है, Association of Southeast Asian Nations, option number C, G8 समू का सदस से कौन सा नहीं है, यह हमको बताना है, तो Spain सदस से ना पहले था ना भी है, अब G7 के नाम से G8 जाना जाता है, क LTT का पूर्ट रूप क्या है, तो यह लिट्टे जो आई-news में रहा था, तब की बात है, अब मार लिए उतना important नहीं है, LTT का full firm है, Liberation Tigers for Tamil Elam, option number B यहां पर सही है, अगला question है कि G15 क्या है, G15 अभी भी G15 के नाम से जाना जाता है, जबकि अब member इसके 18 हो चुके हैं, ठीक ह का purpose क्या था, तो इसमें जितने भी developing countries थी, उनका यह organization बनाया गया था, ठीक है, इसमें Kenya जैसे भी देश शामिल हो गया है, अगला question है कि 123 आपका agreement किस सम्मधित है, 123 agreement सम्मधित है, इंडिया अमेरिका से, ठीक है, इंडिया अमेरिका से, लब इंडो-US से, American Act वो कौन से था जो इंडो-US nuclear agreement में यह जो चर्चा में आये था, यह हमसे पूछा है, तो अब यह nuclear agreement हम लोग कर रहे हैं, US के साथ ना ऐसा कूछ है, विससका इंसर हाइड act है, आपको पता दे रहे हैं, option number B, अब यह important नहीं रहेगा, ठीक है, special economic zones policy के तहत नंदी ग्राम में किसको जो है investment कर commitment मिला था, तो यह हमसे पूछा है, सलीम ग्रोपिस का answer है, लेकिन अब भी important नहीं है, euro कब launch हुई थी, euro launch हुई थी आपकी 1999 में, ठीक है, यह outdated fact है, अब आपके लिए ज़रूरी नहीं है, क्योंकि World Bank की report अब बदल गई होगी, यह 20 साल पहले की report की साब से है, यह question हो सकता है ठीक है, उस समय पूछा गया था कि बांगलदेश की संसद में महिलाओं के लिए कितना अरक्षन है, उस समय निल था, यानि की 0 था, अब जो है 50 seat यहाँ पर reserve कर दी गई है, total कितनी होती है, वहाँ पर 350, ठीक है, और वहाँ की संसद को बोलते क्या है, यह अगर आपसे पू इस योजना यह पुरानी है, आप इस साल जो भी योजना आई हो, रेले से रेलेटेड वह याद करेंगे आपकी बार के लिए, for example, जैसे उन्होंने मिशन थर्ष्ट चलाए था, ठीक है, मिशन थर्ष्ट, मिशन सत्यनिष्था चलाए था, रेलवे ने, 2018 में, तो दोनों को इर्वाचन छेत्र का लोग सबह चुनाओ, 2004 का अब नहीं पूछा जाएगा, उसके अलाबा, यह स्पीट पोस्ट सर्विस कब शुरू की गए थी, यह इंपोर्टन हो सकता है, 1986 में आई थी, क्योंकि कोरियर सर्विस को हमारी इंडिन पोस्ट जो है, बीट करना चाहती थी सरुप्रधन दूर्भाष यह हमेशा इंपोर्टन रहेगा, हम लोग हमेशा क्यूरिस रहेंगे इसके बारे में, सबसे पहला दूर्भाष यानि हम इसे में टेलिफोन की बात कर रहे हैं, हैंड हैल्ड मोबाइल फोन के बारे में नहीं, टेलिफोन आये था 1982 में, ठीक है, और हमारा मोबाइल फोन का बाय था, हैंड हैल्ड वायरलेस टेलिफोन का बाय था आपका, 1995 में, ठीक है, अगला हमारा क्वेशन है यहाँ यहाँ पर, यह भी not relevant है क्योंकि इसमें agriculture, mineral का data included है, और कुछ ऐसी चीज़ included है, जो आप बिलकुल ही बदल चुकी है, आगे हमारा क अगला कोशन है कि 2G spectrum में, जब तो 5G आ गया है, 2G में पूछा गया था कि G का क्या मतलब है, तो G generation है, ठीक है, generation, अगला कोशन है कि कौन सी number की राध्धानी train सबसे लंबी दूरी तय करती है, तो यह है त्रिवेंदम Central, 1, 2, 4, 3, 1, त्रिवेंदम Central, सबसे लंबी non-stop दूर राध्धानी ना होता, तो हमारी जो विवेग Express है, उसका रूट सबसे लंबा है, उसको बोलते हैं, डिबरुगड से लेकर आपका कन्या कुमारी तक जाती, डिबरुगड कन्या कुमारी Express जो है, यह सबसे तेज है, हमारा अगला कोशन है, हापर कि 2011 इंसेस में finger printing और iris mapping ज गई थी, अगला कोशन यहां पर हम से पूछा है, उस समय के हिसाब से पूछा है कि 2010 तक कि स्टेट गवर्मेंट ने अपने ULBs में 50% reservation इंशोर किया था, ठीक है, अर्बन लोकल बॉडिस में, अर्बन लोकल बॉडिस के अगर हम आज की हिसाब से बात करें, तो आंध्र प इस में, ठीक है, तो आप इनको याद कर लिजेगा, यही पूछते है कि कौन नहीं देता है, ठीक है, तो यह याद रख सकते हैं, अब आहन के बारे में पूछा है, यह relevant नहीं है, ठीक है, अब आहन अभी हमारे लिए relevant नहीं है, यह है किसका answer है, International Court of Justice का option number A, मा दुमें यह इस में दीवस हम लोग को मनाते हैं, जिदिन चासा नहरू का बड़े मना डालते हैं, ठीक है, 14 November को, अब उनको पताना है यहाँ पर की राध्धानी कौन सी नहीं है, which of the following is not a capital, Canberra तो अस्ट्रेलिया की capital है, ठीक है, Wellington यहाँ पर New Zealand की capital है, और रियाज जो है यह साउधी capital ह है, ठीक है, सिड्नी यह शहर है, उस्ट्रेलिया का, यह capital नहीं है, ठीक है, हलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार, फिर से हमारे चैनल पर इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे BPSC Pre-Examination से previous year question की पूरी सिरीज को, जो कि Indian quality topic पे होंगे, जितने भी question अभी तक आए हैं BPSC Pre-K के अंदर, वो सारे के सारे हम देखेंगे और साथ ही इस बात को समझने की कोशिश करेंगे, कि Indian quality की book को पढ़ते समय कहां कहां पर हमको ध्यान देना होता है, और current affairs की क्या importance होती है, आपके pre-examination में quality के अंदर भी, आगे पढ़ने से पहले हमारे सभी subscribers के लिए information है कि study for civil services channel की तरफ से कई सारे paid course समय समय पर चलते रहते हैं, इस समय हम तीन upper PCS और एक lower PCS exam को serve कर रहे हैं, इसके अलावा कई सारे free initiative और video notification के लिए आप YouTube पर rely ना किया करें, हमारे चार अलग-अलग group चलते हैं, जो कि free के होते हैं टेलिग्राम के अंदर, direct link आपको description के अं तो चलिए इसमें start कर लेते हैं, judge of the supreme court may resign his office by writing to, मान लीजे कोई supreme court के judge हैं और उनको देना है अपना resignation, किसको resignation दे सकते हैं वो, तो ये resignation देंगे president को, option A, तो ये topic of important होता है, कि कौन किसको अपना resignation देता है, सारी बड़ी बड़ी post के बारे में आप कम से कम इतना तो पढ़ी लीजेगा, who was the chairman of the first backward classes commission, पिछडी जातियों पर analysis बगरा करने के लिए कि कितनी है, कितना इनको reservation देना चाहिए, एक commission बना था, उसके सबसे पहले chairman कौन थे, तो ये थे काका साहब का लेकर, option B, the chairman of the state public service commission, SPSC, जो कि हर state के लिए लग होता है, इसके chairman को किसके द्वारा point किय जाता है, तो ये appoint किया जाता है, उस concerned state के governor द्वारा, option C, in order to be chosen as a member of log sabah, a person must not be less than the age of, अगर लोग सबा के लिए पूचा है, कि आपको उसमें अगर participate करना election में, और आपको वहाँ पे सदस्ता हासिल करनी है, election के बाद, तो आप कम से कम कितने साल के होने चाहिए, 25 साल के, अ वहाँ पे आंसर होता, 30 साल, इसके लावा, बाकी सारी eligibility आप कम से कम ये थोड़ा पढ़ सकते हैं, citizenship of India वहाँ पे तो compulsory होगा, लेकिन age related matter कम से कम आपको वहाँ पर पढ़ना ही है, the governor of the state is appointed by, तो governor को appoint करते हैं, president, option C, कई बार इसी कारण से governor की post चर्चा का विशह बन जाती है, कि अगर governor की position state में सबसे उपर है, तो इसको center वाले क्यों appoint कर रहे हैं, ये तो एक तरीके से biasness हुई, कुछ लोग देते हैं इस प्रकार का logic, in which article of the constitution of India was the provision of reservation of SCST, इन लोग सबा मेड, schedule caste के लिए reservation की बात होती है, लोग सबा के अंदर की वहाँ पे जितनी भी सदस हैं, इतने percent आपके SC या फिर ST से आने ही चाहिए, ये बात कहां पे लिखी हुई है, article number 330 में, option A, the president, president के बारे में आपको correct answer select करना है, कि उनके बारे में क्या कहा जा रहा है, is not a part of parliament, तो देखिए होता क्या है, अगर center level पे आप parliament की बात करें, तो उसके तीन part होते हैं, लोग सबा, राज सबा और president of India, और president of India integral part होते हैं, center level के parliament के, लेकिन वो कभी parliament में बैठते नहीं है, उनको अलग से राष्टपती भवन और सारी सुक्सुविधाएं दी जाती हैं, लेकिन उनको part of parliament ही माना जाता हैं, तो इसका answer क्या हो जाएगा, is a part of parliament, option B, जो लोग C के साथ जाना चाते हैं, वो जरा ध्यान दे, लिखा हुआ है, and sits in the parliament, तो जैसे कि मैंने पहले बोला, कि वो parliament में बैठते नहीं हैं, उनको राष्टपती भवन अलोट किया जाता है, 5 साल के लिए, which one of the following articles direct the state government to organize the panchayat, तो panchayat organize करना है, सारी state government को, जितने भी राज्यें, उनको कम से कम ये तो करना ही करना है, ये बात लिखे हुई है, DPSP में, article number 40 में, option B, यहाँ पे article पूँचा है, कई बार ये पूच देते हैं सीधे सीधे, कि panchayat को सबसे पहली बार mention कहां पे किया गया था, तो DPSP में, वो भी गांधियन principles के अंदर, in which year, did the state of जारखंड come into existence, तो जारखंड के बारे में पूचें, आप से चाहे 36 गड़ के बारे में पूचें, चाहे उत्तराखंड के बारे में क्यों ना पूचें, तीन के तीनों राज्यों को एक ही संड में लागू किय गया था, सन 2000 में, और अगर इस स्पेसिफिकली जारखंड की बात करें, तो उसको सबसे लेट मिलाया गया था, 15 नवंबर 2000 को, एक बार UPPCS में ये भी पूचा गया है, in which one of the following years was सरकारिया कमीशन, तो पहली बात तो सरकारिया कमीशन क्या था, समय समय पर provisions change होते रहते हैं, सेंटर स्टेट रिलेशन के, कि सेंटर स्टेट पे किस हद तक कमांड कर सकता है, और कितनी independence उनको देनी चाहिए, इन सब चीजों के provisions समय समय पर बदलते रहते हैं, और इन सब का ध्यान कौन रखता है सरकारिया कमीशन, अगर आप से ये पूचें कि ये कब बना था, तो 1983 म लेकिन अगर इस बारे में आप से ये पूचें तो इसने अपनी रिपोर्ट कब सब्मिट करी थी, रिपोर्ट सब्मिट करी थी साल 1998 में, सौरी, 1988 में, 5 साल के बाद, तो option number E यहां से correct होगा, कि none of these above, Under which one of the following articles is the formation of finance commission laid down, तो finance commission की बाद कहां पे की गई है, article number 280 में, option A कई बार exam में यह भी पूचा गया है कि finance commission किस प्रकार की body है, तो constitutional body है, जिस किसी body के बारे में article define होता है, उसको constitutional निकाए कहा जाता है The attorney general of India is appointed by, तो attorney general को कौन अपॉइंट करते हैं, इंडिया में जितनी भी बड़ी पोस्टें होती हैं, चाहे वो constitutional level पे हो, और कुछ कुछ non constitutional level पर भी होती हैं, उन सभी को अपॉइंट करते हैं, president, तो आप इनकी list बना लीजे कि कौन कौन सी पोस्टें, president के द्वारा पॉइ Delhi is, दिल्ली के बारे में बताना है कौन सा statement सही है, a state, वो राज यो तो नहीं है, union territory बिलकुल है, और ऐसी union territory है, जहाँ पे मुख्य मंत्री भी बैठते हैं, और आपके lieutenant governor भी बैठते हैं, इसका मतलब यह हुआ कि वहाँ पे विधान सभा होती है, दिल्ली में कितनी विधान सभा सीटे हैं, क्या आप में से कोई बता सकते हैं, comment करके, यहाँ पे फिलाल option B होगा, planning commission इजा, तो planning commission जिसको साल 1950 में बनाया गया था, और किसलिए बनाया गया था कि government of India के जितने भी minister है, prime minister को include करते हुए, उनको advice वगरा देने के लिए कि उनको अपनी policy किस प्रकार बना नहीं हैं, तो option number C यहाँ से correct हो गया, it was an advisory body, the constitution of India was adopted by, तो constitution of India को किस ने adopt किया था, उसी ने adopt किया था, obvious सी बात है, जिनों ने इसको बनाया था, constituent assembly ने, option A, कई बार exam में यह भी पूचा जा चुका है कि कौन सी date को exact date पूची गई है, बलकि इनको adopt किया गया था, तो 26 नव बनाते हैं, constitution day भी, India is a sovereign country because the preamble of constitution starts with, India एक sovereign country है because उसका constitution जो है, उसमें एक chapter है, preamble, क्या लिखा है, उसमें सबसे पहले, लिखी तो उसमें काफी कुछ चीज़े हैं, लेकिन सबसे पहली heading उसमें है, we the people of India, यानि कि जो आपका constitution है, वो आम जनता को ही समर्पित है, option D, any money bill can be introduced in, तो money bill पे राज सबा का रोल काफी कम होता है, यह बात काफी विवादास पत भी बन जाती है, कि अगर आप उसको upper house मान रहे हो, तो money bill में power क्यों नहीं दे रहे हो, तो यहाँ पे reason इसका यह है, कि money bill सिर्फ लोग सबा में originate हो सकता है, option B, fundamental right of citizens are covered in, तो fundamental right included है, 12 से लेकर 35 तक के सारे article में, और 12-35 उसमें included होते हैं, option A यहाँ से correct हो गया, पंचायती राजी दा subject of, तो यह तो by common sense सी बात है कि पंचायती राज किसका हिस्सा होती है, local self government का, यानि वो हर state के लिए अलग provisions उसमें होते हैं, तो obvious सी बात है, यह state list का topic है, option C, union list, state list और concurrent list के जितने important topics हैं, आप उन सभी की list बना लें, यह PCS plus one day exams में, काफी ज़्यादा question इस section से आते हैं आपके, which one of the following articles of Indian constitution is directing the states to organize village पंचायत, repetitive question है, मैंने अभी अभी इसका answer बताया था, कि पंचायती राज की बात सबसे पहले DPSP में हुई थी, article number 40 में, option B, judicial review means that the Supreme Court, तो judicial review का simple मतलब यह है, कि मान लो कोई apex court है, सबसे बड़ा court, इंडिया में इसको Supreme Court कहते है उनसे कोई गलती हो गई और उन्हें इस बात का एसास हो गया, तो उनके द्वारा जो भी judgment पहले दिया गया था, उनको वो reverse कर देंगे, और उसको हो सकता है, invalid भी बता दें, तो यहाँ पे answer क्या हो जाएगा, can void the law made by any state, यहाँ पे state का मतलब राज नहीं है, किसी देश की ब बनाया, तो वो उसको अगर उनको अच्छा नहीं लगा, सम्विदान के against लगा, तो वो जाके उसको null and void कर सकते हैं, और इनसे कोई गलती हो गई, तो अपने law को null and void कर सकते हैं, यह भी है, तो option D, principles of welfare state are discussed in, welfare state का simple मतलब यह है, कि जो भी सरकार है, चाए वो राज जिक्की हो चाए वो center level पे हो, उनको जनता के हित में काम करना चाहिए, और उनका main focus वही होना चाहिए कि जनता का विकास, तो यहाँ पर यह बात सबसे पहले कहां mention है, constitution में DPSP यानि Directive Principle of State Policy में mention है, option A, the election of a speaker of log sabah is by, तो log sabah को कौन elect करता हैं, यह बताए लोग sabah कहां के chairman होते हैं, तो यह लोग sabah के होते हैं, तो obviously बात है, उनके जितने भी members हैं, चाहिए वो elected हो, चाहिए वो nominated हो, participate करेंगे, राज sabah वाले इसमें participate नहीं करते हैं, तो option number C, यहाँ से एकदम correct हो गया, the president of India can be removed by, तो president of India को remove तभी किया जा सकता है, जब वो ऐसे कुछ काम कर रहे हो, जो कि समविधान के एकदम against हो, तो इसके लिए एक process initiate किया जाता है, जिसका नाम होता है, महाभियोग या फिर impeachment, अगर impeachment आपके option में directly नहीं दिया गया है, तो आप जाएंगे parliament के साथ, option D, because अगर आप impeachment को support ही नहीं करोगे, तो वो कहाँ से initiate हो पाएगा, In India, any person who is not the member of either house, इंडिया के अंदर मान लीजे कोई person है, वो किसी भी house का member नहीं है, ना ही लोगसभा का, ना ही राजसभा का, तो क्या उसे minister बना सकते हैं, और अगर बना सकते हैं, तो क्या उसके लिए कोई time limit है, कि इस particular time के अंदर आपको member बनना ही बनना है, तो जी हाँ बिल्कुल ऐसा ही होता है, इंडिया के अंदर permission तो है कि आप minister बन सकते हो, लेकिन 6 महिने के अंदर आपको membership लेनी ही पड़ती है, चाहे तो लोगसभा की या फिर राजसभा की, तो यहाँ पर समय पूचा है, तो आप बता देंगे option B, 6 months, the maximum time interval between the two session of parliament, यह session एक है, यह session मतलब जादा से जादा कितना gap हो सकता है, तो 6 महिने से जादा वो gap नहीं होना चाहिए, अगर मान लीजिए एक session आपका चालू हो गया है, तो 6 महिने बाद आप दूसरा start कर दीजिए, अगर पहले वाले का result नहीं निकल पा रहा है तो, तो option B यहाँ से एकदम सही हो गया, constitution है, क्या fundamental right के कारण बोलते हैं, क्या इसलिए बोलते हैं कि लोगों को यह अधिकार होता है, कि वो अपनी सरकार खुद चुन सकते हैं, और satisfactory ना मिलने पे आप उसे गिरा भी सकते हैं, तो क्या यह reason है, तो जी हाँ exactly यही reason है, यह बांकी की तीन चीज़ें आपको world के किसी constitution में मिल जाएंगी, लेकिन यह चीज़ मिल जाए, कि लोगों को अधिकार होता है, यह बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, तो इसलिए इंडिया की democracy को अलग माना जाता है, तो option C, यहाँ से correct हो गया, the president can proclaim national emergency based on, अगर राष्ट पती कोई अधिकार है, कि वो देश पे आप आतकार लगा सकता है, तो किस बेसिस पे लगाएगा वो, armed rebellion, armed rebellion का मतलब है कि अगर मान लीजे कोई सेना है देश की, उसी ने विद्रो कर दिया, कि हम आपके रक्षा नहीं करेंगे, instead हम आपी को नुक्सान पहुचाएंगे, external aggression, किसी देश ने हमारे उपर आकर्मन कर दिया, war, मतलब युद्ध चल लाए, या इन में से सभी, तो correct answer होगा, इन में से सभी, अब जब national emergency की अगर बात चली गई है, तो इसके बारे में आप एक चीज़ और जान लीजिए, कि पहले एक चौथा कारण भी हुआ करता था, जिसके कारण national emergency लगा दी जाती थी, वो सब्द है आपका internal disturbance, internal disturbance है, इसका इस्तमाल, मतलब इसका जो misuse आपको कहना चाहिए, इसका काफी ज़्यादा किया था, इंद्रा गांधी जी ने, जब उन्होंने 1975 से 77 के बीच में, देश में emergency, सिर्फ internal disturbance को दिखा करके लगाई थी, वैसे तो अधिकार प्रेसिडेंट का होता है, लेकिन credit उन्ह membership का सवाल है, सवाल in the sense की लोग सबा में कौन से राजिस से कितने ज़्यादा member आते हैं, तो किसको second and third इस्थान प्राप्त है, तो हम लोग generally क्या करते हैं, कि सिर्फ first वाला और last वाला याद कर लेते हैं, बाकि सब को छोड़ देते हैं, लेकिन यहाँ पे आप बिहार PCS की बात कर रहे हैं, तो बिहार से कोई question ना आए, ऐसा कैसे हो सकता है, तो यहाँ पे जो second number है वो मिलेगा बिहार को, third number मिलेगा महरास्ट को, तो option A यहाँ से correct हो गया, तो आप कोई भी fact याद कर रहे हूं, अगर बिहार की उसमें बात हो रही है, तो वो fact भले important हो चाहे ना हो आपको वो याद रखना ही रखना होता है, लोग सबा can be dissolved before its normal period by, जो लोग सबा होता है उसको temporary house बोलते हैं, और इसलिए बोलते हैं क्योंकि उसको dissolve कर सकते हैं, कब dissolve करेंगे, तो इसको dissolve करने का अधिकार होता है प्रेसिडेंट के पास, लेकिन प्रेसिडेंट अकेले यह decision नहीं ले सकते हैं, उनको advice से यह होती है, council of minister की, तो option C यहां से correct हो गया, president on the advice of council of minister, इन लोग सबा, any candidate loses their security if he has not secured, तो इसका answer क्या हो जाएगा, none of these, मैं इसका answer आपको बता देता हूँ, मान लीजे कोई यह बंदा, लोग सबा election के लिए खड़ा हुआ है, तो सबसे पहले इ जमानत देनी पड़ेगी, मतलब आज़र security जमा करनी पड़ेगी, election office में, अगर यह general का है तो, मान लीजे इसकी category आपको, OBC या फिर SCST मिल गई, तो जमानत की तोर पर सिर्फ 12,500 रुपए देने पड़ेंगे, यह तो हो गई एक बात, अब यह जो रुपए हैं, यह वापस मिल जाते हैं, जरूर से जरूर, लेकिन यह रुपए कमिशन के पास जमा भी हो सकते हैं, अगर उसको one-sixth vote ना मिले तो, मान लीजे एक लाख टोटल वोट पड़ें, तो 16,600 अगर इसको नहीं मिले, तो यह रुपए हो जाएंगे जब्त, तो यहाँ पे एक लाख का 16,600 कि जो कि प्राइम मिनिस्टर के अंदर कारे करती है, तो इसकी responsibility होती है, लोगसभा के प्रती, लेकिन अगर लोगसभा option में नहीं है, तो आप जाएंगे Parliament के साथ, option D यहाँ पे correct हो जाएगा, At present, the allocation of seat in the लोगसभा for all the states are based on, आज के टाइम पे कौन सा ऐसा census है, 2011 जैसे census हुआ, तो ऐसे कौन से साल की जनगरना है, जहाँ पे, जिसके अधार पे, लोगसभा में कौन सा राज जी कितनी seat प्राप्त करेगा, इस बात की जानकारी है, तो यह census है, आपका 1970 का, option C यहाँ से correct हो गया, और एक बात और बता दू, साल 2026 तक, इंडिया में, जितने भी लोगसभा की seat हैं, वो as it is रहेंगी, वो change नहीं होगी, मान लिजे, UP में आज 80 हैं, तो 2026 तक आपको 80 ही याद रखना है, जब 2026 आएगा, तब यह data हो सकता है, बदल जाए, If a speaker of any state has to resign, then his resignation is submitted to, यहाँ पे state का मतलब है राज, यहाँ पे वैसे तो technically house होना चाहिए, because speaker होते हैं, वो लोगसभा में speaker होता है, जो राज सभा में होते हैं, वो हमारे vice president जी बैठते हैं, जो उसके head होते हैं, तो यहाँ पे technically होना चाहिए था house, तो चली house मान के इसका answer दे देते हैं, मान लोग कोई एक house है, उसके speaker को अपना resignation देना है, किसको दिया जाएगा वो resignation, तो वो दिया जाएगा अपने subordinate को, मतलब deputy speaker को, option C, the right to dissolution of राज सभा has to be with, यह पहली बात तो question ही गलत है, राज सभा को कहते हैं, permanent house of the country, और इसलिए कहते हैं क्यूंकि उसको dissolve नह कर सकते हो, which of the following sequence is true about preamble of constitution of India, preamble के बारे में कौन सी चीज सही है, identify करके बताईए, तो preamble का जहां तक सवाल है, तो उसमें यह सारे keyword आपको ध्यान रखने है, sovereign, socialist, secular, democratic और republic, option D, यहां से correct हो गया, secular के बाद democratic और उसके बाद republic, यहां पे socialist, secular, यह सब 1976 में insert करे गए थे, 42 में constitutional amendment के अंदर, बाकि सब पहले से थे, तो option D, यहां से सही माना जाएगा, who is the leader of लोग सभा, तो लोग सभा के leader के बारे में एक चीज़ ध्यान रखिए, लोग सभा का जो leader होता है, वो prime minister होता है, यानि कि इस समय हमारे मोदी जी, option B, लेकिन वहां पे जो सबसे ज़्यादा powerful होता है, वो होता है speaker, तो speaker और prime minister में कुछ लोग confuse कर जाते हैं, तो यहां पे अगर पूच दें, कि यहां पे chief officer करके या फिर जो सबसे उपर होता है, ऐसा कुछ करके तो उसका answer होगा speaker, 38 number सवाल, the joint sitting of the parliament can be called, मतलब जो parliament का joint session होता है, मतलब एक ही कमरे के अंदर, लोग सभा के भी लोग बैठते हैं, राज सभा के भी लोग बैठते हैं, ऐसी situation निमली खित मे से कब arise होती हैं, तो ऐसी situation तब ही arise होती है, जब दोनों, मान लीजे ये लोग सभा का बंदा है, ये राज सभा से आया हुआ है, और इन दोनों के बीच हो गया मतभेद, और मतभेद का कारण है एक bill, तो इस bill के कारण काफी जादा मतभेद हो रखा है, और कार प्रनाली पे एकदम effect पढ़ रहा है, तो सबसे पहले क्या होगा, कि बुलाई जाएगी joint sitting, मतलब एक कमरे के अंदर बैठ के बात कर लो, joint sitting बुलाता कौन है, तो president of India, और joint sitting को preside कौन करता है, तो वो है speaker of लोग सभा, ऐसी situation का बराइज होती है, बिल के कारण होता है ऐसा, election से कोई मतलब नहीं है, आप election करवाने के लिए दोनों house को एक साथ थोड़ी ना खड़ा कर देंगे, constitutional amendment bill, अलग अलग अपने house में रह के पास करते हो, एक साथ नहीं आते हो, तो option 4 यहां से एकदम सही हो जाएगा, लेकिन आपको code के form में बताना है, तो only for जहां पे है, आप उसको tick option D को tick करेंगे और आगे बढ़ेंगे, creation or dissolution of legislative council, आप जानते हैं कि मान लीजे ये कोई एक राज है, अब इसके अंदर legislative assembly यानि की विधान सबा, ये तो अनिवारे रूप से present होगी, लेकिन एक होता है legislative council, अब ये होना ना होना, राज के उपर depend करता है कि वो इस council को चाहता भी है कि नहीं, any state can be done by, तो यहाँ पर जैसा कि मैंने पहले बताया कि सब कुछ depend करता है कि legislative assembly वाले जो members हैं, वो इस बात को लेके कितने serious हैं, तो सबसे पहले क्या होता है कि जो भी legislative assembly वाले हैं, वो central parliament से जाके request करते हैं, कि हमको बनाना है मतलब council, तो यहाँ प्यान सब जा legislative council, विधान परिशत निमले कित में से कहां पे है, तो बिहार में तो है, दिल्ली में नहीं है, इमाचल में नहीं है, केरल में नहीं है, तो option 4 यहाँ से correct हो जाएगा, मतलब जहां पे केवल 4 लिखा है, option D, कहां पे legislative council है, कहां पे नहीं है, यह आप latest data के इसाब से याद रख legislative assembly है, किसी राज़ की वहाँ पे election का क्या procedure है, कैसे election होगा, क्या क्या बातें आपको ध्यान रखनी पड़ती है, यह सब चीजें कहां पे लिखी हुई है, यह सब चीजें आपको मिलेंगी, article 170 में, option A, the governor of Uttar Pradesh has directed the speaker to summon the session, UP के governor है, उन्होंने जो राज़ की legislative assembly है, उनके speaker को एक निर्देश दिया, कि session को बुला लो, call upon कर लो, ऐसा उन्होंने किस power के base पे किया, और यह power कहां पे mention है, तो इसका answer आजाएगा, 175-2, आप जानते हैं, किसी भी राज़ के अंदर, donor की वही position होती है, जो की के अंदर में राष्टपती के बराबर होती है, वो nominal head होते हैं, उस concerned state के, तो इस अधिकार से उन्होंने ये काम किया, और यह अधिकार 175-2 में आपको मिल जाएगा, option C, The Planning Commission was formed, Planning Commission कब बना था, तो यह बना था, साल 1950 में, कई बार यह exact date के साथ भी पूचा जा चुका है, UP, PCS वगएरा में, तो 15 March 1950 आप याद रखेंगे, Who finally approves the agenda of 5-year plan, कोई 5-year plan मान लीजिए, आज की date में लागू हो गया, तो इसमें क्या क्या होगा, ये बात कहां से decide होती है, तो ये बातें decide करता था, मैं बोलना हूँ था, विकाउज आज की date में ना तो Planning Commission न ना ही NDC है, तो इसका answer तो NDC आ जाएगा, National Development Council, option C, What is the nature of Planning Commission, तो ये तो repetitive question है, इसका answer मैंने आपको बता दिया है पहले, ये एक advisory body है, option B, The chairman of the Planning Commission of India is, तो जो Planning Commission हुआ करता था, 2015 के पहले, उसके जो head होते थे कौन थे वो, उसके head होते हमारे Prime Minister जी, option B, The Constitution of India was adopted by the Constitution Assembly on, तो Constitution Assembly जो थी, जो की Constitution बना रही थी, उसी ने उसको adopt कर दिया, कब किया था ऐसा, 26 November 1949 को, और इस दिन हम Constitutional Day भी मनाते हैं, option ने यहां से correct हो गया, Fundamental Duties are added by, तो Fundamental Duties का bad करी गए थी, 42 में समविदान संसोधन के अंदर, option C, इसमें सही चला जाएगा, इसको mini Constitution भी कहते हैं, और आप किसी भी अग्जाम में appear हो रहे हो, चाहे वो PCS हो, IES हो, या फिर कोई Monday अग्जाम क्यों ना हो, इसके बारे में जरूर पढ़के जाना च केंद्रिय मंत्री मंडल का कोई एक मंत्री है, मान लीजे ये, इसकी responsibility किसके प्रती होती है, तो ये मैंने आपको बता दिया है कि लोग सभा के प्रती होती है, अगर लोग सभा option में नहीं है, तो आंसर होगा Parliament, अगर लोग सभा है, तो आंसर वो होगा, यहाँ पे होगा option D, The President of India has no power to, President of India की powers कुछ लोग बड़े आसानी से पढ़के चले जाते हैं, लेकिन उनकी limitation पे कोई ज़्यादा ध्यान नहीं देता, तो पूछ लिया आप से limitation, तो उनकी limitation क्या है, क्या वो सजामाफ कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, वो बिलकुल कर सकते हैं, remove the justice of court, ये नहीं क आने के लिए impeachment नाम का process होता है, option B यहां से एकदम सही हो जाएगा, राज सभा is called permanent house, because, राज सभा को देश का permanent house बोलते हैं, क्या कारण है इसके पीछे, तो इसके पीछे ये कारण है कि इसको dissolve करने का अधिकार किसी के पास भी नहीं होता, नहीं President के पास, नहीं PM के पास, त option B यहां से एकदम correct हो गया, according to the constitution of India, legislature of state include, state legislature के अंदर कौन कौन लोग आते हैं, तो इसका correct answer हो जाएगा कि legislature, जो state की होती है उसके अंदर, legislative assembly यानि की विधान सभा, ये तो अनिवारी रूप से आती ही है, लेकिन legislative council भी आ सकती है, अगर उस concerned state में इसकी जगह है तो, इस प नहीं हो सकती, लेकिन governor तो होते ही हैं, तो ये तीन चीज़ें जहां पे दिख रही हैं, वो आला option आपका correct हो जाएगा, तो governor, legislative assembly and council where it exists, तो यहां पे विकल्प number 4 सही हो जाएगा, और ये कहां पे है, तो option D में, the word cabinet of minister is used one time in the constitution, जो cabinet होता है, इस word को constitution में सीधे सीधे इस्तिमाल कर रखा है, किस article में किया गया है इसको, तो इसका answer क्या हो जाएगा, article 352, article 352 जो है आपका, वो emergency purposes के लिए जाना जाता है, कि national emergency कब कब लग सकती है, और क्या इसकी limitation है, लेकिन एक चीज़ लोग भूल जात हैं कि वहाँ पर cabinet term को सबसे पहली बार इस्तमाल भी किया गया था, Indian citizenship cannot be achieved by भारती जो नागरिक्ता होती है, कैसे उसको हासिल नहीं कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कैसे कैसे कर सकते हैं, जन्म से तो वो तो obvious सी बात है आपको मिलेगी, naturalization, प्रा हो जाएं, तो वहाँ के जितने नागरिक हैं क्या वो by default, Indian नागरिक हो जाएंगे, तो जी हाँ ऐसा भी हो सकता है, तो एक ही option बचता है D, लेकिन इसमें लिखा क्या है, चली देख लेते हैं, by deposition of wealth in Indian bank, कोई भारती बैंक में पैसा जमा करके ऐसा नहीं कर सकता है, इस से पहले जो वोटिंग की एज होती थी, 21 साल हुआ करती थी, लेकिन एक constitutional amendment होता है, जहां से इसको घटा के 18 कर देते हैं, उसका नाम बताना है आपको, यह है 61st Amendment Act, जिसको पारित किया गया था दोनों हाउस से 1988 में, और इसको लागू किया गया था 1989 में, option C, How many people are nominated in राजसभा by the President, तो राजसभा में कितने नॉमिनेट होते हैं, 12, और अगर आपसे लोगसभा से पूछ ले, तो वहां से होते हैं, दो, लोगसभा से होते हैं, Anglo-Indian Committee के, और राजसभा से कौन से होते हैं, AS, LS याद रखिए, Art, Science, Literature और Social Science, इनके जो expert होते हैं, इनको President सीधे सीधे नॉमिनेट कर देते हैं, इनको election लड़ने की जरूरत नहीं होती है, तो first general election कब हुए थे, आपको ये बताना है, when was the first general election of लोगसभा held, तो इसका जो answer हो जाएगा, वो आपको correct बता दे रहा हूं, October 1951 से, February 1952 के बीच में हुआ था, ये Wikipedia की information है, तो यहाँ पे correct answer उस समय तो आयोग ने 1950 माना था, लेकिन ये सही नहीं है, तो इसके साब से, वैसे तो आयोग वाला answer आपको C बता दे रहा हूं, लेकिन इस बात को आप याद रखेगा, The Constitution of India है, Constitution of India के बारे में आपको बताना है कि कौन सा statement सही है, More than 300 article, 300 से ज़्यादा article है क्या, तो 395 article थे एक समय पे, लेकिन आज की date में कितने हैं, 480 हैं, Approx, तो यहाँ पे more than 400 articles यहाँ से correct हो जाएगा, Option C In Preamble of the Constitution of India, India is declared as, तो यह भी repetitive question है, यहाँ पे क्या answer हो जाएगा, Sovereign, Socialist, Secular, यह दोनों की वर्ड, 1976 में 42nd Amendment के थुरू आए थे, यह भी मैंने आपको बताया था, और बाकी तीन पहले से थे, तो Option C यहाँ से सही हो जाएगा Which of the following is not a fundamental right, right to constitutional remedy, बिल्कुल है, article number 32 में इसकी जगा भी है, right to property नहीं है, इसको 1978 में 44 में Amendment के तहत खारिज कर दिया गया था, आज की date में यह, legal right है आपका, मतलब आपको court की प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है, अगर आपका कोई political, मतलब properties or related matter है तो, Option B Who holds the executive power of the government by the constitution of India और union government की बात हो रही है, तो execution जितना भी होता है union level पे, वो president के नाम पे होता है, लेकिन करते कौन है, आप सभी जानते हैं, प्राइम मिनिस्टर करते हैं, अपनी council के help से, तो यहाँ पे यह पूछा जा रहा है, hold, मतलब यह power किसके अंतरगत नहीं तहें, तो President of India के अंदर गत नहीं तहें, option है यहाँ से सही चला जाएगा, generally the Prime Minister of India comes from, तो प्राइम मिनिस्टर तो भाई दोनों houses से आ सकते हैं, लोग सभा से भी और राज सभा से भी, तो राज सभा से आखरी बार कौन आए थे, वो थे आपके मनमोहन सिंगी, लेकिन यहाँ पे लिख Prime Minister भारत के कहां से निकले हैं, तो वो लोग सभा से निकले हैं, आयोग ने भी उस समय लोग सभा ही माना था, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि राज सभा से प्राइम मिनिस्टर आ ही नहीं सकते हैं, How many sessions at least are called in लोग सबा तो यहाँ पे कम से कम keyword यूज किया हुआ है और पूँचा है कि लोग सबा में साल में कम से कम कितने session होते हैं तो कम से कम पूँचा है इसलिए इसका answer हो जाएगा 2 times in a year, option B, आयोग ने भी उस समय इसी को माना था लेकिन साल में 3 session होने की constitution में बात लिखी हुई है कि कम से कम 3 session तो होने ही चाहिए Members of Raja Sabah are elected for Raja Sabah के member कितने साल तक के लिए चुने जाते हैं तो यह चुने जाते हैं 6 साल तक के लिए, option C और two-third member retire होते हैं, मतलब one-third member retire होते हैं हर दूसरे साल में यह भी बात आप ध्यान रख सकते हैं Which state has maximum representative in लोग सभा तो जब भी keyword use हो maximum representative और साथ में भले ही लोग सभा, राज सभा, legislative assembly, legislative council किसी की भी बात कर ले अगर top पे है तो वो है आपका अपना उत्तर प्रदेश, option D वहाँ पे 80 लोग सभा की सीटे हैं, 414 विधान सभा की सीटे हैं और बाकी houses की भी आप Wikipedia से सर्च कर सकते हैं The Supreme Court of India was established by तो कुछ लोग चले जाते हैं सीधे regulating act पे और बोल देते हैं 1774 में कोलकाता में बनाया गया था 73 के act के थूँ तो वो आपका Supreme Court of India नहीं था पुली सी चीज नहीं है इसको सम्विधान में जगा मिली हुई है तो यहाँ पे option चला जाएगा D Constitution of India में उसके बारे में जिक्र है फुरी तरीके से The Dissolution of लोग सभा before its normal time can be done by तो यह question repetitive है मैंने आपको बता दिया था इसमें कि लोग सभा temporary house होता है इसको dissolve किया जा सकता है कौन करता है तो president करता है किसकी advice पे तो council of minister और prime minister की advice पे तो option D यहाँ से सही चला जाएगा राष्टपती द्वारा मंत्री प्रश्चद की सला पर For functioning successfully पंचायती राज needs cooperation of पंचायती राज जो की अलग-अलग state के लिए अलग-अलग होती है अगर उनको successfully लगातार चलते रहना है तो किसकी cooperation इसको चाहिए होती है तो पंचायती राज नाम में ही एक keyword चुपा हुआ है पंच, पंच का मतलब होता है आम लोग अगर आम लोग ही साथ नहीं देंगे उसमें तो कहां से चल पाएगी वो तो option A यहां से correct हो गया अगर आपसे यह पूचा होता कि financial wise किसका support चाहिए होता है तो इसका answer उस समय हो जाता state government because fund वहीं से आता है इनको the community development program is started in India in community wise जो development होता था जिसका target union government में लिया हुआ था वो कब बना था यह community तो यह बना था 1952 में इसके बाद इसकी जगह किस ने ले ली इसकी जगह ले ली पंचायती राजने साल 1969 में land reform comes under जो आपके जमीन से related जितने भी सुधार होते हैं कौन से list में आते हैं यह आते हैं state list में option C यहां से correct हो गया तो state list, concurrent list और union list इसमें जितने भी topic हैं और अगर वो बिहार से directly related हैं तो कम से कब उतना तो तयार करे लीजेगा पंचायती राज was first time introduced in तो अगर पूँचा है कि पहली बार कहां पे लाग होई थी तो answer होगा राजिस्थान अगर पूँचा जाए दूसरी बार तो इसका answer होगा आंध्पदेश फिलाल इसका answer है option D दमेन एम ऑफ दी पंचायती राजिस पंचायती राज का मुख्य लक्ष क्या है तो पंचायती राज का मुख्य लक्ष ये है कि आप देश की जितनी भी पावर से उसको decentralized कर दो यानि कि आप शुरुवात करो गाउं के development से और धीरे धीरे block पे आ जाओ फिर block से शहर फिर शहर से राज और राजिसे पूरा देश ऐसे gradual development की और आगे बढ़ो तो यहाँ पे सबसे पहला option तो ये लिखा है to increase the rivalry मतलब दुश्मनी को बढ़ावा देना तो ये तो कहीं से नहीं चाहिए to train for election to village people election के लिए क्या उनको training देना decentralization ये keyword important है आगे लिखा है of power among village people ये बात एकदम सही है option C the penchayati raja organized village into a unit of local self-government under यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि penchayati raja को constitutional status कब मिला था तो ये मिला था 73rd amendment act जो कि 1992 में इसको पारित किया गया और 3 में finally इसको लागू किया गया इसमें ऐसा हुआ था option D in India the federal finance relation related to अब इसका क्या मतलब है federal finance relation की मान लो ये पूरा का पूरा आपका देश है इसमें इतने सारे पैसे इखटा किये गए consolidated fund के द्वारा अब कितने ये अपने पास रखेगा कितने ये different different राज को किस ratio में बांटेगा ये बात decide होती है financial relation से तो ये तो obvious ही बात है यहाँ पे कौन सा option सही चला जाएगा financial relation between center and state option B it is possible to form a separate जारखंड from बिहार बाई कहने का मतलब ये है कि एक पूरा का पूरा राज था उसको तोड़के आपने दो राज बना दिये या फिर आप ऐसा भी कर सकते थे दो राज को मिला के एक single राज बना दिया मतलब nuclear fusion और fusion टाइप का कुछ कर दिया ये करने का दिकार जारखंड को कहां से मिला ये करने का दिकार हर किसी राज के पास होता है लेकिन उसको समविधान की सारी बातें ध्यान में रखनी होती है फुल्फिलिंग दा कॉंसिट्यूशनल ओब्लिगेशन option C यहां से एकदम सही है इस तरीके की चीजों से संबंदित जितने भी आर्टिकल है उनको आप comment box में लिख सकते है who has the power to appoint the Anglo-Indian Committee in लोग सबा तो लोग सबा के अंदर दो सदस्य चुने जाते हैं Anglo-Indian Committee से मतलब Community से उनके समुदाय से ऐसा करने का दिकार किसको होता है President of India को option B President of India एक कम और भी करते हैं राज सबा के अंदर 12 लोगों को directly nominate करते हैं उनको सीधे सदस्यता मिल जाती है बिना कोई election को लड़े हुए और ये लोग कहां के expertise होते हैं Art, Science, Literature और Social Science के Who is the supreme executive in India Supreme executive का ये मतलब है कि इंडिया में जितने भी law को implement किया जाता है किन के नाम से किया जाता है तो ये तो भाई President के नाम से किया जाता है Option A अगर आप से ये पूछ ले Real executive काउन है तो ये तो Council of Minister है Along with the Prime Minister In India The election of the President is done by President का election कैसे होता है तो सबसे पहली बात तो ये है कि हम लोग जाके इनको direct vote नहीं देते हैं तो direct election वैसे ही wrong हो गया इनका indirect election होता है और अगर ये option में नहीं है तो आप टिक करेंगे Single transferable vote को Option B यहाँ से एकदम सही हो गया Which is the upper house of the state legislature in India ये बात थोड़ी सी विचितर है लेकिन ये बात एकदम सही है State के अगर अगर हम बात करें तो एक होता है legislative assembly या फिर विधान सबा ये हमेशा होती है हर किसी राज्य के अंदर ये आपको देखने को मिलेगी ही लेकिन एक दूसरी house होती है legislative council अब ये state पे डिपेंड करता है कि legislative council उनको चाहिए भी है कि नहीं इसलिए ये कभी-कभी absent होता है अलग-अलग राज्यों में लेकिन वहीं दूसरी और council को upper house मानते है council को क्या मानते है upper house जबकि assembly को lower house मानते है तो यहाँ पे हमसे upper house पूछा है तो इसका answer क्या हो जाएगा legislative council option A अगर lower house पूछ देते तो legislative assembly answer होता by which constitutional amendment act the panchayati raja institution got constitutional status तो ये तो repetitive question है मैंने इस का answer आपको दे दिया 73rd act option A under which article of the constitution of India are given the fundamental right for citizen ये भी बात आपको बताई जा चुकी है इसके article है 12 से 35 option B by 42nd amendment act 1976 अब ये जो act है ना ये अपने आप में काफी बड़ी चीज थी ये जो amendment act है इसको mini constitution भी बोला जाता है और उस समय केंदर पे सरकार थी इंदिरा गांधी जी की इनको जब लागू किया गया था तो पूरे constitution को इलाखे रख दिया गया था लेकिन यहाँ पे इन्होंने आपसे पूचा है new chapter तो आप student point of view से सोचिए कि आप Indian polity की book पढ़ रहे हैं और अगर ये act नहीं आता तो कौन से chapter आपको नहीं पढ़ना पड़ता तो उस chapter का नाम है fundamental duties option C जब constitution बना था तो एक भी नहीं थी जब ये act लागू हुआ तो 10 हो गए उसके बाद साल 2002 में इसको 11 कर दिया गया जब सभी parents को ये इस बात के लिए निवार कर दिया गया कि 14 साल तक उन्हें अपने बच्चों को पढ़ाना ही पढ़ाना है who advises the government of India on legal aspect तो अगर government of India के लिए पूँचें तो answer होगा attorney general इसको serious law officer of India भी बोला जाता है मतलब highest law officer of India ये भी question आया जा चुका है अगर state government के बारे में पूँचें तो इसका answer क्या हो जाएगा advocate general who appoints union public service commission तो UPSC जो है वो एक constitutional body है UPSC का exam आप सभी देते हैं लेकिन इसके बारे में Indian politics की बुक में पढ़ना भी होता है तो इसको article number 315 से 323 के बीच में रखा गया है ये एक समवेधानिक संस्था है ये मैंने आपको बता दिया पहले ही इसकी सारी report जिसके जितने भी members होते हैं along with its chairman ये सभी के सभी report अपनी submit करते हैं President of India जी को और इनके chairman appoint किये जाते हैं उन्हीं के द्वारा तो इसका answer क्या हो जाएगा President, option B which has the power to increase the number of judges in the Supreme Court Supreme Court में अगर मान लीजिए आज की date में कितने judges हैं 31 हैं इनकी संख्या बढ़ाई भी जा सकती है कि नहीं बिल्कुल बढ़ाई जा सकती है कैसे बढ़ाना है Parliament इस बात का voting के through decision लेगा तो option C which subject is not included in the panchaiti raja institution in India panchaiti raja का basic मतलब ये है कि local level पे self government की स्थापना करना वहाँ पे जितने भी program चलाई जाते हैं गरीबी हटाने के जमीन की कार्णे को सुधारने के वो सब तो चलाई जाते हैं तो option A और C सही हैं इसलिए ऐसा तो नहीं होगा लेकिन वहाँ पे जितने भी high level वाले कारिक्रम है जैसे judicial review हो गया वहाँ के court छोटे मोटे वैसले दे सकती है लेकिन अपने decision को reverse नहीं कर सकती option B यहाँ से सही हो गया और उपर से सबसे बड़ी बात पंचायती राज का जो implementation है वो इस बात पर depend करता है कि वहाँ की state government इसको fund कितना दे रही है in India पंचायती राज किसको represent करती है decentralization of power को इसलिए तो इसको लागू किया गया था लोगों का participation इसमें अनिवार रहे अगर लोगी participate नहीं करेंगे तो किस बात की पंचायती राज पंच का मतलब होता है लोग community development 10-12 लोगों का एक group बना दो और इनका overall development करा दो ये तो बिलकुल होता है तो इसका answer क्या हो जाएगा all of these option D what is the minimum age of a candidate for getting elected to लोग सबा फिर से repetitive question आ गया इसका answer होगा 25 साल option C which article of the constitution of India prioritize those rules या फिर law made by the parliament या फिर state legislature under constitutional procedure concise article है भारती सम्विदान के अंदर जहां पर ये बात mention है clearly कि अगर कोई state legislature या फिर विधान सबा या फिर भारती जो पार्लिमेंट है अगर उसने कोई law बनाया तो वो अपनी हद में रहके बना सकते हैं अपनी क्या मतलब constitutional की हद में रहके बना सकते हैं constitution में जो भी लिखा है उससे बाहर नहीं जाना है तो ये बात कहां पे लिखी हुई है article number 13 में option A otherwise क्या होगा judicial review के तहट supreme court इसको null and void बना देगी who is the chairman of राजसबा तो राजसबा की chairman कौन होते हैं vice president option B which is supreme in Indian political system तो जो भारती समविधान है उसमें सबसे उपर क्या है तो सबसे उपर आपका समविधान है option B ऐसे तो ये माना जाता है कि सबसे उपर भारत के राश्टपती है उनको अपनी कार में number नहीं लिखवाना होता और बाहं की सारी चीज़े उनकी salary पूरी बच जाती है लेकिन अगर उन्होंने भी समविधान के विपरीत कारे कर दिया तो पार्लिमेंट को अधिकार है कि उनके खिलाफ वोटिंग की जाए और उन्हें हटा दिया जाए आज तक कोई भी राश्टपती इस तरीके से हटाए गए है क्या अगर हाँ तो उनका नाम कमेंट कीजिए अधरवाइज नो लिखिए इन इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम दा एग्जिक्यूटिव फंक्शन अंडर एग्जिक्यूटिव वो होते हैं जो कि लॉग को इंप्लिमेंट कराते हैं और लॉग कहाँ पे बनता है तो अगर लॉग पार्लिमेंट के अंदर बनेगा ही नहीं तो इंप्लिमेंट क्या करना तो यहाँ पे ऐसा माना जाता है कि एग्जिक्यूटिव लेजिस्लेचर के अंडर कारे करते हैं ऑप्शन बी इन पॉलिटिकल डिक्षिनरी दा मीनिंग ओफ जीरो आर्स आपकी पॉलिटिकी बुक में कई सारे टेक्निकल टर्म्स दिये हुए है सबी को एक बार आपको देख के जाना है फिलाल जीरो आर्स का मतलब यह है कि एक घंटा मान लो ऐसा सेशन चला जहां पे डाइलोग टाइप का कमिनिकेशन हो रहा है मतलब एक तरफ से कुछ कोशन किये जा रहे है और दूसरी तरफ से उसके आंसर दिये जा रहे है इस टाइप के कमिनिकेशन को बोलते है कोशन आर सेशन और इसके बाद एक घंटे का ब्रेक लिया जाता है जिसको 0R कहते हैं Option D 10 Conduct Commandment Added by the 42nd Amendment Act जिसको की 1976 में लागू किया गया था इसको क्या कहते हैं तो 10 से आपको समझ में आ गया होगा कि इसको Fundamental Duty कहते हैं यानि कि अगर आप इस बात की Expectation रखते हो कि सरकार आपके Fundamental Right की रक्षा करेगी तो सरकार के प्रती कुछ Duties भी होती हैं उनको भी आपको निभाना पड़ता है The Executive Head of the State Government is तो State Government के Executive Head यानि की Governor की बात कर रहे हैं Option B अगर यहाँ पर Real Executive लिखा होता तो इसका Answer क्या हो जाता Council of Minister with Chief Minister Who Advises the State Government on issue of Legal Aspect यहाँ पर क्या आ गया State Government तो इसका Answer वो हो जाएगा जो की Center Level पर Attorney General होता है यानि की यहाँ पर Advocate General होगा Option B Under which of the following The Panchaity Raj system are created तो Repetitive Question है इसकी जो सबसे पहली Mention है वो कहाँ पर है DPSP में Directive Principles में Option C The Three-Tier System of Panchaity Raj include Panchaity Raj में एक Triangle आपको याद करना होता है सबसे नीचे होता है Third Tier फिर Second, फिर First यह तीसरा, यह दूसरा, यह पहला तो तीसरे नंबर पर क्या आता है Village Panchaity दूसरे पर आता है पंचायत समीती और दीसरे पर आता है जिला परिश्या तो कहाँ पर दिया है यह कहीं नहीं दिया है तो इसका अंसर मेरे साब से आना चाहिए None of these जो की पाचवा आप्शन होगा जो की टाइप नहीं किया गया यहां पर लेकिन कई बार पंचायत समीती को ब्लॉक समीती भी मान लिया जाता है क्योंकि ब्लॉक का मतलब यही होता है कि कई सारे गाउं को मिला के गुरूप बना दे रहे हो तो यहां पर ब्लॉक लेवल पर इसको करेक्ट मान सकते हैं तो ऑप्शन B सही चला जाएगा वैसे आयोग ने इसको B नहीं माना था लेकिन B ही होना चाहिए तो यह तो भाई पंचायती राज से रिलेटेड है यह रेपेटिटिव कुश्चन है बस इसको पूँचने का तरीका वदल दिया तो ऑप्शन D यहां से करेक्ट हो गया पंचायती राज सिस्टम विच अफ दी फॉलोइंग इस अ फंडामेंटल ड्यूटी है ऑप्शन B तो A पॉइंट क्या है फिर A पॉइंट है DPSP कि सरकार को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि एक्जिक्यूटी वह जुडिशरी एक दूसरे पे ओवरलैप नहीं करना चाहिए अगर आपको अच्छे से सरकार चलानी है तो इसको कब नैशनल कहेंगे कब छेतरी पार्टी कहेंगे उसको यह अधिकार किसको प्राप्त है तो वन एन ओनली इलेक्शन कमीशन इसका अंसर क्या हो जाएगा औप्शन C और यह भी इलेक्शन कमीशन अफ इंडिया की बात कर रहे हैं जिसका आर्टिकल होता है 324 भी बता सकते हैं और रीजनल भी बता सकते हैं Whose pre-consent मतलब पहले से permission लेना is essential for the money bill तो money bill को अगर आपको house के अंदर रखना है तो किस से सबसे पहले permission लेनी होती है तो सबसे पहले permission देते हैं इसमें President of India जी तो option C यहाँ से एकदम correct हो जाएगा Which is the house where the chair person is not the member of that house यह मान ली जे कोई house है अब इसके अंदर का जो भी chair person है वो उस house का member नहीं है अजीब सा question है लेकिन ऐसा होता है और आपको बताना भी है तो इसका answer क्या आओ जाएगा राज सबा राज सबा का जो chairman होता है वो की vice president होता है लेकिन वो उस house का official member नहीं होता With which the 73rd amendment of the constitution is related तो फिर से वही repetitive सवाल आ गया जब भी 73rd amendment की बात होगी सीदे से पंचायती राज उसका answer हो जाएगा Option C Who is not entitled to take part in the activities of लोग सबा लोग सबा की जो भी activities है कौन उसमें participate नहीं कर सकता है ये सारे लोग तो कर सकते हैं CAG भी वहाँ पर जा सकते हैं Attorney General भी वहाँ पर advice वगरा दे सकते हैं Solicitor General मतलब जो Attorney General के जो subordinate है वो भी जा सकते हैं लेकिन president के secretary जो की उनकी duty होती है सिर्फ उनकी personal assistance करना वो भी राष्टपती भावन के अंदर वो नहीं जा सकते हैं तो option D यहाँ से एकदम correct हो गया In which amendment The word social, secular, unity, integrity ये सब कहां पर insert करे गए थे तो ये amendment था 42nd साल था 1976 करवाया किसने था इंदराजी ने Option है यहाँ से correct हो गया In Indian constitution Article 370 Is related to तो यहाँ पर मैं इसको modify करता हूँ Was related to तो यह हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर ये जो आपका question है Which of the following statement is not true for Dr. Manmohan Singh ये उस समय के current affair का question है जब साल 2009 में ये साब फिर से प्रदान मंतरी बने थे तो यहाँ पर अगर आप उसे question आएगा तो वो नरेंद मोदी या फिर अमिच साजी के बारे में आएगा तो आज के जितने भी हमारे politician है इनके बारे में थोड़ा थोड़ा आप याद रख सकते हैं इस question का answer मैं नहीं दे रहा हूँ वैसे अगर आप जानना चाहते हैं तो दे दे रहा हूँ तो यह क्या नहीं थे तो यह former finance minister तो थे कब थे इंदरा गांधी जी की सरकार में former governor of RBI ये भी थे chairman of UGC ये कभी नहीं थे IMF के director तो रह चुके हैं तो option C यहाँ से एकदम correct हो गया UGC से इनका कोई लेना देना नहीं था which sequence is true for the following post in Indian constitution Indian constitution के हिसाब से आपको ये बताना है कि कौन सी post सबसे बड़ी है और कौन सी सबसे छोटी और order बताना है तो सबसे बड़ी post है governor of state उसके बाद आते हैं chief justice of India उसके बाद chief minister उसके बाद chief election commissioner तो option B यहां से सही हो गया जैसा कि आयोग ने माना था recommendation to the president of India on the specific union state physical relation are made by union state physical relation का मतलब यह हुआ कि मान लो इतने सारे रुपए state आपके center के पास आए तो वो कितने अपने पास रखेंगे वो लोग और किस ratio में किस राज को वितरित करेंगे ये चीज़ decide होती है इस relation से तो इसमें president को सला कौन दे सकता है तो इसका answer क्या हो जाएगा when and only finance commission जिसका article है 280 option D यहां से correct हो गया when was the jharkhand separated from Bihar तो इसका answer आजाएगा सन 2000 वो भी 15 नौंबर option ने यहां से correct हो गया how many members are there in Bihar legislative assembly at present बिहार विधान सबा में कितने सदस्य है जितने भी बिहारी subscriber है वो तो इस cancer करी देंगे तो इस cancer क्या हो जाएगा 243 तो याद करना भी आसान है 243 234 सभी को याद रहता है लेकिन इनको पलड़ देना option B यहां से correct हो जाएगा नानावती commission was set up in the year नानावती commission कहाँ पर set up हुआ था मतलब कौन से साल में सन 2000 में option D यहां से correct हो गया किस से संबंदित है यह क्या बता सकते है the function of bureaucracy is bureaucracy में कौन कौन आते हैं DM आते हैं, SDM आते हैं और जो भी secretary होते हैं बड़े-बड़े ministry के वो सब आते हैं और इनकी rank या तो IES होती है या तो PCS, इनका काम क्या है इनका काम है government की policy को implement करना administration चलाना, मंत्रियों की साहिता करना, तो यहां से option क्या हो जाएगा D, सब कुछ करते हैं यह लोग which of the following is given the power to implement the fundamental right by the constitution, मान लीजे कोई person है, उसका fundamental right नहीं उसको दिया जा रहा है या फिर उसको हडप करने की कोशिश की जा रही है तो कौन कौन से ऐसी दो bodies हैं जो कि उसको उसका हक दिला सकती है, एक है Supreme Court तो दूसरी है High Court Supreme Court Article 32, High Court Article 226 इन दोनों में थोड़ा सा minor difference भी होता है लेकिन दोनों की दोनों ये काम कर सकती है Option D By which of the following can the President of India be impeached Impeached का मतलब होता है कि महाभियोग लगा के उसको उसकी position से अटा देना तो मैंने इस question को पहले भी इसी वीडियो में discuss किया है कि ये अधिकार सिर्फ और सिर्फ impeachment द्वारा implement होता है लेकिन impeachment भी किस पर depend करता है Parliament पर अगर आप impeachment को support ही नहीं करोगी तो किस बात का impeachment Option B Which of the following subject lies in the concurrent list तो इन तीनों में से कौन concurrent list का हिस्सा है आपको बताना है तो ये यहाँ पर education जो word लिखा है न Option B ये इसका हिस्सा है concurrent list का बाकि कुछ चीजें Center से related हैं तो कुछ चीजें state list से संबंदित है Who was the president of the committee on whose recommendation was the panchayati raja established in India तो panchayati raja जो established हुआ था भारत के अंदर उसकी committee के सदस से कौन थे मतलब उस committee का नाम किसके नाम पर पढ़ा था तो उस committee का नाम पढ़ा था बलवंत राय महता के नाम पर option c एक और committee बनी थी असोक महता लेकिन वो इतनी सफल नहीं हो पाई थी क्यूंकि उन्होंने three tier concept को हटा दिया था उनके हिसाब से दो ही tier बनने चाहिए थे The state wise allocation of seats in the loksabah is based on 1971 census सभी को पता है कि आज की date में किस राज़ में कितनी loksabah की seatे हैं ये decide हुआ था साल 1971 के census के हिसाब से अब ये कब तक चालू रहेगा मान लो UP में आज की date में 80 loksabah की seatे हैं कब तक रहेंगी ये तो ये रहेंगी साल 2026 तक इसी वीडियो में मैं इस cancer दे चुका हूँ option B यहां से correct हो जाएगा पंचायती राज सिस्टम वर फर्स्ट स्टार्टेड इन इंडिया इन दा स्टेट ओफ राजिस्थान एंड फर्स्ट नंबर पे राजिस्थान था तो सेकेंड पे कौन था रेपिटीटिव कुस्चन ने इस cancer अभी बताया था option D आंधप्रदेश इनके एक्सपर्ट को डारेक्ली नॉमिनेट कर लिया जाता है बिना कोई इलेक्शन लडवा है इन से तो पंचायती राज सिस्टम में कब इलेक्शन होना है कब नहीं होना कौन डिसाइड करता है ये तो ये डिसाइड करती है उस concern राज की सरकार option B the state government which of the following article of the constitution of India is related with liberty of press liberty of press का क्या मतलब है कि मान लोग को ये का अकभार है उसको biasedness नहीं चाहिए मतलब उसको जो सही लगता है जो समाज के इसाब से सही है जो कुछ भी हो रहा है उसको transparent रूप से दिखाना इस चीज का अधिकार प्रेस को किस ने दिया constitution ने दिया obvious से बात है किस article के तहट दिया article number 19 के तहट option A which of the following constitutional amendment was also known as mini constitution तो इसका answer मैं कई बार दे चुका हूँ अभी अभी 42 संबिदान संसोदन इसका नाम है साल 1976 में इसको लागू किया गया था who appoints the governor of Jammu and Kashmir अगर आप पहले की date की भी बात करें और आज की date की बात करें तो दोनों ही situation में appoint करते थे कौन president of India जी यही appoint करते थे governor को इसमें वहां की जो सरकार थी उसकी legislative assembly की भी कुछ नहीं चलती थी when was the planning commission established यह UPPCS का previous year question है 15 March 1950 को यह बना था option B economic planning is in economic planning किस से संबंदित है तो economic planning कौन सी लिस्ट में आती है यह आती है concurrent list में जो भी subject concurrent list के अंदर आ जाता है उस पे law बनाने का अधिकार दोनों लोगों के पास होता है center के पास भी और state के पास भी तो option C a bill is presented in the parliament becomes an act कोई bill पार्लिमेंट में मान लीजे पेश हुआ अब वो कानून कब बनेगा वो कानून तब बनेगा जब उसको दोनों हाउस से पास कर दिया जाए plus president की assent मिल जाए उस पे तो option B यहां से एकदम correct हो गया the president has given his assent according to our constitution उसन्द राजसभा राजसभा के बारे में आपको बताना है कि कौन सा statement सही है तो यह कभी भी dissolve नहीं होती है it is not the subject of dissolution option D a high court judge addresses his letter of resignation to एक high court का मान ली जजज है उसको करना है resign किसको देगा वो अपना resignation तो president को option है यहां से correct हो गया वैसे कुछ लोग यह अनुमान लगा सकते हैं कि high court की बात हो रही है तो high court judge का मतलब है कि उसकी power सिर्फ state तक सीमित है तो obviously बात है वो governor को देगा लेकिन ऐसा नहीं है यह resignation अपना देगा president को option A as a non-member who can participate in the proceeding of either house of the parliament एक ऐसा member भी होता है member नहीं होता है वैसे ऐसा person होता है जो की लोग सबा में भी घुश सकता है राज सबा में भी घुश सकता है और उसकी proceeding में participate भी कर सकता है कौन होता है वो वो होता है attorney general of India जो की legal advisor होता है आपके राष्ट पती का option C the fundamental duties were incorporated in the constitution of India by तो ये भी question का answer में दे चुका हूँ इस का answer है B by आलिस्वा amendment act how many languages are recognized as the regional languages in the constitution हमारे constitution के इसाब से official language कितनी है तो ये हैं 22 official plus regional option A consider the following word socialist, democratic, sovereign और secular इसको set करना है तो इसको मैं आपको set करके बताता हूँ सबसे पहले आएगा sovereign फिर उसके बाद आएगा socialist फिर आएगा secular और उसके बाद आएगा democratic sovereign, socialist, secular और फिर है democratic तो option number A यहाँ से correct हो गया C.A.D.B. in which house is the presiding officer does not यहाँ पे is not होगा a member of that house यह भी repetitive question है इस cancer मैंने आपको इस वीडियो में अल्रेडी दे ही दिया है राज सभा के अंदर जो आपका presiding officer होता है मतलब जो chairman होता है वहाँ का वो तो vice president होता है लेकिन वहाँ पे वो official member नहीं होता तो option कौन सा सही हो गया B. राज सभा यह भी मैंने आपको पहले बताया है एक सेथवा constitutional amendment हुआ था जहां पे vote देने किये जिक किस से घटा के अठारा कर दी गई थी यह कब लागू हुआ था 1989 में कब पास हुआ था पार्लेमेंट से 1988 में और एक्जाम में यह भी पूछ सकते हैं कि मान लो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी नहीं है तो इस position को कौन संबालेगा senior most judge of the supreme court इसका उस समयांसर हो जाएगा आप पंचायत समीती अट जिप block level is तो block level पे जो पंचायत समीती होती है उसका roll क्या है उसका roll होता है basically सला देना, यह triangle होता है न यह third, बीच में second और उपर first, तो यह जो second वाला है, block block समीती या फिर इसको पंचायत समीती भी कहते हैं, यह उपर वालों को भी advice देगा, नीचे वालों को भी advice देगा, सला देगा तो option C यहां से correct हो गया और सला सिर्फ एक तरफ से नहीं दी जाती है, इसके पास पहले और तीसरे बंदे आते भी हैं, सला लेने के लिए भी, तो अगर advisory body आपने मार किया, तो इसका मतलब आप यह कहने की कोशिस कर रहे हैं, कि यह सिर्फ सला देता है जाके, जबकि लोग भी इसके पास सला लेने आते हैं, तो consultancy committee हो जाएगी है after the amendment in the constitution of parliament on 14th अगस 2007 14 अगस 2007 को जो amendment हुआ था, उससे आज का कोई लेना देना नहीं है, यह साल 2007 का ही question है, the number of caste in the scheduled caste is, आप latest data के हिसाब से जाएगा, यहाँ पे latest data से आज पास कोई relation नहीं है, इसलिए इस question को मैं छोड़ रहा हूँ the serial number of Mr. Muhammad Hamid Ansari as the vice president of India is तो आज के जो vice president of India है, वो है Venkya and I do यह कितने number के हैं तो यह 14 नंबर के हैं, और इनसे जस्ट पहले आए थे Muhammad Hamid Ansari, वो तो 13 नंबर के होंगे, option D the mobile court in India is the brain child of, जो mobile court का concept है भारत में किसके दिमाग की उपज है यह तो one and only APJ Abdul Kalam, option C accounts committee submits is report to जो public account committee है वो किसको report submit करती है अपनी इसका answer क्या हो जाएगा, speaker of लोगसभा option B of the following statement which is not correct the राजसभा is powerless in money matter तो powerless तो बिलकुल भी नहीं है 14 दिन का इनको समय दिया जाता है कि जो भी review करना है आप कर लो उसके बाद लोगसभा में वापस बेच देना तो ये बात तो गलत हो गई money bills originate in राजसभा तो ये बात सही है because हमारे answer के साब से सही वो होना है जो कि गलत हो ये बात actually गलत है जो money bill है वो सिर्फ और सिर्फ लोगसभा में originate हो सकता है बाकी चक करने की आपको जरूरत नहीं है तो option B यहां से correct हो गया which of the following rights conferred by the constitution of India are available to non-citizen मतलब जो भारत के लोग नहीं है निमलिकित में से कौन सा ऐसा fundamental right है उनको भी दिया जाता है तो उनको कौन सा दिया जाता है right to constitutional remedies option A मतलब उनको कोई भी जबर्जस्ती बंद करके नहीं रख सकता है और जो भी उनका fundamental right है उसको छीन नहीं सकता है option A यहां से correct हो गया मतलब वो भी चाहें तो supreme code वगेरा जा सकते हैं national emergency में भी declared by the president of India in which article national emergency का संबंदे 352 से option A एक होता है 356 जिसका मतलब होता है राष्टपती सासन तीसरी टाइप के emergency होती है 360 में उसको mention किया गया है financial emergency जो की आज तक भारत के अंदर लागू नहीं होई of the following statement which one is not correct तो जो factually गलत है वो आपका answer हो जाएगा supreme court was constituted in 1950 तो यह तो सही बात है और जो सही है वो हमारा answer हो नहीं सकता supreme court is the highest court of appeal यह तो सही है तो यह भी नहीं होगा supreme court can hear from any court tribunals except from court marshal यह सही है क्यों सही है because एक बार आपको court marshal कर दिया गया मतलब आप मान लीजे सेना में काम करते हैं और वहाँ से कोई decision लागू कर दिया गया तो उनके decision के against आप supreme court में नहीं जा सकते यह बात सही है इस बज़े से यह भी गलत है तो option D यहाँ से correct हो जाएगा उसमें लिखा क्या है उसमें यह लिखा है कि supreme court किसी के भी decision को reverse करने की समता रखती है चाहे वो court marshal क्यों ना हो जबकि ऐसा नहीं होता है who is the constitutional head of the state government तो जब भी constitutional head की बात करें तो उसका मतलब होता है महा महीम तो महा महीम राश्टपती को बोलते हैं लेकिन state level पर किसको बोलते हैं गौर्णर को option B राज जपाल name the committee which was set up by the NDC in 1957 for the reorganization of CDP and suggested a three tier system ये बात बड़े important है क्योंकि दो committee आई थी एक थी बलवन्त राय महता और दूसरी थी अशोक महता अशोक महता ने two tier के concept को recommend किया था जबकि बलवन्त जी ने किसको recommend किया था कि three tier system होना चाहिए जो कि आज की date में follow होता भी है तो three tier के बारे में बात की थी in which year the planning commission was set up तो repetitive question है 1950 option a which of the following is a human right as well as fundamental right under the constitution of India to human right तो पहले से था right to education लेकिन एक अप्राइल 2010 से इसको fundamental right भी मान लिया गया तो option c when was the right of constitution sorry when was the right of education added through the amendment in the constitution तो वही question का answer जो कि मैं आपको already दे चुका हूँ इन्होंने आप से date मूच ली तो date है पहली अप्राइल 2010 current affair का है उस time का option a the Indian constitution होगा यहाँ पे the Indian constitution comprises of भारती सम्विदान में क्या क्या चीज़े सामिल है तो यह तब का question है जब constitution नया नया बना था तो उस समय 395 आर्टिकल थे 22 पार्ट थे और 12 शेडियूल थे उस समय fundamental duties नहीं थी तो option ने यहाँ से correct हो गया the राजसभा consists of तो राजसभा में क्या क्या चीज़े होती है मैं आपको बता देता हूँ कुल मिला के 250 members होते हैं जिनमें 238 सी चुने जाते हैं और 12 जो होते हैं उनको nominate कर लिया जाता है directly उनका कोई भी election नहीं की लिया जाता है और किस basis पे उनको elect कर लिया जाता है मतलब nominate art, science, literature और social science इनके जो expertise होते हैं directly इनको ले लिया जाता है तो option C यहां से correct हो जाएगा 250 members out of which 12 are nominated by the president of India तो यहां से आपने देखा कि polity के अंदर आपको static part तो अच्छे से cover करना ही है और अगर आप BPSC पे focus कर रहे हैं तो जहां जहां पे बिहार involved है उसको तो आपको छोड़ना ही नहीं है इसके अलावा जो current affair में जो जो changes होते हैं political level पे उसको ध्यान रखेगा और इसकी वीडियो special current affair पे हमारे चैनल पे आपको मिल भी जाएगी All the best अच्छे से पढ़ाई करिए और हमारे चैनल पे नए हैं तो subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए हेलो दोस्तों आप सारे वीवर्स का बहुत-बहुत स्वागत एक बर फिटिस से BPSC 65th Pre-Exams के लिए हम लोग BPSC के सारे previous year के questions देख रहे हैं जो अभी तक के हुए exams में तूचे गए हैं subject wise history हम लोग कर चुके हैं politic खत्म कर चुके हैं बाच चुके हैं देखने को मिल सकते हैं BPSC में आईए चली शुरुआत कर लेते हैं like share subscribe कर दीजिएगा आप हमारा BPSC का paid batch join कर सकते हैं अपने पूरी preparation समय की तुरूप से करने के लिए ठीक है उसमें आपको 15 test मिलने वाले हैं BPSC pattern पर with solution दोनों भाशाओं में तो आप इस नंबर पर call कर लिजेगा अगर आपको BPSC की test series या पूरा full paid group join करना है तो तो सबसे पहला हमारा question है कि भारत में नियोजित अर्थववस्था कैसी है यह बहुत बार आया हुआ question है जितने BPSC में questions आये हैं previous year में तो तीन बार यही आया हुआ है तो कैसी economy है हमारी mixed planned economy है ठीक है option number B यहाँ पर सही है मिश्रित अर्थवश्था है हमारी ना गांधियन है ना समाजवादी है ना पूझीवादी भारत की आयका सबसे बड़ा स्त्रोथ पूछा है यह fixed चीज नहीं है यह current की चीज़ चेंज हो सकती है और बिल्कुल चेंज हुई है जब यह exam हुआ था तब exercise duty इस कैंसर था लेकिन budget 2019-2020 के हिसाब से इस कैंसर है निगम कर यानि की corporation tax ठीक है corporation tax से सबसे ज़्यादा revenue सरकार ने इस बार collect किया है तो हम लोग current के हिसाब से ध्यान रखेंगे इस चीज़ को भारत की 39 संतोष जनक रही है किसमे तो भारत की उननती जो है आप देखोगे budgetary provisions जब भी भी आते हैं तो बताया जाता है कि कुल राश्टरी उत्पाद लगातार हम लोग बढ़ा रहे हैं ठीक है unemployment हमने उतनी तेजी से नहीं कम किया है पर capital income को इतना नहीं बढ़ा पाए हम inequality में तो खैर बहुत ही पीछ है लेकिन हमारा GNP जो है वो लगातार बढ़ रहा है जब भारत पाकिस्तान का भी भाजन हुआ था तो किस industry ने सब ज्यादा नुक्सरा जेला थे सबसे ज़्यादा प्रभावित कौन से इंडस्ट्री हुई थी सबसे ज़्यादा हुई थी आपकी cotton and sugar industry option number A यहाँ पर सही है 8th 5 year plan की priority क्या थी हर plan की priority पता होनी चाहिए मतलब plan के बारे में तो आपको जानकारी होनी चाहिए अगर आप नहीं भी पढ़के जाते हैं कुछ तो at least Wikipedia पर जितनी भी planning हुई है जितने भी plan आये हैं उन सब की थोड़ी थोड़ी detailing देख लिजेगा जितने भी economic questions हैं 50% plan पर या धारित है plan को क्या कहते थे plan किसके नाम पर रखा गया plan का focus क्या था plan का time क्या था ये सब चीज़े और plan holiday कप था तो employment generation यहाँ पर focus था 5th of 5 year plan का ठीक है next question है कि भारत में किस उद्योग में सरवाधिक लोग कारण रख है ठीक है तो इस question का answer है आपका textile industry option number C ये आज की date में भी सही है भारत का मतलब ये sector जो है ये second सब ज़्यादा employment देने वाला है पहला agriculture है agriculture option में नहीं है तो इसी को टिक करेंगे option number C हाँ पर सही है अगर पूछे कि सरवाधिक लोग की कारण रख हैं किस में अगर agriculture option में हो तो आप agriculture choose करेंगे the main source of national income इंडिया भारत की राश्ट्री आये का मुख्य स्त्रोथ क्या है इस question का सही answer है सेवा छेतर service sector टर्सरी सेक्टर प्याने वाले service sector से हम लोग सब सब ज़्यादा जो है national income generate करते हैं आज की rate में भारत के ग्रामीड अबादी का कितना प्रतीशत जनसंख्या primary सिक्षा की सुविधा पाती है तो यह है 94% ठीक है 94% option number A सही है अब देखूँ कि यदादा current की चीज़े पूछ जाती है बहुत macroeconomics की चीज़े नहीं पूछते है the movers last sing के लेख कौन है यह लिखी है सलमान रश्दी ने option number B सलमान रश्दी सुतनतर भारत के बाद अधित्तम प्रक्ति हमने किस छेत्र में की है तो wheat में हमने काफी ज़्यादा प्रक्ति की है option number D ठीक है wheat option number D भारत में राज सरकारों के लिए आयका सबसे महत्पूर्ण स्त्रोत कौन सा है त्यान रखी है आपर राज सरकारों की बात कर रहे है तो इस question का सही answer है sales tax ठीक है option number D बिक्री कर भारत में राश्ट्री आयका संकलन किसकी दोरा होता ये question घुमा फिरा के नचा के तिन चार बार पूछा गया है तो इसका answer है CSO ठीक है central statistical organization national income calculate करता है compile करता है और उसको analyze करता है option number T भारत को एक अल्प विक्सित देश कहा जाता है क्यों क्यों कहते है क्या भारत को planning की जब्रत है क्या fast growth हो रही population की इस वज़े से क्या हम agriculture पर अधिक निरभर है इस वज़े से या फिर industrial growth slow है तो planning की बात तो नहीं हो सकती हम बहुत सारे plan लेके आएं अब देखो के तेरा plan आ चुके हैं तेरा 14 वो नहीं है लेकिन हाँ ये कारण है हम बहुत ज़्यादा population अपनी बढ़ा रहे हैं बहुत ज़्यादा agriculture dependent है और slow growth है industry की तो यहाँ पर 2, 3, 4 सही होगा ठीक है? D, 2, 3, 4 अगला question है हमारा कि इंडियन इकनावमी में joint sector का क्या purpose है? joint sector का purpose है कि इसे उद्यम में सरकारी और निजी छेतर दोनों का ही स्वामित होता है ठीक है? दोनों का ही सम्मलित स्वामित होता है अगला है कि भारत में प्रसंसकरण छेतर कितने है लेटेस्ट अपडेट के हिसाफ से 7 है ठीक है option number C7 एक Santa Cruz में है कलकत्ता में है, कोचिन में है एक Noida में है export promotion zone एक कांडला में है, एक मदरास में है और एक विशाका पत्नम में है ठीक है? साथ हमारे export promotion zones है अब उनको बताना है कि golden triangle क्या है स्वेंड त्रिबुज क्या दरसाता है तो स्वेंड त्रिबुज बेसिकली क्या है Thailand, Laos और Myanmar के border जहां पर मिलते है मेकोंग river और रुवाक river के confluence पर तो वो जगह कहलाती है golden triangle और narcotics प्रोड्यूस के जाता है वहाँ पर अगला question है कि eight five year plan की आपकी अउधी क्या है तो इस question का answer C होगा अगर आपको ये पता है कि 1991 में ठीक है 1991 में 1990 में plan holiday रखा गया था मतलब annual plan चलाए गये थे five year plan नहीं पर प्रपोस किया था ठीक है तो ये दोनों गलत हो जाएंगे इसे ही option बर C सही है plan holiday कब रखा गया था 1966 से 1969 तक आगे ये भी question मिलेगा भी भारत में आर्थिक विकास अउरुद्ध हो रहा है क्यूं unskilled agricultural system के कारण irregular industrialization कारण western social profession के कारण इस question का answer है D C सभी कारण है ठीक है अगला है अंतियोधे कारिकरम का उद्देश क्या है अंतियोधे program का लक्ष क्या है अंतियोधे हो गया आपका मनरेगा हो गया आज भी relevant है आज भी इनके उद्देश पूछ ले जाते हैं कौन सा उद्देश नहीं है मनरेगा का ये 64th BPSS पूछा गया था ठीक है तो अंतियोधे का कौन सा उद्देश है तो अंतियोधे का उद्देश है गरीब से गरीब व्यक्तियों की मदद करना यानि कि जो बहुत ही गरीब व्यक्ति हैं उनकी help करना अंतियोधे mission का लक्ष है option बरसी यहां पर सही है helping poorest of the poor अगला question है मारा कि भारती रुपए की win matter निर्धारित होती है किस से क्या US dollar से क्या British pound से क्या some selected currencies से नहीं ये है none of these इंडिया का exchange rate system किस प्रकार का है ये floating exchange rate system है ठीक है यानि कि fix नहीं है इसमें अगर यहां पर demand और supply बढ़ती है market में किसी भी अन्ने currency की चाहे वो dollar हो चाहे pound हो चाहे euro हो ठीक है तो उसी इसाब से रुपए की value जो है win matter निर्धारित होती है ठीक है तो fix नहीं रहती है किसी currency के हिसाब से floating exchange rate system ध्यान रखिएगा तो option number D सही है तो कोई भी currency हो सकती है अगर उस particular currency की मांग घटी है बढ़ी है उस इसाब से win matter भारत के रुपए की जो है निर्धारित होती है अगला है जीवन भीमा निका मुदाहरंड है investment bank का option number C यहां पर सही है investment bank निवेश bank या फिर भारत की सबसे बड़ी निवेश company कह सकते हैं LIC ठीक है LIC के इस समय head कौन है बता सकते हैं हमको comment करके LIC के chair person भी होते हैं और president भी होते हैं दोनों का नाम हमको comment करके बता सकते हैं अगला question है मारा कि समय कि ग्रामीड विकास कारेक्रम जैसे अन्य कारेक्रमों को उतनी सफलता नहीं मिली जितनी आशा की गई थी ठीक है रहा है insufficient implementation because of centralized structure तो यहां पर क्या सही है यहां पर option number A सही है मदब C सही है A तो सही है assertion तो सही है कि समय कि ग्रामीड विकास कारेक्रम जो है integrated rural development program उतने successful नहीं हुए लेगिन यह कारण नहीं है इसका ठीक है यह false है ठीक है यह false है निम्लिकित मेंसे कौन आर्थिक विकास के लिए प्रत्यक्ष रूप से महत्पूर्ण नहीं है ठीक है तो option number A यहां पर सही है मुद्रा की मात्रा कोई बायने ने रिखती ठीक है क्या वो मुद्रा की मात्रा पर्याब्त है या पर्याब्त तो पड़ रही है यह चीज इंपॉर्टेंट होती है ठीक है तो quantity of money का कोई matter नहीं है economic development में अब यह फिर repeated question है कि भारत में अनिर्यात प्रोत्साहन अच्छेतर कितने हमने बता दिया आपको 7 है ध्यान रख लीजिएगा हमेशा के लिए ठीक है 7 अगला है आठमी योजना के अंतरगत ठीक है 8th plan में GDP का target कितना रखा गया था GDP growth का target रखा गया था 5.6% ठीक है 5.6% है जोंकि हांसिल कितना किये गया था ज्यादा इससे भारत में अधिकान अनिम्प्लॉइड लोग जो है यह कहां पर हैं तो यह हैं आपके क्रशी में तभी तो लोग गाओं से शहर आते हैं ठीक है option बड़ यहां पर सही है अगला question है कि भू commercial bank का ठीक है अगला है कि 1991 की नई आर्थिक नीती का लक्ष क्या था तो liberalization भी था प्राइबिटाइजेशन भी था ग्लोबलाइजेशन भी था option बड़ यहां पर सही है अगला है कि निमलिकित में से कौन सा सबसे बड़ा एकल संसाधन है जिससे भारत सरकार पुराजस्त्व कर से आय प्राप्त हुई है तो राजस्त्व कर से सबसे जब आय प्राप्त हुई है corporation tax से option number D यह latest data है 2019 के बजट का ठीक है और निगम कर जो है यह direct tax है ठीक है indirect tax तो अब ही ने उमारे इंडिया में सब GST में आ गया है निमलिकित में से कौन केंदर सरकार का कर नहीं है किन सर कर कौन सा नहीं है land revenue option number B ठीक है मांकी custom duty exercise duty income tax केंदर का है अगला है भारत से निर्यात होने वाली सबसे महत्पूर्ण वस्तू क्या है तो यह है textile ठीक है second largest producer है cotton textile का भारत सबसे पहला चाइना है अगला है कि भारती reserve bank ने अरत के विदेशी वेपार में धन लगाने में मदद की reserve bank of India help to invest in foreign trade by किसे help की reserve bank ने किसके माध्यम से एक्जिम bank के माध्यम से ठीक option number B अगला है कि what is hoodgo hoodgo का क्या मतलब है इसका मतलब है housing and urban development corporation आवास और शहरी विकास निगम decontrolling of bank rates of banks based on the recommendation of याने किस कमीशन किस समीती कि सिफारिशों पर bankों की ब्यासदरों का विये नियंतरन आधारित है विये नियंतरन का मतलब क्या है कि खुद control ना करना market forces को bank rate को control करने देना ये recommend किस ने किया था कि market forces जो है वो control करें bank rate को ना कि bank खुद तो ये नरसिम्भन committee की सिफारिश थी ठीक है option number C अगला question है कि वर्तमान में देश ने grant किया है क्या partial convertibility of Indian rupees, full convertibility of Indian rupees, full convertibility in current account या full convertibility in capital account option number C यहाँ पर सही है, full convertibility हमने विनियमेता ले ली है चालू खाते या नहीं current account पर ठीक है लेकिन partial convertibility है Indian rupees पर, full convertibility in Indian rupees पर अभी नहीं है convertibility का मतलब simply, बहुत simple language में यही है कि क्या हमारी मुद्रा जो है, विदेशी मुद्रा से change की जा सकती की नहीं, ठीक है convert की जा सकती की नहीं, अगर यहां के लोगों को बाहर को एसेट खरीदना है, तो यह भारती मुद्रा उनके dollar से change हो पाएगी की नहीं, ठीक है तो चालू खाते में full convertibility है और बांकी capital account में नहीं है, उसके लिए RBI की permission चाहिए तो अगर यह option होता है, जिसमें उपर के दो correct बाने जाते हैं, तो A भी correct होता और C भी correct होता, ठीक है अगला है हमारा की आम तोर पर मौद्रिक नीती का उदेश क्या होता है, तो यहां पर money supply को control करना, option number A, सभी को पता है, ठीक है वो bank rate, repo rate घटा बढ़ा दिये जाते हैं, जिससे market से पैसा खींच लिया जाए, या market में पैसा release किया जाए भारती मुद्रा कहां पर छपती है, भारती मुद्रा छपती है नासिक printing press में, option number D hard currency का क्या मतलब है, दोड़लब मुद्रा इसको कहते हैं, hard currency का मतलब है यह जो developed countries की होती है, जैसे US dollars, Canada की currency हो गई आपकी, और UK की हो गई, मतलब यह जो developed nations है, उनकी currency को hard currency कहते हैं, यानि कि जो market fluctuations में एकदम से जो है, drastical change के लिए vulnerable ना हो नाबाड उधार देता है किसको, नाबाड उधार देता है किसको, यह बहुत complicated सा question हो सकता था, मतलब confusing का हो सकता था, ठीक है, agricultural मास को नहीं देता है, लेकिन rural development institutions को partially देता है, ग्रामीड विकास अनस्थाओं को कह सकते हैं नहीं देता है, लेकिन उनकी website पर थोड़ा थोड़ institutions को देता है, ठीक है, जैसे cold storage को, warehouses को, cold chains को, ठीक है, state government को देता है agriculture के लिए, लेकिन उसमें कुछ अलग terms है, agriculture और rural development bank को देता है, बहुत अच्छे से define है उसमें, तो option number C यहाँ पर सही है, ठीक है, तो agricultural development institutions यहाँ पर होता, तो भी भी सही होता, ठीक, अगला question है मारा कि भ जिलाई 1982 को नबाड की स्थापना हुई, भारत में योजना उकाश की अवधी हमने आपको बताया कि plan holiday का अब अब जर्व किया गया था, 1961 में, 1991 में, 1992 में क्या किया गया था, कि annual plan लाए गया था, मतलब 5 साल के लिए नहीं, 1-1 साल के लिए, छेतरी विकास bank, यानि कि आपक पार्ट होते हैं, आप देखोगे, इसे पूरवाजचल bank का sponsor bank कौन सा SBI है, ठीक है, तो scheduled में यह आ जाते हैं, और rural bank का यह मतलब नहीं कि खाली gramid area में होते हैं, 90% gramid area में भी होते हैं, और शहरी area में कभी-कभी आपको RRB देखने को मिल सकते हैं, agricultural finance का source कौन सा नहीं, भार option number T, अगला question है कि भारत में ओध्योगिक वित्त का स्त्रोत कौन सा नहीं है, ठीक है, ओध्योगिक वित्त आपको नबाट नहीं दे सकता है, ठीक है, किसी भी हैलत में, option number B यहां पर सही है, बांकि आपको state financial corporation से मिलेगा, Indian industrial finance corporation से मिलेगा, unit trust of India से मिल जाएगा, लेकि नबा बारती रुपए का महीने में दो बार मूलेन किया गया था, तो जब आपकी crisis चल रही थी, ठीक है, अगर आप थोड़ी भी इकनाव में पढ़िए तो आपको इपता होगा, ठीक है, और अब भी तक हमने कितनी बार devalue किया है money को, मतलब बारती रुपए को कितनी बार devalue क किया गया officially, तो हमने किया है तीन बार, ये भी पूछा गया है, आखरी बार कप किया गया था 1990 में, ठीक है, और आगे बढ़ते हैं हम लोग, भारती रुपए किस पंचवरशी योजना के दौरान कीमत स्थर घटा था, ठीक है, तो इस question का सई answer है पहली योजना में, ठीक है पहली योजना में यही target रखा गया था कि हम price level को कम करें, ठीक है, service sector को बहुत कम यहाँ पर investment दी गई थी, तो बहुत प्रारम भी काल में था यह हमारी economy, तो option बर A यहाँ पर सही है, price level यहाँ पर बहुत कम किये गए थे, हमारे भारत में जो note issue होते हैं, वो किस pattern पर अधार इसमें 200 करोड रुपए के gold bullion और foreign currencies रखता है, reserve के रूप में RBI यहाँ पो पता होगा, 1956 से ऐसा ही चल रहा है हमारा note issue system, ठीक है, निउन्तम कोस पुरणाली के अधार पर, 200 करोड रुपए यहाँ पर reserve रखना रहता है, RBI के gold के form में, इसमें से 115 करोड gold coin के form में, और मांकी remaining foreign currencies के form में, अगला question है कि भारती अर्थ स्विवस्था का कौन सा छेत्र सकल राष्टरी उत्पात में सबसे अधिक योगदान करता है, तो present time की अगर हम बात कर लें, तो tertiary sector का रोल बहुत अधिक है यहाँ पर, ठीक है, GDP में maximum contribution किसका है, आपका tertiary sector का, option number C, भारत में banking प्र कार द्वारा कौन कर लगाया और वसूला जाता है, लेकिन संग और राजियों के बीच वित्रित किया जाता है, तो यह है आपका central excise duties, option number B, भारत में राष्टरी लेखा, estimates जो है, collect कौन करता है, हमने discuss किया, CSO करता, option number B, किस देश से भारत के लिए अधिक्तम हायता आती है, तो इसका answer है, America, US, ठीक है, option number A, भारत की नभी पंचवरशी होजना की आओधी क्या है, नभी पंचवरशी होजना की आओधी है, 1997 से 2002, पिछले दशक के दोरान भारतियार थिवस्था के किस छेत्र का महत्पूर्ण विकास हुआ है, तो एक बार फिर से इसक income की और population की, national income से population को divide कर देते हैं, पर capital income निकाल लेते हैं, अब प्रोटेक्श कर इन में से कौन से हैं, ठीक है, अब तो खेर इनका कोई मतलब नहीं क्योंकि all and all GST आ चुका है, फिर भी इसका answer तब हुआ करता था, विक्री कर और उत्पाद कर, ठीक है, exercise tax और sales tax, अभी क् गया है GST, रुपए का अंतिम बार amulian कप किया गया था, devaluation हुआ था आपका 1991 में, जुलाई 1991 में, एक महीने में दो बार, option number A, बैंक को दोवरा लाए गया है, निमले किसमें से किस भुकतान उपाए को plastic mudra के नाम से जना जाता है, तो जो चीज plastic की बनी है वही होती है, credit card यहाँ पर, option number B सही है, मां की gift check, demand draft और payable check आपके paper के होते हैं, IRDP का मुख्य उदेश क्या है, इसका मतलब है integrated rural development program और इसका main उदेश है rural development और poverty eradication, employment और purchasing power को बढ़ाना, rural areas में, और D समय के तलक्ष है इसका, सापेग्ष निर्धनता का क्या मतलब है, relative poverty का मतलब है काफी जादा economic inequalities, relative poverty का क्या मतलब है कि एक section तो आपका कुछ बहुत जी खारा है और एक section काफी उपर है standard of living में, ठीक है, और absolute poverty क्या मतलब है कि उतने resources जी नहीं है कि basic needs भी पूरी की जाएं, जबकि relative में एक work जह है basic needs पूरी कर रहा है जबकि एक वर काफी अच्छे से flourish कर रहा है standard of living में, तो आर्थिक असमनताएं होती है relative poverty में, भारत में अनुमानित राश्टरी आयका अनुमान कौन लगाता है, तो बहुत बाहर आया हुआ question, CSO, रट जाना चाहिए आपको अगला question है कि कौन सा आर्थिक स समाजिक अधी संरचने, यहीं कि अब social infrastructure में कौन सा नहीं आता है, तो education आता है, social में, health आता है, housing आता है, आपका court आता है, कारागार आता है, लेकिन telecommunication नहीं आता है, ठीक है यह आता है economic में, ठीक है economic infrastructure में, हमारा अगला question है कि दसमीं योजना की अधी क्या है, दसमीं पंचवर्षी योजना बहुत अच्छे से समझ लीजेगा चाहे तो विकिपीडिया से या किसी भी सोर्स से अगर ज्यादा एकनॉमी नहीं भी पढ़िये तो BPSC के लिए इन में से किस परपस के लिए Social Security Scheme जो है Unorganized Sector के Workers के लिए लांच की जाती है प्राधांनत्री ग्यामदय योजना का कौन सा पार्ट नहीं है तो प्रात्मिक सिक्षा इसमें cover करना है, primary health का एल्ट भी pi prov करना है सडके भी बनवानी है, ग्याम सड़ा के योजना इसी का है, ग्यामदय योजना का पार्ट लेकिन C नहीं है राश्ट्री समुद्याई के साथ फिलकर के कार करना भारत के आर्थिक सुधार के जनक कहा जाता है पीवी नरसिंग राओ को ठीक है पीवी नरसिंग राओ पर फिर से ये सो इसका इंसर होगा नाशनल इंकम का मेन सोर्स कौन सा है सर्विस सेक्टर है ठीक है ऑप्शन मबर ए दूसरी पंचवर्षी योधिना की रूप रेखा तयार की थी पीसी महल नोबिस ने इसको महल लोबिस प्लान के नाम से जाना जाता था पहला हरेट दोमार म सा विक्सित होती है राष्टी आयव में तृती एक छेत्रकान से कैसा रहता है तो यह हमेशा बढ़ता जाता है ठीक है कीप सॉन इंक्रीजिंग इसका ट्रेंड भी हम आपको दिखा देते हैं जैसे सेक्टरल रोध यह परसिंटेज में तो आप देखेंगे कि लगतार यहा होता है पद्लिक इस्पंडिचर होता है पद्लिक वर्क हalnya ठीक है एक पप्बिक डेट भी होती है लेकिं इंट्राश्ट यहां पर सही है यह कुछ नहीं है इमलिकित में से कौन इसा प्रतेक्ष कर सरकार को अधिक्तम सुद्ध राजस्व देता है तो बार-बार यह कोशन में बता रहा हूं अब गलत नहीं करना है किसी को भी अगर आ जाए तो कॉर्परेट टैक्सिस का एंसर होगा विश्व बैंक की नविन्तम विगास रिपोर्ट के अनुसार विश्व बैंक में अर्थवस्था की स्थिती विश्व की कैसी है तो लेटेस्ट रिपोर्ट के हिसाब से बता रहा हूं जो कि 2 अगस्त 2019 को अपडेट हुई थी तो ये है सातवी सबसे बड़ी ठीक है option number T यहां पर सही है मैं 2 अगस्त के इसाब से बता रहा हूं अगर किसी को कोई भी confusion है तो आप हमसे comment पर बूछ सकते हैं 2 अगस्त की news के इसाब से World Bank ने माना है कि हमारी economy जो है सातवी सबसे बड़ी है और हमारी सरकार कितनी बड़ी मानती है हमारी सरकार मानती है कि 6th largest है ठीक है बजट में भाषण में बोला गया था निर्मला सीतरमंड जी के दौरा कि हम 6th largest है और PPP basis पर कितने में है purchasing power parity पर ये कितने में हैं बता सकते ह आप हमको comment करके यदि भारती reserve bank के दौरा नगत कोश अनुपात में कमी की जाती है तो साक सरजन पर क्या प्रभाव पड़ेगा credit creation पर प्रभाव क्या पड़ेगा तो जाहिर से बात है कि जादा मिल पाएगा general public comments के दौरा अगर यहाँ पर लिखा होता कि cash reserve ratio बढ़ा दिया जाता है तो degrees कर देता भारती विकास forum पहले किस नाम से जाना जाता था पहले इसको बोलते थे aid India consortium option number A यह सत्य होगा कि भारत को परिभाशित किया जाये तो भारत की परिभाशित किया जाता है भारत की economy को भारत की अर्थेवस्था को श्रम आधिकी वाली अर्थेवस्था के रूप में संशोधित वैट किसे संबंधी थे अब ये वैट वगएरा हट चुके हैं अब इनका रिवेंस नहीं है वैसे भी लेकिन इसको बोलते थे यहां पर sales tax आगे हमारा question है कि 11 पंच वर्षी योजना को देश क्या है इस question का सही answer हो जाएगा inclusive growth यह main feature था ठीक है बांकि remove of poverty तो था ही और rapid social infrastructure को grow करना था ही लेकिन inclusive growth यहां पर major term था option number B rainbow revolution जो है किसे related है ये color और revolution के नाम बहुत पूछ जाते हैं तो rainbow revolution में कई color आते हैं तो इसमें green भी आ जाता है white भी आ जाता है blue भी आ जाता है तो all of the above ठीक option number D तो rainbow revolution के मतलब है green revolution से भी white revolution से भी blue revolution से भी एक रुपए के note पर अस्ताक्षर किसके होते हैं ये finance secretary के होते हैं ministry of finance के option number A यहां पर सही है बारत में योजना उकास का समय क्या था plan holiday 1966 से 1979 के बीच राश्ट्री नियोजन में rolling plan की अधारना किसकी थी ये थी जनता government की ठीक है जनता सरकार की थी दूसरी हरित कांती किस से संबंदित होगी second green revolution related होगी high yield varieties से ठीक है option number A high yield varieties राजकोशी ये घाटा क्या है what is fiscal deficit इस question का सही answer हो जाएगा D some of budget deficit और government market borrowings and liabilities ठीक है अगला है जनकड़ना 2011 के नसार भारत की जनसंख्या घनत्व कितना साई census का question है ऐसे तो census आपको अलग से तयार करना चाहिए 324 घनत्व प्रतिवर किलोगेटर ठीक है उर्जा का वाणिजिक स्त्रोथ पूरी तरह से मिलकर करके बनता है किससे पावर भी आ जाता है इसमें कोल भी आ जाता है गैस हाइड्र एलेक्ट्रिसिटी और यूरेणियम ठीक है भारत ने अपनी इनर्जी क्राइसिस महसूस की थी 1973 के दौरान ठीक है ऑप्शन मुबर डी यहां पर सही है तो अब बताना है हमको कि फाइनेंशल सीखनेस का क्या कारण है ठीक है राज विद्द बोर्डों की वित्ती कमजोरी का क्या कारण है कि यहां पर उत्पादन सेल औफ पार तो अग्रिकल्चर और डो में स्टीक 270 विच्टिक और बेचते हैं इसले अंग ऊपर तक है ठीक है जितने में में बजली तैयार होती इससे कम में बेचिनी पड़ती है दुसरा है ट्रांश्मिशन और डिस्रिबूशन मॉस टीक है कि मुद्दाब स्टेट इलेक्रिक बोर्ड में कॉमर्शल ऑट्रनॉमी की कमी है स्टेट गौर्वर्मेंट जो है ये सोसल सबसीडी पॉलसी जो है अपनी राज विद्धुत बोर्ड के दौरा इम्प्लमेंट करुवाती हैं तो ये उनको घटा देता है तो कौन सा यहां पर करेक्ट है तो सारे कि सारे ही कारण है राज विद्धुत इलेक्रिसिटी बोर्ड की आर्थिक कमजौरी के मिप्राइट में बासे अपको तो mixed planned economy है option number C उसके बाद है कि rolling plan के बारे में क्या सही है तो rolling plan क्या चीज़ है rolling plan के मतलब है हाँ पर कि इसमें annual budget के लिए इस current year का plan आता है फिर अगला plan fixed number of years के लिए आता है 3, 4 या 5 साल के लिए और इसको revise कर सकते है इकनामी की conditions के recording ठीक है आर्थ व्योस्ता कि या वश्यक्ता के इनुसार हर साल इसको शंसोदित भी कर सकते है जनता government ने चलाय था बाद में चला नहीं था और perspective plan निकलाते हैं 15, 15 और 20 साल के लिए तो चारों ही यहाँ पर सही है rolling plan के लिए BPSC की हमारी test series इस संबर से आप contact करके जोइन करिएगा ठीक है इस तो whatsapp भी किया जा सकता है 15 test series latest pattern for with answer key solutions जैहिन दोस्तों वंदे मात्र हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पर इस वीडियो से हम resume करेंगे अपनी BPSC pre-examination के regarding previous year question की subject wise series आज का topic है हमारा maths जिसमें हम देखने वाले हैं कि अभी तक जितने भी maths के question आए है BPSC exam के अंदर सभी को किस प्रकार से आपको करना है कौन कौन से chapter important है और कौन से background के लोगों को किन type की चीज़ें करनी चाहिए जिससे की वो अपने paper पे आने वाले 10 question में से कम से कम आठ नव question आसानी से बना ले जाएं आगे बढ़ने से पहले हमारे सभी subscribers के लिए information है कि हमारे कई सारे paid group समय समय पर चलते रहते हैं इस समय हम तीन अपर PCS और एक lower PCS exams को सर्फ कर रहे हैं separate paid group और अलग से अगर आपको test series भी वाय करनी है इन सभी की जानकारी आपको 8564 वाले नंबर पे detailed way में मिल जाएगी आप वहाँ पे contact कर लीजेगा हमसे लगातार जुड़े रहने के लिए study for civil services नाम से free का telegram group आपको join करना है description में आपको direct link मिल जाएगा जिसके थुरू आप इस से जाके जुड़ सकते हैं तो पहला question लेते हैं जो कि है remainder थियोरम का या फिर कह सकते हैं number system का a number when divided by 342 gives a remainder 47 एक particular number मान लीजे n है उसको यदि 342 से divide किया तो 47 आया लेकिन 19 से divide करेंगे तो क्या आएगा तो ये जो छोटे छोटे नंबर है न तो छोटे को यहाँ पर रखिए और बड़े नंबर को इससे divide कर दीजे बस simple है 19 to the 38 now यहाँ से remainder आ गया option B ये shortcut way होता इस type के question को करने का a person who spends 66 2 by 3 of his income is able to save rupees 1200 per month 66 सही 2.3% का मतलब है 2.3 तो 2.3 हिससे वो खर्च कर देता है इसका मतलब यह हुआ कि अगर वो मान लीजे 3 unit उसकी income है तो 2 unit वो खर्च कर देता है तो 3 में से 2 हिससे खर्च कर दिये तो 1.3 वो save करता है इसी 1.3 की value 1200 है और हमसे पूची कितनी है sorry his monthly expenses are तो monthly expenses है 2.3 एक बटे 3 से 2.3 बनाने के लिए into 2 तो इधर भी 2 से multiply करिए answer के आ जाएगा 2400 इतने रुपए वो खर्च कर देता है option A a man gains 20% by selling an article for a certain price 20% का इसको profit हो जाता है तो मान लीजे cost price 100 रुपए मतलब 100 रुपए में वो उस particular article को खरीद करके लाया 20% profit कमाने का मतलब यह हुआ कि उसने 20% उपर बेंच दिया मतलब 120 रुपए में बेंच दिया if he sells it at double the price मतलब जितना वो पहले बेंच रहा था जिस भी रुपए में 120 रुपए में उससे दो गुने rate पे बेंच दिया मतलब 120 में ना बेंच के 240 में बेंच दिया लेकिन cost price अभी भी 100 रुपए ही है यह तो obvious सी बात है एक बार आप जितने रुपए पे करके article खरीद लाए वो तो change नहीं होगा ना तो इसका मतलब यह हुआ कि 100 रुपए की चीज को 240 रुपए में आप बेंच रहे हैं तो 140 रुपए का profit कमा रहे हैं कितने पे 100 रुपए तो 140 परसेंट यहां से correct हो गया 10 women can complete a piece of work in 7 days तो work बराबर होता है men in 2 days या फिर women in 2 days तो 10 अउरतें 7 दिन में उस काम को करती हैं 10 children take 14 days to complete the same work उसी काम को करने के लिए ये भी वही काम है वो भी वही काम है तो equal to assign 10 children 14 days लेते हैं 14 दिन लेते हैं 10 से 10 का इंसिल 7 दूनी 14 तो w बराबर 2c तो w by c का ratio ले लेंगे जो कि बहुत important होता है इससे आपको ये पता चलता है कि एक औरत एक दिन में 2 unit मतलब जो जिसके सामने लिखा है और एक बच्चा एक दिन में एक unit काम निप्टा देता है वो काम आखिर है कितना ये निकालने के लिए w की place पे 2 c की place पे 1 या तो यहाँ पे रखिए या तो यहाँ पे रखिए तो मैं यहाँ पे रखता हूँ 10 w की place पे 2 into 7 इतना ही काम है अब इसको solve मत करिए इस काम को करवाना किस्से है ये देखिए आप इस काम को करवाने वाले हैं पांच और दस बच्चों से तो पांच एक औरत की value है 2 प्लस 10 एक बच्चे की value मतलब वो कितने unit हर दिन करता है तो एक है ये 10 दूनी 20 into 7 और नीचे क्या है पांच दूनी 10 प्लस 10 20 20 से 20 कट गया अंसर के आ गया 7 इतने ही दिन लगेंगे option D how many numbers between 11 and 90 तो 11 से जो बाद में आता है जो 7 से कट जाता है वो नमबर कौन है तो वो नमबर 14 है 11 के तुरंट बाद आने वाला 90 से ठीक पहले आने वाला वो नमबर क्या है जो कि 7 से कटता है ये है 84 because इससे साथ आगे जाएंगे तो 90 पर पहुंच जाएंगे जहां पर आपको जाना नहीं है तो ये पूरी AP की सीरीज बन गई कैसे 14 के बाद अगला नमबर कौन सा होगा इससे साथ जादा मतलब 21 इसी तरीके से 28 और इससे पहले क्या आ जाएगा 77 तो AP की सीरीज में नमबर आफ टम्स कैसे निकालते हैं सिर्फ पहले और आखरी अलिमेंट पर फोकस करिए तो नमबर आफ टम्स हो जाते हैं लास्ट माइनस फस्ट मतलब आखरी वैल्यू को पहली वाली वैल्यू से लेस कर दीजे और इसको डिवाइड कर दीजे गैप से मतलब 7 से और जो आंसर आए उसमें प्लस वन कर दीजे ये स्टेंडर तरीका है AP की सीरीज में नमबर आफ एलिमेंट निकालने के लिए 84 माइनस 14 70 70 बटे 7 यानि कि 10 10 और 11 तो 11 एलिमेंट हैं आपके पास Option E ये अगर पानी है तो उसमें नाव चलाने की जो उसकी गती है वो 7.5 किलो मीटर पर आर की है ये क्या है तो ये 3 बाइ 2 है या फिर उसको कह सकते हैं 1.5 तो पानी की गती कितनी है 1.5 किलो मीटर पर आर अब जब आप पानी पे चलते हैं बोट की सायता से या फिर आप खुद तैरते हैं जो भी समझ लीजिए तो इसमें पानी का भी इक्वल रोल रहता है मान लो पानी इस तरफ जा रहा है और आप भी इस तरफ जा रहे हो तो उस समय जो ओवरराल स्पीड होती है न वो होती है x पलस y जहां पे x का मतलब आप की स्पीड और y का मतलब पानी की स्पीड वहीं पे मान लीजिए पानी इस तरफ जा रहा है और आप जा रहे हैं पीछे मतलब उल्टी दिशा में तो overall speed हो जाती है x-y बस इनी दो चीजों का यहाँ पर use करेंगे it takes him 50 minute to row to a place and back मतलब गया और वापस आ गया time कितना लगा? 50 minute तो time होता है distance upon speed तो जब धारा के मतलब along जाएगा मतलब पानी और आदमी दोनों same direction में जाएगे तो speed हो जाएगी add यानि d by x plus y इसी तरीके से उल्टी दिशा में d by x minus y यह 50 minute मतलब इतने घंटे because एक घंटे में होते हैं 60 minute यह 5 बटे 6 तो d यहाँ से अगर आप common ले लें तो 1 by x plus y 7.5 plus 1.5 9 यहाँ से 1 by 7.5 minus 1.5 6 यह 5 बटे 6 बस इसको solve करना है 9 और 6 का LCM हो जाएगा 18 9 3 जा मतलब 9 2 जा sorry 6 3 जा वैसे उल्टा भी लिख देते कोई फरक ना पड़ता 5 बटे 6 2 3 5 5 से 5 cancel 6 3 का ठारा d जाएगा उपर तो हो जाएगा multiply तो distance कितना आ गया 3 km option A यहाँ पे कई बार दोनों तरफ का distance भी पूँच लेते हैं यहाँ पे एकी तरफ का पूँचाए तो 3 अगर double distance पूँचते तो 3-3-6 होता a sum of money invested at compound interest amount to rupees 4-6-2-4 in 2 years मतलब 2 साल में रुपए बन जाते हैं मतलब इतने रुपए आपने डाले नहीं थे 2 साल के बाद आपको ब्याज समेत मिले वो भी compound interest के तहत और 3 साल में कितने हो जाते हैं 4,913 तो 3 साल यह है 2 साल यह है तो इनके बीच का difference है एक साल और एक साल में आप जानते हैं कि जो simple interest होता है वही compound interest भी होता है तो यह जो interest आएगा ना इनके बीच का difference 4,913-4624 मतलब 289 विकॉज यह 11 का अंतर है otherwise 100 होता तो 289 आगया आपका compound interest लेकि चुँकि पहले साल में दोनों सेम होते हैं इसलिए इसको simple interest भी मान सकते हैं तो rate of interest मतलब जिसके तहत यह हिसाब किताब चल दा है कि पहले यह बना फिर यह बना rate of interest सबसे पहले हम लोग निकालेंगे SI बराबर होता है PRT by 100 यानि 289 is equal to आप इसको पता है principle मानेंगे क्योंकि ये था ये बन गया तो इसका मतलब इसको principle की तरीके से मानेंगे तो 4624 into r by 100 और time तो एक साल है because ये दो साल ये तीन साल एक साल का difference है 17 से काटेंगे 17 बार में जाएगा 17 से काटेंगे 17 दुनी 34 यहां से 122 17 7 जा 17 2 जा 17 16 जा तो r क्या आगया 100 बटे 16 यानि की 25 बटे 4 परसेंट अगर आप परसेंटेज के साइन को नीचे लाएंगे तो नीचे तो 400 हो जाएगा तो ये क्या आजाएगा 25 डिवाइड बाई 100 into 4 मतलब 1 बटे 16 एक बटे 16 से आप बढ़ा रहे हैं एक बटे 16 से बढ़ाने का मतलब 17 बाई 16 कर देना I think 17 बाई 16 तक सभी को समझ में आ गया होगा ये मानलो प्रिंसपल है इन्होंने बोला 2 साल के बाद 4624 हो गया तो इसका मतलब 2 बार 17 बाई 16 से गुणा किया because एक बटे 16 से आप बढ़ा रहे हो न तो एक बटे 16 से बढ़ा रहे हो इसका मतलब 17 बटे 16 से गुणा कर रहे हो percentage में ये concept तो आप सभी जानते ही होंगे तो मानलो यहाँ पर प्रिंसपल X है तो X का 17 बाई 16 टाइम्स किया फिर ये जो आया उसका भी 17 बाई 16 टाइम्स किया तो 424 रुपए बन गए ये कितना हो गया? 272 ये कितना हो गया? 16 ये 16 दो बार लिखाए ना तो 16 का स्क्वेर उपर जाएगा तो ये 16 का क्यूब बन जाएगा because एक 16 पहले से है 16 का क्यूब होता है 4,096 option C इसको प्रॉफिट हुआ तो इस 20 का 9% एक बार जरा निकाल लेते हैं 9 by 100 into 20 25 जा तो 9 बटे 5 का उसको प्रॉफिट हुआ I think ये क्लियर हो गया होगा अब इसके बाद लिखा हुआ है The man wants to have an interest of 12% on his money Shares and dividend के case में अगर कोई व्यक्ती के बारे में ये लिखा हुआ है कि वो इतना ब्याज प्राप्त करना चाहता है 12% का मतलब ये है कि वो 100 रुपए में 12 रुपए का लाब चाहता है यानि कि 12 रुपए का लाब कब मिलेगा जब 100 रुपए मार्केट वैल्यू होगी इसका मतलब यह हुआ अगर 9 बटे 5 का लाब हुआ तो market value क्या यह है simple सी चीज़ जो कि आपको बतानी है तो इसको solve कर लेंगे 9 by 5 into 100 divide by 12 इसने इसको 20 बार में काटा 3, 4, 3, 3, 4, 25 तो 3, 5, 15 market value है 15 रुपए option B यहां से correct हो गया a man invested rupees 76,000 in a business यहां पर वैसे उसका नाम A ही है तो A नाम के बंदे ने 76,000 रुपए बिजनेस में डाले after a few months B joined him with rupees 57,000 B ने कुछ महीनों के बाद 57,000 रुपए के साथ उस particular बिजनेस में एंट्री मारी अब यहां से एक बात इस पस्ट हो जाती है B कुछ महीने बाद आया ना इसका मतलब जितने भी टाइम तक की बिजनेस चला होगा B उसमें involved नहीं था B आया है बाद में लेकिन एक बात तो यह साफ है कि A पूरे टाइम रहा है अब देखते हैं जरा बिजनेस कितने टाइम रहा है at the end of the year एक साल रहा है मतलब बारा महीने और B को मान लो वो X महीने रहा investment into time होता है profit तो यह क्या आ गया profit का ratio तो इसको solve कर लेते हैं जरा यह 3-0 से 3-0 cancel हो गया 19-4 जा, 19-3 जा 3-4 जा यह आ गया 16 और यह आ गया X तो profit का ratio क्या आ गया 16 बटे X जो कि हमें दे रखा है 2 बटे एक के बराबर तो 2-8 जा, X बराबर 8 8 महीने के लिए B नाम का बंदा बिजनेस में रहा अगर हमसे यह पूचा जाता तो answer आता 8 लेकिन चुकि हमसे पूचा है कि यह कितने महीने बाद आया इसने जॉइन कितने महीने बाद किया देखे यह होता यह है कि पहली बात तो 12 महीने तक बिजनेस चला 8 महीने तक इस पर्टिकुलर बंदे ने पैसे लगाए तो जाहिर सी बात 4 महीने बाद आया option B A, B and C invested 20 lakh रुपी से न बिजनेस इंदा रेशियो देश तो इससे एक चीज तो clear हो जाएगी कि किसने कितने रुपे लगाए अगर रेशियो को add कर देंगे तो 7, 2, 9 और 1, 10 आ जाएगा अगर total 10 रुपे लगाए गए होते तो 7 रुपे A के हिस्से में जाते 2 रुपे B के हिस्से में, C के हिस्से में 1 रुपे जाता लेकिन रुपे तो 20 lakh लगाए गए न तो 10 का मतलब 20 lakh 10 टूजा तो 1 का मतलब 2 lakh मतलब हर चीज को double कर दो किसने कितना लगाया पता लग जाएगा 7 का double 14 A ने लगाया 14 lakh रुपे 2 का double 4 B ने लगाया 4 lakh रुपे 1 का double 2 C ने कितने लगाया 2 lakh रुपे अब ज़रा ध्यान से देखिए The total profit is 18% इसका मतलब ये हुआ कि जिसने जो भी रुपे लगाये हर एक ने 18% का लाब प्राप्त किया तो A का profit ज़रा देख लेते हैं 14 lakh को सबसे पहले अच्छी तरीके से लिख देते हैं ये है 14 lakh इसका 18% निकाल दीजिए A का profit पता लग जाएगा इसका 18% ज़रा ध्यान से निकालेंगे अगर 10% निकालना होता तो इस 0 को गायब कर दिये होते हैं तो ये क्या है 140,000 20% निकालेंगे तो इसका मतलब डबल 28,000 लेकिन 2% कम भी करेंगे विकाज 18% निकालना है तो इसका 2% हो जाएगा 14,000 का डबल 28,000 तो 28,000 में से 28,000 चला गया तो 25,000 बच गया अब लेकिन कहा जा रहा है कि A ने जितने भी रुपए कमाए मतलब 25,000 इसका 30% टैक्स के रूप में सरकार को दे दिया या फिर जिसको भी दे दिया तो अगर टैक्स को हटा के आपको प्रॉफिट निकालना है मान लीजे P- तो क्या करेंगे इससे टैक्स निकाल देंगे 30% इसका निकालेंगे लेकिन जरा ढंक से 30% का मतलब 10% का 3 गुना तो इसका 10% तु सीधे दिख रहा है 25,200 इसका ट्रिपल करेंगे तो 75,600 2,52,000 में से 75,000 को लेस करिए तो ये क्या हो जाएगा ये हो जाएगा 6 और ये हो जाएगा 17 1,76,400 रुपए टैक्स काटने के बाद A नाम के बंदे ने कमाए अब इसके बाद और किसके बारे में हमें बात करनी है सब कुछ डिलीट बस आप 1,76,400 याद रखेगा What percent of net profit of A is more than that of B तो आपको B के बारे में वही हिसाब किताब चाहिए अब B ने 4,000,000 रुपए कमाए Sorry 4,000,000 रुपए बिजनिस में डाले तो 4,000,000 का 18% अगर आप करेंगे तो आपको उसका profit पता चल जाएगा यह है 4,000,000 तो 18% निकालने से पहले 20% निकाली ज़रा इसका 10% होता है 40,000 तो 20% मतलब डबल यानि 80,000 अब इसमें से 2% कम करिये मतलब 4,000 का डबल कम करिये 8,000 कम करिये तो B ने कमाए 72,000 रुपए I think यह क्लियर हो गया होगा कैसे हुआ लेकिन हुआ क्या इसने 20% टैक्स दे दिया तो 20% टैक्स दे दिया इसका मतलब जो वो कमाएगा टैक्स को देने के बाद वो इसमें से 20% लेस करने के बाद कमाएगा तो इसमें 10% कम करेंगे तो 72,000 20% कम करेंगे तो 14,400 तो इसमें से जरा लेस करी 14,400 14,000 कम करेंगे तो 58,000 आएगा 400 और कम करेंगे तो 57,600 आएगा यह 57,600 है तो आपको बताना है कि A का B से कितना ज़्यादा है मतलब कितने परसेंट वाइस ज़्यादा है तो इनके बीच का आप डिफरेंच लेंगे तो यह करीबन 1,19,000 के आसपास आएगा और यह है 57 मतलब डबल से ज़्यादा हो रहा है तो वैसे तो करीबन 240,50 मतलब 240 या 200 परसेंट इसका अंसर आना चाहिए लेकिन आपके आयोग ने इसको D दिया था तो वो आला अंसर मैंने आपको बता दिया लेकिन आप इसको खुदी कैलकुलेट करके अपना देख सकते हैं 240 से 250 के आसपास आएगा ये आगया रिजनिंग का कुश्चन रिजनिंग के कुश्चन बहुत रियार आते हैं लेकिन कभी-कभी आ जाते हैं सर्जिकल स्ट्राइक का मतलब ये है तो इसमें एक बार आपको लॉजिक बता देता हूँ कि कौन सा लॉजिक इसमें लग रहा है A से लेकर I B, C, D, E, F, G और H ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 इस तरीके से हो रहा है न लेकिन ये 1, 2, 3, 4 की सीरीज J, K, L, M, N, O, P, Q, R इनके लिए भी रिपीट हो जाएगी S, T, U, V, W, X, Y, Z इनके लिए भी रिपीट हो जाएगी तो बस इस से मैच करा लीजिए अंसर आ जाएगा यहाँ पे M का मतलब है 4 तो शुरुआत होनी चाहिए 4 से जहाँ पे शुरुआत 4 से नहीं हो रही है उनको हटाईए, A खतम, D खतम उसके बाद E E का मतलब है 5 4, 5 दोनों में है, अभी रुके रहिए लेकिन 2, 9 भी दोनों में है तो 2, 9 से कोई फरक नहीं पड़ेगा तो हमने 4 बना लिए अब O का मतलब अगर आपने correct पता कर लिया तो बचा हुआ option भी हट जाएगा O का मतलब है 6 तो 45, 296 जहां पे शुरुवात में है उसको टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे यानि कि option B X is a consecutive whole number and the first four values of the expression this are 7, 20, 45, 88 what is the fifth value तो ये जो कुछ भी है एक बार जरा इसको ignore मारते हैं और इस सीरीज पर फोकस करते हैं 7, 20, 45 और 88 ये gap है 13 का ये gap है 25 का और ये gap है 43 का आगे gap लेंगे तो ये 12 का ये 18 का तो ये पका 24 का होना चाहिए 43, 24 कितना हो गया 67, 88 प्लस 67 कितना हो जाएगा 166 में से 12 गया 155 तो 155 यहां से strike कर गया होता तो फिर से reasoning का आगया इसमें आपको सिरीज बतानी है alpha numeric series है तो यहां पे सबसे पहले numerical value देखते हैं उससे चीजें थोड़ी सी आसान हो जाएंगी 26 ये 24 minus 2, 24 ये 24 ये 20 minus 4 तो यहां क्या आना चाहिए minus 6, 20 minus 6 14 तो बीच में 14 जहां पे है वो आपका answer होगा यानि की option D बांकी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है ये उसका basic pay है लेकिन उसको महंगाई भत्ता 132 परसेंट मिलने लगा जबकि पहले कितना मिलता था 125 परसेंट तो 7 परसेंट salary में increment तो यहीं से हो गया इस से 700 का 7 परसेंट लेंगे यानि 77 इंटू 7 ये हो जाएगा 539 इतनी salary तो इसकी already बढ़ चुकी है और उपर से एक और बात हो रही है कि पहले उसको 22% tax देना परता था लेकिन 20% दे रहा है और 2% फिर से बढ़ेगी तो इसका 2% हो जाएगा 154 इतनी salary बढ़ेगी 9, 4, 13 ये 9, 6, 693 रुपे इसकी बढ़ेगी तो option E यहाँ से correct होगा कुछ नहीं अब यहाँ पे कुछ लोग यह confused हो सकते हैं कि वो tax जादा दे रहा है यहाँ पे लिखा हुआ tax cutouty इसका मतलब यह हुआ कि पहले 22 देता था 20% tax दे रहा है reasoning का एक और question आ गया यहाँ पे आपको equation satisfy करानी है तो A option के हिसाब से सबसे पहले values लिखिए 12, 2, 3, 8, 1 और फिर से 12 12 और 2 के बीच में है minus जिसका मतलब है division तो यह division का sign आ गया 2, 3 के बीच में है plus plus का मतलब है multiplication तो यह multiply आ गया 3, 8 के बीच में है divide divide का मतलब है difference मतलब negative का sign ले लो बस 8, 1 के बीच में है into का sign into के sign का मतलब है add करना है तो यहाँ पे add 1 और 12 के बीच में है greater than greater than का मतलब है बराबर इसको solve करके 12 के बराबर दिखाना है दिखा पा रहे हैं तो ठीक otherwise इसको काट के आगे बढ़िए यह 6 हो जाएगा 6 तरीक 18 18 में से 8 गया 10, 10 और 11 जबकि यहाँ पे 12 दिया है यह option wrong हो गया उसके बाद फिर से आते हैं 11, 2, 4, 2 और 1 और 11 यहाँ पे थोड़ी space बना देते हैं जिससे solve करने के लिए जगा मिल सके 11 और 2 के बीच में है into का sign into का sign का मतलब plus फिर divide का sign जिसका मतलब है negative sign फिर है negative sign जिसका मतलब है division और फिर है plus का sign जिसका मतलब multiplication तो जो बचा है वो आ जाएगा equal to के sign का मतलब है greater than मतलब यह यह जो कुछ भी आएगा वो 11 से बड़ा होना चाहिए तभी इस option को हम tick कर पाएंगे यह 2 हो गया 2 into 1 2 हो गया तो 2 से 2 कट गया 11 11 से बड़ा तो नहीं होता ना बराबर होता है तो यह भी गलत है उसके बाद 7, 2, 5, 5, 2 और 7 फिर से यह थोड़ा boring question है लेकिन हो जाएगा ऐसी कोई बात नहीं है division का मतलब है difference उसके बाद into का मतलब है addition फिर negative का मतलब है division फिर plus का मतलब है multiplication equal to का मतलब है greater than अब यह जो कुछ भी है साथ से बड़ा होना चाहिए यह simple है यह 1 हो जाएगा 1 into 2 2 हो जाएगा यह भी कट जाएगा तो यह भी option wrong है तो जो बचा हुआ option है वो आपका correct हो जाएगा यानि कि D अब यहाँ पे more than one of the above लिखाए न मतलब दो answer तो नहीं आ रहे है तो right answer क्या हो गया D In the bottom of a water tank there are two trains A and B मतलब दो type की pipe है जिनका नाम है A और B If only A is open It takes 30 minutes to empty a full tank मतलब A किसी tank को खाली कर सकता है 30 minutes में And if B is open It takes only 20 minutes B को लगते हैं 20 minutes अब दिया क्या है आगे वो देख लेते हैं If for 10 minutes both drain pipes are open लेकिन वो चीजें बाद में सबसे पहले हम यह assume करते हैं कि यह tanky कितनी बड़ी है कितने लिटर पानी आता है उसमें तो यह हो जाएगा इनका LCM 30-20 का LCM होता है 60 जहां तक A नाम के pipe का सवाल है तो 30 minutes में 60 खाली करता है तो 1 minute में 2 खाली करता है इसी तरीके से भी 3 खाली करता है तो 1 minute में यह दोनों मिलके 5 लीटर खाली कर लेते हैं अब दिया हुआ है कि 10 minutes इनको खोल दिया तो 5 दहम 50 लीटर पानी यह खाली करके बहा चुके हैं तो बचा कितना? तंकी में 10 लीटर अब यह 10 लीटर कौन खाली करेगा जरा देख लेते हैं लिखा हुआ है B is closed B उसमें participate नहीं करेगा तो जाहिर सी बात है जो बचा है वो करेगा एक जहां तक सवाल है तो वो एक मिनिट में 2 लीटर खाली करता है और ऐसे ऐसे 10 लीटर इसको खाली करने है तो ऐसे ऐसे 5 मिनिट और लगेंगे हमसे पूँचा है how much time it takes to empty a full tank total कितना time लगा 10 यहां से 5 यहां से तो 15 मिनिट लगा option B यह आ गया permutation and combination का question अब इसको conventional वे से करेंगे तो बस करते ही रह जाएंगे बहुत कैलकुलेटिव होता ही है तो value put कर देते हैं यहां प्यामें चाहिए 2N C3 तो N की place पे अगर हम 6 रख दें तो 2N हो जाएगा 12 12 C3 बटे में N C2 मतलब 6 C2 अगर यह 12 is to 1 देगा तो correct होगा otherwise नहीं होगा 12 C3 solve करना अमारे लिए आसान है बस multiplication की series चलाईए 3 बार 12 into 11 into 10 और successive element आपस में एक एक कम होते जाएंगे यह trick होती है और इतना ही नहीं यह divide होता है 1 into 2 into 3 से अब यहां पर देखते हैं 6 into 5 divide by 1 into 2 क्या कर सकते हैं 12 into 11 into 10 divide by 1 into 2 into 3 divide किया इस से तो into करेंगे इसके उल्टे से 2 divide by 30 2 से 2 cancel हो गया 0 से 0 cancel हो गया 3 चौक 12 लेकिन इस 11 के कारण हमें उपर 12 नहीं मिलेगा तो यह option रॉंग है उसके बाद आते हैं second पे second पे अगर हम इनकी प्लेस पे 5 लेंगे तो 2 एन हो जाएगा 10 10 C3 divide by 5 C2 10 into 9 into 8 divide by 1 into 2 into 3 divide by 5 into 4 1 into 2 यहीं पे solve कर लेते हैं 2 दूनी 4 3 3s are 9 2 4s are 8 बाद की आप 10 से इसको काट देंगे और 2 से यह कट जाएगा तो यह 12 और नीचे तो कुछ बचा ही नहीं 12 बटे कहां से करेक्ट हो गया इसका मतलब सही option का चुनाओ हमने किया था option B the variance of this particular data तो variance निकालने के लिए सबसे पहले इनका mean निकाल लो तो इनका mean तो लगातार मतलब हर जगे same है तो mean भी 7 हो जाएगा because इन सब को जोड़ोगे 5 से divide करोगे तो भी 7 आएगा otherwise यह AP की series है और बीच वाला element mean होता है तो भी 7 आजाएगा अब variance निकालने के लिए क्या करना होता है कि यह जो mean आया हर एक को इस से less करते जाओ तो 7 minus 7 0 ऐसे ही बाकी के 4 भी 0 तो अब यह 0 आगया ना अब इसके आगे आप कुछ भी करिए इनका square वैसे करते हैं तो square करेंगे तो भी 0 आएगा और square करने के बाद जो आएगा मतलब यह सारे इनका average भी 0 आएगा यानि की option B log 2 की value देखके log 5 आप से पूँच लिया तो log 5 क्या होता है log 10 by 2 log की property लगा के इसको लिख सकते हैं log 10 minus log 2 log 10 होता है 1 यह value याद होनी चाहिए 1 minus log 2 आपको दे रखा है मतलब 0.30103 तो यह प्रॉक्स आजाएगा 0.698 यानि की option D इस series के बारे में आपको बात करनी है तो जब भी आपको series दे रखी हो सबसे पहले इनका gap निकाल के चेक करते हैं तो 5 by 6 minus 1 by 2 इन दोनों के बीच में gap ढूँड रहे है यह आगया 2 by 6 यानि 1 by 3 अब अगर इनके बीच में यही gap मिल गया एक बटे 3 तो यह arithmetic series हो जाएगी otherwise कुछ और सोचना पड़ेगा यानि 7 by 6 minus 5 by 6 2 by 6 तो gap लगातार सेम है इसका मतलब arithmetic series है option A a triangle as vertices is this find its area तो area of triangle निकालने के लिए अगर उसके कोनों के coordinate आपको given हो तो एक determinant होता है उसको solve कर लीजिए x1, x2, x3 y1, y2, y3 और triple 1 इस determinant को आप चाहें तो note कर सकते हैं इसका बड़ा सारा use आता है और जो हमारे science side के student है उनके लिए determinant solve करना कोई बड़ी बात नहीं लेकिन बाकी के लोगों के लिए इसको explain कर दिया जाएगा तो बस value put कर देते हैं half बाहर लेंगे x1, x2, x3 की place पे 1, 3 और minus 3 मतलब सभी के पहले वाले नीचे क्या उतारेंगे सभी के दूसरे वाले और सबसे नीचे triple 1 इस determinant को चलिए अब solve करते हैं इनका cross multiplication 0, 1, 0 और बीच में हमेशा minus आता है minus minus, plus, 7 उसके बाद ये minus आता है बीच में इसके बाद इस तीन को common लेते हैं उसके बाद इनका cross multiplication 6, 1, 6 minus, minus, plus तो 7, 1, 7 उसके बाद यहाँ पर तो plus आता है लेकिन plus, minus, minus तो ये minus 3 और उसके बाद इन दोनों का cross multiplication यानि 6 minus 0 ये क्या आगया 1 by 2 7 minus 6, 7, 13, 39 minus 18 इसको आगे solve करेंगे तो half 7 में से 49 गया मतलब minus 32 minus 18 यानि minus 50 का आधा minus 25 लेकिन area negative होता नहीं है और वैसे भी इस determinant की negative value अपने आप positive बन जाती है ये mod का sign है तो answer क्या हो जाएगा 50 का आधा 25 option B the angle between two lines this and this तो ये भी class 11th NCRT का question है जितने भी हमारे sign side के student है वो तो इसको करी लेंगे लेकिन जो other background के student है उनके लिए difficult है और मैं रिक्वेंट बिल्कुल नहीं करूंगा कि आप 11th के NCRT पढ़िए जाके class 10th तक की जितनी match है मतलब जितने भी concept है अगर आप सीख पा रहे हैं और उनी से जो question आएगा उसी में attempt करिए 10 में से 7 से 8 question 10 तक के आते हैं बागी के आते हैं higher level के anyways इसको solve करना शुरू करते हैं पहली equation है 3X plus Y minus 7 is equal to 0 तो इसको भेज देते हैं उधर तो यह हो जाएगा 7 Y is equal to मतलब Y की value निकाल लेते हैं तो यह 7 minus 3X हो जाएगा अगर इसको Y is equal to MX plus C से compare करेंगे तो यहाँ पे M की place पे आजाएगा minus 3 जो M होता है वही slope होता है तो M1 is equal to minus 3 because यह equation number 1 थी ऐसे ही दूसरी question है X plus 2Y is equal to minus 9 because यह plus उधर गया तो वह हो गया negative तो यहाँ से 2Y की आजाएगा minus 9 minus X तो Y की आजाएगा minus 9 by 2 minus X by 2 Y is equal to MX plus C से compare करेंगे तो M2 आजाएगा minus 7 तो बस M1 M2 की जरुरत थी वह हमें मिल गई अब उसके बाद एक formula होता है बहुत standard यह तरीका है angle calculate करने का NCRT में given है class 11th में यह होता है 10 theta is equal to M1 minus M2 और नीचे आजाएगा 1 plus M1 M2 इसमें M1 M2 की value रखेंगे तो minus 3 plus 1 by 2 और नीचे क्या आजाएगा 1 plus इन दोनों का product मतलब 3 by 2 because 3 into 1 by 2 3 by 2 हो जाएगा और minus minus plus हो जाएगा यह उपर क्या आजाएगा minus 5 by 6 और नीचे क्या आजाएगा 5 by sorry 6 कहां से आया यह तो 2 है और नीचे क्या आजाएगा 5 by 2 तो यह क्या आजाएगा minus 1 लेकिन इसमें भी मौड लगा होता है तो minus 1 बाहर आएगा 1 के रूप में 10 theta आगया 1 तो theta आगया 10 inverse 1 यानि की 45 degree option B if 1060 is equal to root 3 what is the value of sex 60 इसकी जरूरत भी नहीं कि 1060 क्या है उससे मतलब भी नहीं sex होता है cos का उल्टा cos 60 होता है आधा तो sex 60 हो जाएगा इसका reciprocal यानि 2 option C reasoning से एक और question आ गया ये 2, 4, 3, 9, 4, 16 इसको pronounce करते ही कुछ ना कुछ strike कर रहा है क्या कर रहा है ये जो 4 है ये 2 का square है मतलब हर एक अगला element पिछले वाले का square है जैसे 3 का square, 9, 4 का square, 16, 5 का square, 25 तो 6 का square, 36 option A horse को इस तरीके से लिखा है तो monkey को किस तरीके से लिखेंगे coding and decoding reasoning का question आ गया तो h से d का relation बनाना थोड़ा difficult है लेकिन h से g का बना सकते है h से g जा सकते है minus 1 o से n जा सकते है minus 1 तो बस आगे देखने से पहले लगातार minus 1 करिए ये जो monkey लिखा हुआ है न तो M से minus 1 करेंगे L आएगा आखरी में L देखिए कहां पे A की option में है टिक करिए आगे बढ़िए कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है which smallest number is to be multiplied 2 56700 to be a perfect square इसको क्या होना है एक perfect square होना है लेकिन ये हो नहीं पाएगा तब ही तो ये question बनाए कहा जा रहा है कि किस से multiply कर दें ये हो जाएगा तो इसके करने पड़ेंगे factor इसको लिख सकते हैं 567 into 100 अब 100 की बज़े से तो कोई problem नहीं है वो खुदी 10 का square होता है problem is 567 में है तो इसके further factor कैसे करेंगे 7, 6, 13, 5, 18 ये 9 से कट रहा है तो काटते हैं भई 9 से 9, 6, 54, 9, 3, 27 इसको लिख दिया हमने 63 गुणे 9 अब 63 खुद क्या होता है 9 गुणे 7 और ये 9 है ये 9 पेर में है ना तो जो पेर में है वही तो perfect square बनाते है इन 9 की वज़े से कोई problem नहीं है लेकिन 7 यहाँ पे 1 की बार है अगर 1 बार 7 और मिल जाए तो ये बन जाएगा इसका काम हो जाएगा तो हमें 1 7 से 2 7 बनाने के लिए 1 7 से multiply कराना होगा तो किस से कराना होगा 7 से option C The average temperature on Monday, Tuesday and Wednesday was 42 degree तो Monday plus Tuesday plus Wednesday क्या जाएगा मतलब average 42 है तो sum कितना हो जाएगा 3 गुणा because 3 दिन की बात हो रही है यानि 126 The average temperature of Tuesday, Wednesday and Thursday इस 43 43 का 3 गुणा करेंगे तो 129 आजाएगा अब यहाँ पे कौन किस से कट रहा है वो काट दीजिए T से T, W से W कैंसल हो गया तो T, H, U minus Monday यह आगया 119 minus 126, 3 अब यहाँ पे इंगलिस वाले जरह ध्यान दे आपके में data missing है लेकिन हिंदी में यह लिखा हुआ है ब्रस्पतिवार का तापमान 44 डिग्री था तो यह 44 था Monday आपसे पूँच लिया तो Monday के आगया 44 minus 3 यानि की 41 44% of X 44 by 100 into X बराबर 11 1444, 4 ने इसको 25 बार में काटा 25 गया उधर तो X बराबर कितना आगया 25, option B क्योंकि भही आपसे पूँचा था climbing on a minaret मतलब minare की बात हो रही है of 180 stairs 180 सीड़िया कुल मिला के चड़नी है a man rest for 2 minutes after climbing 30 stairs तो 0 से लेकर 180 तक जाना है और एक बार में 30-30 सीड़िया कवर होती है और जैसे ही 30 सीड़िया कवर होती है 2 minute का break लिया जाता है तो पहली बार में 0 से 30 जब गए तो 2 minute का break लिया फिर 30 से 60 गए फिर से 2 minute का break लिया फिर 60 से 90 फिर से break लिया 90-120 फिर से ब्रेक लिया 120-150 फिर से ब्रेक लिया लेकिन अब एक बात बताईए 150-180 के बीच जब आप ट्रैवल करेंगे तो 180 सीड़ियां आपको कुल मिला के चड़नी थी तो 150 और 180 के बीच में क्या आप ब्रेक लेंगे नहीं ले पाएंगे बिकॉज आप अपनी डेस्टिनेशन पे पहुँच जाएंगे तो यहां से 2-2 मिनट के 5 ब्रेक लिये तो टोटल ब्रेक लिया 2-50 दस मिनट का ओप्शन सी डाइमेंशन और फुडन ब्लॉक इस 5 x 10 x 20 जब भी इस तरीके से लिखा हो सम्थिंग क्रॉस सम्थिंग क्रॉस सम्थिंग तो लेंथ पहले विट्थ बाद में और उसके बाद में हाइट यह स्टेंडर्ड फॉर्मैट होता है बताने का तो एक लकडी का कोई गुटका है उसकी डाइमेंशन दे रखी है एक बहुत बड़ी चीज बतानी है मतलब बना के बतानी है जो की क्यूबिकल फॉर्म में होगी और क्यूबिकल जो फॉर्म है उसकी साइड क्या होगी इस दा लोवेस्ट कॉमन मल्टिपल आफ वॉडेंड ब्लॉक्स डाइमेंशन यानि कि उपर जो भी डेटा है उसका LCM हो जाएगा उस क्यूब की साइड तो पांच, दस और बीस का LCM हो गया साट सॉरी साट नहीं होगा ये खुद बीस होगा बिकॉस बीस से बीस भी चला जाता है दस भी और पांच भी तो जो आपको क्यूब बनाना है उसकी साइड आपको पता लग गई 20 सेंटी मीटर और आपको ये बताना है कि छोटे छोटे जो लकड़ी के गुटके हैं जिसकी साइटा से आप बड़ा सा क्यूब बना रहे हैं ऐसे ऐसे कितने हैं ये लोग तो नमबर ओफ सम्थिंग जब बताना हो तो बड़ी वॉल्यूम को छोटी वॉल्यूम से हमेशा डिवाइड कर लिया करिए बड़ी वॉल्यूम यहाँ पे है ये जो 20 है ये क्यूब इसकी वॉल्यूम क्यूब की वॉल्यूम होती है साइड का क्यूब मतलब 20 x 20 x 20 और वुडेन ब्लॉक की जो वॉल्यूम है वो क्या हो जाएगी लंबाई गुणे चोड़ाई गुणे उचाई 5 x 10 x 20 20 से 20 कटा 10 x 2 x 5 x 4 x तो ऐसे ऐसे 8 लकडी के ब्लॉक आपको चाहिए 4 दुनी 8 Option B 10 लेबर्स Dig a well in 4 days 10 मजदूर 4 दिन में एक कुएं को पूरा खोद देते हैं Then how many labor are needed to dig this same well आपको इसी कुएं को खुदवाना है आदे दिन में तो बताईए कितने labor लगेंगे ये है simple सा question तो 10 x 4 is equal to मान लीजिए आपके पास labor x है लेकिन इस बार आपको आदे दिन में काम करवाना है तो ये भी वही काम है ये भी वही काम है तो equal to का sign लगा दिया और ये क्यों किया work बराबर होता है men into days 10 into 4 x into half इस दो को उधर बेजेंगे तो multiply हो जाएगा 10, 4 को 40 दुनी 80 80 आदमी आपको चाहिए option D an engine whose wheel has circumference of 7 1 by 7 meter circumference की value इतनी बता रखी है rotates 7 times in 9 seconds 9 seconds में 7 बार rotation perform होता है 7 times तो 1 second में कितनी बार होता है 7 by 9 times ऐसा कुछ आप समझ सकते हैं तो ये अगर मान लीजे पहिया है तो पहिया एक चक्कर काटते वक्त कितनी distance travel करेगा तो distance in one revolution मतलब एक चक्कर लगाते time जो उसने दूरी की वो हो जाएगी इसकी circumference के बराबर तो एक चकर अगर ये काटेगा तो ये दूरी तै करेगा 7 by 7 यानि की 50 बटे 7 ये इतनी बात clear हो जानी चाहिए distance in one revolution is equal to 50 बटे 7 because वो circumference है आप से पूँच रहें इसमें find the speed of the train in kilometer per hour kilometer per hour में आपको train की speed बतानी है तो speed बराबर होता है distance upon time time यहां से आगया 7 by 9 because एक second में इतने ही चक्कर काटे जा रहे है तो speed हम लोग निकाल लेते है distance की place पे 50 बटे 7 रख देंगे और time की place पे क्या रख देंगे 7 बटे 9 लेकिन ज़रा ध्यान दीजिए ये 7 बटे 9 आपको बता क्या रहा है 7 बटे 9 times लिखा हुआ है मतलब इतने चक्कर काटे जा रहे है तो कोई भी चीज कितनी बार होती है इसका मतलब उसकी frequency तो frequency और time inversely proportional है तो अगर frequency 7 बटे 9 है तो time 9 बटे 7 होगा इतनी बात आप सभी को समझ लेनी है तो time की place पे 9 बटे 7 रखेंगे 7 से 7 हो जाएगा cancel तो 50 बटे 9 यहां से correct होगा लेकिन चूंकि वो option में है नहीं और ये 50 बटे 9 अंसर आया है मीटर में तो मीटर पर second से km पर आर कैसे बना सकते हैं 18 बटे 5 से multiply करके 5 10 जा 9 2 जा 10 दूनी 20 20 km पर आर speed हो जाएगी train की option B the population of a city is increasing by the rate of 4% annually and extra growth by the rate of 1% annually due to refugees अगर refugee ना होते तो population का जो rate of growth है वो 4% होता मतलब इतने percent की दर से population बढ़ती अगर मान लीजे पिछले साल 100 लोग गाउं में रहते थे तो 4% बढ़के 104 हो जाते अगर refugee ना आते तो लेकिन जो 1% बढ़ाना वो किस कारण बढ़ा क्योंकि refugee आ गए तो refugee को मिला के population की growth rate क्या हो जाएगी 5% 5% पहले साल हुआ और 5% दूसरी साल हुआ तो जब भी ऐसा कुछ दे रखा हो कि लगातार 2 साल है मान लीजे यहाँ भी कुछ percentage से growth देखने को मिली और यहाँ पर भी तो x plus y plus x y by 100 formula लगाके आप बिना data को use करे directly बता सकते हैं कि क्या overall population growth रही होगी तो 5 plus 5 plus 5 into 5 by 100 यह 10 हो जाएगा और यह 25 बटे 100 मतलब 1 बटे 4 मतलब 0.25 तो यह क्या हो जाएगा 10.25% option B यह देखे एक और आगया reasoning का question यह decide के सामने यह जो कुछ भी लिखा है न तो यह direct coding का example है इसका मतलब D के सामने अगर 4 है तो D का मतलब 4 है E के सामने अगर 5 है तो E का मतलब 5 है यह है simple सी चीज अब देखे D 4 और E 5 आखिर हुआ कैसे अरे कुछ नहीं simple सा numerical equivalent लिखा गया है और कहीं कुछ नहीं तो यह जो A, B, I, D है न तो A का मतलब 1, B का मतलब 2 I का मतलब 9 D का मतलब 4 और E का मतलब 5 तो 139, 45 option C यहां से correct हो गया If X percent of Y is Y percent of Z तो X by 100 into Y percentage के sign को हटाया 100 को नीचे लाए Is, Is का मतलब है equal to Y by 100 into Z 100 से 100 cancel Y से Y cancel तो X बराबर कितना आ गया Z आ गया यानि कि Z बराबर X आ गया तो Z की value पूछी है तो वो तो X है option A A man walk at 3 4th of his normal मतलब उसकी जो भी पहले की speed थी उसके 3 बटे 4 हिस्से से चलने लगता है 3 बटे 4 हिस्से से चलने का मतलब वो अपनी speed कम कर लेता है यह speed V1 है और यह speed V2 है पहले अगर मान लीजे 1 थी तो अभी हो गई 3 by 4 यानि की अगर इस 4 को उधर भेजे तो पहले speed 4 थी अभी 3 हो गई है तो यह तो speed का ratio हो गया अब time का जो ratio है वो speed के ratio के उल्टा होता है तो time का जो ratio है वो क्या हो जाएगा 3 by 4 यह time का ratio है और लिखा हुआ है is late by 1 and a half hours मतलब 90 minute late हो जाता है because एक गंटे में 60 minute होते हैं तो यहाँ पहले time उसको 3 लगता था अभी 4 लगता है तो कितने का difference आ गया एक का difference आ गया और एक के difference को इन्होंने 90 minute के बराबर बताया है तो एक का मतलब 90 मतलब 3 की value क्या तो 90 का 3 गुना 270 270 को 60 से divide करेंगे तो आपको गंटे पता लग जाएंगे 6,4,24 और यह आदा साड़े 4 गंटे इसको पहले लगते थे option B the simple interest is Rs.160 for 2 years on any principle while the compound interest is 164 तो simple interest 2 साल के लिए 160 है और compound interest 164 है इन दोनों के बीच में अंतर कितने का है 4 का तो एक का आपको थियोरम बता रहा हूँ अगर principle पे मतलब जो पैसा आपने लगाया उसका आप R% आगे बढ़ाते हैं तो आपको एक साल का simple interest मिल जाता है ध्यान से सुनिएगा और इस एक साल के simple interest पे अगर आप R% लगाते हैं तो आपको दो साल का CI और SI के बीच का difference मिल जाता है इस बात को आप चाहें तो note कर सकते हैं बहुत important बात है और अगर ये बात पता नहीं होगी तो बस ये हो चुका question solve बहुत time लगेगा दो साल के लिए simple interest 160 है तो एक साल के लिए 80 हो जाएगा because वो हर साल सेम रहता है और ये जो दो साल के लिए अंतर है ये तो 4 है तो बस simple सी चीज़ ये है कि ये 4 है ये 80 है तो ये कितना है या फिर वो भी आप ना बताईए आप सिर्फ rate बता दीजिए बात खतम तो सिर्फ आप ये देख लीजिए कि ये जो 4 है ये 80 का कितना परसेंट है क्या बोला ये जो 4 है ये 80 का कितना परसेंट है यही आपका answer हो जाएगा तो इसका 10 परसेंट लेते तो 8 आप लेकिन ये तो 4 है तो इसका मतलब और आदा कर रहे हो 5 परसेंट ले रहे हो तो option B 3 cubes with a side 3, 4 and 5 is made of metal A new cube is formed by melting these इन 3 cubes को बिगला के एक नया cube बना लिया तो इसमें हम लगाएंगे volume conservation method इन 3 को मिला के जो volume आएगा वही बड़े वाले के volume के बराबर होगा तो इन 3ों के volume को आप जोड लीजिए एक की side पता है 3 तो 3 का cube हो जाएगा इसका volume तो पहले का volume है 3 का cube दूसरे का है 4 का cube तीसरे का है 5 का cube और ये हो जाएगा A का cube मैंने मान लिया कि ये जो बड़ा cube है उसकी side A है 125, 64 और 9 इनको solve कर लिया हमने ये हो गया A cube 12, 6, 18, 180 और 5, 4, 9 सोरी ये 9 नहीं होगा ये 27 होगा तो 12, 6, 18 और 5, 4, 9 इसका मतलब हो गया 189 और ये क्या हो गया 27 जोडेंगे क्या हो गया 216 दोनों तरफ cube root ले लेंगे तो ये हो जाएगा 6 उस particular cube की side क्या है 6 है और यही आपको बताना है यानि की option A The sum of 11 consecutive numbers is 220 What is the middle number? तो 11 consecutive number मतलब अगर वो पहला number X है तो दूसरा X plus 1 है आखरी number X plus 10 है कुल मिला कि ये बात आपसे की जा रही है अब इसका जो sum है वो इन्होंने बता दिया 220 तो sum पता है तो average कितना हो जाएगा Sum divided by जितनी वो संख्याएं है कितनी है 11 है 11 2 22 और 1 0 तो average आगया 20 अब ये average आखर होता क्या है पहले number और आखरी number का जो average होगा वही इस पूरी series का average होगा ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ क्योंकि ये series arithmetic progression यानि की AP का निर्माण करती है because जैसे जैसे आप आगे जा रहे हो पिछले वाले से एक का gap ले रहे हो और ऐसा हर बार कर रहे हो तब ही ये AP की series है तो भई इनका जो average हो हम ले लेंगे और एक चीज और AP के average निकालने का एक तरीका और भी होता है अगर मान लीजे कोई arithmetic progression आपके सामने है तो उसका जो beach का number होगा अब यहाँ पर ये लोग beach का number पूँच रहे है मतलब indirectly आप से average पूँच रहे है जो कि आप निकाल चुके हैं 20 तो option B The distance between two station A and B is 70 km ये A है और ये B है इनके बीच में gap कितने का है तो 70 km का एक train A से B चली जिसकी speed 80 km पर R के हिसाब से है और दूसरी train B से A चली जिसकी speed 1 km परती मिनट के हिसाब से है तो km पर R में इसको convert कर लीजिए हर एक मिनट में 1 km चलती है और 1 गंटे में 60 मिनट होते हैं तो यानि कि उसकी speed 60 km परती गंटे के हिसाब से हो चुकी है I think ये clear हो गया होगा इसकी speed है 60 तो जब ये दोनों एक दूसरे के पास आएंगी तो overall speed पर क्या प्रभाव पड़ेगा opposite direction में speed add हो जाती है तो speed हो जाएगी 80 plus 60 अब time पूछाए ना time they meet each other after what time तो यानि कि time बताना है जो कि distance upon speed होता है distance है आपका 70 और speed क्या है 140 80 plus 60 तो ये आदा गंटा आ जाएगा आदे गंटे का मतलब 30 minute option C ये आगया reasoning का question इसमें आपको इस series को complete करना है इनके बीच में difference लेते हैं 4 इनके बीच में 13 में से 5 गया 8 इसी तरीके से ये 16 इसी तरीके से ये 32 4 का double 8 8 का double 16 16 का double 32 यहां भी double करेंगे 32 का double 64 तो 64 plus 68 यानी की 125 option D The difference between two positive numbers is 72 and if one is divided by the other then the dividend is 4 यहां पर dividend नहीं question होगा कहने का मतलब ये है कि आपके पास दो positive numbers है जिनके बीच में अंतर तो 72 का है लेकिन अगर आप एक को दूसरे से divide करेंगे तो answer 4 आएगा अगर आप 112 को 40 से divide करेंगे तो क्या answer 4 आएगा कभी नहीं आएगा यह option wrong है अगर आप 96 को 24 से divide करेंगे तो answer 4 आएगा क्या बिलकुल आएगा तो इस option को टिक करिए और आगे बढ़िए बाकी चक करने की ज़रूरत नहीं है तो पहला प्राइम नंबर दो फिर 3 फिर 5 फिर 7 फिर 11 फिर 13 कितने हो गए 3, 3, 6 4 अभी भी बाकी है 17 19 23 3, 3, 6, 3, 9 एक और चाहिए जो कि हो जाएगा 29 अब इनको अड़ करके 12 से divide कर दो तो 2, 2, 4, 1, 5, 1, 6, 7, 8 80 तो यहीं से हो गया 9, 3, 12 9, 21 7, 28 33, 31, 32 तो इन सब को अड़ करा हमने तो answer के आगया 112 112 साथ 119, 124, 127 और 129 तो सम आगया 129 इसको जितने हैं उन से divide कर दोगे तो average आजाएगा कितने हैं 10 हैं तो average के आजाएगा 12.9 option C will be the answer A solid sphere of copper has diameter 6 cm It is transformed into a wire of diameter 0.2 cm अब जब भी wire का जिक्र हो आप इसको cylinder की तरीके से treat करेंगे because wire का nature cylindrical होता है अगर आप इसको ध्यान से देखें तो एक sphere यानि की गोले को एक cylinder में परिवर्तित किया जा रहा है तो अगर एक 3D figure को दूसरे किसी भी 3D figure में आप convert कर रहे है तो जो volume पहले figure का वही बाद वाले figure का तो sphere का volume 4 by 3 pi r cube इसका volume pi r square into h अगर cylinder ऐसे रखा है तो ये उसकी height है अगर cylinder इस तरीके से रखा है तो ये उसकी length है तो length हो चाए height हो बात cylinder के case में कम से कम एक ही होती है आप देख रहे हैं कि pi से pi cancel हो गया 4 by 3 into 6 into 6 into 6 मतलब by 2 कर दीजे न ये 6 diameter है तो उसका radius लेना है तो ये 3 हो जाएगा 3 into 3 into 3 और ये यहाँ पर जो इसकी diameter है diameter point 2 तो radius point 1 point 1 का मतलब 1 by 10 तो ये क्या आ गया 1 by 10 into 1 by 10 into h because इसी चीज़ को आपको निकाल करके बताना है 1 3 से 1 3 cancel हो गया 10 10 is a 100 100 उधर जाएगा तो 4 और ये 9 ये 3 तरीक 9, 9 चोक 36 36 गुणे 100 तो ये 100 और ये 36 मिलके बन जाएगे 36 100 लेकिन ये answer किसमें आएगा centimeter में हमें answer किसमें चाहिए meter में तो 100 से divide कर दीजिए इस 100 से ये 100 cancel हो जाएगा answer क्या जाएगा 36 meter option है अब सवाल ये है कि 100 से क्यों divide किया because एक मीटर में 100 सेंटिमीटर होते है a man buys 11 books in rupees 10 तो ये है number और ये है रुपए शुरुवात में इन्होंने 11 किताबें खरी दी 10 रुपए में और बाद में क्या किया 10 10 किताबें 11 में बेच दी तो पहले किताबें की संख्या 11 थी अभी किताबें कितनी हो गई अभी हो गई 10 और ये 11 हो जाएगा तो एक काम करिए इसमें सबसे बड़िया तरीका ये है कि number of किताबों को पहली situation और बाद के situation दोनों में same कर लीजिए तो ये 11 और 10 इनका एलसियम होता है 110 तो 11 से अगर आप 110 बना रहे है तो दोनों तरफ multiply करिए 10 से मतलब इन दोनों की तरफ 10-10 का multiply हो जाएगा 10 से 110 की तरफ जाना चाहते हैं तो इंटू 11 तो अभी हमारे पास number तो हो जाएगा 110 दोनों ही case में लेकिन ये हो जाएगा 10 टेंट जा और ये हो जाएगा 11 का square 121 तो उस simple सा सवाल हो गया कि 110 किताबे खरीदी तो 100 रुपए में हैं लेकिन बेचने का जब number आया तो 121 रुपए में बेच रहे हैं तो 110 किताबों को रखे किनारे अब simple से ये चीज़ समझे कि 100 रुपए के चीज़ को 121 रुपए में बेचा जा रहा है इसका मतलब 21 का profit हो रहा है 100 रुपए पे यानि 20% option D if x minus a is one of the factors of this expression find the value of a तो ये जो छोटी वाली चीज़ है ना इसको gx मान लीजिए और ये gx को 0 के equal करेंगे तो x minus a बराबर 0 तो x बराबर a इस x बराबर a को इस वाले expression में रखिए और इसको 0 के बराबर कर दीजिए factor theorem लगा रहे हैं हम लोग तो x के place पे a तो a cube minus a square into a plus a plus 2 is equal to 0 क्या किया हमने इसको 0 करके x की value निका ली और इस x की value को इस बड़े expression में रखके इसको 0 के equal कर दिया simple है 2 बराबर 0 यानि a is equal to minus 2 option c if the half diameter of a circle is increased by two times then the percentage of increased area is half diameter का मतलब होता है radius radius को उठा के double कर रहे हो तो area पे क्या effect पड़ता है area होता है pi r square मतलब यहाँ पे radius दो बार है squared effect पड़ता है अगर आप radius को उठा के double कर रहे हो तो इसका मतलब यह हुआ कि area को उठा के 2 का square यानि 4 गुना कर रहे हो 4 गुना होने का मतलब 300% से बढ़ जाना यह होता है simple सा मतलब मान लो कोई चीज 2 गुनी हो गई तो 100% से बढ़ गई कोई चीज 5 गुनी हो गई तो 400% से बढ़ गई यह होती है यहाँ पे main concept तो यहाँ पे answer क्या हो जाएगा 300% से बढ़ गया option C choose the value of A such that this equation and this equation have no solution no solution के condition क्या होती है मान लो इस वाली equation को represent करने वाली line यह है और इस वाली को represent करने वाली line यह है अब क्या यह दोनों line आगे जाके कभी मिलेंगी नहीं मिलेंगी solution का मतलब होता है इन दोनों में common point तो वो तो कोई है ही नहीं इसका मतलब no solution है तो parallel line की condition होती है A1 by A2 is equal to B1 by B2 is not equal to C1 by C2 not equal to से हमें मतलब भी नहीं है हमें equal में value बतानी है तो A1 by A2 is equal to B1 by B2 A1 A2 क्या है X के coefficient equation 1 और 2 दोनों के B1 B2 है इनके Y के coefficient यहां से A1 का मतलब 2 यहां से 3 B1 का मतलब उधर से A और इधर से minus 5 cross multiply करेंगे तो 3A is equal to minus 10 A is equal to minus 10 by 3 option B a circle of half radius 7 radius का आधा साथ है तो radius क्या है 14 है simple है has a sector of 120 degree angle what is the area of sector तो area of sector होता है pi r square into theta by 360 theta का मतलब sector कितना angle बना रहा है pi का मतलब 22 बटे 7 r square मतलब 14 into 14 theta 120 नीचे लिख दिया 360 यह हो गया 1 by 3 because 120 ने 360 को तीन बार में काट दिया 7 to the 14 और यह नीचे 3 का 3 बचा ही रहेगा क्यूंकि 3 ऊपर कहीं मिले गा ही नहीं इसको कुल मिला के solve कर लेंगे तो 14 दुनी 28 into 22 यानी 56 into 11 तो 5 6 और यह एक एक 616 बटे 3 तो यह तो 200 के उपर चली जाएगी value ना तो यहाँ पर कोई भी option match नहीं कर रहा है कभी कभी इस तरीके के भी question आ जाते हैं जो की option match ना करें जिनके आप जी यह section में भी देखते हैं कि कई बार question उनकी तरफ से wrong आ जाता है A man sells his cycle for rupees 450 and bears a loss of 20% 20% loss में बेचने का मतलब यह हुआ कि 80% में बेच दिया 80% का मतलब 450 अब कहा जा रहा है कि कितने में बेचा होता अगर 20% का profit हो गया होता तो 20% profit का मतलब 120% में बेचने की बात हो रही है Simple सा question बन गया 80% का मतलब 450 तो 120% का मतलब क्या Solve कर लेंगे 450 into 120 by 80 40 से काटेंगे 3 बार में 40 दूनी यह 225 गुणे 3 यानी की 675 Option D The compound interest on rupees 4000 With the annual rate of interest 5% for 2 years तो यह पहला साल यह दूसरा साल पहले साल में तो इस 4000 का 5% मिलेगा 10% होता तो 400 होता 5% मतलब आधा यानी 200 दूसरे साल इस 200 रुपे तो आपको निश्चित रूप से मिलेंगे ही लेकिन साथ ही साथ इस 200 का भी 5% मिलेगा इसका 5% कितना हो जाएगा सबसे पहले 10% 20 आपको सीधे दिख रहा है 5% का मतलब आधा यानी 10 200, 200, 400, 400 प्लस 10 यानी 410 Option C 72 में देखे जरा इंग्लिश मीडियम में कुश्चिन के कहने कार्थ कुछ और है जबकि हिंदी में कुछ और है इंग्लिश का जहां तक सवाल है तो उस पे फोकस करते हुए हम आगे बढ़ेंगे Which of the following is correct सही कौन सा है Pi is an irrational number तो आप जानते हैं कि वो irrational है इसको टिक करेंगे आगे बढ़ेंगे हिंदी मीडियम वाले देख लीजिए कौन सा असत्य है मतलब जो false है उसको बताना है तो यहां पे Pi अपरिमे है मतलब irrational है तो क्या यह false है यह तो बिल्कुल true है तो यह नहीं होगा E irrational है यह भी true है root 2 एक even number है अरे भाई जो root 2 है न वो एक irrational number है इसमें क्या even क्या odd तो यहां पे option C correct होगा Which of the following is false Every negative number has a square मतलब अगर minus 1 का square करोगे तो क्या answer नहीं आएगा बिल्कुल आएगा तो यह तो true है जो true है वो आपका answer नहीं है No square root is there for negative number अगर लोगे भी तो आयोटा की form में आ जाएगा imaginary number की category में वो चला जाएगा यह भी true है तो answer नहीं है minus infinity is a negative number तो कुछ लोग इसको minus देखके कहे देंगे यह तो सही है लेकिन ऐसा नहीं है infinity और minus infinity subjective quantity है किसी और के लिए अलग और आपके लिए अलग imaginary है तो यह answer सही हो जाएगा because यह गलत है if y is equal to mod x find dy by dx जो mod x होता है न वो हमेशा positive value लेके बाहर आता है तो इसको y is equal to x की तरीके से देख सकते हैं dy by dx x का तो 1 होता है यानि कि option b जो हमारे maths background के student है उनको तो यह question easy लग रहा होगा लेकिन जो बाकी background के हैं उनको तो पता भी नहीं होगा यह क्या है तो यह पुराने question है आज की date में मुश्किल है कि यह आपके paper में दिखे भी यह जो function है fx बराबर यह इसको फिर से लिख देता हूँ x minus mod x by x यह पूरा divide by x यह continuous है कि नहीं तो इसमें अगर आप नीचे x की जग़े 0 रख देंगे तो यह function तो undefined हो जाएगा तो इसका मतलब यह 0 छोड़के बाकी हर जगे continuous होगा option d बाकी यहाँ पे continuous का test लगाने की ज़रूरत नहीं है कि left hand limit, right hand limit निकाल नहीं है इतना time नहीं होता बस देख के टिक करना होता है calculate the limit this तो अगर आप यह limit x tends to 0 है वैसे तो अगर आप direct x की value 0 रख देंगे तो नीचे 0 आ जाएगा मतलब indeterminate form बन जाएगी function को ही undefined बता दे रहे है लेकिन यहाँ पे आप क्या करिए उपर नीचे differentiate कर देजे तो यह तो product में है इनका differentiation क्या होगा x into इसका differentiation मतलब e to the power x plus e to the power x को as it is लिखना है x का differentiation यानी 1 तो into 1 तो यही आएगा यह लिखने की जरुरत नहीं है log of something का differentiation होता है 1 by 1 plus x और 1 plus x का क्या होगा तो 1 होगा तो उसको भी लिखने की जरुरत नहीं है और यह x square का बन जाएगा 2x लेकिन रुकिए अभी भी नीचे x है एक और बार differentiate करिए फिर से x ex plus ex इसका differentiation किया है ex का वही रहता है और यह sign change हो करके हो जाएगा plus का 1 by 1 plus x का whole square और नीचे 2x का हो जाएगा 2 1 plus 1 plus यह 1 और नीचे 2 आंसर के आजाएगा 3 बटे 2 option B which of the following statement is correct सबसे पहला option है if x is less than 0 मतलब x की कोई negative value है तो मान लीजे x है आपका minus 2 तो यहाँ पे x square और x के बारे में आपको बात करनी है x आपको पहले से पता है इसका square कर देंगे तो क्या आजाएगा 4 आप देख रहे हैं कि x square 4 है जबकि x minus 2 है तो 4 बड़ा है कि minus 2 तो 4 बड़ा है इसका मतलब x square x से बड़ा है और यह लोग भी यही कह रहे हैं इसका मतलब सही कह रहे हैं option A तो 200 km का distance जब आप जा रहे थे तो 40 की speed से जा रहे थे लेकिन जब आप वापस आ रहे थे तो 20 की speed से आ रहे थे तो average speed आपको बतानी है जो की होती है total distance by total time total distance 200 प्लस 200 यानी 400 total time मतलब distance बड़े speed पहले case में और दूसरे case में इनको add करना है पहले case में distance 200 और speed है 40 दूसरे case में distance 200 और speed है 20 400 बड़े यह हो जाएगा 5 और यह हो जाएगा 10 400 बड़े 15 यानी की 5 से काटेंगे 80 बार में जाएगा 5 से काटेंगे 3 बार में जाएगा 80 बटे 3 यानी 26.6 option D यहाँ से correct हो गया if alpha and beta are the root of the equation this find the value of this expression तो इसको simplify कर लेते हैं जरा cross multiply करेंगे तो numerator में आ जाएगा alpha square plus beta square और नीचे क्या आ जाएगा alpha beta और आगे इसको solve करेंगे तो alpha square plus beta square को लिख सकते हैं alpha plus beta का whole square minus 2 alpha beta और नीचे alpha beta तो रहे गाई एक बार जरा alpha plus beta निकाल लेते हैं जो कि होता है minus b by a minus b का क्या मतलब है इस negative को थोड़ा इधर रखते हैं b का मतलब है x का coefficient मतलब जो उसके साथ number लिखा है 11 a मतलब x square का coefficient जो की 1 है तो alpha plus beta के आगया minus 11 alpha beta होता है c by a c का मतलब जो constant है 50 a मतलब x square का coefficient 1 तो alpha plus beta का square की जगा पे minus 11 का square minus 2 into 50 divide by alpha बीटा जिसका मतलब है 50 121 माइनस 100 बटे 50 यानि 21 बटे 50 यानि की 0.42 option b यहां से correct हो गया fx gx आपको दे रखे हैं gx एक बार फिर से लिख देता हूं x square minus 3 और पूंचा है g of f inverse तो सबसे पहले inverse नहीं है sorry f of minus 1 तो f of minus 1 जड़ा करिए यह minus plus 1 यानि 0 हो जाएगा तो g g of fx f minus 1 आपको चाहिए था ना तो f minus 1 की place पे तो 0 आ गया यानि की g of 0 आपको numerator मे लेना है g of 0 x square की place पे 0 का square तो answer के आ गया minus 3 उसके बार नीचे क्या चाहिए f of g minus 1 g minus 1 करेंगे तो क्या आ जाएगा minus 1 का square minus 3 यानि minus 2 तो f of g of minus 1 का मतलब हो गया f of 2 तो यहाँ पे 2 रख दीजिए तो 2 plus 1 कितना आ गया 3 आ गया तो इसमे answer के आ जाएगा और वैसे भी यह question बहुत पुराना है higher classes से मुश्किल है कि कोई question आ जाए बस आप जो basic aptitude होता है उस पे focus करिए अगर time है तो otherwise gs के लिए ज़्यादा serious रहिए x is equal to this तो जब भी x is equal to a cos theta b sin theta दिया हो तो दोनों तरफ square कर लिया करो तो x square बराबर हो जाएगा a square cos square theta plus b square sin square theta plus 2ab into sin theta cos theta इसी तरीके से उधर भी square करेंगे तो यह हो जाएगा y square is equal to a square sin square theta plus b square cos square theta minus 2ab sin theta into cos theta इन दोनों equation को आपस मैड करेंगे तो इससे यह cancel हो जाएगा यह हो जाएगा x square plus y square और यहां से a square common लेंगे तो cos square theta plus sin square theta यहां से b square common लेंगे तो sin square theta plus cos square theta अब यह दोनों ही 1 होते हैं आप जानते हैं identity तो x square plus y square क्या हो गया a square into 1 A square plus B square into 1 B square तो answer के आ गया A square plus B square यानि की option C आपको X square plus Y square ही बताना था The value of K so that the point this, this and this are collinear तो collinearity की condition होती है वो actually होती है कि यह जो determinant बनेगा न X1, X2, X3 और यह सब का इनको 0 कर दो यह जो 123 है इसको इस determinant में R1 पे ले लो पहली रो में 123 इसी तरीके से इसको दूसरी रो में ले लो K04 इसी तरीके से इसको minus 242 ऐसे रख सकते हो इसको 0 कर दो मतलब यह 0 होता ही है यह condition होती है इस determinant को solve करते हैं 1 into इसका cross multiplication तो 0 minus 16 minus 2 इन सब का cross multiplication तो 2K यह minus minus plus हो गया plus 248 उसके बाद यहां पे plus आता है तो plus 3 into इनका cross multiplication यह जाएगा 4K plus 0 because minus 20 यह आ गया minus 16 यह minus 4K minus 16 plus 12K is equal to 0 यह 12 में से चार गया 8 8K minus 32 is equal to 0 8K बराबर 32 तो K बराबर 8 से 32 ने को काटा 4 बार में K बराबर 4 option ने है A coin is tossed upward from the ground with the velocity this यह physics का question कहां से आ गया लेकिन पिछले मतलब पिछले जो साल थे साल 2007 चेन में कुछ भी यह लोग पूँच लेते थे तो जो लोग साइन्स बैक्राउंड के नहीं है उनके लिए दिक्कत की बात है लेकिन ऐसा आज कल नहीं हो रहा है आज कल सिर्फ basic aptitude ही पूँचा जाता है वैसे इसको solve कर लेते हैं आपको height बतानी है और velocity की value 9.8 है तो सीधे formula याद रखिए h बराबर u square upon 2g u square का मतलब 9.8 into 9.8 2g का मतलब 2 into 9.8 g का मतलब 9.8 इससे यह cancel यह आ गया 4.9 4.9 मीटर यहां से correct हो गया option number c for every integer x the expression this is divisible by किस से divisible होगा यह चीज आपको बतानी है तो इसमें 0 रखेंगे तो सब 0 हो जाएगा 1 रखेंगे तो भी 0 हो जाएगा because 1 square minus 1 0 यहां पे 2 रखके देखते हैं लिखा हुआ है every integer तो कुछ भी रखके देख सकते हैं 2, 2 का square 4, 4 minus 1 3 24 दुनी 48 हमारा answer आ रहा है 48 जो कि इनमें से सिर्फ 24 से कठता है तो option c इसमें correct हो गया the triangle joining the points this, this and this is इनमें से कौन से type का triangle है बताईए तो इसमें सबसे पहले इस point को a इस point को b मान लो और distance a भी निकाल लो distance formula से यह हो जाएगा 4 minus 2 का square plus 7 plus 1 का square यह क्या आ जाएगा 64 और यह क्या आ जाएगा 4 में से दो गया 2 2 का square 4 तो root under 68 आ गया उसके बाद इधर देखिए अब bc निकालते हैं यह आ जाएगा bc हमारा 4 plus 2 6 का square 36 6 plus 1 7 का square 49 यह आ गया 85 तो मतलब a bc आपस में बराबर नहीं है उसके बाद c ए इसमें निकालेंगे यह 2 और minus 2 मिलके 4 बन जाएगा 4 का square 16 7 में से अच्छे गया 1 तो यह आ गया root 17 इन तीनों ही साइड आपस में बराबर नहीं है तो ट्राइंगल इसका मतलब scale in होगा scale in option d इन में से कोई सही नहीं है the radius of a circle is increasing uniformly at the rate of 3 cm per second एक ऐसा automatic type का circle है जिसकी radius हर second में 3 cm के हिसाब से बढ़ रही है तो time के हिसाब से कोई चीज़ change होती है तो उसको बोलते हैं differential change यानि की dr by dt जहाँ पे r है radius dr by dt हमारे पास है 3 equation number 1 at what rate is the area increasing when the radius is 10 radius की value इन्होंने 10 दे दी area क्या होता है circle का pi r square दोनों तरफ r के respect में differentiate कर लोगे r के respect में करने की कोई ज़रूरत नहीं है t के respect में करना because time के हिसाब से change को देखते हैं d a by dt pi constant r square का 2r into dr by dt अब d a by dt क्या हो जाएगा pi तो वैसा ही रहेगा r की place पे हम 10 रख देंगे तो 2 into 10 dr by dt हमें 3 पता है equation 1 से तो 3 दहम 30 दूनी 60 ये क्या गया 60 pi option d यहां से correct हो गया ये function आपको दिया हुआ fx बराबर log x तो fx प्लस xy क्या होगा आपको यह बताना है तो fx तो log x है fy क्या हो जाएगा log y हो जाएगा log की property होती है कि अगर log x प्लस log y कहीं पे लिखा है तो इसका मतलब log x प्लस y होता है तो यहां पे sorry ये गलती हो गई ये होता है log of xy मतलब into में है तब plus की form में खुलता है आप जानते है log a b बराबर होता है log a plus log b तो यहां पे xy है ना तो ये function किस पे depend कर रहा है xy पे तो इसका answer हो जाएगा f of xy option a find the median of this तो इसमें median के लिए सबसे पहले increasing order में करना है तो करने की कोई जरूरत नहीं है पहले से increasing order में आपको लगा लगाया मिल गया अब आप गिन लीजिए कैसे मैं बोलना हूँ लगा लगाया मिल गया सबसे छोटा 2 है जो कि सबसे पहले है सबसे बड़ा 16 है जो सबसे last में है तो मतलब order maintain है अब ये लोग हैं कितने जरा गिन लेते हैं 3, 3, 6, 2, 8 अब 3 यहां से काटी है 3 उधर से काटी है यह जो बीच में 8 और 10 है न इनको जोड के 2 से डिवाइड कर दीजे यही आपका median आ जाएगा 18 बटे दो यानी 9 option B अब प्लेयर कंप्लीट्स 2200 मीटर रेस in any circular path with 7 revolution 7 चक्कर मारने के बाद 200 मीटर कवर करता है तो एक चक्कर मारने के बाद 2200 बटे 7 मीटर कवर कर पाता अब यह क्या है एक चक्कर में जो distance कवर होता है उसको circumference कहते है और circumference किसके बराबर होता है 2 π.R तो 2200 बटे 7 को 2 into 22 बटे 7 into R लिख सकते हैं R ही आपको बतानी है तो यह 100 बार में कटा 7 से 7 डारेक्ट कटा 250 जा R बराबर आगया 50 मीटर Option C The coordinates of the midpoint on joining the point this and this तो midpoint बहुत आसान होता है X coordinate का average लिजिए 4 minus 4 0 0 मतलब 0 6, 8, 14 14 का अदा 7 तो coordinate के आगया 0,7 Option D In triangle P QR if angle P is equal to 120 degree यह अगर इसको 120 के बराबर मान ले तो यह angle P हो गया और Q और R कहीं पे भी आप मान सकते हैं This is angle P If P Q is equal to PR यह PR है और यह P Q इसके बराबर है तो इसको थोड़ा उपर बना देते हैं जिससे यह distance हमें थोड़ा सा बराबर लगे अब इसको जॉइन कराके एक triangle P QR बना देते हैं अब यह side बराबर यह side बराबर और equal side के सामने जो angle बनता है वो भी आपस में बराबर होता है इन तीनों का total angle 180 होता है विकॉज यह एक triangle है उसमें से 120 यहां पे ले चुके हैं तो बांकी का बच गया 60 अब 60 में भी बराबर बाटना पड़ेगा विकॉज angles equal होंगे equal side के सामने है न तो 60 को दो बराबर पार्ट में बाटने का तरीका एक ही है कि 30 इसको दे दो 30 इसको दे दो तो angle कितने आगए 30 और 30 option C the value of limit x tends to 0 ax minus b to the power x divide by x तो इसका तो एक standard सा formula होता है log of a by b log of a by b इसका formula होता है base e पर यानि कि option b यहां से correct हो गया